Hello and welcome to the channel. तो आज आपका फाइनली ये जो Chapter 6 है इसको हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, that is Bhakti Sufi Traditions. एक लंबा ब्रेक हो गया लेकिन कोई बात नहीं है, उस ब्रेक के बाद अब अच्छे से इस चैप्टर को आप पूरी एनर्जी के साथ पढ़ सकते हैं। तो देखो, ये जो पर्टिकुलर चैप्टर है इसको पढ़ने के लिए आपको एक मूड क्रिएट करना पड़ेगा। अब मूड वो क्या है? तो नॉर्मली हम सब जो है वो किसी न किसी तरीके के अपने घर में रिचुअल्स देखते हैं, अपने घर में कुछ ना कुछ ऐसे पूजा पाठ प्रैक्टिसेस देखते हैं। ये जो चैप्टर्स हैं, ये चैप्टर्स आपको हेल्प करते हैं एक क्वेश्चन करने में कि हम जो कुछ कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। That is very important, why you are doing this. So जब ये वाई एलिमेंट मिस होता है ना, तो बहुत सारे चेंजेस सोसाइटी में रिफ्लेक्ट होते हैं। ठीक है, अब ये बात अलग है कि आप सब लोग इस एलिमेंट को डेफिनेटली मिक्स करके ही सारी एक्टिविटीज करते हो अपनी, लेकिन ध्यान रखो कि ये एलिमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इस चैप्टर को आपको रिलेट करना है Chapter 4 से थोड़ा सा, वहां से बैकग्राउंड क्रिएट होगा, उस बैकग्राउंड को लेके फिर हम अपना चैप्टर शुरू करके और आगे बढ़ जाएंगे, अगले डेवलपमेंट की तरफ चले जाएंगे। तो मैं जल्दी से सबसे पहले आपको चैप्टर के बैकग्राउंड से रिलेट कर देता हूं, और बैकग्राउंड से जब आप रिलेट हो जाओगे ना तो फिर आगे की स्टोरी स्मूथ चलेगी। थोड़ा सा आप मूड बना के रखना कि हाँ पढ़ना ही है, समझना ही है। तो मतलब अगर आप 10% या 5% भी बना लोगे तो बाकी का 90-95% मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं कोशिश करूंगा कि आपको ये समझ में बहुत अच्छे से आ जाए चैप्टर। ठीक है, अब आपने बना ही लिया है कि नहीं समझेंगे तो फिर तो मतलब 90-95% फेल हो जाता है 5% या 10% के सामने। चलिए, तो Bhakti Sufi Traditions, अब ये जो चेंजेस हैं रिलीजियस बिलीफ और प्रैक्टिसेस और डिवोशनल टेक्स्ट में, ये आपको कहां से कहां तक के देखने, 8 से 18 सेंचुरी। ठीक है, इसके पहले आप Chapter 4 में पढ़ चुके हो, इसके पहले का जो डेवलपमेंट है that you have covered in Chapter 4। अब Chapter 4 में क्या कह रहा है कि by the mid first millennium century subcontinent में जो रिलीजियस स्ट्रक्चर्स और स्तूपा, मोनेस्ट्रीज, टेम्पल्स, ये सब आपने देखे जो चेंजेस हुए थे बड़े पैमाने पर, इनमें से बहुत सारे ऐसे रिलीजियस बिलीफ और प्रैक्टिसेस थे जिनको उस जमाने के textual traditions, means to say कि हमारे पास जो कुछ भी टेक्स्ट अवेलेबल थे। फॉर एग्जाम्पल, आपने Chapter 4 में बुद्धिज़्म के बारे में पढ़ा, जैनिज़्म के बारे में पढ़ा, आपने और ये भी ध्यान दिया था कि 64 टाइप के डिफरेंट डिफरेंट रिलीजियस बिलीफ वाले सेक्ट्स थे। ठीक है, यानी ये वो टाइम था जब लोग अपनी जो स्पिरिचुअल क्वेस्ट है इसको सेटिस्फाई करने के लिए, इसको, इसको पैसिफाई करने के लिए जो भी पॉसिबल रास्ता था उसको खोजने की कोशिश कर रहे थे, और इसको लेके बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन्स थे। इन कन्फ्यूजन में दो ऐसे रिलीजन थे जिन्होंने उस समय की सोसाइटी को सबसे ज़्यादा रास्ता दिखाया। एक जो बरसों पुराना ट्रेडिशन था जिसे आप वैदिक ट्रेडिशन कहते हैं, इस वैदिक ट्रेडिशन में कुछ शॉर्टकमिंग्स थी, जिसकी वजह से बुद्धिज्म, जैनिज्म और ये नए रिलीजियस सेक्ट्स क्रिएट हो रहे थे, है ना। तो ये वाई एलिमेंट जो है ना यहाँ पर मिस हो रहा था, इसीलिए बुद्धिज्म जैनिज्म आए। समय के साथ साथ जब यहाँ पर ये जो नए सेक्ट्स थे इनमें भी कुछ एक ठहराव आने लग गया, और कहते हैं ना कि समय समय पर ऐसा बहुत सारे रिलीजियस टेक्स्ट भी कहते हैं, और लगभग लगभग अगर आप पढ़ेंगे समझेंगे तो आपको ये चीज़ इस्टेब्लिश्ड नज़र आएगी, प्रूव नज़र आएगी कि हर एक सोसाइटी में एक कभी ना कभी ऐसे टाइम पर कुछ ऐसे मसीहा, कुछ ऐसे स्कॉलर्स, कुछ ऐसे सेंट्स, कुछ ऐसे बड़े सुधारक रिफॉर्मर्स आते हैं जो अपने टाइम में लोगों को एक बहुत बड़ा रिलीफ देते हैं। बाद में हम उनको आ, संत कह दें, बाद में हम उनको भक्ति संत कह दें, ज्ञानी संत कह दें, बाद में हम उनको सोशल रिफॉर्मर कह दें, कुछ भी कहते हैं वो बात अलग है, लेकिन वो अपने समय में अपना काम करके चले जाते हैं और वो जो रास्ता दिखा के जाते हैं वो हमारे लिए बाद में भले रिसर्च का मैटर बन जाए, लेकिन हज़ारों सालों तक वो लोगों को कहीं ना कहीं उनके बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो कहीं ना कहीं से आंसर नहीं मिल पाते तो उस जगह पर मिलते हैं। तो वैसे ही एट्थ सेंचुरी और एटीन सेंचुरी के बीच में आपको एक नया ही कल्ट देखने को मिलेगा जो इस पुराने वैदिक ट्रेडिशन से कहीं ज़्यादा अलग है और फोर्थ जो चैप्टर में आपकी बताई हुई चीज़ें हैं इनसे भी कहीं ज़्यादा अलग है। ठीक है, तो क्या कह रहे हैं, new textual sources available from this period include, यानी अब ये जो पर्टिकुलर टाइम पीरियड है, पहले तो हमने देख लिया स्तूपा वगैरह इन सब के थ्रू, टेक्सचुअल ट्रेडिशंस के थ्रू, त्रिपिटकाज और अंगाज, ये सब जो आपके लिटरेचर थे इनके थ्रू हमने उस समय के रिलीजन को समझने की कोशिश की। लेकिन अब जो नए टेक्सचुअल सोर्सेस हैं, ज़्यादातर History जो हम पढ़ रहे हैं, इस History में हमारे पास डॉक्यूमेंट ही है, किताब ही है जो एक सोर्स के तौर पर समझ में आती है या सोर्स के तौर पर ही हम यूज़ करते हैं। तो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड एट से एटीन सेंचुरी के टाइम पीरियड की जो हमारे पास टेक्सचुअल सोर्सेस हैं अवेलेबल हैं, include compositions attributed to poet saints, यानी अब हमें किस तरीके के संत देखने को मिलते हैं, कवि, पोएट। अब पोएट थोड़ा कैसा होता है, रूमानी टाइप का होता है। तो यहाँ रूमानियत से मतलब अंग्रेजी बोलता हूँ रोमांटिक टाइप का होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ रोमांटिसिज्म से मतलब वो नहीं है कि दो इंडिविजुअल के बीच का, ठीक है, ए और बी के बीच में कुछ चल रहा है, ये वाला नहीं है, ठीक है। यहाँ पर ए जो है वो एक इंडिविजुअल है और बी जो है वो एक सुप्रीम बीइंग है। ये वो सुप्रीम बीइंग है जिसे हम सुप्रीम कॉन्शियसनेस भी कह रहे हैं, कॉन्शियसनेस, इटर्नल कॉन्शियसनेस भी कह रहे हैं, ठीक है।
तो इसके साथ इसका कनेक्शन है जो फिजिकल बाउंड्रीज से कहीं ज़्यादा है। जो फिजिकल बाउंड्रीज तो कुछ लगती ही नहीं है उसके सामने, इतने बड़े लेवल पर रोमानियत है यहाँ पर, रोमांटिसिज्म है यहाँ पर। तो ये जो रोमांटिसिज्म है ये पोएट सेंट्स अब यहाँ पर इसको रिफ्लेक्ट करने वाले हैं। So most of whom express themselves orally in regional languages. अब इन लोगों ने कोशिश क्या की, ये जो नए पोएट सेंट्स थे इन लोगों ने अपनी बात को समझाने के लिए ये पुराने ट्रेडिशंस जो अभी हम देख रहे थे, वैदिक ट्रेडिशन या जो ऐसी लैंग्वेजेस हैं जो टफ हैं या बड़ी-बड़ी बहुत बातें नहीं इस्तेमाल की, बल्कि रीजनल लैंग्वेजेस में लोगों को समझाया, रीजनल लैंग्वेजेस का यूज़ किया और जो साधारण लोग हैं इन लोगों को भी इससे कनेक्ट किया। क्योंकि जो समझदार था या बहुत पढ़ा लिखा था वो ऑलरेडी बहुत सारी थ्योरी जानता था। ध्यान रखिएगा, ज़्यादा थ्योरी जानना भी नुकसानदायक होता है, है ना। बुद्ध, बुद्ध के बारे में तो सुन चुके हो चैप्टर 4 में। तो उनका कहना है, वो अपने, अ, ग्रंथों में कहते हैं कि बहुत ज़्यादा थ्योरेटिकल ज्ञान समझ लोगे तो वो भी तुम्हारे ध्यान में बाधा क्रिएट करेगा। क्यों? क्योंकि वो भी एक तरीके से एक, एक सेंस ऑफ ईगो कहीं ना कहीं क्रिएट करेगा। मैं जानता हूँ, ये चीज़ एक बहुत बड़ी डिस्टर्बेंस क्रिएट करने वाली है। जब मैं नहीं जानता तो पॉसिबिलिटीज़ क्रिएट होती हैं, लेकिन जब मैं जानता हूँ तो पॉसिबिलिटीज़ खत्म हो जाती हैं। तो बहुत ज़्यादा थ्योरी जानने वाला व्यक्ति भी क्या होता है, कनेक्ट नहीं कर पाता था, ऑर्डिनरी लोगों के साथ में उतना बढ़िया कनेक्ट नहीं कर पाता था, उसका अपना एक सेंस ऑफ ईगो हो जाता था। लेकिन यहाँ पर जो ये नए पोएट सेंट्स हैं ये इस रोमांटिसिज्म में इस ईगो एलिमेंट को ख़त्म करते हैं, इसलिए बहुत आसानी से लोगों को भी कनेक्ट कराते हैं और लोगों से कनेक्ट हो पा रहे हैं। So these compositions which were often set to music, तो ये जो कॉम्पोजिशंस इन लोगों ने बनाए ओरल ट्रेडिशंस के थ्रू, इनको इन्होंने म्यूजिकल नोट्स में सेट किया, मतलब कहने का भजन, कीर्तन और ये सारी चीज़ें। और इसके बाद फिर उनके बहुत सारे शिष्य बने, है ना, और इन शिष्यों ने इन संतों की मृत्यु के बाद उस ट्रेडिशन को कंटिन्यू रखा। So what is more, these traditions were fluid generations of devotees tended to elaborate on the original message. और एक परंपरा बनती चली गई। फ्लूइड जनरेशंस का, फ्लूइड जनरेशन का मतलब यहाँ पर है कि जो सेट किए गए नॉर्म्स इन पोएट सेंट्स के द्वारा, वो नॉर्म्स आगे जाके क्या होते रहे, परकोलेट होते रहे। यानी कि होता है ना कि जैसे layer by layer, layer by layer, वो चीज़ आगे जाके ट्रांजिट होती चली गई। उनके जो डिवोटी डिसाइपल्स थे, शिष्य थे, उन लोगों ने उनके मैसेजेस को, ओरिजिनल मैसेजेस को और एलैबोरेट किया, ठीक है। और इनफैक्ट ओकेशनली क्या किया, मॉडिफाइड और even abandoned some of the ideas. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। देश, काल, परिस्थिति, टाइम, प्लेस, सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से हम चीज़ों को अमेंड करते रहते हैं और ये बहुत ज़रूरी होती है। जहाँ पर पॉजिटिव साइन है किसी चीज़ का, फॉर एग्जाम्पल मान लो कहें हम सच, ट्रूथफुलनेस। अब ट्रूथफुलनेस तो हर पर्टिकुलर टाइम पीरियड में रेलेवेंट है, इसको बदलने की ज़रूरत नहीं है।
लेकिन सच बोलने के तरीके या सच बोलने में भी आपको टाइम प्लेस सर्कमस्टेंसेस का ध्यान रखना पड़ेगा। सत्यता या ट्रुथफुलनेस तो हर एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में एवरग्रीन रहेगी, ये हर समय पाषाण काल में और मॉडर्न टाइम में भी उतनी ही ज़रूरी है। लेकिन मान लीजिए कहीं पर किसी को किसी की जान पे ही बना रही है और आपके कुछ ऐसा करने से उसकी जान बच रही है, अच्छा भला व्यक्ति है या किसी पॉजिटिव कॉज के लिए ऐसा हो रहा है, तो आप थोड़ी देर के लिए अपने ट्रुथ को मॉडिफाई कर सकते हैं। समझ में आ रही बात क्या कह रहा हूं मैं? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो टीचिंग्स हैं या ओरिजिनल मैसेजेस, मैसेजेस हैं, इनको अगर हम समय के साथ में अमेंड करें या मॉडिफाई करें, या वो चीज़ें जो हमारे पर्टिकुलर डेवलपमेंट में या हमारी वैल्यूज़ को आगे बढ़ाने में प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं, उनको हम अबेंडन कर दें, त्याग दें। जो धर्म, जो समुदाय, जो सोसाइटी इतना रिजिड बनती है कि वो इनका स्कोप नहीं रखती है। हमने संविधान बनाया है, संविधान में हमने एलिमेंट दिया हुआ है अमेंडमेंट का, यानी जब आने वाली जनरेशन को जैसे जैसे ज़रूरत महसूस होगी वो उस कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर सकता है। हमारे धर्म ग्रंथों में भी ये चीज़ है कि आपत्ति काले मर्यादा नाशे, इस तरीके का एक स्टेटमेंट संस्कृत में आता है, यानी कि जब इमरजेंसी क्रिएट होती है तो ज़रूरी नहीं है कि जो सेट प्रिंसिपल्स हैं आप उन सेट प्रिंसिपल्स के हिसाब से ही चलें। अगर इमरजेंसी का मतलब है यहाँ पर कि बेसिकली ट्रुथफुलनेस को आपको इस्टेब्लिश करना है। जैसे हम महाभारत में एग्जाम्पल देखते हैं, तो महाभारत में क्या हुआ था कि बनाए गए थे ऐसे कुछ कुछ रूल्स कि ऐसा नहीं करना है, ऐसा नहीं करना है, लेकिन एक पार्टी ने रूल ब्रेक कर दिए, दुर्योधन एंड पार्टी जो थी उन्होंने रूल्स ब्रेक करने शुरू कर दिए, अभिमन्यु की घेर के हत्या कर दी, जबकि रूल ये बना था कि जब भी कोई निहत्था हो जाए तो उसके ऊपर अटैक नहीं करना है। तो यहाँ से उन्होंने शुरुआत कर दी। तो फिर आगे कृष्ण थे, उन्होंने कहा कि यार अब जब ये इस तरीके का वॉर लड़ेंगे और हम अगर इसके साथ वॉर लड़ेंगे तो फिर मुश्किल हो जाएगी। तो उन्होंने भी अर्जुन को कहा निकलो, और कर्ण का पहिया धंसा हुआ है, वो नीचे है, वो कम से कम निहत्था तो नहीं है, उसने जानबूझ के रखा है। अभिमन्यु तो बेचारा थका हुआ था, परेशान था, उसको बहुत सारे लोगों ने मारा, यहाँ तो तुम individually one by one, one to one युद्ध हो रहा है, मारो उसको भी तुम, कोई दिक्कत नहीं है, उसने थोड़ी ध्यान रखा था, वो तो अभिमन्यु तो बहुत छोटा था, ये तो बहुत मैच्योर था, फिर भी इसने उसके ऊपर हथियार चलाया, फिर भी इसने मारा उसको। तो आपको टाइम प्लेस सर्कमस्टेंसेस के हिसाब से चीज़ें एडजस्ट करनी आनी चाहिए। तो यहाँ पर ये जो शिष्य थे इन लोगों ने ये भी समझा कि हाँ, हमें अगर इस मैसेज को आगे जाके, अ, बहुत अच्छे से पॉजिटिवली इस्टेब्लिश करके रखना है, और जो हमारे पोएट्स एंड हमारे गुरुओं का जो मेन एम था कि लोगों का वेलफेयर होना चाहिए, लोगों का जो हार्ट है वो कनेक्ट होना चाहिए सुप्रीम से, तो हमारा वो इस्टेब्लिश्ड रहे, वो आगे बढ़ता चला जाए, रिजिडिटी ना आए। धर्म लोगों की समस्याएं हल करने के लिए, धर्म समस्या क्रिएट करने के लिए नहीं है। जब समस्या क्रिएट होने लग जाए तो मानना कि अधर्म हो रहा है। तो ये चीज़ यहाँ से समझ में आती है, यानी ये जो पूरा चैप्टर है ये ये देखो वो पूरा वही कह रहे हैं कि जो अपेयर्ड प्रॉब्लमेटिक हैं या इरेलीवेंट हैं, है ना, तो उनको हम हटा दें और जो मॉडर्न कंटेक्स्ट है उसके हिसाब से रखें। So using these sources thus poses a challenge to historians, यानी हालांकि हिस्टोरियंस को ये समझने में थोड़ी सी मुश्किल होती है, कोई बात नहीं। अब यहाँ से ये बैकग्राउंड लगभग लगभग यही है पूरे उसमें, तो बैकग्राउंड पे बहुत ज़्यादा ध्यान ना देके हम सीधे अपने टॉपिक्स पर जंप कर जाते हैं, यानी जो बैकग्राउंड कहना चाह रहा था वो मैंने आपको समराइज कर दिया है। चलिए, a mosaic of religious belief and practices. Mosaic means, when we say mosaic, it simply means some kind of mixture. ठीक है, तो यानी कुछ चीजें जो है यहाँ पर एक दूसरे में समाहित होती हैं, उसको हम मोज़ेक कह देते हैं। ठीक है, तो किन चीजों का, रिलीजियस बिलीफ और प्रैक्टिसेस का मोज़ेक क्रिएट हो रहा है यहाँ पे। So perhaps the most striking feature of this phase is the increasing visibility of a wide range of God and goddesses in sculpture as well in text. समझो इसको क्या कह रहा है ये। Most striking feature of this phase, यानी जिस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बारे में अब हम पढ़ना शुरू कर रहे हैं, इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड की सबसे स्ट्राइकिंग फीचर क्या होगा? इंक्रीजिंग विजिबिलिटी, हमें और दिखेगा क्या? Wide range of gods and goddesses, हमें और देवी देवता अब दिखने वाले हैं, है ना। तो मतलब वो आंख आंख बंद करके बैठ जाओ, भगवान के दर्शन होने वाले हैं कुल मिला के तुम लोगों को। तो इंक्रीज्ड विजिबिलिटी होने वाली है उनकी, जो पहले धुंधले धुंधले दिख रहे थे तुम्हें या दिख ही नहीं रहे थे, अब उनके दर्शन हो जाएंगे, जीवन धन्य होने वाला है तुम्हारा कुल मिला के। तो increasing visibility of wide range of gods and goddesses in sculpture as well in text. अब तुम्हारा एक्साइटमेंट यहां से कम हो जाएगा, कहोगे कि अभी तो आप दर्शन करवाने वाले थे, अचानक अगली लाइन में आपने सारा एक्साइटमेंट फेल कर दिया। तो विजिबिलिटी आपकी जो इंक्रीज होने वाली है वो ऐसा नहीं है कि आप सामने बैठोगे और कोई प्रकट हो जाने वाला है। स्कल्पचर्स, नए नए स्कल्पचर्स, नई नई मूर्तियां और टेक्स्ट, यानी कि हमें थ्योरी में और मूर्तियों में नए या ऐसे देवता जिनका थोड़ा सा जिक्र पहले था वो अब और क्लियरली हमारे सामने प्रकट होने वाले हैं, हमारे सामने और एक्सप्लेन होके आने वाले हैं। ठीक है, तो कौन से हैं वो? This indicates the continued and even extended worship. इसका मतलब ये है, ये ऊपरी लाइन इंडिकेट करती है कि जो पहले से कुछ देवी देवताओं की पूजा पाठ चल रही थी वो अब और अच्छे से हमारे पास पूरे मूर्ति रूप के रूप में, क्योंकि उस समय तक हमें मूर्ति पूजा के उतने ज़्यादा मंदिर वंदिर और इतने भक्तिमय रूप में उनका एक्सप्लेनेशन नहीं देखने को मिला था। मूर्ति पूजा वगैरह होती थी, ऐसी बात नहीं थी, लेकिन बहुत ही कम एक प्रचलित रूप में होती थी। अब वो बहुत इस्टेब्लिश्ड ऑर्गेनाइज फॉर्म में आपके सामने आने वाली। तो विष्णु हैं, शिव हैं और देवियां हैं जैसे दुर्गा हैं, लक्ष्मी हैं, ये और ज़्यादा विजुलाइज फॉर्म में और डिफरेंट वैरायटीज़ में आपको दिखने वाली हैं। वैरायटीज़ का मतलब क्या है आगे जाके समझोगे, अब सब कुछ यहीं बता देंगे तो फिर पूरे चैप्टर को पढ़ने का क्या मतलब होगा। ठीक है, चलो <clears throat> तो ये जो ये कह रहे हैं कि ये जो आपको यहाँ विजिबिलिटी क्रिएट होने वाली है। इस विजिबिलिटी को आगे और इस पैराग्राफ में क्रिएट किया गया है। मोजाइक की बात थी कि रिलीजियस प्रैक्टिसेस और रिलीजियस बिलीफ जो हैं इनका एक मोज़ेक यानी मिक्सचर क्रिएट होगा। और मिक्सचर कैसे क्रिएट होगा? जब अलग-अलग मान्यताएं, अलग-अलग थॉट प्रोसेसेस, अलग-अलग मेथड ऑफ वर्शिप्स, अलग-अलग फेथ इंटीग्रेट होने की कोशिश करेंगे। क्लियर है? या सोसाइटी में ये एफर्ट्स होंगे कि भले आपकी पूजा पाठ करने के तरीके अलग हों या आपके देवता का नाम अलग हो, ऐसा नहीं है कि वो देवता कोई अलग है, वो हमारे देवता का ही एक एक्सटेंडेड फॉर्म है। क्लियर है? यानी कुल मिला के जैसे भगवान, तो भगवान क्या बन गए? भगवान शिव ही बन गए, भगवान विष्णु ही बन गए। मतलब कहने का कि वो जो भगवान या जो सुप्रीम कॉन्शियसनेस थी पहले, वही सुप्रीम कॉन्शियसनेस भक्ति संत ये कहेंगे कि एक्सप्रेस हो रही है शिव के फॉर्म में और विष्णु के फॉर्म में। फिर ये तो एक एस्टेब्लिश्ड फॉर्म हो गया विष्णु और शिवा का, क्योंकि ये ब्राह्मणाज और जो एलिट सेक्शन है वो भी पूज रहा है। तो जो अभी इंटीग्रेशन ऑफ कल्ट में आपको समझ में आ जाएगा, जो रीजनल लेवल पर, छोटे लेवल पर, या जो वर्ण व्यवस्था में आने, नीचे आने वाले जो लोग थे, वो जिन डिटीज की पूजा करते वो कहाँ जाएंगे? उनको भी एडजस्ट किया जाएगा इसी में, विष्णु में, शिवा में। विष्णु और शिव के रीजनल इनकारनेशंस, क्षेत्रीय अवतार बन के वो निकल के आएंगे। ठीक है, इसीलिए इसको कहा जा रहा है इंटीग्रेशन ऑफ कल्ट्स, यानी सब बेसिकली एक ही हैं, सारी कल्ट को इंटीग्रेट किया जाएगा। क्लियर है? चलिए, तो historians who have tried to understand these development suggested that there were at least two processes at work. तो जो इतिहासकार उस समय के इतिहास को आपके सामने रखने की कोशिश कर रहे हैं, बेचारे बहुत मेहनत कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि आधे से ज़्यादा चीज़ें उनके खुद के समझ में नहीं आ रही हैं, फिर भी आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, तो इसलिए आप लोग भी ध्यान से पढ़िएगा, है ना। तो वो ये बता रहे हैं कि एटलीस्ट दो, यानी ये जो पूरी प्रक्रिया चल रही है इस दौरान पोएट सेंट्स के डेवलपमेंट की, उनके आइडियाज़ के ट्रांसमिशन की, डेवलपमेंट की, स्प्रेड होने की, एट से एटीन सेंचुरी के दौरान जो रिलीजियस और भक्ति चेंजेस हो रहे हैं, इस पूरे पर्टिकुलर टाइम पीरियड में एटलीस्ट दो चीज़ें हो रही हैं। ठीक है, दो चीज़ें, टू प्रोसेसेस साथ में काम कर रही हैं। पहली क्या है? One was a process of disseminating Brahminical ideas. पहली प्रक्रिया जो हमें बहुत पहले से पता है, पहली प्रक्रिया है disseminating the Brahminical ideas. Brahminical ideas का डिसेमिनेशन मींस टू से इसको स्प्रेड करना, ब्राह्मणिकल आइडियाज डिसेमिनेट करना, फैलाना, स्प्रेड करना। Alright, so process of disseminating Brahminical ideas, यानी वो चीजें जो वैदिक एरा से शुरू होती हैं। अभी इतिहास में एक नया चैप्टर आ जाएगा कुछ दिनों में जो ये कहेगा कि वैदिक एज जैसा अलग से कोई एक टाइम या चैप्टर नहीं इंक्लूड हो सकता। क्यों? क्योंकि वैदिक एज का एक्चुअल में बहुत मतलब टाइम पीरियड क्लियर नहीं होता है, तो अभी उसको लेकर डिबेट्स चल रहे हैं। कुछ लोग कह रहे हैं वैदिक एज था ही नहीं, कुछ लोग कह रहे हैं कि वैदिक एज था भी तो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में नहीं था और बहुत पुराना था, जो अंग्रेज कह के गए उस समय का नहीं है। तो अभी बहस वहस चल रही है, जो कुछ क्लियरिटी होगी तो पढ़ाया जाएगा उसको, चिंता नहीं करो। तो वैदिक एज तो थी, ये जरूर क्लियर है। या मैं कह दूं कि वेद तो थे, अब एज ओज को अभी किनारे रख देते हैं, वेद तो थे ही। अब अगर वेद थे तो वेदों में जो चीज़ें लिखी हैं वो भी प्रैक्टिस में है। उस दौरान जो रिलीजियस और आ, मतलब फिलोसॉफिकल प्रैक्टिसेस या टीचिंग्स चल रही थी, उनमें जो ब्राह्मणिकल आइडियाज़ थे वो धीरे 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 करके समय के साथ में चेंज होते रहे। बुद्धिज़्म ने चैलेंज किया तो बुद्धिज़्म के बाद फिर थोड़े बहुत रिफॉर्म्स हुए, फिर समय के साथ और रिफॉर्म्स हुए, और अब इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में जाके और उसको रिफाइन किया गया। तो वो आइडियाज़ पर्टिकुलरली थोड़ा थोड़ा चेंज होके सोसाइटी और टाइम और प्लेस और सर्कमस्टेंस के हिसाब से एडजस्ट होते हुए डिसेमिनेट हो रहे हैं। पहली चीज़ ये, This is exemplified by the composition, compilation and preservation of Puranic text in simple Sanskrit verse. ये हमें कैसे समझ में आता है कि ब्राह्मणिकल आइडियाज डिसेमिनेट हो रहे हैं? ये हमें समझ में आता है, इसका एग्जाम्पल हमें मिलता है कि जो कॉम्पोजिशन, कंपाइलेशन हो रहा है, प्रिजर्वेशन हो रहा है किनका, पुरानिक टेक्स्ट का, है ना। पुराण क्या है? अब कुछ लोग कहते हैं कि पुराण वेदों का हिस्सा नहीं है, ये भी एक अपने आप में बहस चल रही है। अब इतनी बहसें चल रही हैं कि आप उन बहसों पर ध्यान दोगे तो अलग बहस क्रिएट हो जाएगी, तो बहस पे ध्यान नहीं देना है, मैं जितना बताऊँ उतने पे ध्यान देना है। ये एक नई बहस चल रही है अभी, है ना। रिसेंटली सुना होगा कि किसी ने कह दिया था, मतलब एक बड़ा धार्मिक क्वेश्चन क्रिएट हो गया था बहुत सारे बड़े बड़े संतों के बीच में। एक महाराज हैं मध्य प्रदेश के, उन्होंने कहा कि राधा जी ऐसी या ये नहीं या ये हैं। फिर कुछ लोगों ने कहा कि नहीं, ऐसा कैसे कह दिया, और इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा समस्या खड़ी हो गई। फिर कुछ लोगों ने कहा कि वेदों में नहीं है उनका डिस्क्रिप्शन, कुछ लोगों ने कहा पुराणों में है, तो पुराण बहुत बात के हैं, पुराणों में बहुत सारे पुराण मुगल काल के लिखे गए हैं जिनमें बहुत सारी टेम्परिंग हुई है, ऐसा ऐसा आया था। अब ये मैंने इसलिए आपको बता दिया क्योंकि ये न्यूज़ में था, तो न्यूज़ के साथ साथ यहाँ पे इसका रिलेवेंस इसलिए आ गया क्योंकि बहुत सारे ऐसे पुराण हैं जिनको बाद में सिंप्लीफाई किया गया। ऑलराइट, तो ये ब्राह्मणिकल आइडियाज जो डिसेमिनेट हो रहे हैं वो हमें ऐसे पता चलता है कि आगे आने वाले टाइम पर पहले पुराणिक जो पहले जो पुराण लिखे हुए थे, वेदों का ही हिस्सा है पुराण, मैंने अभी कहा वेद व्यास ने वेद लिखे चार, फिर उपवेदा लिखे, फिर और उपनिषद लिखे, फिर पुराण लिखे, ऐसे बहुत सारा, मतलब उनके इतने इंटेलिजेंट आदमी थे कि इतना नॉलेज तो मतलब कंप्यूटर के पास ही हो सकता है जितना स्टोरी उन्होंने स्टोरिंग की थी अपने दिमाग में। तो ये जो पुराण है, नाम ही है इसका पुराण, यानी पुराना, यानी ओल्ड स्टोरीज एक्चुअली। तो इसमें बहुत सारा, लगभग लगभग अठारह पुराण है और 108 उपनिषद है। तो जो 18 पुराण हैं, इन पुराणों में जो संस्कृत इस्तेमाल की गई थी पहले वो क्लिष्ट संस्कृत थी, लेकिन बाद की संस्कृत कैसी है, थोड़ी सी सिंपल संस्कृत है।
सिंपल संस्कृत वर्ड्स है, explicitly meant to be accessible to women and Shudra. तो वो सरल संस्कृत क्यों लिखी गई? ताकि वो सरल संस्कृत जो है वो महिलाएं और शूद्र लोग भी एक्सेस कर सकें। वेदों के दौरान हमने ये देखा था कि महिलाओं को और शूद्रों को पढ़ने का उतना अधिकार नहीं था, खासकर महिलाओं और शूद्रों को संस्कृत पढ़ने का अधिकार नहीं दिया गया था। कुछ कुछ लोगों की बात है ये। अब इसका एक अलग साइड है, अभी तो सिर्फ आप यहाँ पे ध्यान दो कि ऐसा नहीं था, तो बाद में सिंप्लीफाई करने के लिए, इनको भी इंक्लूड करने के लिए उसको सिंप्लीफाई किया गया। क्लियर है? चलो, क्योंकि वैदिक लर्निंग से इनको एक्सक्लूड किया गया था। चलो, at the same time there was a second process. तो पहली प्रोसेस है कि ब्राह्मणिकल आइडियाज को सिंप्लीफाई करके, पहला इस पैराग्राफ से एक चीज तो मैं समझ में आ गई कि पहली चीज चल रही थी कि जो ब्राह्मणिकल आइडियाज या पुराने थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स थे जो वेदास में बने हुए थे या वैदिक काल के बने हुए थे, उनको अपकमिंग जनरेशन के ब्राह्मणिकल लोगों ने सिंप्लीफाई करके सोसाइटी में स्प्रेड करने की कोशिश की। Easy language, easy to comprehend, easy to comprehend for even those sections who were excluded earlier from the Vedic learning. ठीक है, और दूसरी प्रक्रिया क्या चल रही साथ साथ, Brahmanas accepting and reworking the belief and practices. समझो तो ब्राह्मण क्या कर रहे हैं, एक्सेप्टिंग, स्वीकार कर रहे हैं। पहले क्या होता था, पहले रिजिडिटी थी, एक्सेप्टेंस नहीं थी, है ना। ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र में, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य ठीक है, शूद्र और उसके बाद के जो नीचे की कैटेगरीज आ रही थी उनकी बिल्कुल एक्सेप्टेंस नहीं थी, एक तरीके से बायकॉट ही है। बायकॉट नहीं कहोगे तो एक्सक्लूजन जरूर कह सकते हो, बायकॉट तो बिल्कुल नहीं कहना चाहिए, एक्सक्लूजन था उनका सोसाइटी में। लेकिन अब हमें देखने को मिलता है कि ब्राह्मणिकल जो कैटेगरी है दे आर एक्सेप्टिंग, ठीक है, किनको, उन लोगों को भी जो एक्सक्लूडेड थे, वुमेन एंड शूद्राज, वो भी एक्सेप्टेड हो रहे हैं। And reworking the belief and practice of these and other social category. साथ ही साथ जो दूसरे सामाजिक वर्ग हैं, सोशल कैटेगरीज हैं, इनकी जो प्रैक्टिसेस हैं, मैंने थोड़ी देर पहले अभी इस पर्टिकुलर पैराग्राफ के शुरू होने के दौरान ही आपको बताया था इंटीग्रेशन हो रहा है, तो उस इंटीग्रेशन में उनके बिलीफ और उनके प्रैक्टिसेस को अपने साथ एडजस्ट करने की जो तैयारी है उसको भी कर रहे हैं, रिवर्क कर रहे हैं उसके ऊपर। ऑलराइट, चलो। <clears throat> So in fact many belief and practice were shaped through a continuous dialogue, what sociologist have described as. तो ये जो इंटीग्रेशन हो रहा है, यहाँ से अब एक नए उसको, अ, यहाँ पे कॉन्सेप्ट को आपके सामने लाया जाएगा, तो इजी कर देता हूँ मैं ताकि समझ में आ जाए। तो in fact many belief and practices, ये जो बिलीफ और प्रैक्टिसेस दूसरे सोशल कैटेगरीज की इंटीग्रेट करने की कोशिश की जा रही है, ये कैसे हो रही है? थ्रू द कॉन्टिन्यूअस डायलॉग, यानी इंटरैक्शन के through. Continuous dialogue simply means to say कि now since Brahmanas were ready to accommodate the other social categories which were excluded, which were excluded earlier, जो पहले exclude की गई थी social categories, उनको भी अब अपने में समाहित करने, अपने में एडजस्ट करने के लिए, अपने साथ लेने के लिए तैयार हो रहे थे। ठीक है, तो ऑब्वियसली बात है, एक इंटरेक्शन होगा, एक डायलॉग क्रिएट होगा, बातचीत होगी, है ना, एक दूसरे के मेथड्स को समझने की कोशिश करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, अभी जब एग्जाम्पल ही दूंगा तभी समझ में आ जाएगा बहुत अच्छे से, है ना। मतलब पहले क्यों दे दो, अब एग्जाम्पल जब आएगा ही तो वहीं पे ही उसके रिलेवेंसी में ही बातचीत कर लेंगे। तो ये जो डायलॉग हो रहा है उस डायलॉग को एक समाजशास्त्री, सोशोलॉजिस्ट्स हैं, वो अपने अलग नज़रिए से देखने की कोशिश करते हैं। और वो इस इंटीग्रेशन को कैसे देखने की कोशिश करते हैं कि ग्रेट संस्कृत पुरानिक ट्रेडिशन और लिटिल ट्रेडिशंस का एक इंटीग्रेशन हुआ। मतलब उन्होंने कहा कि जो ये ब्राह्मणिकल ग्रुप है, ये कौन है, ये अपर लेवल पर रहने वाले, इन्हीं को वो कह रहे हैं great Sanskrit tradition, great Sanskrit tradition में इंक्लूड कर रहे हैं, ठीक है, अब ठीक है मेरे ख्याल से। और जो आपके लिटिल वाले हैं, लिटिल कौन है, ये दूसरी सोशल कैटेगरी है जो एक्सक्लूडेड है सोशल कैटेगरी, उसकी बात हो रही है यहाँ पे, क्लियर। तो <clears throat> एग्जाम्पल जो है वो यहाँ पे अगले पैराग्राफ में है, उसको इंक्लूड कर लेते हैं। One of the most striking example, great और लिटिल के बीच में जो डायलॉग क्रिएट हुआ और जो इंटीग्रेशन हुआ, इसका एक एग्जाम्पल देने की कोशिश की उन्होंने। अब एग्जाम्पल दिया है तो मैं पहले आपको सरल तरीके से बता देता हूं, फिर जो लिखा है वो बता देता हूं। देखो, मान लीजिए जैसे ब्राह्मणिकल ग्रुप के लोग हो गए। अब ब्राह्मणिकल ग्रुप के जो लोग हो गए, भगवान विष्णु, तो इन्होंने कहा कि भगवान विष्णु हैं और भगवान विष्णु का बेसिकली इन्होंने जो रिस्पॉन्सिबिलिटी एज्यूम की कर रखी है वो मेंटेनेंस की, पूरे जो यूनिवर्स का मेंटेनेंस है, ठीक है, यानी पालन पोषण है, इसकी जिम्मेदारी भगवान विष्णु ने ले रखी है, ठीक है। चलिए, और भगवान विष्णु को क्या क्या है, भगवान विष्णु ही बेसिकली जो यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस है, जो सुप्रीम एनर्जी है, उसका एक एक्सप्रेशन है। ये वेदों में और आगे जाके ब्राह्मणिकल आइडियाज में एक्सप्रेस हो गया। ये हो गया ग्रेट ट्रेडिशन का एक आइडिया, ग्रेट ट्रेडिशन का एक आइडिया। अब जो शूद्र थे, चांडाल रहे होंगे या और क्षेत्रीय कैटेगरी के लोग, क्षेत्रीय कैटेगरी मतलब बहुत रीजनल लेवल पर जो छोटी छोटी और ट्राइब्स रही होंगी, मतलब जो ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य में से अलग रही होंगी, ऐसा कहते हैं हम। तो वर्ण व्यवस्था में जो नीचे आने वाले लोग थे, ऐसे इनको कहा गया। वैसे मान ले मैं, मैं कहता हूं अदर ट्राइब्स या other social category, OSC, other social category, इनके एक भगवान है जगन्नाथ, क्लियर। चलो, तो यहां पर कहा गया ऐसा कि एक देवता की पूजा करते थे छोटे छोटे ट्राइब के लोग, है ना। चलो, अब इनको उन्होंने नाम दिया था जगन्नाथ।
और इनके जो मेथड ऑफ वर्शिप थे वो भी बहुत कुछ ऐसे थे जैसे भगवान विष्णु की पूजा होती थी। ये ट्राइब के लोग या अदर सोशल कैटेगरी के लोग अपना इनकी पूजा पाठ करके खुश थे। जैसे जैसे सामाजिक परिवर्तन हुए आगे जाके और आठवीं से आठ, अठारहवीं शताब्दी, एट से एटीन सेंचुरी के बीच में जो ब्राह्मणिकल आइडियाज़ डाइल्यूट होकर डिसेमिनेट हो रहे थे, जो हमने ऊपर पढ़ा पहले प्रोसेस में, उसमें ब्राह्मणास ने देखा कि बेसिकली जैसे भगवान विष्णु इज द रिफ्लेक्शन और expression of the supreme consciousness, तो उन्होंने जगन्नाथ को भी कहा कि Jagannath is also form of Vishnu. तो कुल मिला के ब्राह्मण्स ने अदर सोशल कैटेगरीज या ट्राइब को अपने ही एक तरीके से अंदर समाहित करने की कोशिश की, या कह दो ये कह दिया कि भाई तुम अलग नहीं हो, तुम जो जगन्नाथ की पूजा करते हो जगन्नाथ ही विष्णु है। समझ में आ रही बात ये? So one of the most striking example of this process, इस इंटीग्रेशन ऑफ कल्ट का जो एक स्ट्राइकिंग एग्जाम्पल देने की कोशिश की गई है वो ये है कि पूरी उड़ीसा में जहां पर प्रिंसिपल डीटी कौन है, जगन्नाथ है। ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास जगन्नाथ की पूजा पाठ जो है वो शुरू होती है, ऐसा आपकी बुक कहती है। कुछ लोग कहते हैं इसके पहले भी है। चलो, तो जगन्नाथ का मतलब क्या है? Literally lord of the world, Jagannath यानी जगत के नाथ। Alright, so he was included as a form of Vishnu. इनको भी क्या कहा गया? एक भगवान विष्णु के ही ये फॉर्म है। क्लियर हो रही बात आपको? हाँ, तो आप देखोगे if you compare figure 6.2 with figure 4.26, figure 4.26 जो है वो यहां पे आपको इंक्लूड हो जाएगा, आप देख लोगे, है ना ये। तो फिगर 4.26 यहां पर आपके चैप्टर 4 में दिया है जिसमें भगवान विष्णु लेटे हुए हैं। क्लियर है? तो 6.2 और 4.26 में जो फिगर दिए गए हैं वो डिफरेंट वे में रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हैं विष्णु के ही फॉर्म दोनों, विष्णु के ही फॉर्म दोनों हैं, लेकिन डिफरेंट वे में रिप्रेजेंट किया गया है। यहां पर आप देखोगे जो जगन्नाथ की मूर्ति है, क्या जगन्नाथ की मूर्ति वैसी दिख रही है आपको जो 4.26 में दिखाई गई? नहीं, अलग ही तरीके से है, ठीक है। लेकिन फिर भी ब्राह्मणाज इनको क्या इंक्लूड कर रहे हैं? विष्णु के फॉर्म के रूप में इंक्लूड कर रहे हैं, ठीक है। सो इन दिस इंस्टेंस, यानी इस इंस्टेंस में local deity whose image was and continuous to be continues to be made of a wood by local tribal specialist. चूंकि उस तरह की मूर्ति जो लेटी हुई मूर्ति है वो बनाने के लिए बहुत एक्सपर्टीज और मतलब मेहनत और रिसोर्सेज चाहिए होंगे, लेकिन ट्राइबल्स ने सिंपल वे में ऐसे वुडन मूर्ति मूर्ति अपने हिसाब से कार्व आउट कर ली थी और उसकी पूजा करने लगे, है ना। और धीरे धीरे उसके साथ में उनका एक बहुत बड़ा गहरा अटैचमेंट जुड़ गया और वो उनके देवता बन गए। लेकिन जब ब्राह्मणिकल आइडियाज़ में या ग्रेट ट्रेडिशन में उसको इंक्लूड कर लिया गया या इंटीग्रेशन हो गया बड़े का और छोटे का दोनों का, या कह दो कि ब्राह्मणाज ने कहा कि नहीं आप जो पूजा कर रहे हैं ये मत मानिए कि कोई अलग देवता है, ये भी वही ही है, ये भी विष्णु के ही फॉर्म है। यानी आप जो कर रहे हो कोई ऐसा नहीं कर रहे हो कि कोई एबोमिनेबल काम कर रहे हो, आप भी उस सुप्रीम की ही पूजा कर रहे हो। ऐसा मत सोचो कि कुछ अलग है, ये भी हमारे ही भगवान के फॉर्म है, हम भी इनकी ही पूजा करेंगे, चलो हम भी तुम्हारे साथ इनकी पूजा करेंगे। ऐसा नहीं है कि तुम हमारे देवता की पूजा नहीं कर सकते या हम तुम्हारे देवता की पूजा नहीं कर सकते, सारे भगवान एक ही हैं कुल मिला के। तो वननेस वाला कॉन्सेप्ट यहाँ पर लेके आ गए वो लोग। क्लियर है? चलो। <clears throat> तो ग्रेट ट्रेडिशन और लेसर ट्रेडिशन या ग्रेट आइडियाज़ और लिटिल आइडियाज़ के बीच इंटीग्रेशन का एक एग्जाम्पल हो गया कि किस तरीके से दूसरी जो प्रोसेस, पहली प्रोसेस में कि आइडियाज़ डिसेमिनेट हो रहे थे सिंपल लैंग्वेज में, और दूसरी तरफ कि किस तरीके से ब्राह्मणिकल जो ग्रुप के लोग हैं ये साथ साथ अदर सोशल कैटेगरीज को भी अपने ही प्रैक्टिसेस में इंक्लूड करने की कोशिश कर रहे हैं, या कह दो कि जो प्रैक्टिसेस उनकी हैं उसको वो वैलिडेट कर रहे हैं उन प्रैक्टिसेस से जो प्रैक्टिसेस को वो पहले नहीं वैलिडेट करते थे। पहले ये जो ट्राइबल के देवी देवता होते थे उनको वो लोग नहीं मानते थे, वो कहते थे नहीं हम तो विष्णु की पूजा कर रहे हैं, या विष्णु का फॉर्म तुम्हारे इस फॉर्म से अलग है। क्लियर है? चलो। <clears throat> So at the same time Vishnu was visualized in a way that was very different from that in the other parts of the country. Clear है? मतलब विष्णु वो भी है जो फिगर 4.26 में है, 4.26 में है। विष्णु का फॉर्म वो भी है जो एक बहुत ऑपुलेंस के साथ दिखाया गया है, बड़े बहुत विशिष्ट मंत्र और रिचुअल्स के साथ उनकी पूजा होती है। और विष्णु का ये फॉर्म ये भी है जहां पर बहुत ही सिंपल तरीके से उनकी पूजा होती है, बहुत ज़्यादा रिचुअल्स नहीं है, भोग लग गया और छोटी मोटी कुछ और पूजा पाठ हो गई, कविताएं हो गई या कुछ भजन हो गए, इतने में भी वो खुश हैं। तो इस तरीके से भी किया जा सकता है, उस तरीके से भी किया जा सकता है, इसी को इंटीग्रेशन कहते हैं। अब यहाँ इस पैराग्राफ के पास मैं थोड़ा सा रोक के आपको ये जो बॉक्स में लिखी हुई चीज़ है ये मैंने वैसे समझा दिया और फिर भी आपको बता देता हूँ ताकि रह ना जाए। तो ग्रेट एंड लिटिल ट्रेडिशन मेरे ख्याल से समझ में आ गया। ये कुछ भी नहीं है आपको कंफ्यूज करने के लिए, है ना। होता है ना कि भाई किताब में कुछ भारी भरकम तो होना चाहिए, तो यहाँ पे सोशलॉजिस्ट वर्ड आया ना कि समाजशास्त्री, तो अब समाजशास्त्री थोड़ा ज्ञान तो देंगे अपना। तो इन लोगों ने <clears throat> मतलब इन लोगों ने क्या, एक समाजशास्त्री है जिनका नाम आ जाएगा अभी यहाँ पे। <clears throat> The term great and little tradition was coined by a sociologist named Robert Redfield. अब ये भाई साहब जो है रॉबर्ट रेडफील्ड ट्वेंटियथ सेंचुरी में जब इंडिया की उस रिलीजियस हिस्ट्री को, सोशल डेवलपमेंट को समझने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा कुछ जरूरी नहीं था कि था ये वर्ड, ये वर्ड तो इनके दिए हुए हैं अंग्रेज भाई साहब के। ये जो इंटीग्रेशन की प्रोसेस हो रही थी, ये जो सोशियोलॉजिकल साइकोलॉजिकल चेंजेस हो रहे थे, ये जो उस समय के ब्राह्मणों का व्यू ब्रॉड हो रहा था, क्लियर है, और वो लोग देवी देवताओं की पूजा पद्धति में जो डिस्क्रिमिनेशन था उसको खत्म कर रहे थे, इसको इन्होंने नाम दे दिया integration of great and little ideas या ट्रेडिशंस। ठीक है, अंग्रेजों की हमेशा से आदत रही थोड़ा सा, ये सिंपल वर्ड में भी कह सकते थे इंटीग्रेशन हो रहा था कल्ट्स का, जो कि इस पर्टिकुलर पैराग्राफ में लिखा हुआ था। पर यह है कि ठीक है चलो थोड़ा सा इसको और है ना दिमाग में एक आइडिया क्रिएट हो जाए कि ग्रेट कौन है, लिटिल कौन है, तो वो ग्रेट और लिटिल वर्ड यहाँ पर देकर आपको बताने की कोशिश की गई है कि एक उच्च वर्ग था, एक निम्न वर्ग था, और कुछ भी नहीं है। क्लियर है? तो रॉबर्ट रेडफील्ड जो है ट्वेंटियथ सेंचुरी में इन्होंने डिस्क्राइब किया है cultural practices of peasant society. Peasant society कौन है? लिटिल आइडियाज वाली है। ठीक है, ये जो लिटिल ट्रेडिशन वाले लोग हैं, यही भाई साहब, ये लिटिल ट्रेडिशन वाले जो लोग हैं पीजेंट सोसाइटी के लोग हैं, या इन्हीं के लिए दूसरी मैं एक टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल कर दूं, अदर सोशल कैटेगरी जो अभी दिया हुआ है। क्लियर? चलो, तो इनके जो ऑब्जर्व रिचुअल्स थे, कस्टम्स थे, है ना, ये इनके हिसाब से डेवलप हुए थे। इन्होंने अपनी प्रैक्टिसेस को खुद डेवलप किया था, क्योंकि बहुत पहले जब वैदिक काल में थे तो वैदिक काल में ब्राह्मणास के अपने वेदों के हिसाब से चीज़ें चल रही थी, और शूद्रों को तो पूजा पाठ और बाकी दूसरी कैटेगरीज को अधिकार ही नहीं था, पर उनका भी मन होता था कभी कभी कि हमारे भी देवता हों, हम भी उनकी पूजा पाठ में इंक्लूड हों, है ना, हमको भी किसी के साथ लविंग एक्सचेंज करने का मन कर रहा है। क्लियर है? तो उनकी अपनी प्रैक्टिसेस, रिचुअल्स डेवलप हो रहे थे। चलो <clears throat> है ना, तो एक ब्राह्मण और एक जो आपके जो छोटे-छोटे लोग हैं इनको कहा गया लिटिल आइडियाज, है ना। चलो <clears throat> तो at the same time peasant also followed local practices that did not necessarily correspond with those of the great tradition. तो भाई एक इनकी प्रैक्टिसेस हो गई और दूसरी प्रैक्टिसेस कैसे हो गई, उस ट्रेडिशन की जो प्रीस्टली क्लास की प्रैक्टिसेस थे। प्रीस्टली क्लास कौन है? वही ब्राह्मणिकल क्लास। तो जो प्रीस्टली क्लास थी इनके आइडियाज को ग्रेट ट्रेडिशन नाम दे दिया गया, और जो पीजेंट्स थे या अदर सोशल कैटेगरीज हैं, इनके जो कस्टम हैं, ट्रेडिशंस हैं, रिचुअल्स हैं, मेथड ऑफ वर्शिप हैं, इनको लेसर ट्रेडिशन का नाम दे दिया गया। क्लियर है? तो इस तरीके से ग्रेट और लिटिल ट्रेडिशन दो वर्ड इंक्लूड हो गए या क्वाइंड किए गए रॉबर्ट रेडफील्ड के द्वारा। क्लियर है? चलो <clears throat> अब क्या कहते हैं, यहां से समझो, मतलब लास्ट कंक्लूजन देख लो, ऊपर तो बस वही, जब पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा, मेरे समझाने के बाद बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। सो ही आल्सो नोटिस, इन्होंने क्या नोटिस किया, that both great and little traditions change over time through a process of interaction. बस वही इंटरेक्शन को यहाँ पर डायलॉग की संज्ञा दी गई है, या जो डायलॉग वर्ड इंक्लूड किया गया है उसी को आप इंटरेक्शन से रिप्लेस कर दो। यानी समय के साथ जब इनके बीच में इंटरेक्शन हुआ या इनके बीच में जब बातचीत शुरू हुई, इनके, इनके साथ में एक कॉन्टैक्ट क्रिएट हुआ, और उस कॉन्टैक्ट में ब्राह्मण्स जो है उनके जो अपग्रेडेड या जो ब्रॉड विजन है उसमें लेसर ट्रेडिशंस की प्रैक्टिस को इंक्लूड किया जाने लगा, तो उसी को ये कह रहे हैं कि इनके साथ में इंटरेक्शन हुआ और उस इंटरेक्शन का ही नतीजा है कि धीरे धीरे ग्रेट और लिटिल ट्रेडिशन का इंटीग्रेशन हो गया। So while scholars accept the significance of these categories and process, they are often uncomfortable with the hierarchy suggested by the terms great and little. भाई बहुत सारे जो सोशल कैटेगरीज में ये डिफरेंशिएशन किए गए हैं, स्कॉलर्स एक्सेप्ट तो कर लेते हैं, लेकिन कई बार उनके लिए कंफ्यूजिंग हो जाता है क्योंकि ये इतना सबलाइम था और इतना स्मूथ था कि इसको डिस्टिंग्विश करना, इसको डिफरेंशिएट करना इतना आसान नहीं रहता है। क्लियर है? चलो <clears throat> तो the use of quotation marks for great and little is one way of indicating this. मतलब बस ये जो इंटरेक्शन हो रहा है इस हायरार्की में, इसको समझाने के लिए आपको दिया गया है। बहुत ज़्यादा दिमाग ना लगाएँ कृपया, और कंफ्यूज ना हो बस कुल मिला के। मेरे ख्याल से अगर समझ में आ गया है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं समझ में आया तो बताना मुझे, फिर से कोशिश की जाएगी। Such instances of integration were evident amongst goddess cults as well, यानी देवताओं के साथ तो था ही, देवियों के साथ भी यही हुआ आगे जाके। यानी जैसे विष्णु और शिवा के फॉर्म थे उनको इंटीग्रेट किया गया, वैसे ही आगे जाके बहुत सारी उनकी जो फेमिनिन इनकारनेशंस हैं भगवान के, उनको भी इंटीग्रेट करने की कोशिश की गई। ऐसा नहीं कि सिर्फ ये, अ, जो पुरुष अवतार हैं उनके साथ ऐसा हो रहा है। क्लियर? जैसे आगे जाके हम देख रहे हैं लक्ष्मी की पूजा हो रही है, या आगे जाके दुर्गा की पूजा हो रही है, पार्वती जी की पूजा हो रही है। क्लियर है? तो पार्वती को भगवान शिवा की पत्नी, लक्ष्मी की पूजा यानी विष्णु की पत्नी, विष्णु के कॉन्सर्ट के रूप में, यानी कुल मिला के देखो क्या होता है, जैसे किसी सरल तरीके समझाते हैं, जैसे किसी ट्राइब में जाना या गांव में ही कहीं जाना, वहां गांव में किसी कुल देवी की पूजा हो रही होगी तुम्हारे, ठीक है, किसी देवी की पूजा हो रही, देवी का कोई एक नाम हो सकता है, फिर तुम उसकी ओरिजिन ट्रेस करने की कोशिश करना, तो उसकी एक स्टोरी होगी, ध्यान रखना, उस स्टोरी में भी कुछ ऐसी चीज़ होगी कि अच्छा ये इनसे रिलेटेड है, यानी कहीं ना कहीं कोई ना कोई देवी देवता जो है वो किसी ना किसी तरीके से एक बड़े देवी देवता से इनडायरेक्टली या डायरेक्टली कनेक्टेड निकल के ही आ जाएंगे। क्लियर है? तो ये एक तरीके से इंटीग्रेशन हो गया, मतलब देवियों का भी इंटीग्रेशन हुआ, ऐसा नहीं कि सिर्फ गॉड का इंटीग्रेशन हुआ, गॉडेसेस को भी इंक्लूड किया गया इस इंटीग्रेशन की प्रोसेस में। होपफुली ये चीज आपके समझ में आ गई होगी। नाउ डिफरेंस एंड कॉन्फ्लिक्ट्स, अब इंटीग्रेशन हो रहा है तो कुछ एक दूसरा पहलू भी देखना जरूरी है, डिफरेंसेस एंड कॉन्फ्लिक्ट्स। अब आप कहोगे कि इंटीग्रेशन हो रहा है और कल्ट्स एक दूसरे के साथ में मिल रही हैं, तो फिर डिफरेंसेस और कॉन्फ्लिक्ट क्यों अराइज हो रहे हैं? देखो आपका जो चैप्टर है ना, ये अभी एग्जैक्टली शुरू हुआ नहीं, मतलब Bhakti and Sufi tradition chapter है ना इसका नाम, तो भक्ति कहाँ आई अभी, आई क्या नहीं? भक्ति आएगी जब एक बैकग्राउंड क्रिएट हो जाएगा। तो ये पूरा बैकग्राउंड क्रिएट हो रहा है और इसके जस्ट वाले पैराग्राफ में भक्ति शुरू हो जाएगी, आप सब लोग नाचने गाने झूमने लग जाओगे, <laughs> ठीक है। उसके पहले थोड़ा हौच पौच क्रिएट होगा और उस हौच पौच में अभी तक का जो पहला पैराग्राफ है उसने आपको एक चीज बता दी कि इंटीग्रेशन हो रहा है, यानी कहीं नहीं एक, कहीं ना कहीं एक ब्रॉड विजन क्रिएट होने की कोशिश हो रही है, एक बैकग्राउंड ऐसा क्रिएट हो रहा है। लेकिन इस इंटीग्रेशन में ऑब्वियस सी बात है, ये तो हम समझ चुके हैं कि अलग अलग टाइप के मेथड ऑफ वर्शिप्स, अलग अलग टाइप के रिचुअल्स को मानने वाले, अलग अलग टाइप के थॉट प्रोसेस वाले लोग इंटीग्रेट हो रहे हैं ना, तो कहीं ना कहीं उनके बीच में डिफरेंसेस भी दिखेंगे, कॉन्फ्लिक्ट भी दिखेंगे। हाँ, तो ये पैराग्राफ आपको उस एस्पेक्ट को दिखाने की कोशिश करेगा जो एस्पेक्ट वहां पर, वहां पर एक पहलू, पहलू दिखाया गया कि इंटीग्रेशन हो रहा है, लेकिन इंटीग्रेशन के साथ साथ डिफरेंसेस हैं तब ना इंटीग्रेशन हो रहा है। हाँ, उस इंटीग्रेशन के बावजूद भी कुछ डिफरेंसेस और कॉन्फ्लिक्ट बचे रह गए और आगे जाकर फिर भक्ति आएगा ऐसे एक बैकग्राउंड में जो इन सब को कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक रिलीफ देगा। ठीक है, चलो, so difference and conflicts often associated with goddess. हमारी जो, आ, पिछली जो ये पैराग्राफ की कहानी थी ये खत्म कहाँ पे हुई कि गॉडेसेस का भी इंटीग्रेशन हो गया। तो बहुत सारी ऐसी देवियां थी, बहुत सारे ऐसे गॉडेसेस के फॉर्म्स थे जिनकी पूजा जो होती थी वो तांत्रिक पूजा में इंक्लूड होती थी। मतलब कह दो कि बहुत सारी ऐसी देवियां थीं जिन देवियों को तंत्र की देवी कहा जाता था, जो आज भी चलती हैं। आज भी आप बहुत सारी ऐसी देवियों के नाम, जैसे असम की तरफ चले जाइए, उधर कामाख्या, और मतलब कहीं ना कहीं उन देवियों को तंत्र की वर्शिप में इंक्लूड किया गया है। तंत्र क्या होता था? तंत्र एक तरीके के एक कुछ रिचुअलिस्टिक मेथड ऑफ वर्शिप का एक ऐसा जरिया होता था जिसमें कुछ ना कुछ ऐसे रिचुअल्स का, मेथड्स का, प्रोसेसेस का इस्तेमाल करके कुछ एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव्स, कुछ एक पर्टिकुलर एम्स को फुलफिल किया जाता था, है ना। तो ये जो तांत्रिक प्रैक्टिसेस थे ये उस समय पूरे भारत में फैली हुई थी, पूरे सब कॉन्टिनेंट में फैली हुई थी, वाइड स्प्रेड फैली हुई थी। ऐसा इसलिए था क्योंकि इस तंत्र की प्रैक्टिस में कहीं भी कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं था। ध्यान रखिएगा, तंत्र की प्रैक्टिस में आगे जाके इनफैक्ट जैसे हम आठ से अठारहवीं शताब्दी की कहानी पढ़ रहे हैं, एट्थ से जो एटीन सेंचुरी की हम स्टोरी पढ़ रहे हैं ना, इसमें आप देखोगे आगे जाके अभी तक तो आपको वैदिक और पुरानी, लेकिन धीरे धीरे आपको इसी एट सेंचुरी के दौरान क्या है, इन्वेजन ऑफ इस्लाम और इस्लाम का डेवलपमेंट भी मिल जाएगा, जो कि हम इसीलिए चैप्टर भक्ति सूफी दिए ही है, जो कि हम आगे पढ़ेंगे भी अभी। तो आप देखोगे बहुत सारे ऐसे इस्लामिक फेथ को मानने वाले लोग थे जो तंत्र सीखे भारत में आके। क्लियर है? तो मतलब इसमें कहीं पर कोई कास्ट का, रिलीजन का, मेथड ऑफ वर्शिप का या कुछ ऐसा लेना देना नहीं था। आप तंत्र मा-, को मानते हैं या तंत्र सीखना ही आपको, तो आइए आप एक गुरु बनाइए, उस गुरु के लिए सबमिसिव हो जाइए, बात खत्म, इतना चाहिए होता था। और आप गुरु के लिए ताउम्र सबमिसिव रहिए, बस जो वो सिखाए उसको सीख लीजिए। तो ये चीज, या जो भी देवता होता था रीजनल उस तंत्र का, उसको आप सरेंडर करिए और गुरु को सरेंडर करिए और आप तंत्र, तंत्र सीखना शुरू कर दीजिए। तो इट वाज इजी। क्लियर है? चलो, तो तांत्रिक प्रैक्टिसेस उस समय पूरे कॉन्टिनेंट में, सब कॉन्टिनेंट में फैली हुई थी और ये उस सेक्शन को भी इजीली अवेलेबल थी जो सेक्शन बाइकॉटेड था वुमेन को। यानी इसमें कोई महिला का, पुरुष का कोई भेदभाव ही नहीं था। They were open to women and man.
equally, and practitioners often ignore differences of caste and class, ठीक है, within the ritual context, ठीक है, रिचुअल कॉन्टेक्स्ट के, अ, इंपॉर्टेंस में वो लोग कास्टिज्म को सब किनारे रख देते थे। चलो, तो इनमें से बहुत सारे ऐसे आइडियाज थे जो आगे जाके, यानी इन्हीं तंत्र प्रैक्टिसेस ने या इसी तंत्र ने शैविज्म को भी आगे जाके, विश-, अ, वैष्णविज्म को आगे जाके, बुद्धिज्म को भी आगे जाके इन्फ्लुएंस किया। एक साइड देखा भी आपने इंटीग्रेशन में क्या हुआ, ग्रेट ने लिटिल को अपने अंदर एडजस्ट करने की कोशिश की, लेकिन लिटिल भी कहीं ना कहीं ग्रेट ट्रेडिशन को इन्फ्लुएंस कर रहा होगा। कैसे इन्फ्लुएंस कर रहा होगा ये देखो, तो आगे जाके बहुत बड़े लेवल पर शैविज्म और बुद्धिज्म को भी इन तांत्रिक प्रैक्टिसेस ने इन्फ्लुएंस किया, वैष्णविज्म को बहुत कम किया, ना के बराबर किया कुल मिला के, ठीक है। वैष्णविज्म में आपको तंत्र वंत्र देखने को नहीं मिलेगा ज्यादा। चलो, <clears throat> बुद्धिज्म में एक अलग ही ब्रांच ही चलती है वज्रयान की, जिसमें पूरा तंत्र, तंत्रिज्म ही चलता है, ठीक है। शैविज्म में भी बहुत ज्यादा है ना, शाक्त लोग, देवी की उपासना करने वाले, जो शक्ति, शक्ति की उपासना करने वाले शाक्त कहलाते हैं। तो ये शाक्त जो वर्शिपर्स हैं ये बेसिकली बहुत कुछ तंत्र वंत्र में इंटरेस्टेड रहते हैं, ठीक है। चलो, <clears throat> ईस्टर्न, नॉर्दर्न और सदर्न पोर्शन जो है सब कॉन्टिनेंट का, ये इस प्रकार के तंत्र, अ, तांत्रिक मेथड में पूरी तरीके से भरा हुआ था। चलो, तो एक, एक चीज ये देखने को मिलती है कि कहीं ना कहीं एक डिफरेंस ये क्रिएट हो रहा है। दूसरा आगे जाके, अभी कॉन्फ्लिक्ट नहीं, अभी हम सिर्फ डिफरेंसेस की बात कर रहे हैं। दूसरा क्या, all of these somewhat divergent and even disparate belief and practices would come to be classified as Hindu over the course of next millennium. तो ये जितनी भी डाइवर्जेंट, डाइवर्जेंट का मतलब है कि जो सेट पाथ था उससे डाइवर्टेड है। सेट पाथ क्या है वो क्लियर होगा, सेट पाथ क्या था अभी क्लियर होगा, यहाँ पे बता देता हूँ, इस पैराग्राफ में क्लियर ही हो जाएगा। सेट पाथ था कि जो वैदिक काल से देवी देवता चले आ रहे थे, इंद्र हो गए, अग्नि हो गए, ठीक है, वरुण हो गए, सोम हो गए, है ना, पुरानी ट्रेडिशंस की जो डीटीज थी, जो देवी देवताएँ थे, वो सेट नॉर्म्स में चले आ रहे थे। लेकिन आगे जाके इनकी उपासना से अलग डाइवर्जेंट विष्णु और शिव, फिर उनसे भी और ज्यादा डाइवर्जन हुआ कि ये अलग ही तंत्र चल गया। तो ये जो डाइवर्जेंट ग्रुप है, है ना, और जो डिस्परेट बिलीफ और प्रैक्टिसेस थी, इनको भी एडजस्ट कर लिया गया लंबे समय के दौरान। ये अपना एक अलग ही ग्रुप चल रहा था, लेकिन लंबे समय के दौरान इसको किसमें इंक्लूड कर लिया गया, हिंदू मेथड ऑफ वर्शिप्स में, वर्शिप्स में इंक्लूड कर लिया गया। क्लियर है? चलो, <clears throat> तो आगे जाके एक अग्नि, इंद्र और सोम, इनका पूरा डिफरेंस बहुत बड़े लेवल पर हो गया। ये मार्जिन में चले गए और इनकी जगह पर दूसरे विजुअल रिप्रेजेंटेशंस, विजुअल रिप्रेजेंटेशन मतलब इन डिटीज को दूसरे डिटीज से रिप्लेस कर दिया गया, जिसकी जगह पर विष्णु, शिव, जो हम ऊपर ही पढ़ चुके हैं, ये सब कुछ आ गए। क्लियर है? <clears throat> गॉडेसेस आ गई बहुत सारी। चलो, And while we can catch a glimpse of Vishnu, Shiva and goddess in Vedic mantras, these have little in common with the elaborate Puranic mythologies. इनमें बहुत देखोगे तो कोई समानता नहीं देखने, देखने को मिलेगी, ठीक है, बहुत अलग-अलग है, पूरे देवी देवता सब अलग हैं। जो इंद्र अग्नि वरुण के, अ, रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ड्यूटीज या इनके फंक्शंस थे वेदास में, ये और जो, अ, यहाँ पर शिवा, विष्णु और दूसरी गॉडेसेस आ रही हैं जिनको अब बाकी, बाकी के आने वाले समय में वैदिक मंत्रास डेडिकेट किए जा रहे हैं, इनकी पूरी प्रैक्टिसेस अलग है या, अ, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज अलग है, या ये जो परफॉर्म कर रहे हैं टास्क ये डिफरेंट है पूरी। इनका थोड़ा सा जो, अ, कह दो कि एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस है, इनका जो, अ, कह दो कि एक तरीके से दायरा है वो काफ़ी ज़्यादा ब्रॉड है पुराने देवी देवताओं के कंपैरिजन में। चलो, <clears throat> However, in spite of these obvious discrepancies, इन असमानताओं या डिस्क्रिपेंसीज के बावजूद भी भले डीटीज चेंज हो रही हैं या जो गॉड और गॉडेसेस हैं ये चेंज हो रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वेद को जो, अ, एक्नॉलेजमेंट मिला या वेद का जो रिस्पेक्ट था वो कम नहीं हुआ। वेद पहले भी अथॉरिटेटिव टेक्स्ट थे और आगे भी, यानी हम देखते हैं कि ढाई हजार साल का जो वो टाइम पीरियड शुरू होता है, है ना, सिक्स सेंचुरी बीसी के आसपास से, तो वहाँ से अगर हम ले लें तो first millennium BC, in fact Vedic era, Buddhism, Jainism वो एरा, उसके बाद का एरा, और अभी एट से एटीन सेंचुरी का जो पूरा डेवलपमेंट हो रहा है, इन सब में पहले भी वेद अथॉरिटेटिव टेक्स्ट थे और आगे भी जाके अथॉरिटिव टेक्स्ट के तौर पर ही रहे। क्लियर है? चलो, तो ये डिफरेंसेस समझाने की कोशिश की गई है कि इस तरीके से डिफरेंसेस हैं देवी देवताओं में, मान्यताओं में, रीजनल जो तांत्रिक प्रैक्टिसेस हैं इनके कॉन्टेक्स्ट में, फिर कॉन्फ्लिक्ट्स। अब कॉन्फ्लिक्ट्स की बात हो रही है। नॉट सरप्राइजिंगली, यानी जब डिफरेंसेस हैं तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कोई सरप्राइज की बात नहीं, कोई आश्चर्य की बात नहीं है कि कॉन्फ्लिक्ट्स भी होंगे। Some time conflicts were also there, वहाँ पर कुछ विवाद की स्थिति भी क्रिएट होगी, कॉन्फ्लिक्ट्स भी हैं। क्या? Those who valued the Vedic tradition, ऐसे लोग जो कोर वैदिक ट्रेडिशन को मानने वाले लोग थे, ठीक है, इनका कॉन्फ्लिक्ट किससे है? दे कंडेम्ड प्रैक्टिसेस, ये उन प्रैक्टिसेस को, उस तरह के रिचुअल मेथड्स को पूरी तरह से कंडेम करेंगे, क्रिटिसाइज करेंगे, that went beyond the closely regulated contact with the divine through the performance of sacrifices. यानी पुराने समय में जो यज्ञ, सैक्रिफाइस और प्रिसाइजली चैंट मंत्रास यानी मंत्र वगैरह के आह्वान वगैरह के द्वारा जो देवी देवताओं की पूजा उपासना होती थी वो, तो यज्ञ, हवन, पूजा पाठ और वेदों मंत्रों के पू-, अ, उच्चारण के द्वारा जो पूजा पाठ करके एक, एक, एक रेगुलेटेड मेथड चल रही थी उसके बियॉन्ड जाके जो लोग प्रैक्टिसेस कर रहे हैं उसको कंडेम करेंगे। क्लियर? यानी वो लोग कुल मिला के सीधे शब्दों में ऐसा कि वो लोग जो वैदिक ट्रेडिशन को मानते थे और उनके हिसाब से ये था कि यज्ञ हवन करना, पूजा पाठ करना, वैदिक मंत्रों का उच्चारण करना, वेद मंत्रों के उच्चारण के द्वारा देवी देवताओं की उपासना करना, यही सबसे रेगुलेटेड मेथड है और इसी को फॉलो करना चाहिए। तो जो लोग इनके बियॉन्ड जा रहे थे उनको ये कंडेम कर रहे थे, यानी उनके नज़र में कहीं ना कहीं ये लोग ठीक नहीं कर रहे हैं, तो कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन भी देखने को मिलेगी। Integration doesn't mean that everything is integrated in a complete manner, in a whole manner, नहीं, ये तो एक प्रक्रिया शुरू हो रही है, है ना। चलिए, और इसके साथ साथ चलो, <clears throat> on the other hand those engage in tantric practices, तो जो वेद को मानते थे वो ऐसे रिचुअल करने वाले, तंत्र मंत्र करने वालों को एक ऐसे कॉन्फ्लिक्ट की नजर से देखते थे। वहीं दूसरी तरफ जो तंत्र मंत्र कर रहे हैं, ठीक है, those who वर, है ना, ऊपर लिखा था ना कि तंत्र मंत्र जो कर रहे हैं, frequently ignore the authority of the Vedas, वेदों को मानने वाले लोगों को नहीं मान रहे, वो वेदों की अथॉरिटी को इग्नोर कर रहे हैं। साथ साथ devotees often tended to project their chosen deity, इधर विष्णु और शिवा सुप्रीम। साथ साथ आगे जाके जो जिस डीटी या जो जिस देवता को मानता था उस देवता को ही सब कुछ मानता था, सुप्रीम, और दूसरे देवी देवता के साथ कॉन्फ्लिक्ट वाली सिचुएशन रखता था। ये हमें साउथ इंडिया में देखने को मिल जाएगा। अलवार और नैनार संतों का एक बहुत, एक समय में इतना बड़ा, मतलब थे वो बहुत बड़े लेवल पर, लेकिन एक समय के बाद इन्हीं के जो आगे जाके शिष्य आए वो आपस में इतना लड़ेंगे मरेंगे, इतना रक्तपात जैसी सिचुएशन, ब्लडशेड हो गया इनके बीच में, मारपीट हो गई इनके बीच में शिवा और विष्णु की पूजा को लेके कि हमारे जो डीटी हैं वो सुप्रीम है, हमारे डीटी जो मतलब विष्णु के लिए वैष्णव जो थे वो और शिव के लिए जो शैव थे वो अपने आप में अपनी डीटीज को सुप्रीम बताने की कोशिश करेंगे। तो साथ ही साथ क्या कहा जा रहा है कि ऐसे भक्त जो आगे जाके अपनी जो चूजन डीटी थी उसको सुप्रीम प्रोजेक्ट करने की कोशिश करेंगे, तो इस चीज को लेके भी एक कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो जाएगा। साथ साथ इनका रिलेशन बुद्धिज्म और जैनिज्म के साथ में जो है वो भी एक टेंशन क्रिएट करेगा। बौद्धों यानी वैष्णव शैव के साथ कॉन्फ्लिक्ट तो है ही वैष्णवों का बौद्धों के साथ भी कॉन्फ्लिक्ट है, जैनों के साथ भी, जैनों का बुद्धों के साथ में कॉन्फ्लिक्ट है, बौद्ध का वैष्णव और शैव के साथ में कॉन्फ्लिक्ट है। क्लियर है? हाँ, ये आज की बात नहीं है, ये हमेशा से था। तो आप लोग टेंशन मत लीजिए कि पहले नहीं था, पहले भी था, पहले भी लड़ते मरते थे, आज भी लड़ मर रहे हैं इन चीजों को लेके। क्लियर है? चलो <clears throat> अब ये जो पूरी टेंशन वाली सिचुएशन है, है ना, <clears throat> मतलब भले खुले तरीके से बुद्धिस्ट जैनिस्ट पूरा विरोध ना करते हो, थोड़ी संख्या में कम थे, लेकिन एक कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन थी इनके मन में भी आ, बाकी लोगों को लेके। So the tradition of devotion और bhakti need to be located within this context. बधाई हो आपको, आप खुश हो जाओ थोड़ा सा कि The tradition of devotion और भक्ति। तो बेसिकली चैप्टर में भक्ति सूफी ट्रेडिशन पढ़ना है, तो भक्ति सूफी ट्रेडिशन जो हम पढ़ेंगे, भक्ति की जो परंपरा शुरू होने वाली है, एक अलग ही रोमानियत, रोमांटिसिज्म जिसको मैंने बैकग्राउंड में आपको समझाया था, वो जो शुरू होने वाली है वो इसी लड़ाई और लड़ने मरने हौच पौच वाली एक जो केओस की सिचुएशन बनी हुई इस बैकग्राउंड में क्रिएट होगी। क्लियर है? तो अभी तक का जो पैराग्राफ था that was creating the background, what kind of differences, conflicts and integrations were going on parallelly. Clear है? तो जो भक्ति का ट्रेडिशन या डिवोशन का ट्रेडिशन है या भक्ति की परंपरा है, need to be located within in, in this context. इस संदर्भ में यहां से हम पढ़ेंगे, समझेंगे कि भक्ति जो ट्रेडिशन शुरू हो रहा है, डिवोशनल वर्शिप शुरू हो रही है, ये इस तरह के संदर्भ में, इस तरह के कंटेक्स्ट में इमर्ज होगी। इस तरह के कॉन्टेक्स्ट में कुछ ऐसे संत आएंगे जो कहेंगे कि भैया ऐसा चाहे तंत्र कर रहे हो, चाहे मंत्र कर रहे हो, चाहे बलि दे रहे हो, चाहे पूजा कर रहे हो, चाहे यज्ञ कर रहे हो, चाहे हवन कर रहे हो, चाहे मंत्र पढ़ रहे हो, सबका पर्पज एक ही है, to awaken that dormant love towards the supreme. So if you if you don't have that uh, loving element for that supreme being, supreme consciousness, चाहे कुछ भी कर लो। क्लियर है? जैसे मान लो आप अपने प्रिय व्यक्ति की बहुत बड़ाई या ग्लोरिफिकेशन कर रहे हो, लेकिन मन से उसको प्रेम ना कर रहे हो, तो भक्ति में क्या कहेंगे लोग कि मन में तुम्हारे प्रेम है नहीं, तुम भगवान को खूब मंत्र सुनाए जा रहे हो, खूब सुनाए जा रहे हो, भगवान का एक भी मन नहीं है मंत्र सुनने का तुम्हारा। तो भक्ति is that important thing जो कबीर आगे जाके कहते हैं, है कि नहीं, कि माला फेरत झुक गया, गया न मन का, मन का फेर, कर का मन का डार के, मन का मन का फेर। ऊपर हाथ में माला चल रही है और भीतर मन में प्लानिंग चल रही है कि आज ये करेंगे, कल ये करेंगे, उसके पास जाएंगे, फिर उसको ऐसा बोलेंगे, फिर वो मान जाएगी या मान जाएगा, ये प्लानिंग चल रही है और साथ में माला चल रही है। No, that is not going to work. तो भक्ति इसलिए जाके क्या है, हृदय का विषय बन जाता है, हार्ट का मैटर क्रिएट हो जाता है। So devotional worship had a long history of almost a thousand years. तो जो डिवोशनल वर्शिप यहां पर हम पढ़ने जा रहे हैं, इसका एक बहुत लंबा इतिहास है, हजारों सालों का इतिहास है, और जिस पीरियड में हम शुरू कर रहे हैं इस पीरियड से भी पहले शुरू हो चुका है। क्लियर है? During this time expressions of the devotion range from the routine of worship of the deities within the temple to ecstatic adoration. इस पर्टिकुलर टाइम तक भक्ति और व्यापक हो गई थी, और ऐसे हौच-पौच वाली सिचुएशन में भक्ति एक पर्टिकुलर जगह पर लिमिटेड ना रह के वो अब बाहर निकल, यानी भक्ति के जो संत थे वो एक जगह पर बैठ के भक्ति ना करके वो चाह रहे थे कि अब हम पब्लिक डोमेन में निकले, मंदिरों में ही बस ना रह के पूजा अर्चना होती रहे, अब सड़कों पर कीर्तन भजन हो, और जिसे जैसे कीर्तन आपने सुना होगा इस तरीके से वो निकले। क्यों? क्योंकि मंदिर में देवी देवता की जो पूजा हो रही थी उससे पब्लिक का वेलफेयर कम हो रहा था। पब्लिक वेलफेयर के कंटेक्स्ट में हम लोग को बाहर निकलना पड़ेगा मंदिरों से, और ये जो डिवोटीज आएंगे ये एकदम ट्रांस लाइक स्टेट में, जैसे आपने देखा होगा कि भजन कीर्तन करते निकलते हैं, और उनको देख के आपको भी कई बार बहुत कुछ अच्छा लगता है, खुश तो हो ही जाते हो, अच्छे खासे टेंशन में जा रहे होगे, दो चार लोग नाचते दिख जाएंगे तो थोड़ी देर के लिए एक आध सेकंड की तरह लगेगा कि वाह काश ऐसा ही हम भी ऐसे ही, है ना, टेंशन से बाहर आगे होते। So the singing and chanting of the devotional compositions was often a part of such modes of worship. तो इस डिवोशनल वर्शिप में कुछ भी आपको बड़ा नहीं करना था, बड़ी सिंपल सी प्रोसेस थी, और वो सिंपल प्रोसेस क्या थी कि गाना गाओ, नाम लो, ठीक है, सिंगिंग एंड चैंटिंग, कुछ भी नहीं है। इसके लिए ना कोई आपको प्योरिफिकेशन करना है, इसके लिए ना आपको कपड़े चेंज करना था, इसके लिए ना आपको नहाना धोना था, इसके लिए कोई भी आपको मेथड फॉलो करने की जरूरत नहीं थी। So this was particularly true of the Vaishnava and Shaiva sects. इस डिवोशनल वर्शिप में भी ज्यादातर ये जो सारा कुछ किया गया है ना, ये हम किसके कंटेक्स्ट में पढ़ेंगे, मतलब ज्यादातर जो कॉन्टेक्स्ट रहेगा वो वैष्णव और शैव सेक्ट के लोगों का ही रहेगा। मतलब कहीं ना कहीं जिसको वो सुप्रीम मान रहे हैं वो इन्हीं दोनों में के ही बीच में रहेगा। तो हमारा जो पूरा आगे, अ, भक्ति का कॉन्टेक्स्ट आएगा वो किसके कॉन्टेक्स्ट में ट्रूली पढ़ने वाले हैं हम, वैष्णव और शिवास के कॉन्टेक्ट में या शिवा के कॉन्टेक्स्ट में पढ़ने वाले हैं। चलिए, तो अब यहाँ से आपका बेसिकली जो चैप्टर है वो शुरू हो रहा है। मतलब कुल मिला के कहानी एक्चुअल में अभी तो बैकग्राउंड क्रिएट था, अब बैकग्राउंड के साथ साथ poems of prayer and early traditions of bhakti. अब इस पैराग्राफ से जो ज़रूरी चीज़ है वो ये समझना है हमें कि भक्ति का बैकग्राउंड क्रिएट हो रहा है, यानी भक्ति मूवमेंट जो बिगिन हो रहा है इसका भी अभी एक बैकग्राउंड क्रिएट हो रहा है। एक अगर मैं आपको ओवरव्यू दे दूं यहां से ना, तो ओवरव्यू कुछ इस तरीके से होगा कि अभी एक बैकग्राउंड के बारे में हम बात करेंगे थोड़ा सा इस पर्टिकुलर पैराग्राफ में, पूरा ये जो है, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे कि आपको सीधे कहां लेके चलेंगे, सदर्न पोर्शन में, इमरजेंस ऑफ भक्ति और the Bhakti saints in southern portion, और इसके बाद फिर आपको नॉर्दर्न इंडिया, बस कुल मिला के इसी तरीके से पढ़ना है बस। तो अभी समझ लो एक बैकग्राउंड की तरफ जो हम जा रहे हैं कि बैकग्राउंड क्या है। In the course of the evolution of these forms of worship, in many instances poet saints emerge as a leaders around whom there developed a community of devotees. तो शुरुआती दौर में क्या हुआ, शुरुआती दौर में there were certain people, there were certain saints, क्या कहा जा रहा है, पोएम्स ऑफ प्रेयर्स। तो एट्थ सेंचुरी से एटीन सेंचुरी के बीच में there were number of saints, poet saints, जो क्या है, पोएट सेंट्स है, ठीक है, जो क्या कर रहे हैं, एक लीडर के तौर पर इमर्ज हो रहे हैं। अब ये किस तरीके की लीडरशिप प्रोवाइड कर रहे हैं, ये कोई एडमिनिस्ट्रेटिव, सोशल या पॉलिटिकल लीडरशिप नहीं है, ये एक स्पिरिचुअल लीडरशिप है, जिस स्पिरिचुअल लीडरशिप में ये आपने बैकग्राउंड देख ही लिया अभी। बैकग्राउंड का मतलब कि इस बैकग्राउंड भक्ति चैप्टर स्टार्ट होने के पहले का बैकग्राउंड जो जस्ट अभी थोड़ी देर पहले ऊपर के पैराग्राफ्स में हमने पढ़ा है, हमने उसमें क्या देखा कि किस तरीके से इंटीग्रेशन हो रहा है और at the same time integration के साथ साथ डिफरेंसेस और कॉन्फ्लिक्ट्स भी आ रहे हैं। तो ये जो डिफरेंस और कॉन्फ्लिक्ट्स बने हुए हैं, इन सब में कुछ ऐसे पोएट सेंट्स लीडर बन के इमर्ज होंगे जिनका बेसिक एम होगा सबके बीच में कोऑर्डिनेशन एस्टैब्लिश करना, कोऑर्डिनेशन एस्टैब्लिश करना, ठीक, एक समन्वय स्थापित करना, एक बैलेंस स्ट्राइक करना। So basically bhakti simply means that there is no animosity in your heart. आपके हृदय के लेवल पर, आपके हार्ट में किसी के लिए भी कहीं पर कोई एनिमोसिटी, कोई कड़वाहट, कोई बिटरनेस नहीं है, कोई रिवेंज नहीं है। मतलब कुल मिला के साफ सुथरा, बहुत ही एक मेल्टेड, द्रवित, कंपैशनेट हार्ट जो है वो इस तरीके के लीडर का है। क्लियर है? मतलब उनको हम, हमारी फिलॉसफी ग्रेट है या हमारे जो संत हैं, हमारे जो भगवान हैं वही सुप्रीम है, इस चीज़ को लेके कोई एग्रेशन नहीं आएगा, जैसा कि इसके पहले हम देख रहे थे। क्लियर है? वो बात की बात है कि लीडर्स के फॉलोवर्स आगे जो आएँगे वो कभी-कभार इन चीज़ों पर फाइट कर सकते हैं, पर जहां पर इन लीडर्स की बात हो रही है, ठीक है, वो नहीं होगा, इनके साथ ऐसा नहीं होगा। तो कुछ ऐसे लीडर इमर्ज हो रहे हैं जिनके चारों तरफ धीरे-धीरे क्या होगा, एक डिवोटीज की कम्युनिटी डेवलप हो जाएगी। क्लियर है? तो ये लीडर्स जैसे आगे जाके आप देखोगे कबीर हैं, meerabai हैं, gurunanakdevji हैं और रामानंद संत हैं, मतलब बहुत सारे चैतन्य महाप्रभु संत हैं। इसके अलावा फिर यहाँ पर अ, भक्ति के साथ साथ सूफिज़्म में बहुत सारे निज़ामुद्दीन औलिया हैं, मोइनुद्दीन चिश्ती हैं और बहुत सारे लोग हैं। उसी तरीके से हम सदर्न पोर्शन में देखेंगे तो अलवार संत हैं, नैनार संत हैं। तो ये जो लीडर्स हैं, जब लीडर की बात हो रही है तो इसका मतलब इन सभी संतों की बात हो रही है। वो एक प्राइम फिगर, वो एक मेन फिगर जो अपने चारों तरफ डिवोटीज के कम्युनिटी को डेवलप कर रहा है। ठीक है, इसमें फर्दर आगे अगर हम देखें, Brahmanas remain important intermediaries between God and devotees. ठीक है, <clears throat> in several forms of bhakti. तो भक्ति ट्रेडिशन में दोनों देखने को मिलेगा। सदर्न या नॉर्दर्न पोर्शन में ये जो लीडर्स इमर्ज हो रहे हैं, जो पोएट सेंट इमर्ज हो रहे हैं, इन पोएट सेंट में दोनों तरीके के आपको लीडर्स देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, वो लोग जो दूसरी अदर सोशल कास्ट को बिलोंग करते हैं और साथ साथ ब्राह्मण भी हैं, लेकिन शुरुआती दौर पर ब्राह्मण ही यहां पर डोमिनेटेड है। क्लियर है? And they became the intermediaries between God and the devotees. Obvious सी बात है, लीडर जो है या मैं कहूं जो मेन पोएट सेंट है, ये वो है जिसने उस थॉट प्रोसेस को, टीचिंग को, फिलॉसफी को डेवलप किया है। तो he will be like a bridge He will be like a bridge, he और she like a bridge. किसके बीच में? वो जो सुप्रीम गॉड है, सुप्रीम कॉन्शियसनेस है, और जो नॉर्मल डिवोटीज या दूसरे नॉर्मल लोग हैं, इनके बीच में एक इंटरमीडिएटरीज के तरह से काम करेगा। तो शुरुआत में ज़्यादातर जो पोएट सेंट हैं ये कहाँ से? ब्राह्मण कम्युनिटी से ही आ रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ ब्राह्मण कम्युनिटी से, दूसरे सोशल कम्युनिटी से भी आएंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। <clears throat> तो इसमें अंतर क्या है इन लीडर्स में और पहले के लीडर्स में? अंतर ये है, डिफरेंस ये है कि these poet saints are bhakti saints, they are not discriminating. ये तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि जो भक्ति ट्रेडिशन शुरू हो हो रहा है या हो गया है, इसमें एक खास चीज है कि जो लोग छूट गए थे, रह गए थे, लेफ्ट थे पहले की टीचिंग्स फिलोसफीज में या वैदिक काल में, उनको भी इंक्लूड किया गया। तो अब they acknowledged women and the lower castes और लोअर कैटेगरीज, ठीक है। वो लोग जो पहले इनएलिजिबल थे लिबरेशन के लिए, मुक्ति के लिए, ठीक है, किसमें? ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मणिकल फ्रेमवर्क में। ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मणिकल फ्रेमवर्क मींस ये पुराने धर्मशास्त्रास या सूत्रास या वैदिक कल्चर के कंटेक्स्ट में यहां पर बात कही जा रही है। Alright, What also characters, uh, characterized traditions of Bhakti was a remarkable diversity. So when I am saying diversity, what does it means? Diversity simply means यहाँ पर diversity जो है वो social context में कही जा रही है, socio religious भी कह सकते हो आप, socio religious context में कही जा रही है। People from div, uh, uh, diverse background, diversity means different different है ना, एक तरीके से विभिन्नता हिंदी में जिसे कहते हैं। तो अलग-अलग डाइवर्स बैकग्राउंड से आने वाले जो लोग हैं, विभिन्न पृष्ठभूमि से आने वाले जो लोग हैं, चाहे वो शूद्र हो, चाहे वो महिला हो, चाहे वो आ, किसी भी कम्युनिटी का हो, किसी भी कास्ट का हो, ब्राह्मण हो चाहे ना हो, सबका स्वागत है किसमें? इस <clears throat> नए ट्रेडिशन में, ठीक है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है कि बहुत सारी डाइवर्सिटी लिए हुए था। इनफैक्ट बहुत सारे ऐसे संत ही हैं जो मैंने कहा ना अदर सोशल कम्युनिटीज से आ रहे हैं, जैसे आप देखते हैं कि रैदास आते हैं, रविदास आते हैं, ठीक है, कबीर खुद जुलाहा विवर्स की कम्युनिटी से आते हैं। तो सोशल बैकग्राउंड देखोगे तो एक तरीके से क्या है, अपर कास्ट नहीं है, लेकिन फिर भी इनका जो लीडरशिप है वो लीडरशिप आज हम देखते हैं कि कितना बड़ा इंपैक्ट छोड़ रहा है। उस जमाने में भी उस इंपैक्ट को लोगों ने एक्नॉलेज किया और आज भी वो इंपैक्ट अभी भी फ्रेश बना हुआ है। चलिए, so at a different level, अब एक बैकग्राउंड आपने समझ लिया। अब बैकग्राउंड में आप देखोगे कि भक्ति जो थी ये दो वर्जन्स में, ठीक है, यानी bhakti simply means kind of devotion. When we say bhakti, it simply means devotion. What is the meaning of devotion? Devotion simply means pure love.
Pure love. आप कहोगे कि कैसे भक्ति को हम परिभाषित करें, डेफिनेशन क्या दें, तो एक तरीके का शुद्ध विशुद्ध प्रेम जो है, that is called bhakti. Alright, so how you can express your devotion और the pure love towards the supreme और फॉर द सुप्रीम, दो तरीके से ये इस पैराग्राफ में बताया जा रहा है। At a different levels historians of religion, यानी वो इतिहासकार जो धर्म का अध्ययन कर रहे हैं, ये अक्सर भक्ति की परंपरा यानी ट्रेडिशन ऑफ भक्ति को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। क्लियर है? पहला <clears throat> सगुण विद एट्रीब्यूट्स एंड निर्गुण। तो देखो अपने आप में सगुण और निर्गुण को आधे एक घंटे तक पढ़ाया जा सकता है, सगुण साकार, निर्गुण साकार या, अ, निराकार। तो इसकी कॉम्प्लेक्सिटी को साइड में रखते हुए जितना आपके लिए इस पैराग्राफ में इंक्लूडेड है उतना मैं बता देता हूं। तो सगुण कहा जा रहा है, गुण का मतलब होता है क्वालिटी या एट्रीब्यूट। व्हेन वी से गुण, तो जैसे आप कहते हैं ना कैसे कितने दुर्गुण भरे हैं तुम्हारे अंदर, कितने अच्छे गुण भरे हैं तुम्हारे अंदर, ऐसा कहते हो ना कभी कभी, तो प्रेम से या गुस्से में। तो वैसे उसी कॉन्टेक्स्ट में यहां पर बात कही जा रही है। गुण मतलब क्वालिटी, या इसी के लिए एक दूसरा और अच्छा शब्द है attributes. Attributes, okay. So positive attributes और नेगेटिव एट्रीब्यूट्स, पॉजिटिव क्वालिटीज और नेगेटिव क्वालिटीज, ठीक है। इस तरह से हम एक जनरल टर्म में क्वालिटीज को समझते हैं। तो स मतलब विथ, ठीक है, <clears throat> है ना, जैसे सदाचार दुराचार, गुड बिहेवियर बैड बिहेवियर, सा वर्ड मींस विथ, ठीक है। तो सगुण और निर्गुण, ठीक है, विदाउट। तो बेसिकली यहां पर जब एट्रीब्यूट की बात की जा रही है तो आप इसको सिंपल वे में, मैंने कहा ना कि सिंपल वे में समझिए, कॉम्प्लिकेट नहीं करना है हमको, क्योंकि मैंने कहा ना कि इसको और गूढ़ता में जाएंगे, उसके, अ, डेप्थ में जाएंगे तो इसके और बहुत सारे <clears throat> डायमेंशंस निकलेंगे। यहां पर जो मैं आपको बताऊं और बुक के हिसाब से जो बताया जा रहा है वो ये बताया जा रहा है कि जिसको आप देख सकते हैं, छू सकते हैं, उसके साथ इजीली रेसिप्रोकेट कर सकते हैं। रेसिप्रोकेशन का मतलब होता है आदान प्रदान कर सकते हैं, ठीक है, एक्सचेंज कर सकते हैं। तो वो हो गया सगुण, जिसे आप देख नहीं सकते, स्पर्श नहीं कर सकते, उसके साथ आसानी से रेसिप्रोकेशन, आदान प्रदान नहीं हो सकता, वो हो गया निर्गुण। यानी यहां पर कहा जा रहा है विदाउट एट्रीब्यूट का मतलब निराकार, विदाउट शेप। ध्यान रखिएगा, <clears throat> यहां पर जब एट्रीब्यूट की बात की जा रही है तो इसका मतलब यह भी है कि जिसका आकार नहीं है, ठीक है, जिसका आकार नहीं है। क्लियर है? सरलता से मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं यहां पे, है ना। गुणों में जाएंगे तो फिर कंफ्यूजन आ जाएगा और इतना समय भी नहीं है उस पार्ट पे जाया जाए। तो जिसका आकार है विथ शेप और विदाउट शेप, तो जब बहुत सारे संत ऐसे थे जिन्होंने अपने सामने एक, जैसे मान लो उदाहरण के लिए शैव ही हैं, तो और इनफैक्ट बहुत सारे भक्ति संत हैं वो एक आकार की पूजा करते हैं, उस आकार से ही उनका क्या है, एक लविंग एक्सचेंज है, उनकी पूजा करना, उनको सजाना, उनको भोग लगाना और तमाम बहुत सारे जो एक एक्टिविटी होती हैं वो सारा उनके साथ में हो रहा है। और हम देखते हैं बहुत सारे ऐसे स्टोरीज, बहुत सारे ऐसे संतों की जीवनी, बायोग्राफीज, एंथोलॉजीज, जिसमें हम देखते हैं कि वो रेसिप्रोकेशन आगे जाके क्या होता है, वो रेसिप्रोकेशन आगे जाके एकदम लाइव हो जाता है। यानी पहले शुरू होता है एक हमारी नज़र में जीवित व्यक्ति और एक मूर्ति जो कि रेसिप्रोकेट नहीं करती, उन दोनों के बीच में एक तरीके का एक साइड से वन साइडेड एक एक्सचेंज, लेकिन इस एक्सचेंज में धीरे धीरे मूर्ति भी एक्सचेंज करने लगती है अपना रेसिप्रोकेशन। इस तरीके की स्टोरीज बहुत सारी भक्ति ट्रेडिशन में प्रचलित हैं, जैसे meerabai की स्टोरीज, ठीक है, जैसे और बहुत सारे। लेकिन उन्हीं में और भी कुछ ऐसे संत हैं जो आकार को या शेप को नहीं मानते, निराकार, जैसे गुरु नानक देव, वो कहते हैं भगवान का आकार नहीं है, भगवान निराकार है और हर जगह अवेलेबल है। क्लियर? तो दोनों ही तरीके से आपको देखने को मिलेंगे। जो इतिहासकार हैं धर्म के, रिलीजन के, वो दो कैटेगरीज में इस भक्ति ट्रेडिशन को डिवाइड करते हैं, सगुण भक्ति धारा और निर्गुण भक्ति धारा। ठीक है, चलो, तो former included traditions that focus on the worship of specific deities. मैंने पहले ही बता दिया कि ये एक मूर्ति की पूजा करते थे, जैसे मान लो विष्णु की मूर्ति। अब विष्णु के साथ साथ विष्णु के जितने इनकारनेशन और अवतार हैं या कोई देवी है उनके और कोई अवतार हैं, तो वो इसी में आ जाएंगे, उन सबकी मूर्ति की पूजा होगी। निर्गुण में क्या हो जाएगा, other hand was worship of an abstract form of God. देखो मैंने क्यों यहां निर्गुण को इससे कनेक्ट किया, क्योंकि आपकी जो बुक है वो निर्गुण, वैसे तो देखो निर्गुण का मतलब क्या है कि जो भौतिक गुण है उनके परे। मैं नहीं चाह रहा था कि इस साइड पे जाऊं और अभी भी जा ही नहीं रहा है डेफिनेटली, बट एब्स्ट्रैक्ट का मतलब है फॉर्मलेस। तो आप इसको यहीं से ऐसे ही समझो कि विद शेप और विदाउट शेप, साकार और निराकार, जिसका हमें आकार दिखता है उसके साथ आसान होता है एक रेसिप्रोकेशन करना, जो नहीं दिखता उसके साथ थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन फिर भी इस तरीके के संत दो भागों में विभाजित है या दो भागों में भक्ति ट्रेडिशन विभाजित है। अब आ जाओ यहां से सदर्न पोर्शन की तरफ आपको लेके चलते हैं। मैंने कहा ना कि जैसे ही भक्ति की प्रक्रिया या परंपरा शुरू होगी तो पहले बैकग्राउंड, उस बैकग्राउंड में आपने देख लिया क्या क्या, अब साथ में फिर सदर्न पोर्शन की तरफ चलेंगे, सदर्न के साथ फिर नॉर्दर्न पोर्शन की तरफ चलेंगे, तो सदर्न पोर्शन यहां से शुरू हो जाता है। चलिए, दक्षिण भारत में दो ग्रुप हैं, group of saints, group of saints ध्यान रखिएगा।
अलवार्स और नैनार्स, ठीक है। तो some of the earliest Bhakti movement six century के आसपास were led by Alvar, literally those who are immersed, ठीक है। तो जब मैं कह रहा हूं ग्रुप ऑफ सेंट, इसका मतलब है कि अलवार और नैनार किसी व्यक्ति का नाम नहीं है, एक व्यक्ति का नाम नहीं है। ये बेसिकली क्या है, <clears throat> नैनार्स ये एक, अ, परंपरा को मानने वाले संत हैं, ठीक है। एक विशेष प्रकार के भक्ति की जो कल्ट है, ट्रेडिशन है, उसको मानने वाले जो हैं, इनको हम ये नाम दे रहे हैं। Alright, so when we are saying Nayanar, it means the saint और group of saints who worship a particular kind of deity और who express their love towards a particular kind of deity. Deity means देवता या भगवान, ठीक है। अलवार मीन्स इनका भी अपना एक स्पेसिफिक डिवोशन है एक विशिष्ट प्रकार के मूर्ति या देवता या भगवान के लिए, ठीक है, भगवान के एक प्रारूप या प्रकार के लिए, ठीक। तो अलवार वर्ड जो है ये तमिल भाषा से आया है, तमिल लैंग्वेज से आया है। इसका मतलब होता है इमर्स्ड, यानी वो जो डूब गया। वास्तविकता में जो अलवार शब्द की ओरिजिन अगर आप ट्रेस करेंगे, when you trace the origin of the Alvar word, इसका मतलब शुरू में होता था मास्टर से, मास्टर से, और उसके पहले भी इसका मतलब होता है वन हु कंट्रोल्स, जो कंट्रोल करता है। तो बेसिकली शुरुआत में कंट्रोल को लिया जाता था ऐसे जो एक किसी जगह का मुखिया होता था उससे। बाद में फिर इसका प्रयोग ज़्यादातर किया जाने लगा उन लोगों के लिए जो, अ, शिष्यों के समूह को कंट्रोल करते थे, यानी आध्यात्मिक गुरु। और फिर यहीं से उसको और रिफाइन किया गया इसकी मीनिंग को, और आ गया कि वो जो सिर्फ कंट्रोल नहीं करता, जो डूबा हुआ है पूरी तरीके से, इमर्स्ड है कंप्लीटली, समा गया है किसमें, <clears throat> अपने इष्ट में, भगवान में, जिसके प्रति उसका प्रेम है, जिसके प्रति उसका डिवोशन या प्योर लव है। ऑलराइट, चलिए, तो अलवार्स वैष्णव या विष्णु भगवान की पूजा करने वाले हैं, डिवोशन टू विष्णु। और नयनार्स कौन है? तो जो नयनार वर्ड आता है बेसिकली ये है शिवा, हाउंड्स ऑफ शिवा ऐसा कहा जाता है, शिव के गण कह सकते हो आप इनको बेसिकली, है ना। यहां से इसकी ओरिजिन ट्रेस होती है। तो Nayanar simply means devotee of Shiva, Shiv के भक्त हैं ये लोग। तो नयनार और अलवार संतों का जो ओरिजिन है ये अपने आप में बहुत पुराना है। अलग-अलग लिटरेचर में अलग-अलग जगहों पर, किताबों पर हमें अलग-अलग टाइमिंग्स मिलती हैं। फिलहाल हमारी किताब में इसको जो कवर किया गया है वो सिक्स सेंचुरी के आसपास से कवर किया गया है और हम यही मान के चलेंगे यहाँ पे। तो लगभग 63 के आसपास, कहीं-कहीं 68 भी है, पर हम 63 मान के चलते हैं। 63 के आसपास नयनार संत थे और ऐसे ही 12 के आसपास अलवार संत थे। इनमें महिलाएं भी थी। That is very important to note, ठीक है, पॉइंट टू बी नोटेड कि वो जो सम-, समय है उस समय पर महिला संत होना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी। आगे आप देखोगे भी कि कुछ महिलाएं हैं जो सेंट हैं, they are challenging the patriarchy, जो पितृसत्तात्मक समाज है, पैट्रियार्कल फैमिली है, या जो नॉर्म्स हैं उनको चैलेंज कर रही हैं। क्लियर है? चलो, <clears throat> तो ये जो संत हैं travel from place to place.
एक जगह से दूसरे जगह, इसके पहले ही पढ़ चुके हो कि जो भक्ति संत हैं इनका मुख्य जो मोड ऑफ, अ, कह दो कि, अ, वर्शिप है, ये सिर्फ मंदिर में पूजा करना ही नहीं है कि आप मंदिर में एक जगह पर पूजा कर रहे हैं और वहीं तक सीमित हैं। इन्होंने क्या किया था, मंदिरों से बाहर निकलकर गली कूचों मोहल्लों गलियों गलियों में भजन कीर्तन प्रेयर्स पोएम्स जो है या पोएम्स ऑफ प्रेयर्स जो है इनको गाते हुए निकलना ताकि कनेक्ट हो common man, grass root level का आदमी, ठीक है, ये इनका मेन ऑब्जेक्टिव था। तो जगह जगह पर जो मंत्र या प्रेयर्स हैं इनको गाते हुए, कौन से तमिल भाषा में, और वो जितने भी मंत्र या प्रार्थनाएं हैं वो सब भगवान की ग्लोरिफिकेशन से रिलेटेड थी, प्रेज ऑफ द गॉड, ठीक है। <clears throat> तो अपनी यात्राओं के दौरान अलवर और नैनार संत जो है ये कुछ कुछ जगहों पर रुकते थे, आइडेंटिफाई सर्टेन श्राइन्स, मतलब उनके इष्ट देवता जैसे भगवान शिव और नैनार्स के लिए भगवान शिव हो गए और अलवार्स के लिए भगवान विष्णु हो गए। तो विष्णु और शिव से रिलेटेड कुछ कुछ ऐसी साइट्स थी जिनको अपनी यात्रा के दौरान उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि इस जगह पर रहकर भगवान शिव ने कोई लीला की, कुछ पास टाइम उनका है वहां पे, कुछ ऐसा यहाँ पर उनके साथ हुआ या उन्होंने किसी भक्त का उद्धार किया, कुछ भी इस तरीके से, मतलब somewhere that particular site was related, uh, with Shiva और विष्णु, तो उसको उन्होंने क्या कहा, <clears throat> certain shrine as award of their chosen deities, मतलब उन श्राइन्स को आइडेंटिफाई किया कि एक बहुत अच्छी जगह है, इस जगह पर भगवान शिव रुके थे, इस जगह पर भगवान विष्णु रुके थे, उन्होंने इस प्रकार का, इस प्रकार का ऐसा ऐसा काम किया था। क्लियर है? चलो, तो उन्होंने अपनी जो चूजन डीटीज थी उनके लिए वो स्थान श्राइन के तौर पर आइडेंटिफाई किया और आगे जाके इवेंचुअली क्या हुआ, इन्हीं पवित्र जगहों पर बड़े-बड़े मंदिर बनवाए गए और ये बहुत आगे जाकर तीर्थ यात्रा के, तीर्थ धाम के तौर पर है ना, इस्तेमाल किए जाने लग गए, या कह सकते हो कि तीर्थों के तौर पर डेवलप भी किए गए। Singing composition of these poet saints became part of temple rituals, और इन मंदिरों में या तीर्थ स्थानों में अलवार और नैनार संत की लिखी हुई जो सिंगिंग्स थी, पोएम्स थी, इनको गाना एक तरीके से रिचुअल बन गया। इन मंदिरों में इन संतों के इमेजेस को भी इंस्टॉल किया गया। ऐसी बहुत सारी मूर्तियां हम देखेंगे आगे जाके। चलिए अब हम समझते हैं कि अलवार और नैनार संतों का क्या एटीट्यूड, क्या, अ, <clears throat> एक तरीके से कह सकते हैं दृष्टिकोण है कास्ट के प्रति, जाति के प्रति। ठीक है, चलो। तो some historians suggest that the Alvars and Nayanars initiated a movement of protest against the caste system and the dominance of the Brahmanas. तो खास बात यह है कि अलवार और नैनार संत जो हैं, ऐसा नहीं है कि ये अदर सोशल कम्युनिटीज या कैटेगरीज से आते हैं। इनमें मैंने कहा ना कि नैनार 63, ऐसे ही अलवार भी स्पेसिफिक 12 के आसपास हैं। तो ऐसा नहीं था कि ये सिर्फ एक कम्युनिटी से आते हैं, है ना। डाइवर्सिटी अभी आपने थोड़ी देर पहले पढ़ा, तो अलवार और नैनार संत दोनों ही एक डाइवर्स बैकग्राउंड से आते थे, ब्राह्मण भी थे, अदर सोशल कैटेगरीज से या कम्युनिटीज से भी आते थे। तो एक जो कोएग्जिस्टेंस वाली भावना, टॉलरेंस वाली भावना, इंटीग्रेशन वाली जो भावना थी, उसको इन्होंने अपने एक मेन कह सकते हो कि यूएसपी के तौर पर बनाए रखा और कास्टिज्म को क्या किया, कंडेम किया, क्रिटिसाइज किया। तो जो इतिहासकार हैं अपने अध्ययन के तौर पर आपको बताते हैं आपकी इस किताब में कि अलवार और नयनार संत दोनों ने ऐसे आंदोलनों की शुरुआत की जिन आंदोलनों में क्या हुआ, ब्राह्मणों का जो प्रभुत्व है, द डोमिनेंस ऑफ ब्राह्मणास के अगेंस्ट एक प्रोटेस्ट था, ठीक है। साथ साथ they attempted to reform the system. How they are reforming the system? Simply by integrating the other communities. All right. तो इनका जो प्राइम ऑब्जेक्टिव है, प्राइम ऑब्जेक्टिव क्या है कि भैया तुम तो कीर्तन भजन करो, आओ हमारे साथ बैठो, यहीं पर खाएंगे पिएंगे, यहीं पर आराम से भजन करेंगे। तुम किस जाति के हो इससे हमें कोई मतलब नहीं है, तुम किस वर्ग के हो, किस वर्ण के हो, किस परिवार के हो, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। हमें मतलब है तो सिर्फ भजन करेंगे साथ में बैठ के, तो उस जो सुप्रीम के साथ में हम, हमारा जो, तुम्हारा जो, हम दोनों का जो हार्ट टू हार्ट कनेक्शन है, that matters, ठीक है। That is the important thing. To some extent this is corroborated by the fact. Corroboration simply means एक एग्जाम्पल के द्वारा उसको एस्टैब्लिश करना। The word corroboration means कि किसी एग्जाम्पल के द्वारा उस चीज को एस्टैब्लिश करना। तो <clears throat> ये चीज अलवार और नयनार संतों ने प्रूफ भी की है। कैसे? कि बहुत सारे डाइवर्स सोशल बैकग्राउंड, ठीक है, ब्राह्मण से लेके कारीगर, किसान, कल्टीवेटर्स और इवन उन कास्ट के लोगों को भी जो अछूत या अनटचेबल माने जाते थे, इनको भी इंक्लूड किया। Means when a bhakti saint or a poet saint or a leader is leading some kirtan kind of, for example, कि मान लो आ, कबीर हैं, तो कबीर अगर बैठ के कह रहे हैं कि आओ आज कीर्तन करते हैं बैठ के, है ना, सब ले आओ म्यूजिक व्यूजिक सब कुछ, कीर्तन करेंगे, तो वो कहेंगे कि भैया सब आ जाओ, कोई अछूत हो वो भी आ जाओ, ब्राह्मण है वो भी आ जाओ, कारीगर है वो भी आ जाओ, किसान है वो भी आ जाओ, महिला है वो भी आ जाओ, सारे लोग बैठो और भूल जाओ कि तुम, तुम्हारी फिजिकल मटेरियल आइडेंटिटी क्या है। कुछ देर के लिए just forgot that you are a male और a female, you are Brahmin, you are untouchable, you are this that, your profession, your gender, everything you forgot and just remember that supreme, just immersed in you know that loving prayer. ठीक है, तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ के लेवल पर जाके सब एक यूनिटी स्टैब्लिश हो जाती थी, तो वो जो डिस्क्रिमिनेशन था बाहर के लेवल पर वो अपने आप खत्म हो जाता था। चलिए, the importance of the tradition of the Alvar and Nayanar was sometime indicated by the claim that their compositions were as important as the Vedas. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आगे जाके देखो, जब ये पूरा ट्रेडिशन डेवलप हो रहा है, इस दौरान बहुत सारे ऐसे लिटरेचर्स, उनकी प्रार्थनाएं, पोएम्स और पोएम्स या पोएम्स जो कुछ भी जैसे भी आप प्रोनाउंस करते हैं इसको, ठीक है, तो <clears throat> इन्होंने जो कुछ भी बनाया अलवार और नैनार के ट्रेडिशन में, जो भी लिटरेचर आगे जाके डेवलप हुआ, उस लिटरेचर को अलवार और नैनार संतों ने क्या कहा कि हमारा जो कॉम्पोजिशन है, हम ये जो आपको दे के जा रहे हैं, हम जो बना रहे हैं, ये उतना ही महत्वपूर्ण है जितने वेद हैं। This is very important. Why they are saying, ताकि आगे जाकर वो ना हो जाए कि नहीं वेद ही सुपीरियरिटी वाले हैं, ठीक है। तो उतना ही महत्वपूर्ण माना गया उनकी रचनाओं को, उनकी कृतियों को, उनके कॉम्पोजिशंस को, जितना वेदों को। जैसे यहां पर आपको एग्जाम्पल दिया गया है, ठीक है, कि <clears throat> one of the major anthologies, anthologies आपको क्लियर होगा, ये वर्ड आप चैप्टर 4 में आई थिंक भक्ति, अ, क्या नाम है, भक्ति सूफी तो ये हो गया, अरे वो जैनिज्म बुद्धिज्म उसमें पढ़ा है ना एंथोलॉजीज। अरे भैया संतों की गाथाएं वगैरह जो लिखी जाती थी उनको एंथोलॉजीज कहते थे। भूल मत जाना कि पीछे का पढ़ा हुआ सफा चट हो जाए, आगे आगे पढ़ते रहो, पीछे मैदान साफ, ठीक है। आधे से ज्यादा शिकायतें मुझे ऐसी मिलती हैं, है ना, कॉल आएगा, मैसेज आएगा, कहोगे कि वो भूल गया, तो मुझे क्यों नहीं भूल रहा, और भी बहुत सारे लोग हैं उनको नहीं भूल रहा। ये सिर्फ इसलिए है क्योंकि रिवीजन हो रहा है। देखो अलग से कोई बहुत ज़्यादा ऐसा, आ, मतलब वरदान लेके नहीं प्राप्त हुआ है, पैदा हुआ है, उसको वरदान प्राप्त नहीं हुआ है ऐसा। जैसे मैं अगर कोई चीज़ पढ़ा रहा हूँ तो मल्टीपल टाइम मैं रिवीजन कर रहा हूँ उसका, तो since I am doing that revision it's a kind of practice for me, so practice makes you perfect. तो वैसे ही यहाँ पे हो जा रहा है, वैसे आपके साथ भी हो जाएगा। जब आप उसको मल्टीपल टाइम रिवाइज करेंगे ना तो आप देखेंगे कि वो चीज़ आपको ध्यान में आ रही है। अच्छा, रिवीजन का मतलब ये नहीं है कि फ़ोन लगा लिया या फिर टाइपिंग हो रही है या फिर और पड़ोसी से भी बात हो रही है और साथ साथ है ना पूरी प्लानिंग हो गई फ्यूचर की और साथ में किताब भी कॉपी भी खुली हुई है, रिवीजन भी हो रहा है। नहीं, ऐसा रिवीजन नहीं चलेगा। रिवीजन जब आप कर रहे हो तो वो रिवीजन कैसा होना चाहिए, वो रिवीजन एकदम आपका कॉन्सेंट्रेशन वहां पर होना चाहिए, वैसा वाला रिवीजन करिए। तो इन्होंने कुछ कॉम्पोजिशंस किए हैं अलवार और नैनार संतों के, जैसे दिव्य प्रबंधम, ठीक है, was frequently described as the Tamil Veda. Divya Prabandham को तमिल वेद की संज्ञा दी गई है, क्लियर है। तो thus claiming that the text was significant, है ना, यानी जो ब्राह्मणाज वेद बना के गए उतना ही महत्वपूर्ण अलवर और नैनार संतों की कृतियां या कॉम्पोजिशंस भी हैं। चलिए नाउ लेट्स डिस्कस, मैंने कहा था ना कि यहाँ पर फीमेल सेंट्स भी हैं, वुमेन डिवोटीज भी हैं। Let's discuss about the women devotees. So the presence of womens, the presence of women was the most striking feature. अच्छा, इसके पहले जो मैंने ऊपर बताया ये भी ध्यान ले लो, ये देखो, ठीक है। तो टेंथ सेंचुरी के आसपास बारह अलवर्स जो थे, इन बारह अलवर्स की जो एंथोलॉजी क्रिएट की गई उसी को क्या कहा गया, नलैयार दिव्य प्रबंधम, ठीक है। लगभग फोर थाउजेंड सैक्रेड कॉम्पोजिशंस हैं इसमें, और ये तीन इंपॉर्टेंट संत हैं, ध्यान रखिएगा, अपार, संबंदर और सुंदरार, ठीक है। इन तीनों के कॉम्पोजिशन को थेवरम कहा जाता है। चलिए, तो ये फैक्ट्स ध्यान रखिएगा। आगे मूव करते हैं, यहाँ पे इसी बात को कंटिन्यू करते हैं, वुमेन्स वाली बात को। तो पहले भी मैंने आपको थोड़ा सा हिंट दिया यहाँ पे कि, अ, presence of women was striking feature, यानी कि पुरानी स्टोरी जो हम इसके पहले ऊपर डिस्कस कर रहे थे वहां भी ये बात थी, बात आई थी, और यहाँ पर वापस से अब उसको स्पेसिफाई किया जा रहा है कि देयर वर वुमेन्स। और ये अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज है कि उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में when the womens were basically excluded from this, uh, kind of you can say spiritual progress, ठीक है, तो ऐसे कंडीशन में हमें कुछ दो तीन महिलाओं का यहाँ पे जिक्र मिल रहा है, जिनमें एक वैष्णव या मैं कहूं कि अलवर संत हैं जिनका नाम है Andal. She is also known as the Meera of South India. दक्षिण भारत की मीरा के नाम से भी जाना जाता है इनको, मीरा ऑफ साउथ इंडिया, दक्षिण भारत की मीरा कहा जाता है इनको, अंडाल को। और इनके जो, अ, पोएम्स हैं, पोएम, पोएम्स ऑफ प्रेयर हैं, या मैं कह दूं कि इनकी जो प्रार्थनाएं हैं, कविताएं हैं, वो आज के डेट में भी, आज के डेट में भी, ठीक है, बहुत बड़ी भक्त मानी जाती हैं ये विष्णु की। और उस जमाने में तो माना ही जाता था, आज भी इनको बहुत बड़े भक्त के तौर पर देखा जाता है। आज भी बहुत रिलेवेंसी है दक्षिण भारत में। आप सर्च करेंगे, देखना चाहेंगे तो आपको बहुत सारी अच्छी कविताएं, डेडिकेटेड कविताएं या कह दो भजन जिन्हें हम कहते हैं, पोएम्स ऑफ प्रेयर का मतलब बेसिकली भजन ही है, मिल जाएंगी जो अंडाल ने बेसिकली कंपोज की हुई हैं। ठीक है, चलो। So Andal saw herself as the beloved of Vishnu, Vishnu की प्रेमिका, विष्णु के बिलव्ड के तौर पर अपने आप को देखती हैं। चलो, और उनके जो भजन हैं, उनके जो वर्सेस हैं, श्लोक हैं, उसमें भी क्या देखा गया है, her love for the deity, यानी भगवान विष्णु के लिए प्रेम का ऑफरिंग है, जो भी उनके, अ, श्लोक हैं, जो भी उनके वर्सेस हैं। तो she is writing as the you know like, uh, होता है ना, जैसे मैंने शुरू में ही कहा था रोमानियत, रोमांटिसिज्म, ये सब कुछ, तो जैसे एक पर्सन दूसरे पर्सन को अपने लविंग एक्सचेंज शेयर करता है, वैसे ही यहाँ पर शेयरिंग हुई है। अनदर वुमेन, दूसरी हैं जो कि नयनार संत हैं, डिवोटी ऑफ शिवा हैं, जिनका नाम है कराइकल अम्मैयार। ऑलराइट, तो अंडाल का नाम याद रखिएगा, जब भी आएगा पेपर में या कहीं पर भी रेफरेंस आएगा तो आप अंडाल, दक्षिण भारत की मीरा के तौर पर जिनका नाम है, विष्णु की उपासक हैं और इस तरीके से उनका <clears throat> इंक्लिनेशन है। वैसे ही कराइकल अम्मैयार हैं। Adopted the path of extreme asceticism, ये एक कदम और आगे निकल गई है, एक्सट्रीम एसेटिसिज्म। तो एसेटिक पथ क्या मतलब, तपस्या का पथ होता है, यानी कि नॉर्मल जो हाउस होल्ड एक्टिविटी है इनको भी छोड़ देना और तपस्या की तरफ चले जाना। उन मतलब यहाँ तो ठीक है कि चलो थोड़ा बहुत सोसाइटी के बीच में रह रहे हैं, है ना, तो ये एक यूनिकनेस देखने को मिलेगी। अच्छा, अभी क्लियर हो जाएगा, मतलब लास्ट में इसी पैराग्राफ में, इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में जो वुमेन्स हैं, जो महिलाएं, जो महिला संत हैं, इनके बारे में एक यूनिक कैरेक्टरिस्टिक ये है कि तपस्या का मार्ग तो इन्होंने चुना ही हुआ है, भजन कीर्तन करते हुए घूमना फिरना यहाँ वहाँ गलियों में, और इनफैक्ट सेक्लूडेड प्लेसेस पर जाना, एकांत पे रहना, जंगलों की तरफ जाना, ये सब भी इनके, अ, इस डिवोशन का ही हिस्सा है। लेकिन उसके बावजूद भी ऐसा नहीं कर रही हैं कि हमेशा एक पर्टिकुलर जगह पर ऐसे चली गई कि सब कुछ त्याग दिया और, अ, एक सेक्लूडेड प्लेस पर चली गई, एक एकांतवास पे चली गई या किसी ऐसे जंगल जगह, जगह पर चले गए। नहीं, हमें क्या देखने को मिलता है <clears throat> कि एसेटिसिज्म जो या तपस्या का मार्ग ये लोग जो अपना रहे हैं, इसमें अपने उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए तपस्या ठीक है, लेकिन ये women renounce their social obligations, अपनी सामाजिक जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, उत्तरदायित्व है, इनको तो त्याग दिया इन्होंने। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज का मतलब है कि जो एक ट्रेंड्स थे, एक नॉर्म सेट थे एक फीमेल के लिए कि, uh, she was suppose to you know, uh, get marry और बेयर चिल्ड्रंस और फिर हाउस होल्ड एक्टिविटी और दिस एंड दैट, जो कुछ भी एक आमतौर पर जो ट्रेडिशनल महिला के लिए देखा जाता है, तो उसको तो इन्होंने त्याग दिया ही, अपनी सारे सोशल ऑब्लिगेशंस को, सारी जिम्मेदारियों को त्याग दिया। But did not join an alternative order और बिकम नन्स। और ऐसा नहीं हुआ कि अब जब सोशल ऑब्लिगेशन त्याग देती हैं तो दूसरा रास्ता क्या बचता है कि आश्रम में चली गई, नन बन गई, या ईश्वर को मतलब है ना, जैसे नन वर्ड अगर हम क्रिश्चियनिटी से रिलेट करें तो they are dedicating their life to the Jesus और the Lord and they will serve in the church, a dedicated place. तो डेडिकेटेड प्लेस पे नहीं जा रहे हैं, बल्कि they are wandering here and there और from one place to another place, एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र पे भजन कीर्तन और ये सब कुछ करते हुए घूमेंगे फिरेंगे। यानी सोशल ऑब्लिगेशन तो त्याग दिया, लेकिन वो भक्ति वाला यूनिक जो हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, एक भक्ति टीचर या भक्ति लीडर की जो कैरेक्टरिस्टिक, कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिलती है, वो इन, अ, महिला संतों ने, फीमेल सेंट्स ने अपना लिया। ठीक है, पूरी तरीके से सोशल ऑब्लिगेशन तो त्याग दिया, लेकिन ऐसा नहीं था कि किसी एक एकांतवास पे जाके या एकांत जगह पे जाकर वहां तपस्या में लीन है, नहीं, ऐसा नहीं कर रही हैं। ठीक है, मेन स्ट्रीम में रहते हुए, सोसाइटी के बीच में ही रहते हुए, सोसाइटी में नहीं है कनेक्टेड और सोसाइटी के ही वेलफेयर के लिए काम कर रही है एक तरीके से। क्लियर है? चलो, तो इनके जो कॉम्पोजिशन है कराइकल अम्मैयार, इनके कॉम्पोजिशन भी प्रिजर्व करके रखे गए हैं नैनार ट्रेडिशन में आज भी, जैसे अंडाल को अलवर ट्रेडिशन में बहुत माना जाता है, वैसे नैनार ट्रेडिशन में अम्मैयार को माना जाता है। ठीक है, चलो, their very existence and their composition pose a challenge to patriarchal norms. Obvious सी बात है, हम देखेंगे कि उस समय जिस तरह का समाज है, उस समाज को चैलेंज करते हुए इस प्रकार की जीवन शैली अपनाना अपने आप में बहुत बड़ी बात थी। तो उनके इस एक्टिविटी ने उस समय के सेट पैट्रियार्कल नॉर्म्स को भी अपने आप में बहुत चैलेंज किया। तो ये एक यहाँ पर इस सोर्स में एक ग्लिम्स दी गई है, एक झलकी दी गई है कि किस तरीके से ये अपने आप को रखती हैं। तो कराईकल अम्मैयार के एक कविता से ही इसको लिया गया है, इस एग्जाम्पल को। इसमें क्या है देखो, <clears throat> देखने में कैसी लग रही है आपको? She is basically a devotee, but how she has morphed herself, और since is she is not you know into making herself uh, materially और physically very beautiful, या कि अपीजिंग, या कह दो कि uh, समाज की नज़र में बहुत अच्छा नहीं, she is completely devoted for the Shiva within her heart. तो उसको मटेरियल बॉडी से कोई ज़्यादा लेना देना नहीं है। तो आप देख सकते हैं ये जो इमेज यहाँ पे दी गई है, ठीक इसी इमेज का एक डिस्क्रिप्शन इस साइड में दिया गया है। इस डिस्क्रिप्शन को पढ़ोगे आपको ये इमेज जो लिखी गई है, मतलब बनाई गई है, वो ही एज इट इज यहाँ पर समझ में आएगा। तो देखने में कैसी लग रही है कि एक बेसिकली जो वर्ड लिखा है मैं उसी को यहाँ पे प्रोनाउंस कर रहा हूँ, डेमन, असुर की तरह, राक्षस की तरह देखने में लग रही हैं। क्यों? उन्होंने अपनी काया को, अपनी बॉडी को इस तरह से बना ही लिया है। और ये इसलिए भी हो सकता है कि बाहर से ज़्यादा सुंदरता ना दिखे, तो भौतिक रूप से ज़्यादा सुंदर दिखने में समस्या ही है, है ना। वो एक तरीके से एक बाउंडेशन का कारण बनेगा आध्यात्मिक प्रगति में। तो यहाँ पर क्या दिख रहा है, <clears throat> बल्जिंग वेन्स इतनी कमज़ोर हो गई हैं कि शरीर में उनकी नसें दिख रही हैं, बल्जिंग वेन्स, प्रोट्रूडिंग आईज, आंखें बाहर की तरफ निकली हुई हैं, ठीक है, white teeth and shrunken stomach, दांत तो ठीक है चलो सफ़ेद है, अच्छी बात है, लेकिन एकदम पेट, स्टमक जो है वो एकदम सिकुड़ गया है, श्रंकन हो गया है, लाल रेड हेयर हैं, जटिंग टीथ बाहर की तरफ, jutting means something which is coming, something which is projected, something which is coming out, बाहर, बाहर की तरफ दांत आ रहे हैं, आप देख रहे हैं, ठीक है। Shouts and lengthy shins extending till the ankles, बड़ी लंबी पिंडलियां, और ऐसे कंडीशन में घूमते फिरते नाचते गाते शाउट कर रही हैं, जंगलों में चिल्ला रही हैं, वेलिंग है ना, मतलब है ना एक, एक तरीके से चिल्लाना और एक ऐसे, इसको मैं हिंदी में कैसे बोलूँ, मतलब एक, एक एग्जैक्टली वर्ड अगर कहते हो तो ऐसा मदमस्त तरीके से चल रही है, है ना। <clears throat> होता है ना भजन में व्यक्ति झूमता उमता रहता है, ऐसा लगेगा सामने वाले को कि थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गया है ना। आप बाहर वाला जो समझदार व्यक्ति है उसको ऐसे लोग पागल दिखते हैं, और ऐसे व्यक्ति को बाहर वाले लोग पागल दिखते हैं। <laughs> ठीक है, दोनों एक दूसरों को ऐसे देखते हैं कि ये कहाँ फालतू चीज़ों में पड़े हुए हैं दुनियादारी में, पागल हैं। और जो दुनियादारी में पड़ा हुआ है उनको ऐसे लोग लगते हैं कि कहाँ इतनी अच्छी दुनिया छोड़ के सब ये पागल टाइप में है ना, क्या हालत बना ली है अपनी, बढ़िया सुंदर होती, शादी ब्याह हो गई होती, कहीं अच्छे अच्छे ऑर्नामेंट्स पहन के घूम रही होती। लेकिन इनको संत को वो लोग लग रहे हैं जो कि कहाँ ये सुंदर अपनी बॉडी को बनाए घूम रहे हैं, है ना, ना पीस है इनकी लाइफ में, ना आ, मतलब जो जो एज इट इज आज के डेट में समस्याएं हैं उनको वो याद करके <clears throat> उनको पागल समझेंगे। तो ये पूरा एक डिस्क्रिप्शन दिया गया है, है ना। वो क्या कह रही है कि while wandering in the forest, तो अलंकटू एक जंगल है, वहां पर जब वो घूम रही हैं तो उस जंगल को क्या समझ रही हैं, होम ऑफ our father, हमारे पिता शिव का ही जंगल है ये बेसिकली, ठीक है। और यहाँ पर वो हैं हमारे साथ, जब हम नृत्य कर रहे हैं तो वो भी हमारे साथ नृत्य कर रहे हैं, मैटेड हेयर्स, अपनी जटाओं के साथ में। So this is the level, है ना। ये पोएम के थ्रू आपको बता दिया मैंने। अब उनको हो सकता है शिव दिख रहे हों, आपको शिव ना दिखें, या फिर इस स्टेट में आप पहुंचो तो आपको दिख जाएं, that is up to you. चलिए, रिलेशन विद द स्टेट, तो वुमेन्स के बाद दूसरी तरफ हम आगे आते हैं रिलेशन विद द स्टेट, यानी इस तरह के संतों का, ये जो पोएट सेंट्स हैं, इन पोएट सेंट्स का क्या रिलेशन था किसके साथ में, राज्य के साथ में, थोड़ा ये देखना भी बहुत जरूरी रहेगा, क्योंकि हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, हर चीज को समझना जरूरी है। तो चैप्टर टू में वहां पर आपको बताया गया था कि दक्षिण भारत में बहुत सारे चीफडम्स इमर्ज्ड हुए थे। अब ये मैं यहाँ पे पूरा नहीं बताऊंगा कि ये कौन लोग थे, अगर याद है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है तो जाओ चैप्टर टू पढ़ो, इसके बाद आना यहाँ पे, है ना। अब ऐसे हर चैप्टर का कुछ कुछ रेफरेंस आता रहेगा तो उसकी कहानी बताने लगेंगे, तो फिर ये पर्टिकुलर चैप्टर तो पता नहीं कितना लंबा हो जा हो जाएगा। तो चीफडम्स बेसिकली शॉर्ट में बता दूं तो ये ऐसे लोग होते थे जो राजाओं के अंडर में किसी एक पर्टिकुलर एरिया या टेरिटरी को मैनेज कर रहे होते थे, ठीक है। चलिए, तो चीफडम्स का इमरजेंस हुआ फर्स्ट मिलेनियम के आसपास में तमिल रीजन में, और इस तमिल रीजन में आगे जाके जब इन अलवार और नैनार संतों का इमरजेंस हुआ, ठीक है, <clears throat> ये जो चीफडम्स हैं इनके डिस्क्रिप्शंस भी हमें मिलते हैं। ये जो आपके पल्लव और पांड्याज, ये राजा महाराजा थे या किंगडम, इन्होंने अपना बड़ा एम्पायर बना रखा था, इनके अंडर में एक तरीके से कंपैरेटिवली छोटे एरिया के कह सकते हो फ्यूडल्स या सामंत जो होते थे, इन्हीं को चीफडम्स कहा गया है। ऑलराइट, तो इस एरिया में जब भक्ति अभी इतना पेनिट्रेट नहीं हुई है तब की सिचुएशन के बारे में थोड़ा सा यहाँ पे समझाया गया है इस पैराग्राफ में बेसिकली, है ना। देखो क्या कह रहे हैं, while Buddhism and Jainism had been prevalent in this region for several centuries, drawing support from merchants and artisan communities. तो भक्ति तो एट सेंचुरी से एटीन सेंचुरी का सिनेरियो दिया गया है यहाँ पे, और आपको शुरू में बताया गया था कि बैकग्राउंड बनना शुरू हो गया था।
तो इसके पहले की भक्ति इस तमिल रीजन में और पेनिट्रेट होती, यहाँ पे लोकल जो अलवार और नयनार संत हैं इसको और डीप रूटेड करते। उसके पहले का सिनेरियो बताने की कोशिश की गई है कि इस रीजन में क्या था, यहाँ के जो मर्चेंट कम्युनिटी के और आर्टिशन कम्युनिटी के लोग थे और इनफैक्ट यदा कदा कभी कभी ओकेशनल जो राजे रजवाड़े थे वो लोग बुद्धिज्म और जैनिज्म को एक तरीके से रॉयल पैट्रोनेज दे रखे थे। समझ रहे हो बात को कि उस जमाने में उस समय तक ऑब्वियस ही बात है, चैप्टर फोर तक हमने जो पढ़ा है, चैप्टर फोर तक हमने क्या पढ़ा है कि पहले वैदिक सिस्टम था, वर्ण व्यवस्था और सब कुछ चलती थी, बाद में फिर because of distortion in Vedic teachings या वर्ण व्यवस्था की प्रैक्टिस में जो डिस्टॉर्शन आए उसकी वजह से बुद्धिज्म, जैनिज्म और चारवाक और तमाम अलग-अलग धर्म पैदा हो गए। उसके बाद फिर पुराणिक रिफॉर्म्स हुए, वैदिक रिफॉर्म्स हुए, या जो उस समय का जो धर्म था उसमें रिफॉर्म्स हुए, और फिर उस रिफॉर्म का ही एक, एक तरीके से कह सकते हो ब्रांच है भक्ति मूवमेंट या भक्ति ट्रेडिशन, जो हम इस चैप्टर में डिस्कस कर रहे हैं। तो भक्ति ट्रेडिशन तो अब तमिल रीजन में एक्सपैंड हो रहा है ना, लेकिन उसके पहले क्या सिचुएशन है, तो रजवाड़े बहुत ज्यादा बुद्धिज्म जैनिज्म में नहीं है, लेकिन यदा कदा उनको ओकेशनली वर्ड इसलिए इस्तेमाल किया गया है, रॉयल पैटर्नेज मिल जाती थी। ऑल राइट, ब्राह्मण अभी भी डोमिनेटेड हैं, ऐसी बात नहीं है, और मर्चेंट और आर्टिशंस जो हैं वो ज़्यादातर बौद्ध और जैन जो मॉन्क होते थे उनको शेल्टर दिए हुए थे। चलिए, तो रोचक बात अब यहां से समझने वाली क्या है, इंटरेस्टिंगली जब भक्ति ने पेनिट्रेट किया, one of the major themes in Tamil Bhakti hymns, जब धीरे धीरे इस तमिल रीजन में, क्योंकि हम क्या डिस्कस कर रहे हैं रिलेशन विद स्टेट, अभी तक तो हमने अलवार और नयनार संत का इमरजेंस देखा, लेकिन उनका या उन संतों का या उन, उन डिवोटीज का राज्य के साथ में किस तरीके का रिलेशन है या एक पॉलिटिकल जो एक आउटलुक होता है उसको समझाने की कोशिश की गई इस पैराग्राफ में कि इंटरेस्टिंगली क्या हुआ या रोचक बात क्या है कि मेजर थीम तमिल भक्ति जो प्रार्थनाएं, भजन या मंत्र थे, उनकी जो मेजर थीम थी वो क्या थी, poets opposition to Buddhism and Jainism. Buddhism और जैनिज्म जो प्रिवेलेंट है उसके पहले, उनको भक्ति मंत्रों में या भक्ति भजनों में एक तरीके से क्या है, अपोज किया गया है। This is particularly marked in, this is particularly marked in composition of the Nayanars. खासकर जो नयनार्स के कॉम्पोजिशंस हैं, इन कॉम्पोजिशंस में हम देखते हैं कि जो बौद्ध और जैन दर्शन है, फिलॉसफी है, इसको कंडेम, क्रिटिसाइज या अपोज किया गया है। बेसिकली ऑपोजिशन वर्ड ही हम लेके चलते हैं क्योंकि ऑपोजिशन वर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, चलो। So historians have attempted to explain this hostility, है ना, इतिहासकार इसको समझने की कोशिश करते हैं और हमको भी समझाने की कोशिश करते हैं कि ऐसा क्यों है। तो इतिहासकार हमको सजेशन देते हैं, यानी बताने की कोशिश करते हैं कि ऐसा इसलिए था, क्यों था। It was due to competition between members. इतिहासकारों की नजर से ऐसा इसलिए था क्योंकि स्टेट के साथ ऑब्वियस सी बात है, धर्म को स्प्रेड करने के लिए कहीं ना कहीं फंड, की भी जरूरत है। और फंड को अगर हम हटा दें तो एक बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जैसे बुद्ध ने ही जो अपना जब स्प्रेड किया फिलॉसफी को, तो अजात शत्रु और बिंबसार और बहुत बड़े-बड़े जो एमिनेंट पर्सनालिटीज़ हैं, है ना, इनफैक्ट ब्राह्मणों की बात करें अगर तो अजीत केश काम्बलिन, ठीक है, मोगलान और सारिपुत्र, इस तरह के बुद्ध के जो बहुत बड़े-बड़े शिष्य थे, उन ये सब ब्राह्मण भी थे और इनके खुद के 500 हजार हजार शिष्य थे। तो बुद्ध ऐसे एक एक व्यक्ति को ऐसा नहीं इंडिविजुअली जा जाके शिष्य बना रहे थे, वो व्यक्ति जो पहले से हजार शिष्य बना के बैठा है उस गुरु को ही अपना शिष्य बना लिया, ठीक है, तो ऑटोमेटिकली उसके हजार शिष्य बुद्ध के शिष्य हो गए। <laughs> इस तरह का कॉन्सेप्ट है ना, यानी गुरु को ही चेला बना लो। तो ये यहाँ पे बहुत इंप्लीमेंट होता है कि अगर कोई बड़ा सम्राट है और सम्राट ही आपका भक्त बन जाएगा तो फिर ऑब्वियस सी बात है वो जो फॉलो करेगा वो आपका धर्म फॉलो करेगा, और वो प्रमोट भी करेगा तो आपका ही करेगा, मंदिर बनवाएगा तो आपके हिसाब के, या वो जो धर्म राजा फॉलो करता है वो बनवाएगा। तो इस तरीके से धर्म का प्रचार करने का ये एक और सरल साधन हो जाएगा कि बहुत बड़े व्यक्ति को पकड़ लिया। क्लियर है? चलो, तो इतिहासकार समझाने की कोशिश कर रहे हैं ऐसा कि इन अलग-अलग धर्मों के मेंबर्स के बीच में एक तरीके का कॉम्पिटिटिव एटमॉस्फेयर होता था, है ना, <clears throat> अलग-अलग रिलीजन, रिलीजियस ट्रेडिशंस के, कि उनको रॉयल पैट्रोनेज मिल जाए। और हमें ये एविडेंस भी मिलते हैं, व्हाट इज एविडेंट, इसका प्रमाण भी मिलता है कि उस समय के जो तीन संगम एज जो है, संगम एज कह दो का मतलब दक्षिण भारत का जो सबसे इंपॉर्टेंट लिटरेचर है तोलकप्पियम, तो उसमें से जो रेफरेंसेस मिलते हैं उसमें तीन डायनेस्टीज के रेफरेंसेस मिलते हैं, चोल, चेरा, पांड्या। चोल जो कि सबसे ताकतवर थे दक्षिण भारत में, है ना, जिनका साम्राज्य चोलमंडलम भी कहलाता था या जिनका एरिया चोलमंडलम कहलाता था। तो चोल रूलर्स जिन्होंने बहुत बड़े मंदिर भी बनवाए, 19 से 13 सेंचुरी तक रूल किया दक्षिण भारत को, इन्होंने क्या किया, किसको सपोर्ट किया, ब्राह्मणिकल और भक्ति ट्रेडिशंस को सपोर्ट किया, और बहुत सारे लैंड ग्रांट्स भी दिए हैं, जमीनों के अनुदान दिए हैं, ठीक है, और बहुत सारे मंदिर भी बनवाए हैं जो विष्णु और शिव के हैं। इनमें से कुछ ऐसे लोग थे जैसे राजेंद्र चोल है, राजराज चोल है, राजाधिराज चोल है, विजयालय है, ठीक है। <clears throat> तो इनमें से कोई विष्णु का उपासक होता था, कोई शिव का उपासक होता था, यानी कोई अलवर संतों का फॉलोअर होता था, कोई नयनार संतों का फॉलोअर होता था। तो जो जैसा, जैसे मान लो राजेंद्र है, राजराज है, पिता पुत्र हैं दोनों, तो एक अगर विष्णु का फॉलोअर है, अगला शिवा का फॉलोअर हो गया, तो विष्णु के भी मंदिर बने, शिवा के भी मंदिर बने। ऑलराइट, तो ये हमें एविडेंसेस मिलते हैं। कैसे मिलते हैं आगे जाके और क्लियर भी होगा। Some of the most magnificent Shiva temple, वास्तव में देखें तो बहुत सारे जो बहुत भव्य मंदिर बने हैं दक्षिण भारत में, ठीक है, जैसे चिदम्बरम, तंजावुर और गंगई कोंड चोलपुरम, तो ये चोल शासकों के आधिपत्य या पैट्रोनेज में ही बने हुए हैं। ऑलराइट, चलो <clears throat> This was also the period when some of the most spectacular representation of Shiva in bronze sculpture were produced. यही वो समय है जब शिवा के कांसे के बहुत सारे भव्य मूर्तियां वगैरह या उनके रिप्रेजेंटेशन, जैसे नटराज की जो शिवा की प्रतिमा है वो भी इसी काल की मानी जाती है। Clearly the visions of the Nayanars inspired artist. तो ये जो प्रतिमाएं हैं जैसे डांसिंग शिवा, नटराज की, ये सब बेसिकली कहाँ से इंस्पायर्ड थे? नयनार संतों के विजन से आर्टिस्ट इंस्पायर होकर इस तरह की मूर्तियां या कलाकृति जो है वो बना रहे थे। और उसको सपोर्ट कौन कर रहा था? चोल रूलर्स ही सपोर्ट कर रहे थे बेसिकली। ऑलराइट, चलो। <clears throat> Both Nayanars and Alvars were revered by the Vellala peasants. चलो, तो पहले हम देखते हैं कि मर्चेंट्स और आर्टिशंस जो हैं ये बेसिकली बुद्धिज्म और जैनिज्म को ज्यादा सपोर्ट करने वाले थे, लेकिन धीरे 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 भक्ति मूवमेंट्स या भक्ति ट्रेडिशंस ने जब पेनिट्रेट किया तो ना सिर्फ रॉयल पैट्रोनेज डोमिनेट कर गए, या कह दो कि रॉयल पैट्रोनेज को ही पूरी तरीके से हासिल किया, या आप दूसरे शब्दों में ऐसा भी कह दो कि भक्ति संतों को ही रॉयल पैट्रोनेज मिली ज़्यादातर, बल्कि जो ये आर्टिशंस और पीजेंट क्लास के लोग हैं या जो व्यापारी लोग हैं, मर्चेंट क्लास के लोग हैं, इन्होंने भी आगे जाके भक्ति संतों को ही तरजीह देना या प्रेफरेंस देना शुरू कर दिया। ठीक है, इसका कारण ये भी रहा होगा कि ये इनकी जो अपीलिंग्स थी, टीचिंग्स है ना, आ, आ, मतलब जो अपील्स थी या जो टीचिंग्स थी वो ज़्यादा इम्पैक्टफुल थी कंपेरेटिवली बुद्धिस्ट और जैन, या फिर ऐसे ताकतवर या इम्पैक्टफुल बौद्ध संत या जैन संत नहीं रहे होंगे उस समय। तो उसी का एक एग्जाम्पल दे रहे हैं कि नयनार और अलवर दोनों को मानते थे कौन? वेल्लाल। अब वेल्लाल कौन लोग हैं? बेसिकली ये एक तरीके से एग्रीकल्चरल कम्युनिटी है, ठीक है, ये एफ्लुएंट एग्रीकल्चरल कम्युनिटी है, या कह दो समृद्धशाली, संपन्न, है ना, प्रॉस्पेरस एग्रीकल्चरल कम्युनिटी है पीजेंट्स की। कुछ लोग कुछ जगह पर इनको ब्राह्मण में कंसीडर करते हैं और कुछ जगह इनको अपर शूद्र कम्युनिटी में भी रखा गया है। बहरहाल जो भी हो, इस डिबेट पर अभी हम नहीं जाते हैं। हम ये मानते हैं कि वेल्लाल जो है बेसिकली एक प्रॉस्पेरस एग्रीकल्चरल कम्युनिटी है जो नयनार और अलवर दोनों संतों को बहुत ही सम्मान की नज़र से देखते थे। ठीक है, not surprisingly rulers tried to win their support as well. तो वेल्लाल यानी जब प्रॉस्पेरस एग्रीकल्चरल कम्युनिटी उनको सम्मान दे रही है तो इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं थी कि आगे जाके जो शासक थे वो भी इनको सपोर्ट करेंगे। क्यों? उसका कारण आगे समझ में आएगा। The Chola kings, for instance, often attempted to claim divine support and proclaim their own power and status by building splendid temples. तो राजाओं के लिए कई बार संतों को या साधुओं को या इस तरह की शिक्षाओं को जिनको पब्लिक सपोर्ट ऑलरेडी प्राप्त है उनको सपोर्ट देकर अपनी वैलिडिटी को भी एक्नॉलेज करना चाहते थे या एक, एक मीडियम समझते थे उसको। यानी चोला राजाओं को लगता था कि भाई अगर हम इनको सपोर्ट करेंगे तो we can easily claim our divine support that we are not ordinary king, we have divine authority, और we are you know, you know representative of that divine authority. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती थी, एक डिवाइन सपोर्ट को गेन करना और अपनी पावर और अपने स्टेटस को और पब्लिक के सामने थोड़ा सा डोमिनेट करना, ठीक है। तो मंदिर बनवा दिया बहुत बड़े बड़े भव्य, जैसे ऊपर गंगई कुंड, चोलपुरम, तंजावुर के मंदिर जो बने हुए हैं, है ना, जैसे बृहदेश्वर मंदिर बना हुआ है, तो इन मंदिरों को बनाने के पीछे भी इनका यही पर्पस होता था, ठीक है। <clears throat> और were adorned with stone and metal sculpture to recreate the visions of these popular saints. इन मंदिरों में ना वो सिर्फ मंदिर बनवाते थे, बल्कि मंदिरों में नयनार और अलवर संत, अगर शिवा का मंदिर है तो वहां पर नयनार संत, और अगर विष्णु का मंदिर है तो वहां पर अलवर संतों का जो विजन है वो रिक्रिएट होता था। इनफैक्ट बहुत सारे अलवर साधु या संत जो होते थे उनकी मूर्तियां बनाई जाती थी वहां पे, ठीक है, वॉल्स पे उन संतों को उनकी ब्रॉन्ज की या दूसरे मेटल्स की मूर्तियों को कार्व आउट किया जाता था, और उनके प्रेयर्स को, उनकी शिक्षाओं को, उनकी जो भाषा है या जिस भाषा में वो लोगों से, तमिल भाषा में बेसिकली कम्युनिकेट करते थे, उसको वहां पर उकेरा जाता था। क्लियर है? <clears throat> क्यों? इससे वैलिडिटी, यानी एक ऑटोमेटिकली ही लोग कनेक्ट हो जाएंगे राजा के साथ में। चलो, these kings also introduced the singing of Tamil Shiva Shaiva hymns in the temples under royal patronage. ठीक है, ये देखो, वो बात मैंने ऊपर ही कर दी कि चाहे वो अलवर संत हो चाहे वो नयनार संत हो, उनके मंत्रों या उनकी जो प्रेयर्स हैं उनको भी वहां पर रखा गया। और ना सिर्फ उनको दीवारों पर लिखवाया, कार्व्ड आउट किया गया, बल्कि राजाओं ने रॉयल पैट्रोनेज दी कि इनकी प्रार्थनाओं, भजनों और इनके जो कॉम्पोजिशंस हैं इनको बाकायदा लिटरेचर के फॉर्म में लिख के पब्लिक डोमेन में रखा जाए। ठीक है, ये देखो, तो बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए गए कि रॉयल पैट्रोनेज में लिखी हुई जो चीज़ें हैं उनको कलेक्ट किया जाए और ऑर्गेनाइज करके एक टेक्सचुअल डॉक्यूमेंट के तौर पर उसको पब्लिक डोमेन में पहुंचाया जाए ताकि लोगों को पता चले। उसी को जो अभी आपने थोड़ी देर पहले ऊपर पढ़ा था दिव्य प्रबंधम, तो दिव्य प्रबंधम जो है वो भी इसी का ही, इसी प्रोजेक्ट का हिस्सा था। ठीक है, टेक्स्ट के फॉर्म में, जिसे थेवरम कहते थे, इस फॉर्म में, टेक्स्ट का मतलब उसको पढ़ने योग्य फॉर्म में उसको पब्लिक डोमेन में रखा जाए। चलो फर्दर हमें इंस्क्रिप्शन मिलता है, एक इंस्क्रिप्शन मिलता है, <clears throat> चोल रूलर है कौन, परांतक। तो परांतक नाम का एक चोल रूलर है, दक्षिण भारत में एक बहुत प्रसिद्ध मंदिर है, नाम उसका अभी स्किप हो रहा है, बहुत प्रसिद्ध मंदिर है। तो वो प्रसिद्ध मंदिर जो है भगवान विष्णु का है, है ना। और <clears throat> एक शिवा के लिए भी डेडिकेटेड किया है इसने परांतक ने। तो उस मंदिर में इसने क्या किया हुआ है, वो एक तरीके से न सिर्फ टेंपल का एग्जाम्पल है बल्कि वो इंस्क्रिप्शन के तौर पर भी सर्व होता है। यानी इतिहासकार उसको आ, मंदिर की दीवारों को एक शिलालेख भी मानते हैं। क्यों शिलालेख मानते हैं? क्योंकि वहां पर उसने क्या किया हुआ है, कुछ संत हैं, अपार, संबंदर और सुंदरार, ये नयनार संत हैं। इन नयनार संतों का बेसिकली उसने क्या किया हुआ, इमेज कार्व्ड आउट किया हुआ है। ऑलराइट। और इनफैक्ट इनके आ, लिखी हुई जो या कही हुई जो बातें हैं उनको भी इसने वहां पर कार्व्ड आउट करवा रखा है या इंस्क्राइब करवा रखा है, ऐसे कह सकते हो। ठीक है, चलो बाद में जब कभी बहुत बड़े अवसर होते थे ना, जैसे कुछ जैसे मान लो सुंदरार संत हैं, अब इनकी जन्मतिथि आ रही है, बर्थडे होता है ना, तो आप लोग सेलिब्रेट करते हैं, तो इन्हीं मूर्तियों को, अप्पार और संबंदर और सुंदरार की मूर्तियों को, या मान लो अगर कोई अलवर संत है तो उनकी मूर्तियों को पब्लिक प्रोसेशन में ले जाया जाता था। ठीक है, तो ये एक तरीके से क्या होता था, ये राजा की वैलिडिटी ही दिखाता था। ठीक है, देखो पब्लिक प्रोसेशन का मतलब कि जुलूस के तौर पर इन मूर्तियों को फेस्टिवल्स वगैरह में इस्तेमाल किया जाता था। चलिए, होपफुली यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा, कोई डाउट नहीं होगा, कोई शंका नहीं होगी। तो अब हम आगे चलते हैं अभी दक्षिण भारत के ही ट्रेडिशन में, जिसका नाम है वीरशैव ट्रेडिशन। दक्षिण भारत में कर्नाटक में अलवार और नयनार संतों के अलावा एक अलग परंपरा चली जिसे कहते हैं हीरों या वीरों की परंपरा। ये लोग बेसिकली हैं वैसे नयनार, ठीक है, हैं नयनार से ही, लेकिन आगे जाके इन्होंने अपने आप को ट्रेडिशनल नयनार संतों से अलग कर लिया, डिफरेंट कर लिया और सेपरेट कह सकते हो, सेपरेट भी कर लिया। इनफैक्ट ऐसी सिचुएशन होगी कि नयनार से ही निकलेंगे वीर शैवा, वीर शैव, और आगे जाके वीर शैव में भी क्लासिफिकेशंस हो जाएंगे। ठीक है, वीर शैव में भी क्लासिफिकेशन हो जाएंगे, जिनमें एक ब्रांच बनेगी, यहीं पर आ जाएगी लिंगायत। आगे जाके लिंगायत में भी क्लासिफिकेशन हो जाएंगे, थोड़े थोड़े अंतर के चलते। आज के रेट में बहुत सारे लिंगायत लोग हैं दक्षिण भारत में जो ओबीसी का क्राइटेरिया वगैरह भी डिमांड करते हैं अपने लिए। चलिए, तो बारहवीं शताब्दी के आसपास कर्नाटक में एक ब्राह्मण था जिसका नाम था बासवन्ना। ठीक है, बासवन्ना उस समय <clears throat> कलचुरी राजवंश जो था, कलचुरी शासकों के यहाँ मंत्री पद पे थे। बाद में इनका कुछ दिमाग सटक गया होगा, जैसे अक्सर साधुओं का होता है या जो लोग साधु बनते हैं उनके साथ ऐसा होता है, तो इनका दिमाग खराब हो गया एक दिन, और जैसे ही दिमाग खराब हुआ वैसे ही ये सब छोड़ छाड़ के रेजिग्नेशन वगैरह दिया इन्होंने। ठीक है, और तुरंत रेजिग्नेशन मेल करने के बाद फिर बढ़िया अपना भगवान शिव की पूरा है ना लॉकेट वॉकेट पहन वहन के, माला वाला पहन के निकल लिए।
उसके बाद इन्होंने ट्रेडिशन चलाया। कौन सा ट्रेडिशन चलाया? ट्रेडिशन जो है उसको कहते हैं Veer Shaiva tradition, heroes of Shiva, Shiv के बहादुर या शिव के हीरो, शिव के गण ही है एक तरीके से कह दो, है ना, वीर शैव ट्रेडिशन, या इसी को कहते हैं लिंगायत ट्रेडिशन। लिंगायत क्यों? वीर शैव ही लिंगायत हैं, लेकिन आज के डेट में अगर आप कहोगे तो बहुत सारे लोग लिंगायत जो है वो अपने आप को वीर शैव में से कंसीडर नहीं करते, वो कहते हैं हाँ थे हम, लेकिन अब हम इंडिपेंडेंट हैं, ऐसा। तो लिंगायत में भी अब बहुत सारे अलग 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 छोटे छोटे डिफरेंसेस के चलते सेक्ट्स डिवाइड हो गए, अक्सर ऐसा होता है धर्मों में, ठीक है। चलो, <clears throat> जैसे हिंदू एक होल, एक बहुत बड़ा होलसम यूनिट हो गया, लेकिन हिंदू में भी कैटेगराइजेशन, इस्लाम अपने आप में एक बहुत बड़ा वर्ड हो गया, लेकिन उसमें भी बहुत सारे कैटेगराइजेशन, तो हर धर्म में ऐसा आपको देखने को मिलेगा। चलो, तो Lingayats continue to be an important community in the region to date. आज के डेट मैंने कहा ना, आज भी इस क्षेत्र में, तमिल क्षेत्र में, कर्नाटक में, कर्नाटक में, नॉट तमिल में, तो बहुत इंपॉर्टेंट एंटिटी के तौर पर या कम्युनिटी के तौर पर माने जाते हैं। मैंने कहा ना कि ये लोग आजकल, अ, स्टेटस, ओबीसी स्टेटस वगैरह के लिए भी डिमांड करने लग गए हैं। चलो, शायद मिला भी है नहीं, I am not sure about that. They worship Shiva in manifestation as a linga. तो नयनार में क्या था कि शिव की प्रतिमा या फिर पूरी तरह से निराकार, अलवर और जो वो थे आपके, उम, नयनार संत थे, इनके लिए पहले ही निर्गुण सगुण वाला कॉन्सेप्ट आपको बता दिया गया है। तो नयनार संतों में भी कुछ ऐसे हैं जो सगुण शिव की उपासना करते हैं। तो ये निर्गुण शिव की या कह दो निराकार शिव को मानने वाले लोग हैं बेसिकली, और ये शिवलिंग को ही शिव का मैनिफेस्टेशन मानेंगे, ठीक है। <clears throat> And man usually wear a small linga in a silver case on a loop strung over left shoulder. बाएँ हाथ में धागे में बाँध के एक चांदी का शिवलिंग जो होगा, सिल्वर का शिवलिंग, उसको टाई करके रखेंगे और उस शिवा को ही एक तरीके से ऐसा मानेंगे कि ऑलवेज हम एक कनेक्टेड हैं। वो बांधने का पर्पस क्या है? पर्पस ये है कि हम हमेशा एक कनेक्ट फील करेंगे। ऑलराइट, चलो। <clears throat> Those who are revered include the Jangam और वॉन्डरिंग मॉन्क्स। अब इसी में जो जैसे वासवन्ना है, वासवन्ना तो मेन लीडर हो गए, आगे जाके उन्हीं के इक्वल और बहुत सारे उनके शिष्य जो लगभग लगभग उनकी जगह लेने के, अ, लायक हो जाएँगे, या मैं कहूँ वासवन्ना की ही बात कर दो थोड़ी देर के लिए, यानी जो लीडर था। तो ऐसे लोग जो बहुत रिवर्ड हो जाते थे, बहुत सम्माननीय है, जो लगभग लगभग परफेक्शन वाली स्टेट पर पहुँच जाते थे भक्ति के, या लगभग शिव से जिनका डायरेक्ट कांटेक्ट हो गया, ऐसे वाले, तो इनको कहा जाता था जंगम। संस्कृत में दो वर्ड हैं, एक है स्थावर, स्थावर, स्थावर का मतलब होता है one something which is stationary, जो स्थायी है, एक ही जगह पर है, मूव नहीं करता, उसको स्थावर बोलते हैं। और दूसरा वर्ड आता है ये जो लिखा हुआ है जंगम, ठीक है, स्थावर के साथ साथ दूसरा वर्ड है जंगम। तो जंगम simply means something which is moving, movable और वॉन्डर्स here and there, एक जगह से दूसरी जगह गतिमान, मूव करने वाला, उसको जंगम बोलते हैं। तो इसको जंगम संस्कृत में या वॉन्डरिंग मॉन्क, हिंदी में कहते हो संन्यासी, क्लियर है। तो जो बहुत उच्च लेवल पर पहुँच जाते थे, जो डायरेक्टली शिव से बात करते थे, ऐसे टाइप के जो महान संत हैं उनको जंगम कह दिया जाता था। आज भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, आज भी जब मैं आपको पढ़ा रहा हूं इस दौरान भी अगर कोई लिंगायत कम्युनिटी का है तो उनके यहाँ जो बहुत बड़े संत आते हैं, है ना, जो उनके यहाँ कुछ कुछ रिचुअल्स करेंगे, उनको जंगम ही कहा जाता है। चलिए, Lingayats believe that on death the devotee will be united with Shiva and will not return to this. ये पुनर्जन्म में भरोसा नहीं रखते, ठीक है। तो बहुत कुछ जो पुरानी वैदिक टीचिंग्स हैं इनका भी कह सकते हो विरोध करते हैं, आगे और क्लियर हो जाएगा अभी, है ना। चलो, तो लिंगायत बिल्कुल मृत्यु पर वो भरोसा वैसे नहीं करते जैसा मृत्यु का कॉन्सेप्ट वैदिक कॉन्सेप्ट है। उनका कहना है कि भाई मृत्यु कुछ भी नहीं है, आप अभी विजिबल हैं मटेरियली और कुछ समय, एक समय बाद, मतलब सर्टेन टाइम पीरियड आएगा जब आप इनविजिबल हो जाएँगे और कुछ भी नहीं है। तो जब आप वो इनविजिबल होंगे इसका मतलब आप शिवा में जाके मर्ज हो गए हैं। तो डेथ इज नथिंग एल्स, बल्कि हमारे लिए वो बहुत अच्छी चीज़ है, हम तो यहाँ से एक झंझट से और छुटकारा पा लेते हैं और शिव में जाके मर्ज हो जाते हैं बेसिकली। चलो, यूनाइट हो जाते हैं, एक हो जाते हैं और इस दुनिया में वापस नहीं आएँगे। Therefore they do not practice funerary rites, इसलिए जो अंतिम कर्म वगैरह, क्रिमेशन, दाह संस्कार, ये सब होता था जो धर्मशास्त्र में प्रेस्क्राइब था, वो सब कहते थे फालतू का खर्चा वर्चा मत करो, इसमें कोई मतलब नहीं। Instead they ceremonially bury their dead, बल्कि क्या करते थे सिंपली, अब ऑब्वियस बात है डेड बॉडी को छोड़ के तो जाना ठीक नहीं। कुछ तो ऐसे भी सेक्ट के लोग हैं जो अपनी डेड बॉडीज़ को छोड़ देते हैं ऐसे ही कि चलो चील कौवों के भी कम से कम मरी हुई बॉडी भी काम आएगी खाने के। एक से एक भारत देश में आध्यात्मिक कॉन्सेप्ट्स हैं, स्पिरिचुअल कॉन्सेप्ट्स हैं। तो ये लोग क्या करते थे कि डेड बॉडीज़ को क्रिमेट कर देते थे, गड्ढा खोदा उसमें ले जाके मिट्टी वट्टी जल्दी जल्दी काम किया और फिर आगे भजन कीर्तन करते निकल गए। चलो, इनफैक्ट लिंगायत जो है बहुत सारी ऐसी चीज़ों को भी क्या करेंगे, कंडेम करेंगे जो धर्मशास्त्र और कहते थे। जैसे the Lingayat challenge the ideas of caste, है ना, the pollution attributed to certain group by Brahmanas. भाई जो पुराना एक वर्ण व्यवस्था था जिसमें कहा गया कि कुछ लोग ऐसे हैं जो अनटचेबल हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो आ, मतलब है ना, वो पॉल्यूशन वाला कॉन्सेप्ट जो इसके पहले भी पढ़ चुके हो आप कि अस्पृश्य है, अनटचेबल है, है ना, चांडाल वगैरह। इस कॉन्सेप्ट को भी ये लोग बिल्कुल भी नहीं मानते थे। They also question the theory of rebirth, पुनर्जन्म को क्वेश्चन किया ही उन्होंने, मान लिया पहले काहे का पुनर्जन्म, शिव से मिल गए, अब क्या, अब तो एंजॉय करो, ठीक है, चलो कोई पुनर्जन्म पुनर्जन्म नहीं। These won them followers among those who were marginalised. तो ये वीर शैव लोगों को सबसे ज़्यादा सपोर्ट किनका मिला? खासकर ऐसे लोग जो मार्जिनलाइज थे, अदर सोशल कम्युनिटीज या कैटेगरीज, और कह दो कि अनटचेबल्स, आउटकास्ट लोग जिनको ज़्यादा अभी इंटीग्रेशन नहीं किया गया था जिनका, वो लोग इनके साथ जुड़ जाएंगे और इस तरीके से इनकी संख्या लगभग लगभग और ज़्यादा बढ़ जाएगी। ठीक है, Lingayat also encourage certain practices disapproved in the Dharmashastra. इसके साथ साथ बहुत सारी ऐसी प्रैक्टिसेस जो धर्मशास्त्र में डिसअप्रूव्ड हैं, यानी कि बिल्कुल नहीं करना है, फॉरबिडन है, उनको भी ये लोग इनकरेज कर रहे हैं। जैसे कि ऐसी प्रैक्टिसेस हैं पोस्ट प्यूबर्टी मैरिज। अब इस पे थोड़ा सा लंबा डिबेट चल सकता है, लेकिन फिर भी शॉर्ट में बता देता हूं। देखो, कुछ कुछ ऐसे वैदिक लिटरेचर्स हैं, ये चीज़ थोड़ा सा अभी रिसर्च का मैटर है और इस पर चर्चा कभी और कर सकते हैं विस्तार से। आप लोगों के मन में जरूर शंका आ जाएगी, कुछ कुछ लोग तो अप्रोच करोगे बाद में, ठीक है। तो कुछ कुछ वैदिक कॉन्सेप्ट्स हैं, कुछ कुछ ऐसे लिटरेचर्स हैं जहां पर पोस्ट प्यूबर्टी मैरिज जो है उसको फॉरबिडन किया गया है, ठीक है, यानी प्री प्यूबर्टी मैरिज। अब ये क्या है भाई साहब? तो देखो, जो विवाह है, ऐसा माना गया कि विवाह का जो कॉन्सेप्ट है वो कब होना चाहिए, इसके पहले कि प्यूबर्टी आए, प्री। अब प्यूबर्टी क्या है? तो जैसे ही आ, पहले बच्चे हैं आप नौ दस साल तक, तो आठ साल तक कह दो, आठ साल नौ साल तक, है ना, पूरी तरह से प्योर एकदम शुद्ध मासूम बच्चे हैं। धीरे धीरे बॉडी में हार्मोनल चेंजेस होते हैं और इन हार्मोनल चेंजेस की वजह से सेकेंडरी कैरेक्टर्स जो है बॉडी में विजिबल होते हैं। सेकेंडरी कैरेक्टर्स मेल के लिए उनकी आवाज़ भारी हो जाती है, बॉडी बिल्ड थोड़ा सा अलग हो जाता है, है ना, मैस्कुलिन कैरेक्टर्स आ जाते हैं, है ना, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स जैसे दाढ़ी मूछ इन सब का आना और ये सब क्रियाएं चलनी है, मतलब दुनिया की फजीहतें शुरू हो जाती हैं। वैसे ही फीमेल्स के साथ भी शुरू हो जाता है, ठीक है, प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन हार्मोन्स जो है वो रिलीज होने शुरू हो जाते हैं, फिजिकल चेंजेस हो जाते हैं, है ना, और वॉइस में चेंजेस, सेकेंडरी कैरेक्टर्स, तमाम दुनिया भर की फजीहतें शुरू हो जाती हैं। तो इसको कहते हैं प्यूबर्टी। और <clears throat> सेकेंडरी कैरेक्टर्स भी दूसरी भाषा में कह दो, विज्ञान की भाषा में। तो ये कैरेक्टर्स शुरू होने के पहले की अवस्था है, उसे प्री प्यूबर्टी कहते हैं, और ये कैरेक्टर शुरू होने की अवस्था पोस्ट प्यूबर्टी कहलाती है, ठीक है। तो जो धर्म ग्रंथ हैं, धर्मशास्त्रार्थ हैं, ये कहते हैं कि इसके पहले कि ये शुरू हो निपटा दो, इसके पहले कि ये शुरू हो निपटा दो जल्दी से, तुरंत घर वर देखो, कोई अच्छा सा ठीक ठाक लड़का वड़का देखो और विवाह कर दिया जाए। ऑल राइट। और उनका कहना है कि पोस्ट प्यूबर्टी ना किया जाए, पोस्ट प्यूबर्टी मैरिजेस को फॉरबिडन किया गया है, ठीक है। चलो अभी इतना ही समझ लो, यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की बजाय यहाँ पर अभी फिलहाल इतना ही जानो, इतना ही समझो, यही ठीक रहेगा ना, फिर हमारा कॉन्सेप्ट कहीं और चला जाएगा। तो इन लोगों ने कहा, वीर शैवा लोगों ने, कि क्या फालतू बातें हैं, बिल्कुल जब है ना, ये तो चाइल्ड मैरिज हो गया एक तरीके से, और डेफिनेटली है भी आज के डेट में भी, और इनफैक्ट ब्रिटिश एरा में भी जब चाइल्ड मैरिज को प्रोहिबिट किया गया या डिबेट्स हुई तो इन चीज़ों को रेफरेंस के तौर पर दिया गया था, है ना। चलिए, तो <clears throat> धर्मशास्त्र में बहुत सारी ऐसी लिखी बातें थी जो डिसअप्रूव की गई थी, उनको इन्होंने इनकरेज किया कि नहीं करो। पोस्ट प्यूबर्टी डिसअप्रूव थी but they approved. Alright, hopefully आप समझ रहे हैं मेरी बात को। And remarriage of the widows, तो विधवा, अगर कोई विडो है, ठीक है, जहां तक मैंने समझने की कोशिश की तो आ, पता नहीं कहाँ मिलावट हो गई धर्म ग्रंथों में या उसमें, ऐसा कहीं पर कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं है कि अगर कोई विधवा हो जाए तो, जैसे महाभारत वगैरह में भी कॉन्सेप्ट्स आते हैं या स्टोरीज मिलती हैं, तो ऐसा कुछ कहीं भी फॉरबिडन नहीं हुआ कि कोई अगर विडो है तो उसकी शादी ना हो, जहाँ तक मैंने पढ़ा है, ठीक है। पर ठीक है, कोई बात नहीं, अभी फिर बाद में और रिसर्च कर लेंगे। तो कहा गया है कि विडो की रिमैरिज नहीं होगी, ये भी फॉरबिडन था, that was also disapprove कुछ कुछ धर्म सूत्राज और शास्त्राज में। वीर शैवों ने कहा नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, ठीक ठाक लड़का देखो तुरंत शादी करवाओ अगर कोई विडो है तो। Alright, if she is willing to marry, ऐसा नहीं कि जबरदस्ती करवा दो। ऑलराइट, चलो। <clears throat> So our understanding of the Veerashaiva tradition is derived from vachanas. अब हमें, यानी इस लास्ट के तीन लाइनों में आपको बताने की कोशिश की गई है कि हमें कैसे पता चला इस वीरशैव ट्रेडिशन के बारे में, तो वचन है। वचन का मतलब जो कहा गया, जैसे मैं कुछ बोल रहा हूं वो भी वचन ही बोल रहा हूं आपको, ठीक है। तो वचन का मतलब जो बोला गया, वाचा, वाणी से जो बोला गया, उच्चारण किया गया वाणी से, वाणी से उच्चारण करने वाली चीज को वाचा या वचन बोलते हैं, ठीक है, जो भी प्रोनाउंस कर रहा हूं मैं। तो इनके वचनों को बाद में कन्नड़ लैंग्वेज में <clears throat> उन महिलाओं और पुरुषों द्वारा जो कि इन आंदोलन को ज्वाइन कर चुके थे, यानी इन लिंगायत या वीर शैवा के भक्त बन चुके थे या वीर शैवा को ज्वाइन कर चुके थे, उन्होंने ही इसको आगे जाके क्या किया, प्रमोट किया और ज़्यादा, ठीक है। चलो, तो ये सब पूरा आप भी देख रहे हो, कुछ खास वो नहीं है। आगे हम बढ़ते हैं, यहाँ से आपका दक्षिण भारत का जो यात्रा है वो समाप्त होता है और आप अब उत्तर भारत की तरफ चलेंगे, North India. Religious ferment in northern India during the same period. Which period? अभी सेम पीरियड का मतलब, सेम पीरियड मतलब जब हम सदर्न पार्ट में इंडिया के भक्ति का पेनिट्रेशन या भक्ति ट्रेडिशन का डेवलपमेंट देख रहे हैं, at the same time when Bhakti traditions were developing और cultivating in the southern part of India, at the same time North India में क्या चल रहा है, deity such as Vishnu and Shiva were worshipped in temples. तो उत्तर भारत की कहानी बड़ी सिंपल है। दक्षिण भारत की कहानी में अलवार, नयनार और इस तरीके के संत और डाइवर्स है ना कैटेगरीज ऑफ भक्ति ब्रांचेस चल रही हैं। वीर शैव ट्रेडिशन चल रहा है, अलवर्स चल रहे हैं, नयनार्स चल रहे हैं, इस तरीके से अलग अलग। लेकिन उत्तर भारत में इतना बड़े लेवल पर मूवमेंट वाला सिस्टम नहीं चल रहा है, इतना बड़ा आंदोलन जैसा कुछ नहीं चल रहा है, इतना बड़ा रिफॉर्म नहीं चल रहा है। उत्तर भारत में सिंपल है, जो भी वैदिक शिक्षाएं थी उनमें जो रिफॉर्म्स हो रहे थे, उस रिफॉर्म के थ्रू पुराने जो देवता थे इंद्र, अग्नि, वरुण, ये सब तो अब इरिलेवेंट हो गए थे। इनकी जगह पर विष्णु, शिव, कृष्ण, राम और अलग अलग मूर्तियां या डीटीज आ गई थी, या ईश्वर के रूप जो है वो आ गए थे, और इन्हीं के पूजा पाठ यहाँ पर बेसिकली हो रहे थे, है ना। मंदिरों में इनके पूजा पाठ हो रहे थे और जो लोकल शासक थे, रूलर्स थे, इनके सपोर्ट से बहुत विशालकाय अच्छे भव्य मंदिर भी बनाए जा रहे थे। चलो, सो हाउएवर, हालांकि इतिहासकार जो है, historians have not found evidence of anything resembling the compositions of Alvar and Nainar. ये मैंने पहले ही बता दिया कि यहाँ पे ऐसा कुछ है नहीं, है ना। कब तक? फोर्टीन सेंचुरी तक। वहां पर एट्थ सेंचुरी के आसपास ही शुरू हो गया और इनफैक्ट थोड़ा पहले से ही बैकग्राउंड बन गया था सदर्न पार्ट में इंडिया के, लेकिन नॉर्दर्न पोर्शन में फोर्टीन सेंचुरी आते आते कोई बड़ा अलवर और नैनार जैसा प्रोग्राम देखने को नहीं मिल रहा। फोर्टीन सेंचुरी के आसपास हमको यहाँ पे देखने को मिलेगा। How do we account for this difference? तो हम इस डिफरेंस को किस तरीके से देखेंगे, समझेंगे, पढ़ेंगे, ऐसा क्यों हुआ, इस पैराग्राफ से आगे की कहानी को कंटिन्यू किया जा रहा है। यानी इतिहासकार आपको रीजन बताएंगे कि फोर्टीन सेंचुरी आते आते बड़े लेवल पर बदलाव क्यों हुए, उसके पहले क्यों नहीं हुए। तो उसका कारण ये बताते हैं कि <clears throat> नॉर्दर्न इंडिया में, सम हिस्टोरियंस पॉइंट आउट, इतिहासकार क्या कारण बताते हैं कि नॉर्दर्न इंडिया में पॉलिटिकल डेवलपमेंट जो है ये एक इंपॉर्टेंट रीजन था। दक्षिण भारत में राज्यों का जो उदय था, या मैं कह दूं कि बड़े एम्पायर्स जो है वो इतने लंबे समय तक नहीं रहे और थोड़ा राजनीतिक उथल पुथल भी ज़्यादा रही, लेकिन उत्तर भारत में इतनी ज़्यादा नहीं रही। तो इनका कहना है कि ये पर्टिकुलर जो टाइम पीरियड है, मिडीवियल टाइम पीरियड में, जैसे गुप्तों के बाद फिर थोड़ा सा एक डिस्टर्बेंस आया उत्तर भारत में और उसके बाद फिर राजपूतों का उदय हुआ, तो जो मिडीवियल इंडियन हिस्ट्री या मध्यकाल का इतिहास माना जाता है, इसमें ये माना जाता है कि राजपूत रूलर्स या शासक उत्तर भारत में डोमिनेटेड हैं। तो इतिहासकार राजपूतों के डोमिनेंस या इमरजेंस को एक कारण मानते हैं। वो ये कहते हैं कि राजपूत रूलर्स क्या है, ज्यादातर ब्राह्मणों को सपोर्ट करने वाले थे। So in most of these state, ज्यादातर इन राज्यों में ब्राह्मण ऑक्यूपाइड पोजीशन ऑफ इंपॉर्टेंस, ठीक है, क्योंकि राजपूतों की जो वो उत्पत्ति होती है इसके पीछे भी बहुत सारे डिवाइन थ्योरीज आती हैं, है ना। वो भी अपने आप को राम के वंशज या सूर्य या चंद्र के वंश, चंद्रवंशी, सूर्यवंशी, इसी तरीके से ट्रेस करते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, फिर अगर वो क्षत्रिय क्लैन के हैं या कह दो कि क्षत्रिय वर्ण के हैं तो ब्राह्मण उनके लिए पूज्य हो ही गए, या ब्राह्मण या कह दो वर्ण व्यवस्था को भी मानेंगे कहीं ना कहीं, तो ब्राह्मणों को ही इंपॉर्टेंस दे रहे हैं वो लोग। ऑलराइट, <clears throat> चलो, तो इस इंपॉर्टेंस को मेंटेन रखा और बहुत सारे ये जो बनाए गए मंदिर थे उनमें अलग-अलग तरीके के सेकुलर या रिचुअल जो पूजा पाठ परफॉर्मेंस है उनके लिए ब्राह्मणों को अपॉइंट किया गया था। There seems to have been little और no attempt to challenge their position directly, और कोई भी ऐसा ग्रुप उस समय तक ज्यादा इमर्ज नहीं हुआ था जो ब्राह्मणों के इस अथॉरिटी को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली चैलेंज कर रहा हो। ऑलराइट, इसलिए हमें यहां पर कोई बहुत ज्यादा ऐसे चेंजेस देखने को नहीं मिलते, लेकिन फिर भी कुछ डाइवर्स कैटेगरी ऑफ एसेटिक्स, कुछ ऐसे तपस्वी, कुछ ऐसे साधु, ऐसे कुछ डिफरेंट ग्रुप के लोग हैं जो अपने ही एक पंथ, रास्ते या अपने मेथडोलॉजी से उस स्पिरिचुअल जर्नी को या उस सत्य को, उस सुप्रीम को, अ, रियलाइज करने के, अ, अटेम्प्ट में लगे हुए हैं। ये कौन लोग हैं? तो same time, at the same time religious leader who did not function within the orthodox Brahminical framework, यानी कुछ ऐसे रिलीजियस लीडर्स हैं जो अपने आप को ब्राह्मणिकल फ्रेमवर्क में, या मैं कह दूं यहां पर what is the meaning of Brahminical framework here, Brahminical framework से मतलब यहां पर साफ है कि जो वो पुराना धर्म सूत्रास और धर्मशास्त्रास या जो वैदिक टीचिंग्स हैं, जो वेदों में लिखी हुई चीजें हैं, थ्योरेटिकल जो बातें लिखी हुई हैं, उनसे बहुत ज़्यादा सरोकार नहीं रखते या उनको बहुत ज़्यादा अपने मुक्ति के, फ्रीडम के, स्पिरिचुअल एनलाइटनमेंट के लिए ज़रूरी नहीं समझते। तो जो इस फ्रेमवर्क में अपने आप को फिट नहीं मान रहे थे, उनको लगता था कि ये हमारे समझ से बाहर है, हमको तो बहुत प्रैक्टिकल चीज़ चाहिए, सिर्फ थ्योरी थ्योरी पढ़ने से कुछ खास होगा नहीं, हमें टेस्ट चाहिए, हमें एक्सपीरियंस चाहिए बेसिकली, है ना। तो वो लोग धीरे धीरे गेनिंग ग्राउंड, मतलब धीरे धीरे अपनी जड़ें जमा रहे थे या कहीं कहीं पर उनका रेफरेंस हमें देखने को मिल रहा है। इनमें कौन लोग हैं? इनमें तीन लोगों का जिक्र आता है, नाथ, जोगी और सिद्ध लोगों का। अब देखो ये जो तीन वर्ड लिखे हुए हैं, ये तीन वर्ड में लिखे हुए जो तीन अपने आप में बहुत ब्रॉड कैटेगरीज हैं, लेकिन at the same time they are one. इनको अलग करके ना देखा जाए तो जब आप देखते हो नाथ, ठीक है, जोगी या योगी कह दो, दोनों वर्ड यहां पर फिट हैं। हिंदी में इसी को क्षेत्रीय रीजनल टंग में जब आप कहोगे तो जोगी कह दोगे, और इसी को जब आप साफ सुथरी थोड़ा सा पॉलिश लैंग्वेज में कहोगे तो योगी कहोगे, ठीक है, और सिद्ध, या ऊपर नीचे भी रख लोगे तो कोई बड़ी बात नहीं है, नाथ, सिद्ध और योगी। चलो, तो मैं थोड़ा सा आपको आइडिया देने की कोशिश करता हूं, है ना। नाथ, जोगीज और सिद्ध, many of them came from artisanal groups, यानी ये वो लोग थे जो बेसिकली ब्राह्मणिकल ग्रुप में या कैटेगरी या वर्ण में नहीं आते थे, और अगर आते भी थे, इनमें से बहुत सारे ऐसे लोग, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आर्टिशनल ग्रुप से हैं या अदर सोशल कम्युनिटीज से हैं जैसे वीवर्स वगैरह, तो मेजॉरिटी ऑफ हैं, लेकिन सारे ही नहीं हैं। कुछ ऐसा होगा कि ब्राह्मण भी आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि वो थोड़ा सा इरिलेवेंट समझ रहे होंगे, थ्योरी थ्योरी तो बहुत पढ़ लिया, कुछ टेस्ट लिया जाए, एक्सपीरियंस लिया जाए, ठीक है, तो महसूस भी किया जाए, स्वाद भी लिया जाए। ज़्यादातर जो है वो डिफरेंट डाइवर्स कैटेगरी से आने वाले हैं, ब्राह्मणास के अलग, अदर देन ब्राह्मणास कैटेगरी के लोग हैं, और वो अपने आप को इस ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मणिकल फ्रेमवर्क में तो फिट बिल्कुल पाते ही नहीं है, संस्कृत वगैरह आती नहीं है, तो उनको चाहिए कि अब हमको सिर्फ क्या मिले, कोई ऐसा मेथड मिले, ऐसा रास्ता मिले जिसके द्वारा हम डायरेक्टली एक्सपीरियंस को प्राप्त हो जाएं, कौन थ्योरी पढ़ते बैठा रहे। ऑलराइट, चलो। <clears throat> तो ये लोग धीरे धीरे बहुत क्या हो रहे थे, increasingly important with in development of organised craft production, यानी क्राफ्ट प्रोडक्शन जो ऑर्गेनाइज तरीके से चल रहा था, राजे रजवाड़े जहां एक तरफ ब्राह्मणों को शेल्टर दे रहे हैं, तो इकोनॉमी को भी रन करना उनका एक इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो इकोनॉमी को भी सपोर्ट किया जा रहा था, तो क्राफ्ट प्रोडक्शन वगैरह भी ठीक ठाक चल रहा था, तो इनकी कंडीशन भी बढ़िया बढ़िया थी। अब इसके साथ साथ यानी अपने काम धंधे के साथ साथ एक इंटर, इंटरनल स्पिरिचुअल जो क्वेस्ट थी इनके अंदर, उसको भी सेटिस्फाई करना था कहीं ना कहीं। तो अपने क्राफ्ट प्रोडक्शन के अलावा ये थोड़ा सा ये जो एक स्पिरिचुअल क्वेस्ट या स्पिरिचुअल परसूट इनके अंदर आ रही थी, उसको ढूंढने में ब्राह्मणिकल फ्रेमवर्क के इतर ये रास्ता नाथ जोगी और सिद्ध पंथी वाला जो रास्ता है, या नाथ पंथी योगी और सिद्ध वाला जो रास्ता है, ये लोग अपनाएंगे। क्लियर है? चलो। <clears throat> और ऐसा इसलिए हो रहा था क्योंकि demand for such production grew with the emergence of new urban centres and long distance trade with the Central Asia and West Asia. और ऐसा इसलिए भी था, मतलब ये वर्ग थोड़ा सा इंपॉर्टेंस इसलिए भी गेन कर रहा था क्योंकि मध्यकाल आते आते लगभग लगभग भारत का वापस से जो एक व्यापारिक संबंध है, जो एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री में हमने देखा या एंशिएंट टाइम पर हम देख रहे थे मौर्यास वगैरह के समय जो चल रहा था यूरोप के साथ तक में सेंट्रल एशिया से होता हुआ जो सिल्क रूट जिसकी आप बात कर रहे हैं, वो फिर से प्रॉपरली स्टैब्लिश हो गया था, वो कॉन्टैक्ट्स फिर से बन गए थे। और ये लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड हमेशा इंडिया के लिए क्या था, बेनिफिशियल था, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं मौर्यास वगैरह के समय तक। तो इसकी वजह से नए नए अर्बन सेंटर्स बन रहे थे, नए अर्बन सेंटर्स में ऐसे वीवर्स या आर्टिशनल ग्रुप्स की बहुत ज़्यादा डिमांड्स थी, तो ये एफ्लुएंट भी होते जा रहे थे ठीक ठाक, है ना, इनका प्रॉस्पेरिटी भी बढ़ रही थी, तो मटेरियल स्टेटस भी ठीक ठाक हो रहा था। और मटेरियल स्टेटस के ठीक ठाक होने के साथ साथ इनकी जो स्पिरिचुअल क्वेस्ट है वो भी इनको एक तरीके से मोटिवेट कर रही थी कि कुछ समझा जाए, थोड़ा देखा जाए कि आ, इनके अलावा भी इस ब्राह्मणिकल फ्रेमवर्क जो बना है इसके अलावा भी कुछ एग्जिस्ट करता है। चलो, तो अब इसके पहले कि मैं आपको थोड़ा और आगे बताऊं, थोड़ा सा नाथ योगी और सिद्ध बता देता हूं, कह दोगे कि ये तो बताया ही नहीं और आगे बढ़ गए, है ना। <clears throat> तो नाथ, योगी और सिद्ध, मतलब आगे नहीं बढ़े, ये सब को रिलेटेड ही है। जैसे नाथ, योगी और सिद्ध हैं, ये सब, ये जो नए रिलीजन वाले लोग हैं, ये सब वेदों की अथॉरिटी को क्या करेंगे, चैलेंज करेंगे, है ना। और अपने जो एक्सपीरियंसेस हैं, इन एक्सपीरियंसेस को ये वही जो ऑर्डिनरी लोगों की लैंग्वेज है उसी में बताएंगे, है ना। मतलब जो कॉमन मैन का एक हमेशा से एक तरीके से कह दो कि वो डिप्राइव्ड रहा इससे, उसको देने की कोशिश करेंगे। तो नाथ बेसिकली जो हैं, they trace their origin from Shiva. हमारे भारत देश में, दक्षिण भारत में कोयम्बटूर में एक बहुत बड़ा सेंटर है, वहाँ पर एक बहुत ही महान संत हैं जिनका नाम है सदगुरु। तो आप सब लोग बहुत जानते हैं उनको, बहुत अच्छे से जानते होंगे। तो ये अक्सर जब आप इनके वक्तव्य सुनते हैं, यानी इनकी सेइंग्स या इनके जो भाषण या इनके जो मतलब मीटिंग्स होती हैं, लेक्चर्स होते हैं, इनके दौरान जो एक वर्ड ये अक्सर बोलते हैं कि शिवा कौन है, आदि योगी हैं। यानी basically he was the first person who actually you know imparted the teaching of yoga और who imparted the basically yogic teachings, yogic practices to this earth planet, है ना। तो उनका कहना, इसीलिए वो कहते हैं शिवा के लिए ये आदि योगी वाला टर्म इस्तेमाल करते हैं। तो आदि योगी या आदिनाथ जो टर्म आता है वो शिवा के लिए आता है बेसिकली। तो नाथ पंथ बेसिकली अपनी ओरिजिन को ट्रेस कहाँ से करता है, शिवा से करता है। इसमें बेसिकली दस गुरुओं का जिक्र आता है, नौ दस लगभग लगभग गुरुओं का जिक्र आता है, जिनमें शिव सबसे पहले हैं। इसमें इसके अलावा मत्स्येंद्रनाथ हो गए, गोरक्षनाथ हो गए, गुरु गोरखनाथ हो गए, ये कुछ महत्वपूर्ण और गुरु हैं। ऐसे दस गुरुओं का जिक्र आता है। तो बेसिकली एक ऐसा व्यक्ति जो अपनी ओरिजिन या अपनी टीचिंग्स को नाथ संप्रदाय से रिलेट करता है वो कहलाता है नाथपंथी। क्लियर है? और शिवा से कहीं ना कहीं उसका रिलेशन है, ठीक है। हमारे यहाँ एक बहुत और इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल फिगर है योगी आदित्यनाथ का नाम सुना होगा। तो नाथ वर्ड यहाँ पर जो रिलेटेड है वो इसी संप्रदाय से रिलेटेड है। ऑलराइट। और वो जो जिस एरिया में रहते हैं वो गोरखपुर, बेसिकली वो गोरक्षनाथ उनके जो गुरु थे, गुरु के गुरु थे, मतलब बेसिकली ऐसा, वो उसी एरिया को बिलोंग करने वाले हैं। जहां भी गोरख वर्ड आएगा वो कहीं ना कहीं इन्हीं से रिलेटेड है, चाहे वो गोरखा ही क्यों ना हो, ध्यान रखिएगा, है ना। वो भी अपने आप को यहीं से मानते हैं। चलिए, शिवा से ही कहीं ना कहीं अपनी वो ओरिजिन को ट्रेस करते हैं। तो नाथ मतलब simply one who is basically the follower of the Shiva और आदिनाथ और द आदियोगी, या फिर उनके शिष्यों के शिष्यों के शिष्यों का शिष्य होगा वो। ये अपना जो स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस है वो मेडिटेशन के थ्रू, गहन ध्यान वगैरह के थ्रू गेन करने पे भरोसा रखते थे, है ना। इनका मानना है, देखो वैसे तो ये तीनों ही नाथ, योगी और सिद्ध एक बेसिक प्रिंसिपल पर काम करते हैं, और वो बेसिक प्रिंसिपल ये है, इनका मानना है कि life is a psychochemical process, life is a psychochemical process.
और कुछ हद तक ठीक ठाक कह रहे हैं, है ना। बेसिकली मनोवैज्ञानिक या रासायनिक, या हिंदी में तो मैं इसको ट्रांसलेट ही फिलहाल नहीं कर पा रहा हूँ, ठीक है, मनोरासायनिक या कुछ इस तरीके से कह दो, है ना। साइकोकेमिकल प्रोसेस है, definitely something, some, uh, chemical process is going on, some, है ना, कुछ कुछ इस तरह से चल रहा है। तो उनको कहना है कि इसको हम through the yoga we can control it very easily, और जब हम इसको कंट्रोल करते हैं बहुत अच्छे से मेडिटेशन वगैरह के थ्रू, तो हमारी बॉडी पर, हमारे साइक पर, माइंड पर पूरा कंट्रोल इस्टेब्लिश हो जाता है, और through which we can attain the samadhi. Kundalini वगैरह ये सब कुछ का कॉन्सेप्ट जो आता है, कुंडलिनी शक्ति का, ये सब कुछ इसी में आता है या नाथ में ही आता है या इन तीनों में ही आता है कुल मिला के। फिर आता है योगी। तो योगी व्यक्ति कोई भी हो सकता है, योगी व्यक्ति कोई भी हो सकता है, जरूरी नहीं कि वो नाथ संप्रदाय से ही हो, वो एक इंडिविजुअल फ्री मैन हो सकता है जो अपने आप को इसी ध्यान या अन्य, अ, अ, अष्टांग योग या अन्य किसी, अ, विधा के द्वारा, अन्य किसी मेथडोलॉजी के द्वारा स्पिरिचुअल परफेक्शन तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। ऑल राइट, तो इसमें ये जो योगी व्यक्ति है ये एक भक्ति योगी भी हो सकता है, कर्म योगी भी हो सकता है, ज्ञान योगी भी हो सकता है। Yogi simply means one who is aspiring to connect, to add, connect. योग का मतलब क्या होता है? योग करना। योग करने का मतलब है नहीं कि आंख कान नाक दबा के बैठना, योग का मतलब जोड़ना, कनेक्ट करना। हिंदी में पढ़ते ना, दो प्लस दो का योग कीजिए कितना होगा, चार हो जाएगा, तो दो और दो का योग होगा, जुड़ना, कनेक्ट करना, ठीक है, इट्स कॉल्ड योगा। ठीक है, योगा डजेंट मीन कि राइट नाक राइट नॉस्ट्रिल बंद करिए, लेफ्ट नॉस्ट्रिल बंद करिए, फिर जोर से सांस लीजिए। This is the technique, alright, this is the technique through which you can connect. Alright, चलो और आते हैं फिर इसके बाद सिद्ध। सिद्ध का मतलब one who is perfect, one who is perfect, attain कर लिया है। योगी हो सकता है कि अभी प्रोसेस में हो या पहुंच भी गया हो। सिद्ध मतलब इन्हीं में से कोई एक हो सकता है जो लगभग लगभग परफेक्शन पे पहुंच गया है। ये परफेक्शन कई तरीके की होती थी, कई बार प्रैक्टिस करते करते उनके अंदर कुछ सुपरनेचुरल पावर्स आती थी। तो ये वो लोग होते थे जो सुपरनेचुरल पावर पजेस करते थे, और ना सिर्फ पजेस करते थे बल्कि कई बार मैनिफेस्ट भी करते थे, है ना। जैसे बहुत सारे आपने टीवी वीवी में देखा होगा, है ना, कि ऐसे किया और सेब आ गया, लो कन्या, ठीक है खाओ, तो इस तरीके इससे तुम्हें ये फल प्राप्त होगा, है ना। ये फिर आया कि तुमको क्या चाहिए, तो मुझे सोने का सिक्का चाहिए, ये लो बालक। तो ये दीज पीपल वर बेसिकली सिद्ध, है ना। सिद्ध का मतलब कहते हैं ना सिद्ध हो गया, मतलब मुझे ये चीज़ achieved, one who has achieved is called सिद्ध। तो इनके पास बहुत सारी सुपरनेचुरल टेंडेंसीज या पावर्स भी होती थी। चलो <clears throat> चलो, तो ये लोग क्या करेंगे, इन्हीं सब के द्वारा जब परफेक्शन प्राप्त करेंगे तो परफेक्शन प्राप्त करके कहेंगे कि भैया वेद ही सब कुछ नहीं है, वेदों में सिर्फ थ्योरी लिखी हुई है, लेकिन उसको महसूस करना, उसको प्रैक्टिकली एक्सपीरियंस करना, ये इंपॉर्टेंट होता है। और प्रैक्टिकली एक्सपीरियंस आप इन इन तरीकों से कर सकते हो, ठीक है। और फिर ये जो उन्होंने अनुभव किया उसको आसान भाषा में समझाने की कोशिश करेंगे। क्लियर है? तो धीरे धीरे ये परंपरा जो है वो सेंचुरीज तक यानी कई शताब्दियों तक बढ़ती रहेगी, है ना। आज भी चलती है, नाथ योगी सिद्ध आज भी हैं, इनमें से खासकर नाथ वगैरह संप्रदाय के लोग तो हैं ही, मैंने जैसे पहले ही कह दिया। However, in spite of their popularity, these religious leaders were not in a position to win the support of the ruling elites. हालांकि इनकी सामान्य लोगों के बीच में पॉपुलैरिटी बढ़ रही थी, लेकिन उसके बावजूद भी जो उस समय की रूलिंग वो है, ग्रुप है, या कह दो कि <clears throat> लीडरशिप है, है ना, जो शासक वर्ग है, वो इनको बहुत ज़्यादा एक्नॉलेज नहीं कर रहा है। क्लियर है? रूलिंग एलिट से इनको बहुत ज़्यादा एक्नॉलेजमेंट नहीं मिलेगा और यही कारण होगा कि बड़े रॉयल पैट्रोनेज या बड़े रॉयल सपोर्ट के बिना एक बहुत बड़ा नाम गेन करना इनके लिए पॉसिबल नहीं हुआ, या इनके बहुत बड़े मंदिर नहीं बन पाए, या उतने मैग्निफिशिएंट तौर पर हम नहीं जानते जितना हमें जानना चाहिए, जितना हम बाकी <clears throat> ब्राह्मणास या विष्णु और शिवा को जानते हैं। चलो, a new element in this situation was, अब यहां से जो बैकग्राउंड बन रहा है वो आपके एक नए टॉपिक को जन्म देगा। क्या कि यहां पर नया एलिमेंट आएगा। नया एलिमेंट क्या है कि अब धीरे धीरे जो राजपूत रूलर्स हैं इनके ऊपर इन्वेजन हुआ, किनका, तुर्क लोगों का, ठीक है। तो भारत में तुर्कों का आक्रमण हुआ और culminated in the establishment of the Delhi Sultanate. तो जब तुर्कों का आक्रमण हुआ भारत में तो गौरी एंड पार्टी का, है ना, आपके पृथ्वीराज चौहान रूलर हुआ करते थे दिल्ली के, और गौरी के साथ में इनके बैटल्स हुए। ग्यारह सौ इक्यानवे तरह इनका युद्ध हुआ, ग्यारह सौ बानवे तरह इनका युद्ध हुआ, और दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की डिफीट हुई, और उसके बाद फिर भारत में तुर्कों का शासन स्थापित हो गया। तो थर्टीन सेंचुरी में जब तुर्कों का शासन वास्तविकता में स्टैब्लिश हो गया भारत में, है ना, किसी ने मुझसे कहा था तुर्कों के बारे में थोड़ा सेपरेटली बताओ, मैं ज़रूर एक पर्टिकुलर वीडियो लेके आऊँगा कि तुर्क कहाँ से शुरू हुए, तुर्कों के अलग-अलग जो कुनबे क्लैंस थे बताऊंगा। समय बहुत कम था इसलिए पहले इन चैप्टर्स को कंप्लीट करते चलें। कुछ कुछ हिस्ट्री में से जो अलग-अलग इस तरीके की इंफॉर्मेशंस हैं इनके लिए हम अलग-अलग छोटे-छोटे वीडियोस जो है वो करेंगे। चलो, तो this undermine the power of many of the Rajput states, यानी जब तुर्कों का कब्जा हो गया तो धीरे-धीरे राजपूत शासक आपसी झगड़े या अपने इंटरनल क्लैशेस के चलते कमजोर होते चले गए, है ना। और ये जो ब्राह्मणास वगैरह थे उनसे जुड़े हुए, है ना, या इनके राज्यों में जो रॉयल पैट्रोनेज पाए हुए ब्राह्मणास थे, ऑब्वियस सी बात है उनकी भी कंडीशन उतनी पावरफुल नहीं रहेगी, वो भी उनकी कंडीशन भी अंडरमाइन होगी, या उनकी जो <clears throat> उनका जो सम्मान है वो भी अंडरमाइन होगा। ऑब्वियस बात है। This was accompanied by marked changes in the realm of culture and religion. तो इसका रिफ्लेक्शन कहाँ पड़ेगा? इसका रिफ्लेक्शन पड़ेगा भारत के उस समय के संस्कृति और धर्म में। इंडिया में जो कल्चर और रिलीजन उस समय डोमिनेटेड है वो भी इंपैक्टफुल होगा या उस पर भी बहुत बड़ा गहरा इंपैक्ट पड़ेगा तुर्कों का। The coming of these Sufi was a significant part of this development. तो नए कल्चर, नए रिलीजन्स इंडिया में अब फ्लरिश हो रहे हैं और नए कल्चर और रिलीजन को हम पढ़ेंगे। पर्टिकुलर टॉपिक है जिसका नाम है new strands in the fabric या इस्लामिक ट्रेडिशंस। ये जो पैराग्राफ है आपका पर्टिकुलर, इस पैराग्राफ से आगे की कहानी अगर हम समझे तो क्या कह रहा है ये कि just as the regions within the subcontinent were not isolated from one another, यानी जिस तरीके से सब कॉन्टिनेंट यानी भारतीय जो उपमहाद्वीप है, सब कॉन्टिनेंट है, चूँकि पहले पाकिस्तान या अफगानिस्तान जैसे, बांग्लादेश जैसे इस तरीके के देशों का अपना एक इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं था, ये सब भारतीय उपमहाद्वीप सब कॉन्टिनेंट का हिस्सा ही थे। तो जिस तरीके से सब कॉन्टिनेंट एक दूसरे से कनेक्टेड थे या कह दो कि एक दूसरे में पूरी तरीके से कोई ऐसा आइसोलेशन नहीं था, वैसे ही कहा जा रहा है कि समुद्रों और पर्वतों के थ्रू ये सब कॉन्टिनेंट दूर के देशों से भी कनेक्टेड था, यानी बाहर के देशों के साथ भी कनेक्टेड था। और अरब मर्चेंट्स जो हैं ये यहाँ से बहुत सारे ऐसे सामान हैं, बहुत सारी ऐसी वस्तुएँ जैसे मसाले वगैरह, कपड़े, जिनका व्यापार करते थे भारत से अरबी व्यापारी, वो सामान लेके जाते थे और इसके बाद उनको यूरोप में बेचते थे और अच्छा मुनाफा कमाते थे। ठीक है, ये तब तक चलेगा जब तक कि यूरोपियंस लोग अल्टरनेटिव रूट नहीं खोज लेंगे, Vasco da Gama and party और बाकी यूरोपियंस फिर आ जाएँगे। ठीक है, तो ये एक अपनी अलग कहानी है, फिलहाल यहाँ पर यही कह रहे हैं। उसके बाद ये कह रहे हैं कि धीरे धीरे क्या हुआ कि सेंट्रल एशिया के लोग भारत के नॉर्थ वेस्टर्न एरिया में आके सेटल ही होने लगे, यानी सब कॉन्टिनेंट में धीरे धीरे वो लोग जो पहले व्यापार में इंक्लूडेड थे उनमें से प्लस और सेंट्रल एशियन कुछ दूसरी ट्राइब्स आकर इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न बाउंड्रीज में सेटल हो गई। ठीक है, क्यों सेटल हुई? क्योंकि यहाँ से एक नए धर्म का उद्भव, इमरजेंस होता है, एडवेंट ऑफ इस्लाम। तो सेवेंथ सेंचुरी तक की जो कहानी है वो ही आपके मिडिवल इंडियन हिस्ट्री की शुरुआत मानी जाती है और यहीं से आपके भक्ति का ही इमरजेंस है। तो आपको ये पैराग्राफ कनेक्ट करना चाह रहा है कि विद द एडवेंट और emergence of Islam in the seventh century that Islam came to India, और उसके साथ ही भारत में फिर इस्लामिक ट्रेडिशंस की शुरुआत होती है। तो ये जस्ट एक बैकग्राउंड था, यहाँ से हम आगे बात करते हैं। मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूँ। इलेवेंथ क्लास में आपने वैसे पढ़ा हुआ है, अब वो उतना बताना तो यहाँ पे पॉसिबल नहीं है पूरा, लेकिन फिर भी शॉर्ट में बता दें हम तो <clears throat> अप्रॉक्स 570 अप्रैल 570 में पैगंबर मोहम्मद साहब का जन्म माना जाता है, बर्थ माना जाता है मक्का नाम की जगह पे, ठीक है, Mecca, M E double C Mecca. और इसके बाद at the age of 40 in 610, 610 में ही इनको रिवलेशंस हुए, ठीक है। गैब्रियल नाम का, जिब्राइल नाम का एक फरिश्ता है, उसके द्वारा कुछ रिवील किया गया, ठीक है। <clears throat> ऐसा कहा गया कि संदेश प्राप्त हुआ, इसीलिए मोहम्मद को क्या कहा जाता है, पैगंबर, प्रॉफेट, मैसेंजर, ठीक है, पैगाम लाने वाला अल्लाह का। तो इनको पैगाम मिला, मैसेज मिला, मैसेज रिवील किया गैब्रियल ने या जिब्राइल ने, और इसके बाद 613 से इन्होंने लगभग ले दो तीन सालों के बाद इन्होंने इस्लाम को प्रीच करना शुरू कर दिया, स्प्रेड करना शुरू कर दिया मोहम्मद ने। और फिर धीरे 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 करते रहे। 63, at the age of 63 approx, इसी एज के आसपास 500 लगभग लगभग आप कह दो कि 632 में अप्रॉक्स, 600, 570 में तो जन्म हुआ, 632 के आसपास इनकी डेथ हुई, ठीक है। कहाँ पर? मदीना नाम की जगह पे, मदीना में 632 में मोहम्मद साहब की डेथ हो गई। और उसके बाद फिर खलीफा, इनके डेप्यूटी जो है वो रूल करेंगे और वो इस्लाम को स्प्रेड करेंगे। और धीरे धीरे इस्लाम अरब के रेगिस्तान से निकल के यूरोप की तरफ, एशिया की तरफ, अफ्रीका की तरफ और दुनिया में तमाम जगहों पर फैलने लग गया, ठीक है। चलिए, इसी कड़ी में इस्लाम जो है वो आएगा भारत के उत्तर पश्चिम, यानी भारत में इस्लाम का इमरजेंस होगा, या कह दो भारत में इस्लाम प्रवेश करेगा। और उसकी कहानी छोटी सी कुछ इस तरीके से है कि इराक में उस समय एक खलीफा हुआ करते थे या हुआ करता था, कुछ भी कह दो कोई दिक्कत नहीं, अपनी बनाई हुई पोस्ट है, ठीक है। इराक में एक खलीफा है जिसका नाम है अल हज्जाज, अल हज्जाज। तो अल हज्जाज का कुछ हिसाब किताब, बिजनेस ऑपरेशंस चल रहे हैं श्रीलंका के रूलर्स के साथ में। तो इस बिजनेस ऑपरेशन के चलने के दौरान क्या हुआ कि एक शिप जो है, एक जहाज जो है कुछ चीज़ों से भरा हुआ, वो श्रीलंका से जाएगा इराक की तरफ, लेकिन वो जब रुकेगा कहाँ पर, सिंध नाम की जगह पर, ठीक है। ये पहले अगर मैं भारत को बनाना चाहूँ और आपको दिखाना चाहूँ, ठीक है, तो इस तरीके से भारत पूरा, ये पूरा भारत एक था, ठीक है, बांग्लादेश या पाकिस्तान या अफगानिस्तान जैसी कोई अलग जगह नहीं थी। चलिए, तो ये सिंध जो है इस यहाँ पर जहाँ आज गुजरात है, मतलब गुजरात तो है ही है, उसी से लगा हुआ सिंध हुआ करता था पहले। तो यहाँ पर एक पोर्ट पड़ता था देवल नाम का, देवल पोर्ट पर कुछ लूटपाट हो गई और उस चीज़ को लेके अल हज्जाज का, देवल का जो रूलर हुआ करता था, या कह दो सिंध का जो रूलर हुआ करता था, ठीक है, उसके साथ में कुछ कहा सुनी हो गई और उसने उसको कहा कि भैया हमारी ये जो लूटपाट हुई है उसको जो शिप को आपने वहाँ पे रखा हुआ है तो आप पनिश करो उन लोगों को, पायरेट्स को, और हमारे शिप को रिलीज़ करो। नहीं किया इन्होंने। चलो, राजा का नाम था दाहिर, दाहिर। और इस बात को लेकर फिर खलीफा अल हज्जाज ने अपने भतीजे और दामाद कह दें या सेनापति भी कह दें साथ साथ ने 711 में मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद कासिम को भेजा। ठीक है, तो मोहम्मद कासिम आएगा और सिंध को जीत लेगा। ठीक है, चलो इसके बाद आगे की कहानी अलग है जिस पर अभी हमें डिटेल में नहीं जाना है। आपको कुल मिला के मुझे यहाँ पर ये पढ़ाना है आ, सूफी ट्रेडिशन की तरफ। तो सूफी समझने के पहले इस्लाम समझना जरूरी होगा। चलिए <clears throat> तो इस तरीके से सिंध जो है भारत का हिस्सा जो था वो खलीफा के डोमेन में आने लग गया। क्लियर है। और यहां से फिर धीरे धीरे करके ये जो ऊपर बात की गई थी कि सेंट्रल एशिया के लोग बस गए, क्योंकि ये लोग बेसिकली तुर्क थे, तो तुर्कों की बसावट या मैं कहूं कि उन लोगों ने जिन्होंने, क्योंकि तुर्क पहले एक इंडिपेंडेंट ट्राइब है, इनका वही धर्म हुआ करता था जो चंगेज खां का धर्म हुआ करता था, तेंगरिन कहते थे इसको। लेकिन बाद में इस्लाम के एक्सपेंशन के साथ तुर्कों ने इस्लाम को एक्सेप्ट कर लिया और वो सब यहाँ पर आके जब बस रहे हैं तो वो इस्लाम भी भारत के एकदम कॉर्नर तक पहुंच गया, या मैं कहूँ कि नॉर्थ वेस्ट बाउंड्री तक पहुंच गया। तो ये सारे लोग जो हैं तुर्क और अफगान, इन लोगों ने आगे जाकर ही दिल्ली सल्तनत की स्थापना की। क्लियर है। सो <clears throat> जैसे जैसे दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई इस्लाम और आगे पेनिट्रेट करता चला गया और फिर नॉर्थ इंडिया से ये सल्तनत जो है दक्कन की तरफ या भारत के दूसरे हिस्सों की तरफ फैली और इस्लाम जो है was an acknowledged religion of rulers in several areas, यानी ना सिर्फ उत्तर भारत में बल्कि दक्कन या दक्षिण भारत की तरफ भी इस्लाम एक acknowledged religion means accepted religion बन गया। मींस द अदर सुल्तान्स और the other rulers, native rulers, they also embraced Islam. चलिए, क्योंकि आपको भी पता था कि एक पॉलिटिकल एक्सपेंशन ही नहीं था, ये एक रिलीजियस एक्सपेंशन भी था। जहां जाते थे वहां पर कहीं ना कहीं इस्लाम को भी वो स्प्रेड करने की कोशिश करते थे, कोशिश क्या करते ही थे बेसिकली। चलो, और ये प्रक्रिया जो है वो जारी रहेगी मुगल सल्तनत या मुगल साम्राज्य की स्थापना तक सिक्सटीन सेंचुरी में। क्लियर है, बहुत सारे ऐसे रीजनल स्टेट्स इमर्ज होंगे। चलो, तो थर्टीन सेंचुरी से लेकर सिक्सटीन और एटीन सेंचुरी तक ये एक्सपेंशन की प्रक्रिया बढ़ती रही। चलिए, अब यहां से आपको बताया जाएगा कि बेसिकली इस्लाम जो है वो क्या है, उसके कुछ बेसिक पिलर्स जान लेंगे। देखिए, पूरा धर्म समझना जरूरी नहीं है और यहां पर रिक्वायर्ड बिल्कुल भी नहीं है और वो समझाना भी नहीं है आपको, आपको तो सिर्फ सूफी के बारे में बताना है मुझे। थ्योरेटिकली यानी सैद्धांतिक तौर पर थोड़ा-थोड़ा अगर हम इस्लाम को समझने की कोशिश करें तो उसमें ये जाने, सबसे पहले दो तरीके के लोग होते थे इसमें, ठीक है।
जो इंपॉर्टेंट, यानी उस समय के जो रूलर्स हैं, ये जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, जिन लोगों ने इस्लाम को एक्सेप्ट किया, उनको गाइड करने वाले दो तरीके के लोग होते थे बेसिकली, या मेनली एक ही है लेकिन उसमें दूसरा भी मैं इंक्लूड कर ही देता हूं, उलेमा। ठीक है, उलेमा क्या होता है? तो <clears throat> उलेमा एक पर्सन है, ये आप ऊपर देख रहे हैं बॉक्स, इस बॉक्स में आपको बताया जाएगा। उलेमा एक <clears throat> इसका एक सिंगल वर्ड है, सिंगुलर वर्ड है, इसका प्लूरल होता है आलिम। ये आलिम का बहुवचन है और आलिम का मतलब होता है जो सब जानता है, वन हू नोज, जो जानता है। ये अल्लाह के लिए या भगवान के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, सर्वज्ञ। ठीक है, one who knows everything is called आलिम, या ऐसा कह दो कि जो जानता है, है ना। <clears throat> जैसे आपने एक और शब्द इसी का सुना होगा, इल्म। क्या आपको इस बात का ज्ञान है? इल्म है, वहीं से आया आलिम, यानी जाने वाला। इल्म जिसको है वो आलिम कहलाता है। ठीक है, चलो, तो ये उलेमा क्या है? जिनको इल्म है। किस बात का इल्म है? या कह दो कि ये लोग आलिम हैं, स्कॉलर किसके? इस्लामिक स्टडीज के। इन्होंने इस्लाम को पढ़ा है, समझा है, और इसके बाद उस इस्लाम को कैसे, किस पर्टिकुलर कंडीशन सर्कमस्टेंस में कैसे अप्लाई करना है, ये लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, और इसलिए ये गाइड करते थे उस समय के सुल्तानों को। ठीक है, चलो <clears throat> तो कुल मिला के जो रिलीजियस और जुडिशियल और बाकी के जो टीचिंग वाले फंक्शन होते थे, ये उलेमा लोग करते थे। यानी जो सुल्तान होते थे वो इन उलेमाओं को पर्टिकुलर टास्क दे देते थे कि भाई आप समय समय पर बताते रहिएगा कि इस समय क्या रिलीजियस ड्यूटी होनी चाहिए या क्या किस तरीके से न्याय करना चाहिए इस्लाम को ध्यान में रखते हुए। चलिए, <clears throat> इस्लाम को मद्देनजर रखते हुए, ठीक है, चलो। और ये उलेमा जो होते थे were expected to ensure that they ruled according to the Sharia, यानी जो इस्लामिक रूलर है वो किस तरीके से शासन करे, वो शरिया के प्रिंसिपल्स के अकॉर्डिंग शासन करे। अब शरिया क्या होता है? तो शरिया समझ लो, शरिया अपने आप में कोई ऐसा कोई एक पर्टिकुलर लॉ नहीं है जो एक बाकायदा लिखा हुआ हो, ध्यान रखिएगा कि एक प्रॉपर बुक बन गई हो और उस बुक में सारी चीजें प्रॉपर प्री डिफाइंड हो गई होंगी। क्लियर है? <clears throat> चलो, तो शरिया जो है उसी के हिसाब से उलेमा आगे चीज़ों को बताते थे और धीरे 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 इस्लाम को बाकी लोगों तक, यानी भारत की अन्य जो जनसंख्या है, कॉमन मास है, जो लोग एक्सेप्ट करना चाहते थे उनको और इस इस्लाम को सब्सक्राइब करवाते थे। तो यहाँ पर शरिया समझ लेना भी जरूरी है, क्योंकि आगे बढ़ने से पहले इस चीज़ को जान लेना थोड़ा सा जरूरी। देखो, Sharia is a law governing the Muslim community. Muslim community को गवर्न करने के लिए जो कानून बनाए गए उनको शरिया कहते हैं। क्लियर है? चलो, अब शरिया किसके ऊपर बेस्ड है? तो देखो, शरिया को लेके बहुत कंफ्यूजन्स हैं। और जैसे आप अफगानिस्तान में देखेंगे, वो कहते हैं कि शरिया का लॉ लगा लेंगे, और शरिया लगाने का मतलब कि वो कहते हैं कि भाई जीन्स नहीं पहनना है, मोबाइल नहीं रखना। अब प्रॉफिट मोहम्मद के ज़माने में तो मोबाइल होता नहीं था, क्लियर है। लेकिन अगर आज के डेट में किसी एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल लोकेशन में कुछ लोग कहते हैं कि ये करना है या ये नहीं करना है, इसका मतलब उन्होंने टाइम के साथ अपनी कुछ चीज़ें ऐड करी होंगी। उनको लगा होगा कि इस चीज़ के आने से धर्म खतरे में पड़ जाएगा। क्या मोबाइल धर्म को खतरे में डाल देगा? नहीं। कैसा धर्म है जो मोबाइल से खतरे में आ जाए? क्लियर है? चलिए, <clears throat> तो महत्वपूर्ण चीज आपको जो समझना है वो ये कि ये जो रूल्स रेगुलेशंस बने, ये जो शरिया बने, ये जो गवर्निंग लॉ बने, ये विथ टाइम इवॉल्व होते रहे। अलग अलग स्कॉलर्स ने इनमें अलग अलग समय पर चीज़ों को ऐड किया कि ये चीज़ें ज़रूरी हैं, ये होनी चाहिए, इनके होने से हमारा धर्म जो है वो प्रॉपरली ऑर्गेनाइज तरीके से चलता रहेगा, ठीक ठाक आगे बढ़ता रहेगा, ठीक है, प्योर फॉर्म में बना रहेगा। अब एग्जैक्टली वो प्योर फॉर्म में है नहीं है उसकी बात नहीं करना है, हमें सिर्फ इस चीज़ को एक बेसिक तौर पर आइडिया ले लेना है इसका। तो शरिया किसके ऊपर बेस्ड है? सबसे पहला शरिया का जो रूट है वो है कुरान, कुरान अल पाक, ठीक है, कुरान पाक कह दो। तो कुरान पाक यानी जो होली बुक है इस्लाम की, पवित्र किताब है, उसको कहते हैं कुरान, ठीक है। चलिए, अब ये बुक जो हो गई, इस बुक को आप मान लो कि वो जो रिवेलेशंस हुए थे मोहम्मद को, वो रिवेलेशंस इसमें सब कुछ इंक्लूडेड कर लिए गए कुरान में। समय समय पर उनको अलग अलग, एक ही बार में रिवेलेशन नहीं हुआ है, ध्यान रखिएगा, अलग अलग समय पर अलग अलग बार रिवेलेशंस हुए हैं, ऐसे बहुत सारे रिवेलेशंस हुए हैं। तो जब जब उनको आते थे गैब्रियल और बताते थे कि आज के दिन का पाठ ये है, तो मोहम्मद उसको नोट कर लेते थे। वो नोट क्या करेंगे, वो तो पढ़े लिखे नहीं थे, गैब्रियल ही नोट करते थे बेसिकली। तो वो एक किताब बन गई। चलिए, अब ये कुरान बन गई। इसके बाद कुरान में बहुत सारी चीज़ें जो नहीं है वो फिर आगे जाके क्या है, हदीस। हदीस क्या है? तो हंड्रेड परसेंट आपको हर चीज़ का आंसर नहीं मिलेगा कुरान में। तो फिर उनके आंसर्स कहाँ से, जैसे मान लीजिए कुछ ऐसे किसी एक पर्टिकुलर सिचुएशन में क्या करना चाहिए, तो अब उसके लिए क्या, तो उसके लिए हदीस है। हदीस क्या है? Traditions of the prophet including record of the remembered words and deeds. अपने जिंदा रहते मोहम्मद साहब ने अपने एक्शंस के थ्रू, अपने एक्टिविटीज के थ्रू, अपने कामों के थ्रू जो उदाहरण एग्जाम्पल्स पेश किए, है ना, एक बड़ा व्यक्ति मसीहा, एक बड़ा एक जो सेल्फ रियलाइज्ड सोल होता है, है ना, कहते हैं ना कि <clears throat> जैसे बुद्ध हैं उनका उठना चलना, जैसे गीता कहती है कि अगर स्थित प्रज्ञ व्यक्ति है तो वो उठता है, बैठता है, बोलता है, उसमें भी उसके समाधि के ही लक्षण झलकते हैं। तो भाई एक अगर कोई सेल्फ रियलाइज्ड सोल है तो उसकी छोटी से छोटी एक्टिविटी में भी वो डिवाइन जो है या डिविनिटी जो है उसका एलिमेंट तो रहेगा। इसलिए मान लीजिए किसी ने गाली दे दी मोहम्मद साहब को, अब इस दौरान क्या करना होगा, कैसे रिएक्शन देना होगा? आप होगे तो डंडा लेके खड़े हो जाओगे, गाली दी कैसे, मुंह बचेगा ही नहीं तुम्हारा, जीभ निकाल ली जाएगी, ठीक है। लेकिन मोहम्मद साहब ने भी क्या ऐसे रिएक्ट किया? हो सकता है ना किया, हो सकता है उन्होंने माफ कर दिया हो, या जो भी किया होगा, या जो भी एक आइडियल सेल्फ रियलाइज्ड सोल ऐसे सिचुएशन में करेगा।
तो वो कहलाता है वर्ड्स एंड डीड्स, यानी क्या कहा और क्या डीड्स, क्या कर्म किए उस दौरान, तो वो सब हदीस में रिकॉर्डेड है। क्लियर है? चलो इसके बाद कुरान और हदीस के साथ साथ, एक तो कुरान हो गया और हदीस हो गया, उसके साथ साथ जो मुस्लिम स्कॉलर्स थे आगे चलकर मोहम्मद के जाने के बाद और खलीफाओं के ज़माने में और इनके इनफैक्ट और आगे आने वाले समय में जब इस्लाम अरब के बाहर फैला तो दूसरे धर्मों के साथ में इसका कुछ क्या हुआ, दूसरे जो कस्टम और ट्रेडिशंस थे उनके साथ में इनके डिबेट्स या कह दो कि एक तरीके से जो डिस्कोर्सेस हुए, डायलॉग्स हुए, उस दौरान भी जो तर्क या एनालॉजीज दी गई और उसके थ्रू अपनी बातों को आगे रखना, डोमिनेट करना या अपनी बातों को एक तरीके से पुख्ता बताने की कोशिश की गई, तो इन रीजनिंग और एनालॉजी को लगाकर जो बातें आगे रखी गई उनको कहा गया इज्मा। क्लियर है? और इनको आगे जाके एक्सेप्ट कर लिया गया। तो ये कियास और इज्मा को भी अगर मिला दिया जाए, यानी समय समय पर तर्क या वाद विवाद, डिबेट्स, इन सब के थ्रू जो आ, कहते हो ना कि ऑब्जर्वेशंस निकल के आए होंगे या फिर जो कुछ कुछ इवैल्यूएशंस किए गए होंगे, है ना, उनको भी इंक्लूड कर लिया जाए, कियास और इज्मा को भी इंक्लूड कर लिया जाए, ठीक है, कियास और इज्मा को भी इंक्लूड कर लिया जाए, तो फिर निकल के आता है शरिया। तो आप समझ सकते हो कि शरिया एक तरीके से क्या हुआ कि एक ऐसा डाइवर्स कह दो कि लीगल कोड है जिसमें बहुत सारे ओपिनियंस इंक्लूडेड हैं। Alright, okay, now Sharia evolve from Quran, Hadith, Qiyas and Ijma. तो शरिया के अकॉर्डिंग उलमा इंश्योर करेंगे कि भाई सिस्टम चल रहा है। चलो, now it is in this context, यानी इसी कॉन्टेक्स्ट में हमें समझना है that category of ज़िम्मी मीनिंग प्रोटेक्टेड, यानी जिस जगह पर किसी एक इस्लामिक रूलर की सल्तनत कायम हो गई, वहां पर जितने भी लोग हैं, क्लियर है, वहां पर जितने भी लोग हैं वो क्या कहलाएंगे, प्रोटेक्टेड, यानी उस इस्लामिक सुल्तान के अंडर में महफूज लोग कहलाएंगे। क्लियर है? इनके लिए एक वर्ड इस्तेमाल होता था अरबी में, जो अरब में इस्तेमाल होता था, जिम्मी, यानी ये वर्ड आता है जिम्मेदारी से या जिम्मा से, क्लियर, यानी रिस्पॉन्सिबिलिटी से कि भाई ये हमारे जिम्मे में है, ये हमारे प्रोटेक्शन में है। क्लियर है? मतलब ऐसे लोग जिन लोगों ने रिवील्ड स्क्रिप्चर को एक्सेप्ट किया, तो चूंकि अरब से शुरुआत हुई है और शुरू में इस्लाम कहाँ फैला, पहले यूरोप वगैरह में, जहां पर क्रिश्चियन और जूस वगैरह थे, जो भी एक मतलब क्रिश्चियन और जूस और ये सारे लोग जो है ये भी कहीं ना कहीं अब्राहमिक रिलीजन, अब्राहमिक रिलीजन का मतलब है कि ये वही धर्म मानने वाले थे जिनमें कहीं ना कहीं ऐसे शास्त्र या बुक या किताबें हैं जो एक प्रॉफिट के द्वारा या मैसेंजर के द्वारा रिवील की गई हैं। क्लियर है? जैसे यहूदी लोग हैं, ज्यूज हैं, इनमें भी ये लोग जेहोवा को जो मानते हैं, क्रिश्चियंस जो हैं जीसस क्राइस्ट को मानते हैं। तो ये सब लोग बेसिकली क्या है, पैगंबर ही हैं, मैसेंजर्स ही हैं, और इन सब का जिक्र एक दूसरे की किताबों में है। जैसे आप बाइबल पढ़ेंगे तो वहाँ मोहम्मद का जिक्र आएगा, आप बाइबल पढ़ेंगे तो उसमें भी मोहम्मद का जिक्र आएगा, ठीक है। बाइबल पढ़ेंगे तो मोहम्मद का जिक्र तो आएगा ही, आप क्या कहते हैं कुरान पढ़ेंगे तो उसमें मसीहा जीसस क्राइस्ट का भी जिक्र आएगा। ऐसा उल्टा सुल्टा हो गया थोड़ा सा, है ना, माफ करिएगा। तो कुल मिला के एक दूसरे की किताबों में इन सब का जिक्र है। तो वो जब रूल करते थे तो वहां के सुल्तान उनको अपना एक जिम्मा मानते थे, क्लियर है। और <clears throat> उनको क्या करना होता था, एक तरीके से ऐसे लोग जो इस्लाम एक्सेप्ट कर चुके हैं उनका तो ठीक है, लेकिन बाकी भी लोग जिम्मी में ही हैं पर वो इस्लाम को नहीं मानते, भले वो रिवील्ड स्क्रिप्चर्स वाले ही हैं, क्रिश्चियन हैं, यहूदी हैं, बट वो इस्लाम को नहीं मानते। तो ऐसे लोगों को क्या करना होता था, अपने आप को प्रोटेक्टेड रखने के लिए एक तरीके का कर देना होता था, ठीक है, जिसे जजिया कहा जाता था। और इस तरीके से ये एक अधिकार मिल जाता था उनको, right to be protected by the Muslims. यानी जजिया देने के बाद हमने एक तरीके से कर दे दिया कि भाई ये देखो इस तरह की करों की परंपरा इसलिए भी बन गई थी, बाद में भारत देश में भी लगाए गए, बट ये बहुत ही मूर्खतापूर्ण कर थे। ये अरब के जो ज्योग्राफी है वहां के लिए सुटेबल कर है, इसलिए सुटेबल कर है कि वहां पर इतनी प्रोडक्टिविटी नहीं थी, रेवेन्यू के सोर्सेस नहीं थे, तो और पॉपुलेशन भी बहुत कम थी इस्लामिक जो लोग मानते थे शुरुआत में। तो अब वही वही लोग बस रहेंगे अगर, तो फिर दिक्कत हो जाएगी, उनसे कितना आएगा। तो इसलिए अलग जो धर्म को मानने वाले थे उनके ऊपर एक स्पेसिफिक टैक्स भी लगा देंगे तो दो चीज़ें होंगी, एक तो या तो वो इस्लाम में आ जाएंगे, दूसरी चीज़ ये होगी कि नहीं भी आएंगे तो उनसे एक, एक अलग हमें सोर्स ऑफ इनकम मिल जाएगा। लेकिन जहां पर सफिशिएंट प्रोडक्टिविटी या सफिशिएंट सोर्स ऑफ रेवेन्यू थे वहां पर फिर एक तरीके से ये क्या बन गया, एक सिंबॉलिक टैक्स बन गया कि आप एक मुस्लिम रूलर के अंडर में रूल कर रहे हैं तो दीजिए। चलो, भारत में this status was extended to Hindus as well. तो जब सुल्तान भारत में आए या जो तुर्क और अफगान लोग रूल करेंगे, उन्होंने यही परंपरा जो अरब में चल रही थी या दूसरे देशों में इस्लाम के विस्तार के दौरान चल रही थी उसको भी भारत में लागू कर दिया, यानी हिंदुओं पर भी जजिया कर लगा दिया। ठीक है, चलिए, अगर आपको ये चैप्टर पढ़ाया गया तो देखोगे, नहीं तो कोई बात ही नहीं है। चलो, <clears throat> Mughal द्वारा उनमें से कुछ कुछ ऐसे भी लोग हैं जो बहुत सारे नहीं लगाएंगे, मतलब जैसे मुगलों में अकबर ने हटा दिया, फिर औरंगजेब ने लगा दिया, तो कुछ सुल्तान या बादशाह सोचते थे कि ये डिस्क्रिमिनेटिव टैक्स है, नहीं होना चाहिए। चलिए, in effect rulers often adopted a fairly flexible policy towards their subject, यानी कुछ कुछ जो सुल्तान या बादशाह हैं वो आगे जाके थोड़ा फेयर पॉलिसी या इक्वल लेवल पर रहेंगे, वो कहेंगे कि इस तरीके कोई टैक्स नहीं होना चाहिए। इनफैक्ट बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जो दूसरे धर्मों को टैक्स एग्जेम्पशंस देंगे, हिंदू हो, जैन हो, जोरोस्ट्रियन हो, क्रिश्चियन हो, जूस हो, उनके रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस पर रिस्पेक्ट पे करेंगे, उनके मेंटेनेंस के लिए लैंड ग्रांट्स देंगे, पैसे देंगे, है ना। तो ये सारा कुछ आपको देखने को मिलेगा। इनमें अकबर और औरंगजेब का नाम यहाँ पर लिखा गया है। औरंगजेब से रिलेटेड एग्जाम्पल भी यहाँ पर पेश करने की कोशिश की गई है। औरंगजेब ने कितना किया, अब ये तो ठीक है, एग्जाम्पल यहाँ पे दिया है तो ठीक है, फिर उसको आप मान के चलिए ज्यादातर नाम औरंगजेब का जो आएगा, ऐसा नहीं है कि इतना भी मतलब नुकसान देने वाला ही है। हाँ जरूर थोड़ा सा उसकी खुन्नस हो गई थी उस समय, कुछ समय के लिए मंदिरों वगैरह से, तो अकबर का जरूर आप कुछ हद तक मान सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास सोर्स फाइव है, ठीक है, जिसमें खंबात का एक चर्च है जिसके लिए अकबर का फरमान है, पढ़ लीजिएगा, कुछ भी बहुत ज़्यादा अलग नहीं है, ठीक है। <clears throat> वैसे ही ये सोर्स सिक्स है, है ना, तो इसमें आप देख सकते हैं कि किस तरीके से एक हिंदू जोगी के प्रति सम्मान दिखाने की कोशिश की गई है। Now coming to the popular practice of Islam, अब यहां से हम समझिए, मतलब हम आपको समझाते हैं कि इस्लाम की जो पॉपुलर प्रैक्टिसेस हैं वो क्या-क्या हैं। The developments that followed the coming of Islam were not confined to ruling elites. यानी शुरुआत में जो इस्लाम आया वो तो रूलिंग एलीट, भाई एक सुल्तान या एक कोई जैसे मोहम्मद कासिम ही आया, उसने जिन लोगों को डिफीट किया होगा, डिफीट करने के साथ साथ उनको इस्लाम में प्रीच भी किया होगा। तो शुरुआत में इस्लाम जो है वो अपर क्लास के पास, लेकिन धीरे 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 क्या हो रहा है, ये इस्लाम फार एंड वाइड स्प्रेड होता चला जा रहा है। यानी बहुत कॉमन लोग जो है, ग्रास रूट लोग जो है, यानी आम आदमी जो है वो भी इस्लाम को एक्सेप्ट करता चला जाएगा धीरे धीरे। चलो, तो थ्रू द सब कॉन्टिनेंट ये अलग अलग सामाजिक स्तरों तक, सोशल स्ट्रेटा तक, चाहे वो कामगार लोग हों यानी मजदूर वगैरह, कलाकार आर्टिशंस लोग हों, योद्धा या वॉरियर वर्ग हो, व्यापारी वर्ग हो, या फिर और दूसरे हों, ये तो कुछ नाम दिए गए हैं। दे ऑल एम्ब्रेस्ड या some of them among these embrace the Islam. Okay, चलो, जो भी व्यक्ति इस्लाम को एक्सेप्ट करता था उसे कुछ चीजें माननी बहुत जरूरी है। सबसे पहला क्या, तो कुछ पिलर्स हैं, सिद्धांत हैं मुख्यतः, ठीक है, वो कहलाते हैं पांच पिलर, पांच स्तंभ इस्लाम के, जिनमें सबसे पहला क्या है, सबसे पहला है शहादा। शहादा क्या है? शहादा है कि देयर इज वन गॉड, ऐसा कहते हैं there is no god but God, but या बट अल्लाह, यानी अल्लाह के अलावा कोई नहीं है, इस पूरी कायनात को बनाने वाला कौन है? अल्लाह, और एकमात्र ईश्वर कौन है? अल्लाह, ठीक है। चलिए, तो अल्लाह जो है वो एकमात्र ईश्वर है और प्रॉफेट मोहम्मद अल्लाह के पैगंबर हैं। तो आपकी जो दीन यानी आपका फेथ, इस्लाम जिसे हम कहते हैं, उस इस्लाम का मतलब होता है फेथ। अगर मैं एक तरीके से इस्लाम वर्ड को कहूं कि क्या है इसका मीनिंग, तो आप ये भी कह सकते हो कि एक मतलब इस्लाम का दीन या फेथ या ईमान, मुसल्लम ईमान, ठीक है, उसी को कहते हैं मुस्लिम या मुसलमान। तो फेथ जो है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपकी फेथ किसके प्रति है? एक अल्लाह के प्रति और उसके मैसेंजर के प्रति। चलो, तो अगर कोई व्यक्ति इस्लाम को एक्सेप्ट करेगा तो सबसे पहले उसको क्या करना होगा? शहादा पढ़ना होगा, ठीक है। तो शहादा पढ़ेगा वो, और शहादा में वो यही कहेगा कि एक ही अल्लाह है और, अ, उन अल्लाह के मैसेंजर कौन है? प्रॉफिट मोहम्मद है। दूसरी चीज़ इंपॉर्टेंट क्या है? पाँच वक्त की नमाज बहुत ज़रूरी है। Clear? Offering prayers five times a day, इसे नमाज या सलात भी कहते हैं। पाँच वक्त की नमाज आपको पढ़ना ज़रूरी है। इसके बाद आपकी जो भी आय है उस आय में से whatever income you are earning, उस इनकम में से आपको कुछ ज़रूरतमंद को, ऐसे नहीं किसी को भी दे दो ज़बरदस्ती, ज़रूरतमंद को दो या जो नीडी है उसके लिए खर्च करो, उसे कहते हैं ज़कात। और इसके बाद fasting during the month of Ramzan, ठीक है। <clears throat> तो रमज़ान का जो पवित्र महीना है उस दौरान आपको महीने भर व्रत रखना है, जिसे हम कहते हैं रोज़ा रखना, एंड इसके अलावा तीर्थ यात्रा करना, हज करना। तो ये पांच पिलर्स कहलाते हैं। कोई भी व्यक्ति मुस्लिम है तो उसको उसके जीवन में ये पांच चीज़ें करना ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ऐसा माना गया। चलिए, हालांकि however these universal features were often overlaid with diversities, यानी ये पांच चीज़ें तो कहाँ से बनी? अरब से बनी, और अरब से बनने के बाद फिर यानी मोहम्मद के ज़माने से बनी, और उसके बाद फिर खलीफाओं ने स्प्रेड की, और इसके बाद और शुरुआत में जो खलीफा हुए वो पैगंबर मोहम्मद के परिवार वाले ही थे कहीं ना कहीं, और इसके बाद खलीफत जो है वो परिवार के बाहर भी चली गई, मतलब इनडायरेक्ट रिलेटिव्स जो थे उनके हाथ में चली गई, ठीक है। <clears throat> तो ये जो बल्कि अभी हमने बात की यहाँ पर खलीफा अल हज्जाज, ये उमैया वंश का खलीफा हुआ करता था, ठीक है। चलिए, तो जैसे जैसे ये हम बात कर रहे थे जो ऊपर पांच इंपॉर्टेंट प्रैक्टिसेस की, जैसे जैसे इस्लाम फैला तो समय के साथ साथ जिस जगह पर इस्लाम जा रहा है वहां की डाइवर्सिटी ने भी उसको प्रभावित किया। क्लियर है? यानी दो तीन चीज, दो फैक्टर हैं। सबसे फैक्टर इस पैराग्राफ में बताया जा रहा है कि इसमें अलग-अलग समय पर डाइवर्सिटीज आती गई। यानी पहले तो एक यूनिफॉर्म प्रैक्टिस थी, ये, ये एक यूनिफॉर्म प्रैक्टिस थी, लेकिन धीरे-धीरे जैसे जैसे सेक्ट्स में चेंजेस आए, पहले सेक्टेरियन चेंजेस आए। सेक्टेरियन चेंजेस क्या कि मोहम्मद के जाने के बाद इस दुनिया से इस्लाम दो सेक्ट में डिवाइड हो गया, सुन्नी सेक्ट थी और शिया सेक्ट थी, ठीक है। सुन्नी ये वो लोग थे जो मोहम्मद को ही सोल अथॉरिटी मान रहे थे, और एक तरीके से कह दो कि इनका कहना ये था कि मोहम्मद ने अपना जो, अ, उत्तराधिकारी है, है ना, वो अबू बकर करके एक व्यक्ति थे, है ना, उन्होंने कहा था कि भाई डेप्यूटी अपॉइंट होगा मेरे बाद, अबू बकर होगा खलीफा, इस तरीके से। तो ये लोग जो है वो सुन्नी कहलाए, जिनकी वजह से खलीफा का पोस्ट बना या खलीफा अबू बकर बने। और ये वो लोग थे जिनका कहना था कि नहीं, मोहम्मद ने अपने रहते ही अपने दामाद अली हुसैन को अली हुसैन को अपना डेप्यूटी या अपना सक्सेसर अपॉइंट कर दिया था। तो सक्सेसरशिप के डिस्प्यूट को लेके, सक्सेसरशिप के विवाद को लेकर जो दो सेक्ट बन गए, दो मत बन गए, दो रास्ते बन गए अलग अलग, उन्हीं को शिया सुन्नी कहते हैं। शॉर्ट में मैंने बता दिया आपको, ठीक है। चलिए, तो इनमें भी थोड़ी बहुत इन ऊपर की जो प्रैक्टिसेस है इसमें डाइवर्सिटी आ जाएगी। इसके साथ साथ सेक्टेरियन एफिलिएशंस के चलते लोकल कस्टमरी, मैंने कहा कि जैसे जैसे जहां जहां फैला और वो लोग जो कन्वर्टेड लोग थे, ये कन्वर्टेड लोगों के भी अपने कुछ सोशल कस्टम एंड नॉर्म्स थे, तो ये मुस्लिम जरूर बन गए, इस्लाम में जरूर आ गए, लेकिन फिर भी इन्होंने अपने कुछ कुछ पुराने कस्टम्स को जिंदा रखा। क्लियर है? चलो, जैसे ये कह रहे हैं for example the Khoja, a branch of the Ismaili, Ismaili शियाओं, देखो सेक्टेरियन मैंने कहा शिया सुन्नी, लेकिन आज इस्लाम शिया सुन्नी बस में नहीं है। आज इस्लाम बरेलवी में डिवाइडेड है, इस्माइली में डिवाइडेड है, हाफी में डिवाइडेड है, तमाम इस तरीके से और बहुत सारे ऐसे इस्लाम की सब सेक्ट्स क्रिएट हो गई हैं। क्लियर है? तो आगे जाके शियाओं में भी एक सब सेक्ट क्रिएट हुई जिसे इस्माइली कहते हैं। इस्माइल नाम के एक रिफॉर्मर थे जिनके नाम पर एक सबसेक्ट क्रिएट हो गई। चलो, तो इन्होंने कुछ नए मोड्स ऑफ कम्युनिकेशन या डिसेमिनेटिंग आइडियाज जो है, यानी कुरान जो है, कुरान के कुछ इंटरप्रिटेशंस को अपने तरीके से बताया और उनको फॉलो करने का तरीका डिफरेंट हो गया। चलिए, these included the गिना। इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट एक चीज है कि ये संस्कृत के ज्ञान से उत्पन्न हुआ एक शब्द जिसे कहते हैं गिना, ठीक है, यानी ज्ञान को तरजीह देना, ठीक है। ये लोग ज्यादातर क्या करते थे, थ्योरेटिकल परफेक्शन या नॉलेज पर बहुत ज्यादा स्ट्रेस देते थे। इसी तरीके से आने वाले समय में अलग-अलग जगहों पर जब इस्लाम जैसे पंजाब में जा रहा है, मुल्तान, सिंध, कच्छ में जा रहा है, तो वहां के जो लोग थे कच्छ के रहने वाले उन्हें कच्छी कहा गया। हिंद या सिंध के जो लोग थे, गुजरात के लोग, तो ये लोग आगे जाके <clears throat> इस्माइली सेक्ट के कुछ प्रेयर्स बनाएंगे या प्रार्थनाएं बनाएंगे, इन प्रार्थनाओं को गाएंगे अलग-अलग म्यूजिकल नोट्स में, तो ये अपनी डाइवर्सिटीज रीजनल लेवल पर आ जाएंगी। क्लियर है? चलो, फिर इसके साथ साथ एल्सवेयर, क्या कह रहे हैं, elsewhere Arab Muslim traders who settled along the Malabar coast, ऐसे मुस्लिम्स जो अरबी मुस्लिम थे लेकिन भारत के अन्य क्षेत्रों में, दक्षिण भारत की तरफ चले गए, खासकर मालाबार तट वगैरह पे, केरल वगैरह में जाकर बस गए, तो हैं वो अरब के, लेकिन जब वो केरल या मालाबार कोस्ट में जाकर बस रहे हैं तो आप देखोगे वो वहां की लोकल लैंग्वेज को भी उन्होंने अपना लिया, मलयालम बोलने लग गए, अरबी का उतना प्रयोग नहीं कर रहे हैं वो, मलयालम का ज़्यादा प्रयोग कर रहे हैं। साथ साथ उन्होंने दक्षिण भारत के जो कस्टम्स थे, मैट्रिलिनी यानी मातृसत्तात्मक समाज है, आपको भी पता है कि जो मदर्स हैं या जो फीमेल्स हैं उनको ज़्यादा प्रेफरेंस दी गई सदर्न पार्ट में इंडिया के, तो उस कस्टम को भी उन्होंने अपना लिया जो कि अरब का कस्टम नहीं था बिल्कुल भी। क्लियर है? चलो, <clears throat> और इनफैक्ट उन्होंने क्या किया, मैट्रिलोकल रेसिडेंसेस को भी अपना लिया। मैट्रिलोकल रेसिडेंस क्या कहलाता था, एक प्रैक्टिस होती थी जहां पर women after marriage remain in their natal home, यानी शादी के बाद भी जो स्त्री होती थी वो अपने ही घर में रहती थी बच्चों के साथ में, और हस्बैंड जो होता था may come to stay with them, आके रह सकता था फिर जा सकता था। तो ये तो और आसान और सुलभ या कह दो कि ईजी प्रैक्टिस थी, ईजी टू अडॉप्ट प्रैक्टिस थी, इसमें कोई बर्डन भी नहीं है। चलो फिर आगे हम देखते थे complex blend of a universal faith with local tradition is perhaps best exemplified, यानी एक फेथ का, यूनिवर्सल फेथ का लोकल कस्टम्स के साथ में मिलना और लोकल कस्टम्स का उसको इन्फ्लुएंस करने का जो बेस्ट एग्जाम्पल है वो हम देखते हैं आर्किटेक्चर ऑफ मॉस्क। अब किसी भी धर्म के लिए वहां का जो इबादत गाह या प्रेयर हॉल होता है, यानी उनका जो प्लेस ऑफ वर्शिप होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो वैसे ही इस्लाम के लिए प्लेस ऑफ वर्शिप क्या था, मॉस्क यानी मस्जिद हुआ करता था। तो मस्जिद के अपने कुछ आर्किटेक्चरल फीचर्स हुआ करते थे, लेकिन जैसे भारत में दक्षिण भारत वगैरह की तरफ ये एक्सपैंड हो रहा है तो आप देखेंगे कि मस्जिद जो बन रही है लोकल लेवल पर, ये लोकल आर्किटेक्चरल फॉर्म्स को अपने आप में लिए हुए हैं। ये आप देख रहे हैं एक तरीके से सामान्यतः ऐसी मस्जिदें आपको देखने को नहीं मिलेंगी, लेकिन ये तेरहवीं शताब्दी की एक मस्जिद है, ठीक है, जिस, <clears throat> जिसमें शिकारा की तरह आपको छत दिख रही है, जैसा कि ज्यादातर भारत में ही, मतलब और कहीं देखने को नहीं मिलेगा। इसके अलावा जो यूनिवर्सल कुछ आर्किटेक्चरल फीचर है वो मेंटेन किया जाएगा, लेकिन आउटर शेप डिफरेंट हो जाएगा। जैसे जो यूनिवर्सल आर्किटेक्चरल फीचर्स हैं उनमें दो इंपॉर्टेंट चीजें, यानी कोई भी अगर मस्जिद है तो उसमें एक मेहराब, प्लेसमेंट ऑफ द मेहराब, ठीक है, <clears throat> यानी जहां पर बैठकर सभी लोग नमाज अता करेंगे या कह दो जो प्रेयर करेंगे वो वाला पूरा हिस्सा, उसे हम कह रहे हैं मेहराब। और दूसरा मिनबार। मिनबार क्या होता था कि अब जैसे मान लो ये आप देख रहे हो, इसका एक बड़ा हॉल है, ये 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 पूरा प्रेयर हॉल हो गया। उस प्रेयर हॉल में ही आपने अक्सर अगर मस्जिदें देखी हैं तो क्या होता है, अगर कहीं मस्जिद जाके देखते हैं तो ठीक है, नहीं भी देखा है तो कोई दिक्कत नहीं। जैसे मान लो ये एक कमरा हो गया, ठीक है, चलो अभी मस्जिद बना देते हैं, है ना, ये कह दोगे मंदिर जैसा बन गया, चलो कोई बात नहीं। तो अब मान लीजिए ये एक मस्जिद बन गई, ठीक है, अब ये पूरा कमरा है, अंदर से देख रहे हैं इसको, पूरा एक कमरा है, ठीक है। तो इस कमरे के पास यहाँ पर सबसे पहले तो ध्यान रखा जाएगा कि जो फेस होना चाहिए वो कहाँ होना चाहिए, ओरिएंटेशन जो लोग प्रेयर कर रहे हो वो मक्का की तरफ होना चाहिए, यानी जिस तरफ मक्का है उधर उनका ओरिएंटेशन ऑफ फेस हो। दूसरा, एक प्लेटफॉर्म बनेगा जहां पर सभी लोग बैठ के प्रेयर कर रहे हैं, ठीक है, जैसे मान लो ये सब लोग हो गए, ये सब लोग बैठ के यहाँ पे प्रेयर कर रहे हैं, ठीक है, तो ये सब लोग एक पिलर की तरफ देखेंगे जहां पर कौन उलेमा, अ, बैठेंगे, ठीक है, अ, या कह दो कि जो भी इमाम साहब हैं जो प्रेयर कंडक्ट करवाएंगे वो बैठेंगे बेसिकली। तो ये पिलर जो होता था यह सीढ़ी नुमा ऐसे स्ट्रक्चर से बनता था, सीढ़ी से चढ़ के एक छोटा सा ऐसे छतरी नुमा ऐसा स्ट्रक्चर बनता था, इसको मिनबार बोलते हैं, ठीक है, <clears throat> या पल्पिट बोलते हैं। चित्रों में देखोगे, ज़्यादा तुम्हें अगर कंफ्यूजन लग रहा हो तो मिनबार सेलेक्ट करना, अ, और सर्च कर लेना, बेसिकली बहुत आसानी से दिख जाएगा, पिक्चर देखते ही तुम्हें समझ में आ जाएगी। चलो अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन की तरफ आगे बढ़ते हैं, नेम्स फॉर कम्युनिटीज। बहुत इजी पैराग्राफ है ये, इसको ध्यान दोगे ना तो बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। नेम्स फॉर कम्युनिटीज जब कह रहा है, इसका मतलब है कि जो आज के डेट में हम अलग-अलग कम्युनिटीज यानी हिंदू मुस्लिम पर्टिकुलरली के लिए जो नाम इस्तेमाल कर रहे हैं ना, हिंदू और मुस्लिम, इनके ऊपर एक थोड़ी सी लाइट थ्रो करने की कोशिश की गई। We often take the terms Hindu and Muslim for granted, यानी आज के डेट में हम एक तरीके से हिंदू और मुस्लिम ये जो दो शब्द हैं ये लेबल की तरह लेते हैं कि चिपका दिया गया एक तरीके से हमारे ऊपर, है ना, कि एक धार्मिक कम्युनिटीज हैं। मुस्लिम का मतलब है कि एक पर्टिकुलर धार्मिक कम्युनिटी, हिंदू का मतलब एक धार्मिक कम्युनिटी, रिलीजियस कम्युनिटी। लेकिन एक समय था जब ये शब्द धार्मिक कम्युनिटी को डिनोट करने के लिए नहीं इस्तेमाल किए जाते थे। मीन्स, आ, मुस्लिम शब्द प्रैक्टिस में नहीं था इतना, ये बहुत बाद में आया। और दूसरी ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन के लिए हिंदू शब्द भी इतना, आ, पॉपुलर नहीं था और इनफैक्ट हिंदू रिलीजियस कॉनोटेशन में इस्तेमाल नहीं होता था। चलिए, तो क्या कह रहे हैं, These terms did not gain currency for a long time, यानी लंबे समय तक ये शब्द प्रैक्टिस में नहीं थे। Historians who have studied Sanskrit text, इतिहासकार जिन्होंने बाकी के संस्कृत टेक्स्ट स्टडी किए और इंस्क्रिप्शंस की डेटिंग की, पर्टिकुलरली 8 से लेकर 14वीं शताब्दी तक, 8 से लेकर 14th सेंचुरी तक। So what they are pointing, so they point out that the term Musalman और Muslim was virtually never used. Means from 8th to 14th century this Muslim word was not in practice और particularly not widespread. Instead, इसकी जगह पे क्या होता था, people were occasionally identified in terms of the region from which they came. Point to be noted. Means how the people were identified? People were identified from their geographical region. तो लोगों को, यानी आज के डेट में एक मुस्लिम शब्द बोलते ही धर्म दिमाग में आ जाता है। सबसे पहली चीज क्या आ जाती है, प्लेस वेस से कोई लेना देना नहीं, एक चीज दिमाग, जैसे ही मुस्लिम शब्द बोला जाएगा तो धर्म दिमाग में आ जाएगा तुरंत। लेकिन एक समय था जब लोगों को वो जिस जगह से आए थे उनसे आइडेंटिफाई किया जाता था। फॉर एग्जाम्पल, वो लोग जो तुर्की थे, जो तुर्क यानी, तुर्की ओरिजिन के लोग थे, उनको तुर्की कहा जाता था। ताजिक कहा जाता था, तजाकिस्तान वगैरह से जो लोग आए थे। जो पर्शिया ईरान से आए थे उन्हें पारसी कहा जाता था। ठीक है। Sometimes terms for other peoples are applied to the new migrants, यानी खासकर इस तरीके के शब्द नए जो बाहर से लोग आए हैं, बस वो किस जगह से आए हैं जैसे ही पता चलेगा, या तो ताजिक है, अफगानी है, या तुर्की है, या पारसी है, तो उनके ओरिजिन प्लेस से उसको डिनोट किया जाता था। फॉर एग्जांपल, जैसे मैंने तुर्क अफगान कहा, अच्छा इनके लिए एक वर्ड भी कई बार इस्तेमाल होता था, खासकर सेंट्रल एशिया के आसपास, जैसे तुर्क हो गए, तो ताजिक हो गए, इनके लिए एक वर्ड इस्तेमाल कर लिया जाएगा, ज़्यादातर अफगान हो गए, इनके लिए ज़्यादातर वर्ड इस्तेमाल कर लिया जाएगा शक, और दूसरा वर्ड यवन। तो शक और यवन ये ज़्यादातर हम चैप्टर टू और थ्री में पढ़ चुके हैं, जान चुके हैं। तो जब वहां पर शक और यवनों का जिक्र हो रहा था तो ये वही लोग थे, तुर्की अफगान लोग थे ज़्यादातर। क्लियर है? साथ साथ a more general term for these migrant communities was mleccha। एक और म्लेच्छ टर्म इस्तेमाल किया जाता था। अच्छा, ये शब्द इस्तेमाल करने का एक सिंबॉलिक पर्पस है। सिंबॉलिक पर्पस क्या है कि आउटसाइडर, यानी वो जो हमारे वर्ण व्यवस्था या हमारे सांस्कृतिक ट्रेडिशंस या हमारे वैदिक ट्रेडिशन को नहीं फॉलो करता, संस्कृत लैंग्वेज नहीं बोलता और हमारे कस्टम्स ट्रेडिशंस को नहीं जानता। क्लियर है? <clears throat> और एक तरीके से ये एक डेरोगेटरी कॉनोटेशन है, यानी हेय दृष्टि से देखा जा रहा है कि ये तो म्लेच्छ है, ये एक सोफिस्टिकेटेड वर्ण सिस्टम, संस्कृत रिचुअल्स, कस्टम्स, धर्म सूत्र, शास्त्र शास्त्रास के अकॉर्डिंग लाइफ जीने वाले लोग नहीं हैं। ऑलराइट, चलो। <clears throat> But they rarely denoted a distinct religious community of Muslims. तो इन धर्मशास्त्रों या हमारे यहाँ कहीं पर भी शक, यवन, म्लेच्छ ये शब्द तो इस्तेमाल हुए हैं, लेकिन मुस्लिमों को एक रिलीजियस कम्युनिटी के तौर पर शब्द वहां पर इस्तेमाल नहीं किया गया। क्लियर है? यानी ये बहुत इंपॉर्टेंट, इस पूरे सेंटेंस को पढ़ा जाए तो समझ में आएगा कि डेरोगेटरी वर्ड भले म्लेच्छ वगैरह इस्तेमाल है और उनको एक हेय दृष्टि से ही देखा गया हो, बट मुस्लिम और हिंदू को एक दूसरे के अपोजिट नॉर्म्स में, रिलीजियस कॉनोटेशंस में नहीं देखा गया। जैसे आज के डेट में हिंदू और मुस्लिम वर्ड कई लोगों के दिमाग में एक क्या क्रिएट कर देता है, अपोजिट रिलीजन्स क्रिएट कर देता है, यानी एक दूसरे के विरोधी धर्म है। ये बनाया गया है, एक हाइप भी बना दिया गया है बहुत सारे लोगों के द्वारा। बहुत सारे मुस्लिम पक्ष के लोग भी इसके लिए जिम्मेदार हैं, बहुत सारे हिंदू पक्ष के लोग भी इसके लिए जिम्मेदार हैं। दोनों लोग चाहें तो इसमें से ये जो रिलीजियस एनिमोसिटी है उसको खत्म किया जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। ये सिर्फ भीतर का एक कचरा है और कुछ भी नहीं है। ठीक है, चलो। तो ये जो रिलीजियस टर्म में है ना, एक दूसरे के अपोजिशन में, ये तो पर्टिकुलरली बिल्कुल भी नहीं यूज हुआ। चलो, जैसा कि हम आगे जाके चैप्टर, आगे जाके पिछले चैप्टर फाइव में देख भी चुके हैं कि हिंदू वर्ड जो है ये बेसिकली रिलीजियस कॉनोटेशंस में इस्तेमाल नहीं होता था। हिंदू तो सिंपली एक ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी थी। सिंधु नदी के आसपास रहने वाले जो लोग थे इनके लिए बहुत पहले जो ईरानी लोग थे, इन लोगों ने, फारसी लोग थे ऐसा कहना चाहिए, इन लोगों ने ये हिंदू शब्द कॉइन किया था, क्योंकि वो सिंधु नदी को डिनोट करने, करना चाह रहे थे कि सिंधु के आसपास रहने वाले लोग सिंधुस्तानी। तो सा का प्रोनाउंसिएशन हा के तौर पर हुआ और इसलिए वो बन गया हिंदुस्तानी, यानी हिंदू नदी के आसपास रहने वाले लोग, तो वो कहलाए हिंदू। तो हिंदू तो एक रिलीजियस आइडेंटिटी कम, ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी ज़्यादा है। तो यहाँ पर भी वही कहा जा रहा है कि हिंदू एक रिलीजियस कोनोटेशन में पहले इस्तेमाल नहीं होता था, लेकिन बाद में वो ज़्यादा इस्तेमाल होने लग गया। चलिए, कोई बात नहीं है, हमने बहुत कुछ यहाँ तक समझ लिया है अपने इस्लामिक जो कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल टर्म्स वगैरह थे। अब हम आएंगे इस्लाम का जो भक्ति ब्रांच है, जैसे वैदिक काल का भक्ति ब्रांच था, वैसे इस्लाम का अपना एक भक्ति ब्रांच निकला जिसे कहते हैं Sufism. So let's discuss about the Sufism. चलिए, तो ये जो पार्ट हम सूफिज्म डिस्कस करने जा रहे हैं, ये इंटरेस्टिंग पोर्शन यहाँ से आपका शुरू हो जाएगा। जैसे थोड़ा बहुत भक्ति, मतलब उतना भक्ति भी नहीं आया जितना आना चाहिए था, पर इस पोर्शन की तरफ थोड़ा थोड़ा आपको ठीक ठाक लगेगा, क्योंकि भक्तिज्म में सिर्फ अलवर और नैनार संतों का एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन था। यहाँ आपको थोड़ा थोड़ा समझाने की कोशिश की जाएगी, क्योंकि ये चीज़ें थोड़ी सी आपके लिए अनटच्ड हैं। भक्ति मूवमेंट और बाकी चीज़ें तो आप आगे जाके भी पढ़ोगे और पहले भी पढ़ा है थोड़ा बहुत, हालांकि थोड़ा और अच्छे से देना चाहिए था, थोड़ा बहुत आएगा आगे तो मैं कोशिश करूंगा उस लेवल तक आपको ले जाने की, उस लेवल तक तो नहीं लेकिन फिर भी थोड़ा सा टच करने की। तो सूफिज्म, तसव्वुफ, ठीक है, <clears throat> या तसव्वुफ भी बोलते हैं इसको, रहस्यवाद, मिस्टिसिज्म, एस्टिसिज्म, तो ये कहा जाता है हार्ट ऑफ इस्लाम, और इसको कहा जाता है कि मोहम्मद साहब के ज़माने से ही कुछ लोग, या एक ऐसी परंपरा थी, मोहम्मद साहब के जाने के बाद कुछ लोग कहते हैं इसको, कुछ लोग कहते हैं कि एट से फोर्टीन सेंचुरी के दौरान ये सूफिज़्म डेवलप हुआ। तो अलग-अलग मान्यताएं हैं कि कब पर्टिकुलर सूफिज़्म डेवलप हुआ, लेकिन ध्यान रखिए क्या है सूफिज़्म बेसिकली भक्ति, जैसे वैदिक काल में जो सैद्धांतिक धर्म था उस धर्म को सिद्धांत से हटा के भावना से जोड़ा गया, इमोशन से जोड़ा गया और उसे कहा गया भक्ति। वैसे ही इस्लाम का जो ऑर्थोडॉक्स पार्ट है और कोर थ्योरेटिकल पार्ट है, उससे हट के जो <clears throat> दिल की बात है उसको जो जोड़ा गया तो उसे कहा गया सूफिज्म। एक तरीके से ये भक्ति का ही कल्ट कह सकते हैं आप, है ना। इसमें जो लाइनें और इसमें जो कविताएं भी देखने को मिलेंगी वो कुछ ऐसे ही स्पिरिचुअल कोनोटेशंस में ही हैं, है ना। बाबा फरीद की वो कविता याद आ रही है मुझे कि कोई बन गया रौनक पखिया दी, कोई बन गया रौनक पखिया दी, कोई छोड़ के शीश महल चलिया, कोई पलिया नाज दे नखरे विच, कोई गरम रेत ते थल चलिया, कोई भूल गया मकसद आवण दा, कोई करके मकसद हल चलिया, गुलाम फकीरा फरीदा इत्थे सब मुसाफिरा, कोई अज चलिया कोई कल चलिया। तो इस ऐसी बहुत सारी फरीद हैं, kabirdas आगे आएंगे जो सूफिज़्म के नहीं हैं लेकिन भक्ति के हैं, तो वहाँ ऐसी ही कोर भक्ति देखने को मिलेगी। एक नाम देखने को मिलेगा राबिया अल बसरी का।
और ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो क्या है, कोर स्पिरिचुअलिटी को टच करने की कोशिश कर रहे हैं। तो सूफिज्म भी इसी कोर स्पिरिचुअलिटी को टच करने वाला एक एलिमेंट है, है ना। तो क्या है, <clears throat> group of religious minded people. तो शुरुआती दशक में इस्लाम का एक रिलीजियस माइंडेड लोगों का ग्रुप है, ठीक है, जो एसेटिसिज्म और मिस्टिसिज्म यानी तपस्या और एक अलग ही रहस्यमय रास्ते की तरफ मुड़ गया, जो किताबों से परे था, जो रीजनिंग तर्क से और डिबेट डिस्कशन से परे था, जो सिर्फ दिल की बात कहता था, जो महसूस करने पर जोर देता था, जो रियलाइजेशंस पर जोर देता था, एक्सपीरियंसेस पर जोर देता था, बजाय इसके कि कोरी लाइनें रट ली जाएं और उन्हीं को बार-बार दोहराया जाए। तो जो महसूस करने वाला हिस्सा है, इन लोगों का जो ग्रुप कहलाया उसे कहा गया सूफिज्म। ये लोग क्यों इमर्ज हुए? क्योंकि जैसे जैसे इस्लाम का एक्सपेंशन हुआ मोहम्मद साहब के पर्टिकुलर जाने के बाद, तो उनके जाने के साथ साथ ये हुआ कि इन्होंने कहा कि यार जो खलीफा लोग हैं, ये खलीफा अब एक रिलीजियस पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन बन गया है और ये अब भौतिक चीज़ों की तरफ, एक्सपेंशन की तरफ और इनफैक्ट बहुत सारे ऐसी चीज़ों की तरफ आगे बढ़ रहा है जो मोहम्मद नहीं करना चाहते रहे होंगे या मोहम्मद के ज़माने में नहीं थी, ठीक है। <clears throat> खासकर इनका क्या कहना है कि जो डॉगमेटिक डेफिनेशंस हैं कुरान की, स्कॉलास्टिक जो एप्टीट्यूड लोगों का डेवलप हो रहा है वो थ्योरेटिकल तो है, ठीक है, लेकिन वो एक्चुअल में कुरान को इंटरप्रेट करने का तरीका नहीं है। सिर्फ थ्योरेटिकल इंटरप्रिटेशन कुरान का, उससे काम नहीं चलेगा। सुन्ना के सिर्फ थ्योरेटिकल पोर्शन पर जाने पर हमें कोई फायदा नहीं होगा। सुन्ना क्या है? सुन्ना तीन तरह के सुन्ना बताए गए हैं। मोहम्मद साहब ने जो कहा, मोहम्मद साहब ने जो किया, उनके एक्शंस, उनकी डीड्स, उनकी सेइंग्स, और मोहम्मद साहब ने अपने ज़माने में जो एग्जाम्पल सेट किए रहने के दौरान, उसको सुन्ना कहते हैं, ठीक है। और इसीलिए इनको मानने वाले लोग अपने आप को सुन्नी कहलाते हैं, सुन्नी कहते हैं, ठीक है, ऐसा। तो इनका कहना था कि ट्रेडिशंस ऑफ मोहम्मद, सुन्ना बेसिकली ट्रेडिशन ऑफ मोहम्मद है, क्या वो कहे, क्या वो किए, अपने क्या एग्जाम्पल सेट किए, ये सब सुन्नत कहलाता है। तो जो भी थियोलॉजियंस के द्वारा अपनाया गया उनका सुन्नत का तरीका है वो बहुत डॉगमेटिक होता जा रहा है, उसमें एक्सपीरियंस की कोई जगह नहीं है। लेकिन अब क्या करना है, ये जो सूफी मानने वाले लोग थे इनका कहना था कि हमें तो मुक्ति चाहिए, हमें इंटेंस डिवोशन और ईश्वर के प्रति जो प्रेम है या उसकी जो बातें उसने कही हैं उसको फॉलो करते हुए आगे बढ़ना है। और हम ये सब कुछ क्या कर रहे हैं, ये हम जो कुछ कर रहे हैं ये बेसिकली प्रॉफेट मोहम्मद ने अपने ज़माने में किया। तो एक्चुअल में प्रॉफेट मोहम्मद का जो तरीका है वो मोहब्बत प्यार का तरीका है, लव का तरीका है, वो सूफिज्म का तरीका है। ये इनका कहना है कि इनका जो लोग सूफिज्म को उस समय फॉलो कर रहे हैं। ऑलराइट, चलो। <clears throat> So the Sufis the sought an interpretation of the Quran on the basis of their personal experience, यानी डॉगमेटिक एक्सप्लेनेशंस के बजाय कुरान के एक्सपीरियंस वाले पोर्शन की तरफ जाया जाए, जो उसमें लिखा है उसको एक्सपीरियंस करने की कोशिश की जाए, और वो एक्सपीरियंस तभी होगा when we can try to connect our heart through the supreme, you know, through all these teachings to और with supreme, the supreme being. ठीक है, चलिए, तो इन सूफिज़ों या सूफी जो संत थे इनके बारे में थोड़ा सा यहाँ से जान लो। तो सूफी वर्ड की ओरिजिन के लिए बहुत सारे अलग-अलग कंटेक्स्ट हैं, अलग-अलग थ्योरीज हैं, बट बेसिकली, अ, अल सफ़ा या सूफ, सूफ वर्ड जो आता है बेसिकली वो, अ, ज़्यादा, अ, बहुत रिलेटेड है दिल के साफ सुथरे लोग, है ना, सफ़ा, अ, मेंटेन करने वाले लोग, और ज़्यादातर वुलन टाइप के क्लॉथ पहन के यहाँ वहाँ भजन कीर्तन करते हैं। भजन कीर्तन का मतलब कव्वाली वगैरह और इस तरह से उनका जो भी अपना कुछ एक गाना वाना है वो गाते हुए, या कुछ ऐसी ही जैसे स्पिरिचुअल लाइन्स अभी अपन ने एक, एक, एक एग्जाम्पल के तौर पर डिस्कस की, इस तरह की कोर फिलोसॉफिकल स्पिरिचुअल लाइंस को बोलते हुए, गज़ल्स कव्वालियाँ करते हुए मस्त रहने वाले लोग, है ना, इनको सूफी कहा गया। तो ये लोग ज़्यादातर क्या है, वुलन कपड़े पहनते थे, यहाँ से ये सूफी कहलाए जाने लगे, क्योंकि सूफी वर्ड, सूफ वर्ड जो आता है, है ना, ये आता है वुलन क्लॉथ्स के लिए। तो ये एक, एक ऐसा कपड़ा पहनते थे जो, अ, गरीब से गरीब तबके तक के लिए आसानी से अवेलेबल हो जाने वाला था। तो उनके साथ भी कनेक्ट करना इनको ज़रूरी था, मतलब उनको ही बेसिकली कनेक्ट करना चाह रहे थे कि एक ले मैन, स्कॉलर्स तो पढ़ पुढ़ के आ जाएगा, लेकिन एक ले मैन कैसे उस स्पिरिचुअलिटी को एक्सपीरियंस करे, तो वो हृदय से कनेक्ट होके, हार्ट से कनेक्ट होके। क्लियर है? चलो, तो वहां से आता है। और ये दूसरा वर्ड जो मैंने कहा तसव्वुफ, ठीक है, तो तसव्वुफ का मतलब ही होता है रहस्यवाद, जो बाहर से नहीं दिखेगा, समझ में नहीं आएगा, लेकिन वो इंसान जिसने एक्सपीरियंस किया है उसके लिए बहुत एक अलग ही आनंद उसके, अ, मन में कह सकते हो कि उमड़ रहा होगा। तो वहाँ से चीज़ आती है। Historians have understood this term in several ways, कई कई तरीके से समझा, जैसे मैंने कहा सफ वर्ड, वूल वगैरह ये सब कुछ है ना, सफ़ा वर्ड, सफ़ा का मतलब होता है साफ सुथरा। तो कुल मिला के वो सारे लोग थे जो इस तरीके से कहीं ना कहीं रिलेट कर रहे थे। अब इनकी कुछ टर्मिनोलॉजीज हैं जो ध्यान रख लो, बहुत ज़रूरी हैं, उनके हम साथ आगे बढ़ते हैं। खानका एंड सिलसिला, खानका और सिलसिला क्या है? तो इलेवेंथ सेंचुरी के आसपास, अच्छा देखो मेरा बहुत, बहुत कुछ जो, अ, वो है, मतलब जहां तक आप पढ़ोगे तो आपको भी समझ में आएगा कि सूफिज्म का इमरजेंस ज़्यादातर एटीन से फोर्टीन सेंचुरी के आसपास होता है, और पैगंबर मोहम्मद का जो भी रास्ता रहा हो, लेकिन जब धीरे-धीरे इस्लाम का एक्सपेंशन भारत की तरफ हुआ और नॉर्थ वेस्टर्न बाउंड्रीज की तरफ हुआ, उसके बाद ज़्यादा सूफिज्म इमरजेंस में आता है, क्योंकि इनका जब कनेक्ट इस तरफ हुआ ना, वेदांत की तरफ और भारत के धर्म की तरफ, तब इन यही समय था जब भारत में भी भक्ति आंदोलन दक्षिण भारत और तमाम जगहों पर ऑलरेडी इमर्ज हो चुके थे, या फिर भक्ति का एलिमेंट उसके पहले भी था, थोड़ा था, जब जब पुरानी के रिफॉर्म्स हो रहे थे तो भक्ति का एलिमेंट थोड़ा थोड़ा था। तो उस चीज़ को भी इन लोगों ने समझने की कोशिश की होगी, क्योंकि एक जो कह सकते हो कि एक्सचेंज है, ये शुरू हो चुका है। जब से तुर्क लोग या दूसरे ट्राइब के लोग यहाँ से आने शुरू हो गए हैं तो उनके बीच में एक कनेक्शन एस्टैब्लिश हो गया है, है ना। और इसके पहले भी हम पिछले चैप्टर्स में पढ़ चुके हैं कुछ कुछ स्कॉलर्स के बारे में, ठीक है, <clears throat> जिन्होंने अपनी किताबें लिख के यहाँ के धर्म वगैरह को भी इस्लाम के साथ जोड़ने की कोशिश की, मतलब समझाने की कोशिश की, कंपैरेटिव स्टडी करने की कोशिश की, है ना। चलो <clears throat> तो माइट बी सूफिज्म उसी का एक इम्पैक्ट है। वो जो सब कुछ ये पूरा एक डिस्कोर्स, डिस्कशन, इंटरेक्शन चल रहा था ना, उसी का इम्पैक्ट है सूफिज्म। कुछ लोगों ने समझा होगा कि यार ये तो बस थ्योरी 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 चल रही है, लेकिन अनुभव करने के भी रास्ते हैं, और अनुभव करने के रास्ते कैसे हैं? भक्ति या कुछ इसी तरीके से, मतलब through the intense love for the supreme being. तो उसी को बाद में आगे जाके यहाँ पर सूफिज्म, और कुछ कुछ वैसे भी रहा होगा, ऐसे अच्छे लोग हर जगह पर हर समय हर जगह पर रहे हैं। कुरानिक स्टडीज, चलिए हाँ, so by eleventh century Sufism evolved in a well developed movement with a body of literature on Quranic studies. तो इलेवेंथ सेंचुरी के आसपास जो कुछ भी कुरानिक स्टडीज हैं या सूफी प्रैक्टिसेस हैं, इनके प्रॉपर लिटरेचर्स वगैरह डेवलप होने शुरू हुए, इनके इंस्टीट्यूशंस डेवलप होने शुरू हो गए, इनकी ऑर्गेनाइज कम्युनिटीज़ होती थी, और इन ऑर्गेनाइज कम्युनिटीज़ को कहा जाता था खानकाह। ठीक है, बिल्कुल कंफ्यूज मत होना, यहाँ पर मैं एकदम से ही सीधे सीधे बता देता हूँ, देखो क्या होता था। ठीक है, खानकाह। अब जैसे मान लो मैं हूँ, ठीक है, अब आपको पढ़ा रहा हूँ, मान लो मैं एक सूफी संत हूँ थोड़ी देर के लिए, आपको एग्जाम्पल देने के लिए मैंने समझा दिया कि मैंने एक बड़ा लंबा सा चोला पहना हुआ है, ठीक है, और मैं एक सूफी संत हूँ, उदाहरण के लिए मान लो थोड़ी देर के लिए, ठीक है। अब सूफी संत हैं तो मेरा एक स्कूल है, मेरा एक आश्रम है, मेरी एक पर्टिकुलर जगह है, जैसे जिस जगह पर अभी ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है और आप तक पहुंचेगा ही थोड़ी देर में, तो ये एक जगह है, ये हो गया खानकाह। इसका नाम क्या है? खानकाह, ठीक है। तो ये हो गया हमारा खानकाह। अब बात अलग है कि आप अभी फिलहाल खानकाह में बैठ के नहीं पढ़ रहे हैं, दूर अपने जगह पर अपने कंफर्ट में बैठ के पढ़ रहे हैं, पर थोड़ी देर के लिए मानिए कि ये एक ऑफलाइन सेंटर होता और आप खानकाह में बैठ के पढ़ रहे होते, तो ऑफलाइन सेंटर, ठीक है, खानकाह हो गया, क्लियर है। चलो <clears throat> तो ऑर्गेनाइज कम्युनिटी जहां पर डेवलप हो रही है उसको पर्शियन फारसी भाषा में वो जगह कहते हैं, खानकाह कहते हैं, क्लियर है। अब इस खानकाह में मैं पढ़ा रहा हूं ना, मास्टर हूं मैं, यहाँ का टीचर हूं, तो मैं हो गया कौन? शेख। शेख, या मुझे ही आप कह सकते हैं पीर बाबा, और मुझे ही आप कह सकते हैं मुर्शिद। वो बहुत सारे गानों में बॉलीवुड के सुना होगा ना, मुर्शिद मेरा मुर्शिद मेरा, मतलब गुरु मेरा, ठीक है, सिंपली।
तो मुर्शिद, तो मैं ही शेख हो गया, मैं ही मुर्शिद हो गया, मैं ही पीर हो गया। क्लियर है? खानकाह का जो हेड हो गया या खानकाह में जो शिक्षा देने वाला हो गया, basically the one who is imparting the teaching, उसको कहा गया शेख, पीर और मुर्शिद। क्लियर है? चलो फिर यहाँ पर आप लोग आए, एनरोल हो गए, मतलब आप लोग वहाँ देख रहे हैं अपने कंफर्ट से बैठे बैठे, और आपने कहा कि चलो एक आध दिन ऑफलाइन भी पढ़ लिया जाए इनसे, है ना। अब आप सब बैठे हुए हैं और मस्त एकदम आपने भी ऐसे लंबे लंबे चोले पहन के बढ़िया भजन कव्वाली चल रही है, गजलें और इन सब का मुशायरा चल रहा है एकदम, ठीक है, शेर व शायरी का। तो वो सब यही तो पढ़ा जा रहा है उस समय खानकाह में, कोई अलग सा सिलेबस थोड़ी चलता था। तो ऐसे ही सिलेबस चलते थे बढ़िया, चलो है ना, डफली वफली लेके गाना बजाना शुरू कर दिया। तो आप सब लोग हो गए मुरीद। मुरीद, मुरीद मीन्स स्टूडेंट, मुरीद का मतलब हो गया स्टूडेंट। ऑलराइट, चलो। <clears throat> और इसके बाद फिर क्या हुआ, एक लंबे समय तक सब कुछ चलता रहा, चलता रहा, बहुत सारे बैच निकल गए, बहुत सारे स्टूडेंट्स बन गए, मुरीद बन गए। फिर मुझे लगा कि यार अब तो अब बूढ़े हो गए, धीरे धीरे समय आ रहा है यहाँ से निकलने का, ये दुनिया छोड़ने का। तो एक व्यक्ति को अपॉइंट किया कि ये व्यक्ति बड़ा डेडिकेटेड है, पांच वक्त नमाज पढ़ता है, बहुत भजन करता है, एकदम तो भजन करने लगो तो रोने लगता है, इतना एकदम कनेक्ट हो जाता है, बहुत ज़बरदस्त, जैसे ही अल्लाह का नाम लो तो एकदम पूरा पानी पानी हो जाता है। तो उसको मैंने अपॉइंट किया कि चलो मेरे बाद ये मेरी जगह ले सकता है। उसको मैंने कह दिया अपना खलीफा, सक्सेसर, यानी जैसे ही मुर्शिद निपट जाएगा, शेख पीर निपट जाएगा, वैसे ही उसकी जगह कौन ले लेगा, खलीफा। तो फिर वो खलीफा नहीं रहेगा, फिर वो क्या बन जाएगा, फिर वो अगला मुर्शिद बन जाएगा या अगला शेख पीर बन जाएगा। क्लियर है? चलो, he establish rules for spiritual conduct and interaction. Clear है? तो ये जो खानकाह में भाई साहब लोग हैं, ये लोग क्या करेंगे, वो जो साथ में बाकी सारे लोग रह रहे हैं उनके बीच में उनका जो स्पिरिचुअल कंडक्ट है यानी बिहेवियर है, उनका जो व्यवहार है बाकी लोगों के साथ में, उसको मेंटेन करेंगे। क्लियर है? साथ साथ ले पर्सन और मास्टर के बीच में भी एक जो बिहेवियर होना चाहिए, कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए, उसको भी मेंटेन करेंगे। यानी खलीफा एक तरीके से स्टूडेंट से थोड़ा सा ज़्यादा होके बीच में उसके एडमिनिस्ट्रेटिव अफेयर्स भी शुरू हो जाएंगे। लोग आ रहे हैं मिलने तो बीच में है ना खलीफा है, अच्छा सर ये आए हैं आपसे मिलने, अंदर आने दिया जाए कि नहीं? फिर सर ने कहा हाँ ठीक है, यानी मुर्शिद ने कहा आने दिया जाए, तो फिर वो मिलेंगे। फिर वो कहेंगे उतनी दूर पे बैठे, ज़्यादा टच मत करिएगा शेख साहब को या पीर साहब को या मुर्शिद साहब को। तो एक कोड ऑफ कंडक्ट जो मेंटेन करना है, बाकी स्टूडेंट्स को कब क्या कैसे पढ़ना लिखना, उनको गाइड करना, ये हो गया काम खलीफा का। चलो <clears throat> अब ये जो खानकाह बन रही थी अलग अलग सूफी शेखों की, पीरों की, इनको कहा गया सिलसिला। सिलसिला का मतलब चेन। सिलसिला ऑलरेडी आपको बहुत आ, मतलब जाना पहचाना सा वर्ड है, है ना। तो सिलसिला का मतलब ही होता है चेन, ठीक है। नॉर्मली क्या है, जैसे आप भारत देश में जाते हैं ना और वहां यहाँ गुरु परंपरा सुनते हैं, परंपरा ट्रेडिशन, गुरु परंपरा, है ना। वैसे ही उसी परंपरा को हिंदी यहाँ पर एक फारसी भाषा में कहा गया है सिलसिला। क्लियर है? <clears throat> तो दुनिया के अलग अलग हिस्सों में बारहवीं शताब्दी में जब बड़े इस तरीके के सूफी खानकाह बन गए तो वहाँ गुरु और शिष्यों की जो ट्रेडिशन या परंपरा चेन बनी, उसी को सिलसिला कहा जाने लगा। क्लियर है? चेन इसका मतलब होता था कि एक पर्टिकुलर गुरु या मुर्शिद के जो शिष्य हैं उनका अपना एक चेन बन गया। क्लियर है? और ये लोग मानते थे कि बेसिकली चूंकि सूफिज्म भी कहीं ना कहीं प्रॉफिट मोहम्मद से रिलेटेड है, या वो कहते थे कि प्रॉफिट मोहम्मद का भी हार्ट टू हार्ट कनेक्शन था अल्लाह के साथ में, वो तो ये थ्योरी और वो देखे गए बाकी लोगों को समझाने के, और लोग वो उसी में अटक के रह गए, वो हार्ट वाला कनेक्शन तो वो स्थापित ही नहीं कर पाए। तो इसलिए उनका कहना था कि हमारे जो सबसे मेन हमारे सिलसिला के हेड हैं वो हो गए प्रॉफिट मोहम्मद, हमारा सिलसिला वहाँ से चलता है। प्रॉफिट मोहम्मद और उनके बाद बाकी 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 इस तरीके से दूसरे शेख बनते गए और आज भी वो सिलसिला ऐसा चल रहा है। क्लियर है? चलो <clears throat> तो इस तरीके से through the channel that spiritual power and blessings were transmitted, यानी ये जो आध्यात्मिक शक्ति जो ब्लेसिंग्स हैं ये प्रॉफिट मोहम्मद से ट्रांसमिट हो रही हैं अलग अलग शेख के थ्रू। चलिए <clears throat> तो बाकायदा जैसे भारत देश में परंपरा होती है ना, दीक्षा वगैरह की परंपरा, गुरु शिष्य को दीक्षा देगा, फिर वो तमाम पूरा एक है ना उनके प्रति शरणागति या सरेंडरेंस शो करेंगे, वैसा ही कुछ सिंपली यहाँ देखने को मिलेगा। रिचुअल्स होते थे, इनिशिएशन, इनिशिएशन का मतलब ही होता है दीक्षा वगैरह देना, ठीक है। तो बाकायदा इनिशिएशन सेरेमनीज होती थी जिसमें शेख जो है अपने मुरीद को इनिशिएट करता था और अपने लिए हमेशा ईमानदार रहने की एक एलिगेंस की ओथ दिलाता था, ठीक है। उसको एक पैच्ड गारमेंट, एक वही लबादा चोला है ना, पैच जिसमें पैबंद लगे होते थे। पैबंद मतलब समझते हो, एक कपड़ा ऐसा टाइप का, जैसे मान लो ये एक कपड़ा हो गया, ठीक है, ये इस तरीके का एक कपड़ा हो गया, ऐसा पूरा एक कपड़ा पहन लिया और इसमें जगह जगह पर फटा हुआ है, इसलिए इस तरीके से पैबंद लगे होते थे, ठीक है। तो ये जो है वो ये तो ये जो होता था पैच्ड गारमेंट इस तरीके का पहनाया जाता था और उनके बाल बाल मूड दिए जाते थे, यानी साफ कर दिए जाते थे। तो इस तरीके से उनका इनिशिएशन होता था। जब शेख की मृत्यु होती थी तो फिर उसकी जगह पर एक टॉम्ब श्राइन या दरगाह बनाई जाती थी। क्लियर है? मतलब एक तरीके से दरगाह का मतलब है कि कोर्ट है ना, कोर्ट का मतलब वहां पर अभी भी वो एक तरीके से सिंबॉलिकली प्रेजेंट हैं और अगर आप कुछ भी प्रे करते हैं, कुछ भी मांगते हैं, कुछ भी ऐसे इंटेंसली जो स्पिरिचुअल प्रोग्रेस के लिए अपने रिक्वेस्ट करते हैं वो पूरी होगी। क्लियर है? तो वो धीरे धीरे ये टॉम्ब श्राइन्स क्या बन गई, सेंटर ऑफ डिवोशन बन गई। और जैसे भारत देश में बहुत सारे तीर्थ स्थल हैं, वैसे एक तीर्थ स्थल के तौर पर इसको डेवलप किया गया और यहाँ पर लोग तीर्थ यात्रा करने, जिसको उर्दू में या अरबिक में क्या कहा गया, जियारत करने के लिए जाने लगे, यानी उनकी कब्रगाह पे या दरगाह पे जाकर जियारत करते थे। खासकर उनके जो उर्स होता था, उर्स का मतलब होता है कि मैरिज सेरेमनी, या पर्टिकुलरली जो <clears throat> वो समय जब उनका एक तरीके से माना गया कि यूनि यूनियन हो गया अल्लाह के साथ में, है ना, वो दिन पर्टिकुलरली, मतलब कह दो एक तरीके से डेथ एनिवर्सरी। डेथ एनिवर्सरी को वो ऐसा मानते थे कि एक तरीके से सिंबॉलिकली इन्होंने अपनी ये देह या जिस्म को छोड़ के अल्लाह के साथ में अपना यूनियन कर लिया है, एक हो गए हैं वो, ठीक है। तो उस दिन बड़ी एनिवर्सरी मनाई जा रही है। चलो, so this was because people believe that in death saints were united with God. ये पुराना एक कॉन्सेप्ट चला आ रहा था कि संत शरीर छोड़ने के बाद ईश्वर में विलीन हो जाते हैं और वो उनके और ज़्यादा करीब हो जाते हैं, ठीक है। <clears throat> मतलब जब वो यहाँ थे उसके कंपैरिजन में और ज़्यादा क्लोज हो गए, ठीक है। तो इस तरीके से अगर हम इस दौरान उनकी ब्लेसिंग्स लेंगे, है ना, और स्पिरिचुअल और मटेरियल बेनिफिट्स के लिए दुआएं मांगेंगे तो वो हमारी पूरी होंगी। क्लियर है? चलो, और इस तरीके से एक प्रथा निकल के आ गई जिसे शेख या वली कहते थे, कल्ट ऑफ शेख या वली, मतलब कहने का कि उस शेख की एक ट्रेडिशन या परंपरा, वही सिलसिला जैसे, <clears throat> यानी हम उस दरगाह पे जाएंगे, वहां हम जो कुछ मांगेंगे वो पूरा होगा, सब कुछ। चलो, आउटसाइड द खानकाह, खानकाह के अंदर वाली ये कंडीशन है, उसके बाहर कुछ mystics initiated movements based on a radical interpretation of Sufi ideals. तो एक तरफ सूफी का लिबरल, लिबरल इंटरप्रिटेशन हो रहा है और कुछ जगह उसका आ, एक रेडिकल इंटरप्रिटेशन हो रहा है। रेडिकल इंटरप्रिटेशन मतलब many scorned the khanqah and took to mendicancy and absorbed celibacy. देखो, इसमें एक चीज ये मानी गई कि कुछ भी छोड़ना नहीं है आपको, आप एक तरीके से आ, हर एक जगह पर सब धन संपत्ति वैभव और इनके बीच में रह के भी अल्लाह से कनेक्ट हो सकते हो। एक तो ये रास्ता था। दूसरा एक रेडिकल इंटरप्रिटेशन था, कुछ लोगों ने खानकाह नहीं बनाई, वो थे सूफी संत ही, लेकिन उन्होंने अपनी खानकाह नहीं बनाई, अपना कोई एक बड़ा सिस्टम सिलसिला बहुत बड़ा नहीं, सिलसिला भले चलेगा उनका, लेकिन फिर भी उन्होंने एक बहुत प्रॉपर ऑर्गेनाइज बड़ा एक सिस्टम जैसा नहीं बनाया, है ना। तो ऐसे लोगों का ये मानना था कि यार क्या करेंगे एक जगह रह के, जगह जगह घूमते फिरते हैं सन्यासी टाइप में, जगह जगह जाएंगे, लोगों से कुछ कुछ मांगते रहेंगे तो हमारा काम चलता रहेगा, खाने पीने की बस की तो ज़रूरत है। और ये ब्रह्मचर्य या सेलिबेसी अपनाई इन्होंने, ठीक है। यहाँ पर उसके पहले जो खानकाह हैं उनमें कई बार कुछ कुछ ऐसे पीर हैं जो विवाह भी करेंगे और उनके वंशज आज भी चल रहे हैं। जैसे आप चले जाइए अजमेर में, है ना, तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जो दरगाह मानी जाती है वहाँ पर उनके वंशज आज भी पूजा पाठ और सब कुछ जो है जियारत वगैरह, मतलब जो कुछ भी रिचुअलिस्टिक एक्टिविटीज़ हैं वो सब करते हैं। तो कुछ उनके एक फैमिली वाले भी थे और कुछ ऐसे जो पूर्ण सेलिबेसी ब्रह्मचर्य या ब्रह्मचारी या सन्यासी टाइप के लोग थे कि हमारा कोई परिवार नहीं, हम अगला शिष्य बना देंगे, वो शिष्य इस तरीके से फिर अगला, मतलब ऐसा डेमोक्रेटिक सिस्टम टाइप का। इन्होंने सारे रिचुअल्स और ये सब जो भी एसेटिसिज्म्स वाले फॉर्म होते थे, है ना, रिचुअल्स छोड़ के एक्सट्रीम एसेटिसिज्म वाले फॉर्म अपना लिए। रिचुअल्स मतलब जो ऊपर दीक्षा वीक्षा और सब कुछ सेरेमनी चल रही है वो सब कुछ नहीं, उन्होंने कहा कोई मतलब नहीं, pure heart to heart connection, qawwali वाली गाओ, मस्त रहो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो ये एस्टेटिसिज्म के एक्सट्रीम वाले फॉर्म में चले गए और इनको अलग नामों से जाना गया, ठीक है। जैसे ऊपर आप वली और औलिया इन नामों से बुलाए जा रहे हैं, वैसे इनको क्या कहा गया, इनको कहा गया कलंदर्स, मस्त कलंदर या मादरी या मदरीस कह सकते हैं या मलंग।
हैदरी, ये डिफरेंट डिफरेंट नाम है जो इस तरीके के सूफी संतों के लिए इस्तेमाल किए जाते थे, ठीक है, मस्त मलंग। Because of that deliberate defiance of the Sharia, चूंकि ये शरिया को जानबूझकर डिफाइंस करते थे, उसको मानते नहीं थे। उनका कहना था कि क्या थ्योरी में पड़े हुए, कुछ नहीं है, ये शब्द रट के याद करके क्या कर लोगे, अनुभव में आओ, एक्सपीरियंस में आओ। तो ये शरिया से पूरी तरह से बिल्कुल डिफाइंस करते थे, उसको नहीं मानते थे, इसलिए इनको कहा गया बेशरिया या बेशरा भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा, क्लियर है। <clears throat> और ऐसे लोग जो शरिया के कांटेक्ट में थे उनको कहा जाता था बाशरा या बाशरिया, क्लियर है होपफुली। अब देखो वली की बात मैं कर रहा था, वली प्लूरल औलिया, फ्रेंड ऑफ गॉड, यानी ईश्वर का मित्र एक तरीके से, यानी वो सूफी संत जो अल्लाह के बहुत नज़दीक चला गया है और उसके पास जाने से आपके उसमें बरकत आएगी या उसके अंदर करामात या मैजिक दिखाने की पावर आ गई है, उसको वली कहते थे, ठीक है, या उसी को औलिया कहते थे, जैसे आपके दिल्ली में निज़ामुद्दीन औलिया साहब हैं। चलिए अब यहाँ से कुछ कुछ चिश्ती जो कॉन्टिनेंट में अलग अलग सिलसिले हैं उनके बारे में हम बात करते हैं। The Chishtis in the subcontinent. देखो जो सूफी संत भारत में आए हैं बेसिकली, खासकर ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास, तो ये जो सूफी संत है ना, इनमें सबसे प्रसिद्ध सूफी संत जो लोग रहे वो चिश्ती समुदाय के लोग थे, या चिश्ती सिलसिला जो है उसने सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट क्रिएट किया है। आजकल भारत देश में आज भी जो बहुत ज़्यादा कुछ प्रसिद्ध दरगाहें हैं वो चिश्ती समुदाय के ही सूफी संतों की है, है ना, क्योंकि they adapted successfully to the local environment and adopted several features of Indian devotional traditions. क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें, जैसे आप आगे जाके आप कव्वाली के बारे में देखोगे और तमाम, ये सब कहीं ना कहीं भारत में जो भक्ति परंपरा या ट्रेडिशन चल रहा है उसी का एक शैडो देखने को मिलेगा आपको इसमें। और ये वो लोग थे जो ऐसा नहीं था कि इस्लाम के एक रेडिकल वे को मानने वाले लोग थे, है ना। इनमें से वो लोग हैं जो योगा भी कर रहे हैं बैठ के, ठीक है, और पूरी तरीके से भारतीय परंपराओं या डिवोशनल ट्रेडिशंस में अपने आप को ढाल रहे हैं, साथ ही अपने इस्लामिक नेचर को भी मेंटेन किए हुए हैं, ठीक है। चलो तो सबसे पहले देखते हैं चिश्ती खानकाह में जीवन कैसा होता था। देखो अब सबसे पहले तो चिश्ती थोड़ा सा बात आ रही है, जान लो खानकाह तो आपको पता ही चल गया, सेंटर ऑफ सोशल लाइफ होता था, है ना। देखो जो चिश्त या चस्त जो है ये एक शहर का नाम है, it is a name of city. Chishti एक शहर का नाम है, ये हेरात के पास पड़ता है, ईरान, है ना, अफगानिस्तान ईरान बॉर्डर पर, पर्टिकुलरली ईरान की तरफ चले जाओगे आप तो वहाँ पर आपको एक <clears throat> चिश्त नाम का शहर मिलेगा। यहाँ से एक पर्सन आया जिसका नाम था मोइनुद्दीन, मोइनुद्दीन आगे जाके मोइनुद्दीन जो है वो अजमेर में अपना सेंटर बनाए और बहुत बड़े फेमस सूफ़ी संत हो गए और इनके फिर बहुत सारे बड़े प्रसिद्ध सूफ़ी खलीफा या शिष्य होते चले गए जो अपने आप में बाग, बाग मतलब बाद में जाके बड़े सूफ़ी संत बने। इसलिए सूफ़ी सिलसिले के बारे में हम थोड़ा ज़्यादा यहाँ पर स्ट्रेस कर रहे हैं आपकी किताब में। तो <clears throat> we know about Sheikh Nizamuddin hospice. Nizamuddin का जो खानका है वो कहाँ पर है? यमुना नदी के किनारे ग्यासपुर नाम का शहर हुआ करता था उस समय, उस ज़माने में, उस समय। और पुरानी दिल्ली कह दो आप, यानी आज की दिल्ली तो कुछ भी नहीं है, आ, मतलब बहुत बड़ी एक्सपेंडेड हो गई। पहले दिल्ली जो है वो छोटा सा एरिया था, तो उसी दिल्ली शहर में का जो आउटस्कर्ट्स का इलाका था ग्यासपुर, यमुना नदी के किनारे, वहाँ पर इन्होंने अपनी खानकाह बनाई हुई थी। क्लियर है? चलो, तो एक एग्जाम्पल देने की कोशिश की गई है कि वहाँ पर किस तरीके का जीवन हुआ करता था मोइनुद्दीन के एग्जाम्पल से। चलो, तो वहाँ पर एक छोटा सा कमरा होता था, है ना, मतलब छोटे बहुत सारे कमरे होते थे, एक बड़ा कमरा होता था ऐसा। Alright, several big big rooms and a big hall. उस बिग हॉल को कहते थे जमायत खाना, जहां पर ज़्यादातर जो शिष्य होते थे, इनमेट्स होते थे, यानी जितने भी मुरीद होते थे इनके मुर्शिद के, वो सारे लोग रहते थे। इसके साथ साथ जो विजिटर्स आते थे वो भी रहते थे और प्रार्थनाएं यानी कि नमाज अता करते थे। क्लियर है? चलो, the inmates included family members of the Sheikh. Inmates यानी जो साथ में रहने वाले लोग हैं वो उनमें शेख के फैमिली मेंबर्स भी होते थे। ठीक है, चलो, इसके साथ साथ उनके अटेंडेंट्स और उनके शिष्य भी होते थे। शिष्य का मतलब जो बाकायदा डेडिकेट कर चुके हैं उनकी लाइफ को। फैमिली मेंबर्स मतलब जो उनके शादी विवाह के बाद पुत्र वगैरह बन गए या फैमिली और दूसरे मेंबर्स हो गए। अटेंडेंट्स डिसाइपल्स में से ही वो लोग जो उनकी पर्सनल सर्विस में हैं। चलो, Sheikh lived in a small room. Sheikh खुद एक छोटे से कमरे में रहता है। On the roof of the hall where the met visitors, where he met visitors. एक छोटा कमरा है जो ऊपरी मंजिल पर बना हुआ है, वहाँ पर ज़्यादातर शेख रहते हैं और सुबह और शाम को आने वाले लोगों से मिलते हैं। इसके आसपास एक वरांडा बना हुआ, वरांडा आप जानते हैं एक तरीके से एक ऐसा खुला एरिया होता है, ठीक है। <clears throat> वहाँ पर एक बाउंड्री है और उस बाउंड्री से घिरा हुआ इलाका है। मतलब कुल मिला के आप कह दो कि कमरे के सामने एक खुला सा ओपन कोर्टयार्ड है, है ना। उस कोर्टयार्ड में एक तरीके से बाउंड्री की हुई है। उस बाउंड्री वाली वॉल पर माइट भी कभी कभार, कभी कभार क्या अक्सर ऐसा होता रहा होगा कि जब कुछ प्रवचन टाइप का कुछ ऐसा सरमन जो है वो ऑर्गेनाइज होता रहा होगा। चलिए, <clears throat> कई बार fearing on Mongol invasion people from the neighbouring areas flocked into the khanqah to seek refuge. अब सूफी जो खानकाह होती थी पवित्र जगह मानी जाती थी, तो कई बार ऐसी सिचुएशन भी आई जब मंगोलों के आक्रमण के डर या मंगोलों के मारे जाने के डर से लोग आएंगे और यहाँ पर शरण लेंगे। ये देखिए, मेजर टीचर्स ऑफ चिश्ती सिलसिला, चिश्ती सिलसिला के कुछ प्रमुख जो टीचर्स हैं उनके बारे में यहाँ पर बताई गई। तो मोइनुद्दीन से मैंने शुरू किया। Sheikh Moinuddin was the one who started Chishti order, और उसके बाद इनका एक बहुत प्रमुख शिष्य बना ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी।
जो दिल्ली सल्तनत का जो संस्थापक है, पहला गुलाम वंश का संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक और बख्तियार खिलजी, जिसने आगे जाके आपके आ, क्या नाम है इधर नालंदा विश्वविद्यालय में आग वगैरह लगवाई, तो ये शिष्य हैं बख्तियार काकी के, कुतुबुद्दीन और बख्तियार खिलजी दोनों कुतुबुद्दीन बख्तियार के शिष्य थे। फिर फरीद, फरीदुद्दीन गंजे शकर बहुत इंपॉर्टेंट है, आप आगे जाके अभी पढ़ोगे लंगर सिस्टम, जो सिख समुदाय में आप आज के डेट में एक बहुत सिख समुदाय की यूएसपी बना हुआ है, तो लंगर को शुरू करने का क्रेडिट जाता है इस सूफी संत को, फरीद को, बाद में फिर सिखों में इसको अडॉप्ट किया गया। लंगर का सिंपली मतलब ओपन किचन। निज़ामुद्दीन औलिया, निज़ामुद्दीन औलिया दिल्ली का स्टेशन बना हुआ है, निज़ामुद्दीन आप जानते ही हैं, ठीक है। और निज़ामुद्दीन के ही शिष्य हुआ करते थे नसीरुद्दीन, जिन्हें दिल्ली के लोग इतना पसंद करते थे कि इन्होंने नाम दिया चिरागे दिल्ली, यानी दिल्ली के लोगों ने इनको आगे जाके नाम दिया चिरागे दहलवी। एक्चुअली जो नाम था चिरागे दहलवी था। चलो इसके बाद देखो, अब लाइफ की ही बात हम कर रहे हैं कि कैसी वो होती थी, जीवन शैली कैसी होती थी वहाँ पे। तो बहुत सारे लोगों के लिए या ज़रूरतमंद लोगों के लिए एक ओपन किचन बनाया गया था जिसे लंगर कहते थे। और ये लंगर जो होता था ये कैसे चलाया जाता था? रन ऑन फतोह। फतोह का मतलब चैरिटी, अनआस्क्ड चैरिटी। मतलब एक होता है कि बोला जाए कि हम ये इतना बड़ा एक ऑर्गेनाइज कर रहे हैं फीडिंग प्रोग्राम लोगों को के लिए, तो आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रीब्यूट कीजिए। एक ये तरीका होता था। दूसरा होता था कि आप बस खिलाते जाओ, टेंशन मत लो, है ना, आके खुद ही पूछता है अगर तो ठीक है, नहीं तो फिर देखा जाएगा। तो ये सिस्टम मतलब बिल्कुल भी पूछा किसी से नहीं जाएगा कि पैसा ला रहे हो नहीं ला रहे हो, लोग आएंगे खुद ही चैरिटी करते जाएंगे और जो भी उनकी चैरिटी से मिलेगा उससे वो लंगर चलता रहेगा, ठीक है। चलो <clears throat> तो लगभग हर ऑल वॉक्स ऑफ लाइफ, हर फील्ड के लोग, चाहे वो सैनिक हो, चाहे वो गुलाम हो, चाहे गवैया हो, चाहे व्यापारी हो, चाहे कवि हो, चाहे वो राहगीर हो, चाहे वो अमीर हो, चाहे वो गरीब हो, इवन हिंदू योगी हो, कलंदर्स हो, यानी कि इस्लामिक सन्यासी वगैरह हो, कलंदर के बारे में अभी मैंने बताया आपको, they all they came seeking discipleship, है ना। तो वो आते थे और चिश्ती जो उस समय साधु या शेख जो भी उस समय उस खानकाह का हेड है, है ना, जैसे निज़ाम, यहाँ पर बात अभी किसकी हो रही थी, निज़ामुद्दीन की हो रही थी, है ना, तो उनके बारे में कहें तो उनकी आ, उनके शिष्य बनने के लिए वो सब आ, आते थे कि भाई हमें अपना डिसाइपलशिप यानी शिष्यत्व ग्रहण करवा दीजिए, मतलब हम आपको गुरु के तौर पर ग्रहण कर रहे हैं। एमुलेट्स, ताबीज़ें, कि भाई उनको अलग अलग समस्याएं हैं तो एमुलेट्स, तावीज़, है ना, तावीज़ दे देते थे कई बार, हो गई ये लो ये हमने बांध के दिया, जाओ बरकत होगी, इस तरीके से। क्लियर है? चलो <clears throat> And intercession of the Sheikh in various matter, साथ साथ और दूसरे मसलों या मामलों में शेख का एक तरीके से कह दो मशवरा लेने के लिए आते थे, सलाह लेने के लिए आते थे, एडवाइजर्स लेने के लिए आते थे। चलो दूसरे visitors, other visitors included poets such as Amir Hasan Sijzi, Amir Khusro, historian Ziauddin Barani, ऐसे बड़े-बड़े स्कॉलर्स जो है ये लोग आते थे और इन्होंने शेख के बारे में लिखा भी है। जैसे आप देखेंगे निज़ामुद्दीन <clears throat> जो है आपके, इनके शिष्य थे अमीर खुसरो, जिन्हें अलाउद्दीन खिलजी ने पैरट ऑफ इंडिया, तूती हिंद का खिताब दिया हुआ था। तो ऐसे बड़े-बड़े राइटर्स, बड़े-बड़े स्कॉलर्स, बड़े-बड़े पोएट्स भी आते थे। ना सिर्फ शिष्यत्व ग्रहण करते थे बल्कि इन्होंने शेख के बारे में लिखा भी हुआ है। क्लियर है, जो शेख प्रैक्टिसेस करता था, है ना, वो सब कुछ कि कैसे उनको लोग आते हैं, उनके सामने झुकते हैं, कैसे सजदा करते हैं, ठीक है, ये सारी चीज़ें। वो लोग जो शिष्य बनना चाहते हैं वो लोग किस तरीके से अपने सर शेविंग करवाते थे, सर मुड़वाते थे, कैसे यौगिक एक्सरसाइजेस होती थी, है ना, यानी यहाँ पर योगासन और ये सब कुछ भी होता था। तो आज ही 21 जून को योगा डे नहीं सेलिब्रेट हुआ है, बहुत पहले 12वीं 13वीं शताब्दी में सूफी संत बाकायदा योगासन वगैरह, सूर्य नमस्कार सब करवाया करते थे दिल्ली में। चिन, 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 मतलब इसको ऐसा आप समझ लो, चिंता मत करो कि कोई बहुत आज की मॉडर्न टेक्निक है ना। चलो <clears throat> तो इस तरीके से इन्होंने लोकल ट्रेडिशंस को एसिमिलेट करने की कोशिश की। Nizamuddin appointed several spiritual successor and deputed them to set up hospices. Nizamuddin ने आगे जाके एक्सपेंशन किया और बहुत सारे अपने शिष्यों को कहा कि अलग-अलग जगहों पर, यानी भारत के सब कॉन्टिनेंट के अलग-अलग हिस्सों पर जाकर आप जाएँ और खानकाह बनाएँ, ठीक है। और इस तरीके से यही कारण है कि हम इस पर्टिकुलर चिश्ती समुदाय की शिक्षाओं को या चिश्ती समुदाय को ज़्यादा देख रहे हैं, क्योंकि उनकी जो प्रैक्टिसेस हैं, उनके ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो इस तरीके से करके धीरे-धीरे बढ़ते चले गए, रैपिडली स्प्रेड हुए। क्लियर है। और उनकी श्राइन्स बढ़ती चली गई और आज के डेट में उनके बहुत सारे जो, अ, एंसेस्टर्स हैं उनके नाम, जैसे मैं, अ, तीन चार के अभी नाम जो लिखे थे वो आपने देख ही लिया। चलो इसके बाद जियारत और कव्वाली। तो जिन दरगाहों की बात की जा रही है, जिन पर्टिकुलर प्लेसेस की बात की जा रही है जहां पर औलिया, वली या शेख रहते थे, मतलब शेख थे उसके बाद वो वली या औलिया बन गए, या कह दो कि अल्लाह में जाके मिल गए, यूनियन हो गया, तो उन जगहों पर जियारत होती थी, उनकी टॉम्स या मज़ारें बनी हुई थी सूफी संतों की। क्लियर है। और दुनिया भर के मुस्लिम वर्ल्ड के लोग वहाँ पर आते थे। क्लियर है। और वहाँ पर क्यों आते थे? Seeking the Sufis spiritual grace, यानी उनका आध्यात्मिक आशीर्वाद मिलेगा, उससे बरकत मिलेगी हमें बेसिकली। क्लियर है, यानी ग्रोथ होगी हमारी कहीं ना कहीं। More than 7 centuries, people of various creeds, classes and social background have expressed their devotion at the dargah. मतलब 7 सेंचुरी समझ रहे हो, तो जब से, अ, इस्लाम आया तब से लेकर बात हो रही है, 14 सेंचुरी के आसपास की बात है ये, है ना। तो लगभग सात शताब्दियों तक लोग आते रहे और आज भी आ रहे हैं। आज भी आप देखेंगे अजमेर है वहाँ पर, है ना, मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है, तो वहाँ पर लोग जाते हैं चादर चढ़ाने। हमारे देश के बड़े बड़े पॉलिटिकल लीडर्स जाते हैं वहाँ पर, है ना, जिनको क्या कहा गया है, मोइनुद्दीन को गरीब नवाज भी कहा गया है, कंफर्टर ऑफ द पुअर, यानी गरीब लोगों को, ज़रूरतमंद लोगों को आराम देने वाला या उनकी बातों को सुनने वाला। ठीक है, चलो। <clears throat> फिर earliest textual references to Khwaja Moinuddin Dargah date to the fourteen century. Fourteen century के रेफरेंसेस हैं हमारे पास कुछ, जहां पर क्या होता था कि बहुत सारी ऐसी कुछ स्पिरिचुअल जो प्रैक्टिसेस होती थी, या कह दो कि उनकी जो ग्रेटनेस थी उनके सक्सेसर्स की या उनकी उसकी ब्लेसिंग्स को प्राप्त करने के लिए बहुत सारे विजिटर्स जाते थे। उनमें एक खास जो है जिस व्यक्ति का नाम मिलता है किताबों में या रेफरेंसेस में, वो मिलता है मोहम्मद बिन तुगलक का। तो फोर्टीन सेंचुरी में मोहम्मद बिन तुगलक और इसके बाद के कुछ ऐसे पैट्रोनेज या रॉयल विजिटर्स गए जिन्होंने यहाँ पर बहुत सारे कॉन्ट्रीब्यूशंस किए, फंडिंग से लेके तमाम, और इसको और बहुत ज़्यादा फेमस बनाया है, कह दो, है ना, अकबर और तमाम इसके बाद बाकी सारे लोग जो है सुल्तान या बादशाह जाएंगे, और उसकी वजह से दरगाहें और प्रसिद्ध होती चली गई। ठीक है, देखो पहले वो गया, उसके बाद जब मोहम्मद बिन तुगलक यानी तुगलक डायनेस्टी ख़त्म हो गई, तो तुगलक डायनेस्टी के बाद गयासुद्दीन खिलजी जो है मालवा का सुल्तान, वो गया यहाँ पर। ठीक है, और ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट था इस एरिया को डेवलप करना, फंडिंग तो की ही जाती थी ताकि दरगाह का एरिया जो है वो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एकोमोडेट कर सके, वहाँ लंगर हो सके, वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा एक उसका नाम हो सके। साथ साथ एक और थी कि अजमेर एक एक ऐसे प्लेस पर लोकेटेड था जो एक इम्पॉर्टेंट ट्रेड रूट का भी हिस्सा हुआ करता था दिल्ली और गुजरात के बीच में। तो उस ट्रेड रूट में जब लोग आ रहे हैं तो वो भी डोनेट कर रहे हैं, साथ साथ वो ट्रेड रूट भी और ज़्यादा क्या हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है। तो एक तरीके से इकोनॉमिक पर्पस से, दूसरा स्पिरिचुअल या रिलीजियस पर्पस से भी उसकी ग्रोथ होती जा रही थी। तो <clears throat> ज़्यादा से ज़्यादा लोग आते थे। भाई भीड़ जिस रास्ते में ज़्यादा रहेगी, ऑब्वियस सी बात है उस रास्ते के लोग ऐसी स्पिरिचुअल प्लेसेस पर होता है किसी की अलग अलग डिज़ायर्स हैं, और आपने कहीं भी सुन लिया कि पॉइंट ए पर एक ऐसा मंदिर है, आज का आज भी जब 21वीं शताब्दी में ऐसी एक आ, आ, अंधी दौड़ है कि कहीं भी अगर सुन लो कि वहाँ पर जाने से आंखों की ज्योति बढ़ जाती है या वहाँ पर जाने से तुम्हारे जॉइंट के पेन ठीक हो जाते हैं, तो देखो कि इतनी भीड़ लग जाएगी वहाँ पे कि मतलब हद से ज़्यादा। हो सकता है पाँच हज़ार लोग जाते हैं और वहाँ पर एक हज़ार लोग ही ठीक होते हों, लेकिन चार हज़ार और फिर और ऐड होते चले जाएंगे। वो चार हज़ार भले जा रहे हो ऐसे, उनको कुछ खास फ़ायदा ना होता हो, पर कुछ जगह इम्पैक्टफुल वाली भी हैं, कुछ जगह होती भी हैं चीज़ें, उनकी अपनी एक स्पिरिचुअल पोटेंसी है, पावर है। तो ऐसी भारत देश में तमाम रहस्यमय जगहें बहुत सारी हैं। तो ये सब सुनते थे ट्रेड रूट में आने जाने वाले लोग, और ये सब वहाँ जाते आते थे। By the sixteen century the shrine had become very popular. सोलहवीं शताब्दी के आसपास श्राइन और बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गई, और इसी किंवदंती को यानी उसकी पॉपुलैरिटी को, वहाँ पर बरकत है, वहाँ पर मांगी हुई मुरादें पूरी होती हैं, इन सबको सुनकर अकबर वहाँ जाएगा। अकबर इंस्पायर हुआ वहाँ पर जाने के लिए, टॉम पर विजिट करेगा और अकबर चौदह बार उसको विजिट करेगा, फोर्टीन टाइम्स, और इनफैक्ट कई बार तो साल में दो से तीन बार वो भी जाएगा, ताकि उसकी जो भी वो नई नए युद्ध अभियान कर रहा है, वॉर कैंपेन्स पे जा रहा है, कॉन्क्वेस्ट पे जा रहा है, है ना, वो पूरी हो सके। वहाँ पर ब्लेसिंग्स मांगने जाएगा कि भाई मैं अब इस पर्टिकुलर जगह पर इन्वेड करने जा रहा हूँ, आप मुझे ब्लेसिंग्स दो कि वो पूरी हों। क्लियर है? इनफैक्ट ऐसा कहा गया कि उसका जो पुत्र है सलीम, उसकी भी जो उसने दुआ मांगी थी, मुराद मांगी थी, एक इच्छा व्यक्त की थी, वो इसी दरगाह पर व्यक्त की थी और उसकी वो इच्छा पूरी भी हुई। और बाद में पंद्रह सौ अस्सी तक वो इस परंपरा यानी ट्रेडिशन को जारी रखेगा। यानी Akbar used to visit this shrine of Moinuddin Chishti till fifteen hundred eighty, और हर विजिट पर वो कुछ ना कुछ बड़े गिफ्ट्स देता था, जो कि उसके डॉक्यूमेंट में यानी अकबरनामा वगैरह जो है, इंपीरियल डॉक्यूमेंट्स, रॉयल डॉक्यूमेंट्स, उसमें रिकॉर्ड किया गया है। फिफ्टीन हंड्रेड सिक्सटी एट में जब वो गया था एक बार, तो उसने एक बहुत बड़ा बर्तन, कॉल्ड्रन, देग का मतलब, देग का मतलब होता है बहुत बड़ा कुकिंग पॉट, ठीक है, एक बहुत बड़ा ह्यूज कुकिंग पॉट दिया था जिसमें खाना बन सके, जो वहां पर पिलग्रिम में लोग आते हैं, तीर्थ यात्रा पर आते हैं। क्लियर। इसके अलावा उसने दरगाह के कंपाउंड में एक मस्जिद भी आगे जाके बनवाई थी। क्लियर है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि कैसे बड़े पैमाने पर इसका एक माउथ पब्लिसिटी भी होता जा रहा है और ग्रोथ भी होता चला जा रहा है। चलो <clears throat> साथ साथ इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज और जान लो, जब जियारत होती है यानी कि जब तीर्थ यात्रा पे जाते हैं तो भजन कीर्तन तो होता ही है, तो वहां पर एक बड़े लेवल पर म्यूजिशियंस बैठते थे, असेंबल होते थे, और वो लोग कव्वाली यानी म्यूजिकल सिंगिंग्स करते थे। आ, कव्वाली बेसिकली अरबी भाषा का शब्द है। अरबी भाषा में एक शब्द है कॉल, कॉल से ही कॉल से ही आता है कव्वाली, जिसका मतलब होता है ग्लोरिफिकेशन करना, ग्लोरिफिकेशन करना, प्रशंसा करना, बड़ाई करना। तो सिंपली मतलब कि कव्वाल वो लोग होते थे जो डिवाइन एक्सटेसी यानी एक एक रूमानी तरीके का, एक डिवाइन तरीके का एक आपके अंदर एक्सटेसी या आनंद जगाते थे अपनी कविताओं या अपने गज़ल या अपने भजन वगैरह के द्वारा। ठीक है, तो इनको कुछ और नहीं करना होता था, इनका काम होता था कि अल्लाह का बार बार नाम लेना, जिक्र करना। जिक्र का मतलब डिवाइन नामों को बार बार रिसाइट करना। बार बार जब रिसाइट करोगे तो उससे क्या होता था, उससे उनकी प्रेजेंस फील होती थी और उसकी प्रेजेंस को ही क्या कहा जाता था कि समा बंध गया एक तरीके का। क्लियर है? और एक मिस्टिक एक्सपीरियंस होता था जो लोग उस समा में बैठे होते थे। ठीक है, तो इस तरीके से समा was integral to the Chishtis. Chishti समुदाय के लिए आगे जाके कव्वाली और ये समा बांधना और ये मिस्टिक एक्सपीरियंस उसका एक इंटीग्रल पार्ट हो गया। यानी आप अगर मज़ार जा रहे हैं तो वहाँ जाते ही आपको कव्वाली सुनने को मिलेगी और कव्वाली सुनने के साथ ही आपको एक मिस्टिक एक्सपीरियंस होगा। तो ये सब पूरा डिवोशनल ट्रेडिशंस जो है क्या है, somewhere exemplified interaction with indigenous devotional tradition. तो ये एक एग्जाम्पल है भारत में पहले से जो पुरानी इस तरीके की कुछ भक्ति परंपराएं चल रही हैं उनके साथ में एक इंटरेक्शन को शो करता है। ये भारत में पहले से चल रहा है। चलो अब हम थोड़ा भाषा में भी चिश्तियों के इम्पैक्ट को देख लेते हैं या इस्लामिक इम्पैक्ट को या सूफी इम्पैक्ट को देख लेते हैं। क्लियर है? चलो, it was not just in Sama that the Chishtis adopted local languages. Sama यानी उस ऑडिशन के दौरान या उस कव्वाली के मिस्टिक एक्सपीरियंसेस के दौरान ही भाषा जो प्रयोग की जाती थी वो ऐसी भाषा प्रयोग की जाती थी जो प्योर अरबी या प्योर फारसी ना हो, क्योंकि उससे सामान्य लोग समझ नहीं पाएंगे। The normal people will not be able to comprehend that you know foreign language. So they use to sing in a language which was easily comprehend और comprehensible to the local people. तो ये लोग सामान्य भाषा में गाते थे, उस भाषा को हिंदवी कहा गया। अभी हिंदवी क्या है? हिंदवी भाषा है बेसिकली हिंदी, आगे जाके डेवलप हो गई, हिंदी हो गई, इसमें थोड़ा सा अरबी मिला दो, ठीक है, अरबी उर्दू मिला दो, इसमें थोड़ी सी फारसी मिला दो, ठीक है, तो इन सब से तुर्की भी थोड़ा सा मिला दो, थोड़ा सा तुर्की भी मिला दो, तो इन सब से एक भाषा बन के आती जिसे हिंदवी कहा गया, हिंदवी कहा गया, ठीक है। तो हिंदवी भाषा का ज़्यादातर प्रयोग किया गया। <clears throat> कुछ बाकी सूफी संत जैसे बाबा फरीद, इन्होंने बहुत सारे स्थानीय भाषाओं में हिंदवी के साथ साथ हिंदी और दूसरी भाषाओं में, उर्दू वगैरह में कुछ ऐसे आ, कह दो वर्सेस श्लोक, या कह दो जैसे मैंने अभी आपको फरीद की एक कुछ लाइनें सुनाई थोड़ी देर पहले, वो फरीद की ही थी, है ना। तो इन्होंने ये सेइंग्स कह दो या कुछ स्पिरिचुअल ऐसे फिलोसॉफिकल कुछ ऐसे श्लोक कह दो गठित किए, जिनको बाद में गुरु ग्रंथ साहिब वगैरह में इंक्लूड किया गया। कुछ कुछ दूसरे yet others compose long poems, ठीक है, तो कुछ कुछ छोटी जैसे गजल्स वगैरह, और कुछ बड़ी पोएम जिन्हें मसनवी कहा जाता था, ठीक है, to express ideas of divine love using human love as an allegory. Masnavi में क्या होता था? Masnavi was a kind of एलेगरी मीन्स जहां पर कंपैरिजन किया जाएगा, ठीक है। कंपैरिजन किसका होगा? कंपैरिजन होगा दो इंडिविजुअल्स के बीच में। पर्सन ए है, पर्सन बी है, और पर्सन ए और बी के बीच में लविंग एक्सचेंज को दिखाने की कोशिश की जाएगी उस कविता में। बोला यह जाएगा कि एक प्रीतम है, एक प्रियतमा है, एक मेल और एक फीमेल है, इस तरीके से। And they are having some loving exchange और kind of loving discussion between them. But ये है कैसा? ये है एक्चुअल में डिवाइन लव, यानी कि बेसिकली आप ऐसा कह सकते हो कि ए इज अ सोल और B is a super soul, B is a super soul. जैसे अमीर खुसरो का यहाँ पे एग्जाम्पल दिया हुआ है, ठीक है। अमीर खुसरो, खुसरो क्या कहा गया है? Amir Khusro and the Kaul. Kaul ये वही कव्वाली की बात की जा रही है, है ना। <clears throat> तो अमीर खुसरो की ऐसी बहुत सारी, अ, कविताएं हैं जो इस तरीके के मसनवी के एग्जाम्पल हैं। जैसे एक जिहाल मिस्किन मकुन तगाफुल दुराए नैना बनाए बतियां, ठीक है। तो ये कविता आप लोगों ने सुनी होगी, इसका एक डिस्टॉर्टेड वर्जन या कह दो इसका एक बॉलीवुड वर्जन भी अवेलेबल है, जो उतना अच्छा तो नहीं है, मतलब उसने इस रस को या इसकी मसनवी की जो एक्चुअल पोटेंसी थी उसको बहुत ही जेनेरिक फॉर्म में, बहुत ही लोकल फॉर्म में उस बॉलीवुड सॉन्ग में वो किया हुआ है। लेकिन अगर आप इसको, इस मसनवी को एक्चुअल में सुनोगे, जिहाल मिस्किन मकुन तगाफुल को, तो आपको समझ में आएगा कि what kind of this you know loving exchange is happening between the soul and super soul और एन इंडिविजुअल, एक संत और, आ, परमात्मा या भगवान के बीच में। ऑल राइट, सो ये मसनवीज के एग्जाम्पल ऐसे बहुत सारे हैं। <clears throat> प्रेम आख्यान ये किसका है? पद्मावत, कंपोज बाय मलिक मोहम्मद जायसी, ठीक है। तो ये सब अलग-अलग एग्जाम्पल्स हैं जो क्षेत्रीय भाषाओं में लिखे गए और इनमें भी कहीं ना कहीं जो लव स्टोरीज हैं वो रिवॉल्व हो रही हैं दो लविंग एक्सचेंज के बीच में, बट वो भी हैं मनस, अ, मसनवीज के एग्जाम्पल, ठीक है। पद्मिनी और रत्नसेन की जो कहानी है जो मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखी है, जिसे पद्मावत कहते हैं, ये तो बहुत प्रसिद्ध है, आपकी ये पिक्चर भी बन चुकी है पद्मावती बॉलीवुड की, इसी के ऊपर, जिसमें कुछ अलग ही अजीब सजीब सब दिखाया गया है। बहुत कुछ कहानी सही भी है और कुछ कुछ कहानी अपने ही हिसाब से चल रही है। चलो, their trials were symbolic of the soul's journey to the divine. देखो जो मैंने पहले ही बता दिया, कुल मिला के इनका जो पर्पस होता था सिंपली वही होता था कि एक्चुअल में, अ, अ, जो एलेगोरी है वो दिखा भले रही है दो इंडिविजुअल्स को, बट इसमें जो प्रेम है वो डिवाइन प्रेम को दिखाने की कोशिश की गई है। <clears throat> और इस तरीके के पोएटिक कॉम्पोजिशंस को अक्सर, अ, समा के दौरान खानकाह में गाया जाता था, लोगों को सुनाने की कोशिश की जाती थी। चलो, A different genre of Sufi poetry was composed in and around the town of Bijapur, Karnataka. यानी अलग-अलग समय पर उत्तर भारत के साथ-साथ दक्षिण भारत में भी हम देखते हैं कि दक्षिणी यानी साउथ की लैंग्वेज में, जो कि उर्दू का ही एक वेरिएंट है साउथ की तरफ, उस लैंग्वेज में भी वहां पर बीजापुर और कर्नाटक में इसी तरीके के मसनवीज को कंपोज किया गया। और ये सब कुछ एट्रीब्यूटेड है किनको? वो उस समय के जो सूफी संत थे उनको। क्लियर है? चलो <clears throat> यानी ये इतनी कॉमन बन गई थी कि उस जमाने में जो वहां पर जो सामान्य महिलाएं होती थी वो अपने घर के काम करते हुए, जैसे ग्राइंडिंग, अनाज वगैरह ग्राइंड कर रही हैं या स्पिनिंग बुन वगैरह रही, उस दौरान भी इन कविताओं को वो गुनगुनाती रहती थी। ठीक है, इतनी पॉपुलर हो गई थी। Other compositions were in the form of Lurinama और ललाबी, यानी लोरियां। तो कुछ कुछ ऐसी छोटी छोटी पोएम्स जो लोरियों के तौर पर जो हैं बेसिकली इन्हीं सूफी संतों या चिश्ती समुदाय के किसी न किसी सूफी संत के डिसाइपल के द्वारा रचित की की गई। शादी नामा और वेडिंग सॉन्ग्स। सो ये इम्पैक्ट है चिश्ती का। This is the important lesson that you have to derive. ये आपको डिराइव करना है कि कैसे सूफियों का गहरा इम्पैक्ट पड़ा हमारे लैंग्वेज में। It is likely that the Sufis of this region were inspired by the pre existing Bhakti tradition. ये मैंने पहले ही आपको एस्टैब्लिश कर दिया, पहले ही बता दिया कि देखने में क्या लगता है। देखने में हमें लगता है कि ये जो कुछ भी हो रहा है ये कहीं ना कहीं भारत के पहले से स्थापित भक्ति परंपरा से सूफी संत बहुत कुछ इंस्पायर हैं, और हर एक वो परंपरा भक्ति की जो स्थापित है उसी की एक पैरेलल सूफी परंपरा उन्होंने बनाने की कोशिश की, जिसमें भाषा थोड़ी सी उन्होंने अरबी, फारसी, हिंदी के शब्द मिला के इन सबको ले लिया। क्लियर है? चलो <clears throat> तो जैसे लिंगायतों वगैरह के वचनास जो आप पढ़ चुके हैं अभी ऊपर थोड़ी देर पहले, है ना, मराठी वगैरह में अभंग जो पंढरपुर में, पंढरपुर के जो देवता हैं विट्ठल भगवान, ठीक है, इनको डेडिकेट किए गए हैं। तो ये सब कुछ पहले से थे और इन्हीं के पैरेलल आगे जाके ऐसे ही कुछ आ, सूफी संतों के जो आ, कह दो कि उनके लोकल लैंग्वेजेस में कुछ ऐसी पोएम्स बनी, तो वो इसके आ, एक तरीके से सिमिलर ही जान पड़ती हैं। चलो, तो इस तरीके से ये एक तरीका था, मतलब it was just a way to penetrate into the grass root level. ये क्या है? It is through the medium that Islam gradually gained a place in village of the Deccan. दक्षिण, भाई अगर आपको इस्लाम या कोई नई चीज़ को बताना है, मतलब इस्लाम को थोड़ा साइड में रख दें, कोई किसी, किसी भी नई चीज़ को अजनबी को बताना है, तो अगर आप उसकी भाषा, उसके कस्टम, उसके ट्रेडिशंस में बताओगे तो वो ज़्यादा कनेक्ट करेगी। तो ये एक तरीका भी था जिसके थ्रू इस्लाम दक्षिण भारत के गहराइयों में पहुंचेगा। चलिए, सूफीज एंड द स्टेट, अब हम देख लेते हैं। ये बहुत ज़रूरी है कि सूफी संतों का राज्यों के साथ या जो सुल्तान वगैरह थे उनके साथ में क्या रिलेशन था। देखो, <clears throat> मुख्य चिश्ती ट्रेडिशन हो या कोई भी ट्रेडिशन हो, उसका सबसे इंपॉर्टेंट फीचर क्या है? ऑस्टेरिटी। भाई ये लोग तो तपस्या वगैरह करने वाले लोग थे जिनको वर्ल्डली पावर से कोई मतलब नहीं था। इस दुनिया की जो सुल्तानों की, बादशाहों की जो ताकत है उससे कोई बहुत ज़्यादा मतलब नहीं था। लेकिन फिर भी by no means a situation of absolute isolation from political power, ठीक है। <clears throat> लेकिन उसके बावजूद भी इसका मतलब ये नहीं था कि जो उस ज़माने के पॉलिटिकल इंसिडेंट्स हो रहे थे हो रहे थे उनसे ये पूरी तरह अलूफ रहें, उनसे पूरी तरीके से आ, मतलब अनजान रहें, ऐसा भी नहीं था। कहीं ना कहीं वो चीज़ें इम्पैक्ट करती थी। So the Sufis accepted unsolicited grants and donations. भाई अगर पूरी तरीके से पॉलिटिकल हैपनिंग से अलूफ रहोगे तो आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके लिए उस सुल्तान या बादशाह के ऊपर डिपेंडेंट होना है या उसकी मदद चाहिए तो फिर नहीं मिलेगी। क्लियर है? तो बहुत सारे सूफी संत थे जो इन ग्रांट्स को या डोनेशंस को एक्सेप्ट करते थे, जो बड़े राजघरानों या बादशाह या खुद सुल्तान होते थे। ठीक है? तो सुल्तान टर्न अप चैरिटेबल ट्रस्ट, औकफ जिन्हें हम कहते थे, या एंडाउमेंट्स खानकाह के लिए अपने पूरा खोल के रखते थे खजाने कुल मिला के, सीधी भाषा में कहा जाए तो। इनफैक्ट इन सूफी संतों को टैक्स फ्री ज़मीन जिसे इनाम कहा जाता था वो भी दिया जाता था। क्लियर है? टैक्स फ्री लैंड को ही इनाम, इनाम का मतलब जिस पर कर ना लगे, जिस पर किसी भी तरीके का टैक्स ना लगे, वो कहलाता है इनाम। ठीक है, चलो। <clears throat> तो Chishti accepted donation in cash and kind. Cash and kind मतलब समझते हो, नकदी को भी नगद में दिनारें दे दी, सोने के सिक्के चांदी के सिक्के दे दिए, या फिर काइंड का मतलब ज़मीनें वगैरह दे दी, इन दोनों में एक्सेप्ट कर लेते थे। क्लियर है? तो उनका ये था कि भाई ज़्यादा पैसे एक्सेप्ट ना करके या इकट्ठा एक जगह ना करके आप समय समय पर देते रहो, हम उसको खर्च करते रहेंगे। क्लियर है? <clears throat> चलो, so rather than accumulated donations they prefer to use these fully on immediate requirement. ठीक है कि भाई इकट्ठा ना दो हमको कि भाई हमको खजाना तो भरना नहीं है अपना, तो ऐसा मत दो कि हमारे यहाँ पैरेलली तुम्हारे जैसी एक ट्रेजरी बन जाए, समय समय पर जब ज़रूरत महसूस होगी तब देते रहना, हमारा काम चलता रहेगा। तो इस तरीके का प्रचलन वहाँ पे था। ज़रूरत पड़ने पर कभी कैश और कभी काइंड में, तो काइंड में जैसे ज़मीन हो गई, कपड़े हो गए, खाना हो गया, या रहने की जगहें हो गई, या इसके अलावा कव्वाली या समा बनाने के लिए ज़रूरी जगहें या रिसोर्सेस अवेलेबल कराना हो गया, म्यूजिशियंस को अरेंज करना हो गया, तो ये सब कुछ उस समय करते थे। All this enhance the moral authority of the Sheikh. अब इससे क्या होता था, इससे एक तरीके से शेख की मोरल अथॉरिटी, मोरल अथॉरिटी का मतलब इम्पैक्ट बढ़ता था शेख का। कहीं ना कहीं शेख की जो नज़र होती थी, या मैं कहूँ शेख का जो रुतबा होता था ऐसा, ठीक है, पब्लिक की नज़र में वो और धीरे धीरे इंप्रूव होता जाता था कि बड़े बड़े सुल्तान भी आते हैं और इनके सामने सर झुकाते हैं। क्लियर है? Further their piety and scholarship and people's belief in their miraculous power made Sufis popular, है ना। और धीरे धीरे अगर उनके कुछ स्पिरिचुअल पोटेंसी ने काम कर दिया, किसी की समस्या सुलझा दी, किसी का कुछ ऐसा काम बन गया जो बहुत समय से अटका था, तो फिर तो वो ऐसा मानते थे कि भाई इनके अंदर बड़ी मिरेकुलस पावर है, और वो और प्रसिद्ध होते चले जाते थे। क्लियर है? <clears throat> और ऐसे सूफी संतों का तो हर बादशाह राजा सपोर्ट पाना पसंद करता था। क्यों? क्योंकि उससे इनडायरेक्टली सिंपल लॉजिक क्रिएट हो रहा है, जो लॉजिक आपने थोड़ी देर पहले अभी पढ़ा दक्षिण भारत में जब संतों के साथ हो रहा था, यानी हर राजा कहीं ना कहीं अपनी इमेज को इंक्रीज करने के लिए संतों का एक तरीके से कह दो शरण ले रहा है या उनको यूज भी कर रहा है, ऐसा कह दो, जो भी एक म्यूचुअल रिलेशनशिप है। King did not simply need to demonstrate their association with Sufis. ठीक है, राजा को ऐसा नहीं कि जरूरी हो कि भाई वो दिखाए पब्लिक को कि हाँ नहीं हमारा इनके साथ में एक बड़ा एसोसिएशन है। क्लियर है? They also require legitimation from them. वो ना सिर्फ ये दिखाते थे कि नहीं हम आते जाते हैं, बल्कि सूफी संत से कई बार अपनी बड़ाई करवा देते थे, या उनके बगल में बैठ गए तो सूफी संत ने चार छह बातें कह दी कि ये तो बहुत नेक दिल पाक इंसान है, ऐसा इंसान सदियों में कई बार जन्म लेता है। ऐसी जहाँ दो चार बातें कर दी वहाँ पब्लिक की नज़र में वो जो सुल्तान है या बादशाह है वो तो अपने आप है ना, दो चार बदमाशी के काम भी किए होंगे तो लोग भूल जाएंगे। So when the Turk set up the Delhi Sultanate, जैसे ही तुर्कों ने दिल्ली सल्तनत स्थापित की, तो देखो ना जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बात की थी कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, तो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी चिश्ती समुदाय का एक कौन है, सूफी संत है, और ये बख्तियार खिलजी और कुतुबुद्दीन ऐबक दोनों का गुरु है एक तरीके से, दोनों मुरीद थे, कुतुबुद्दीन और बख्तियार जो है वो इस सूफी संत के मुरीद हैं। क्लियर है? लेकिन उसके बावजूद भी आप देखोगे तो कोई बहुत ज़्यादा ऐसा नेगेटिव रिस्पॉन्स देखने को नहीं मिलेगा कुतुबुद्दीन ऐबक वगैरह के प्रति। ठीक है, अब भाई गुरु हैं सूफी संत के, सूफी संत इनके गुरु हैं, तो कहीं ना कहीं वो भी एक हेल्प करेंगे ना। तो जैसे जैसे सूफी संतों ने सल्तनत अपनी बनाई, they resisted the insistence of the ulama and imposing Sharia as a state law. तो उन्होंने ये कोशिश की कि भैया अगर उलेमा लोग ये शरिया और जजिया और ये जो कोर इस्लामिक प्रिंसिपल हैं अगर उसको यहाँ पर इम्पोज कर देंगे तो उससे क्या नुकसान हो जाएगा? उससे नुकसान होगा कि यहाँ की जो ज़्यादा आबादी है, ये आबादी तो क्या है, नॉन मुस्लिम है, तो ऐसे में तो समस्या हो जाएगी, है ना। तो ऐसे कंडीशन में सुल्तान लोग सूफी संतों की तरफ अपनी नज़र दौड़ाते थे और सूफी संत इसको इस मामले में बहुत कुछ हेल्प करते थे। क्यों? Because they derived authority directly from God, है ना। और सूफी संत जो है ये शरिया बेशरा बाशरा वाले हैं, बेशरिया बाशरिया वाले हैं, मतलब सूफी संतों को बहुत ज़्यादा कुरान या शरिया से अपनी लेजिटिमेसी रखने की जरूरत नहीं है, वो गॉड के साथ अपना डायरेक्ट कॉन्टैक्ट एस्टैब्लिश है उनका, डायरेक्ट बात होती है उनकी। तो उनके साथ इस संबंध स्थापित करने का मतलब है सुल्तान को बहुत सारी औपचारिकताओं से बचने का मौका मिल गया। ठीक है, इसके अलावा besides it was believed that the Auliya could intercede with God in order to improve the material and spiritual condition. समझ रहे हो? देखो ये वो ज़माना था, आज भी है इक्कीसवीं शताब्दी में भी, उस ज़माने में किस लेवल का रहा होगा।
तो चाहे कह दो कि सूफियों ने या इन लोगों ने, औलियों लोगों ने भारत के उस समय के अंधविश्वास का एक फ़ायदा उठा लिया हो, या भारत की जो एक धार्मिक परंपरा ट्रेडिशन चल रही हो उसका एक फ़ायदा उठा लिया हो इस्लाम को एक्सपेंड करने के लिए, या ईमानदार रहे, जो भी रहा हो कंडीशन, दोनों तरीके की एविडेंसेस मिलती हैं। क्लियर है? एक इंसिडेंट आता है पृथ्वीराज चौहान और गौरी के बीच में कि गौरी भेजता है एक व्यक्ति को जासूसी के लिए चौहान के यहाँ। उसका एक एक सीरियल आता था बहुत पहले, मैं दिल्ली हूँ, उसमें आप देख सकते हैं चाहे तो। तो जब गौरी ने अपने उस जासूस को भेजा तो किसके नज़र में भेजा था? आ, सूफी संत के वेश में भेजा था, क्योंकि उनको पता था कि संतों का बहुत सम्मान होता है भारत के समाज में, और संत का मतलब है कि उसको किसी भी तरीके से डाउट के एलिमेंट में रखा ही नहीं जाएगा, है ना। तो इसलिए ये चीज़ जो है वो उस नज़र से भी आप देखते रहना, ध्यान रखना। चलो <clears throat> तो इसके अलावा ये एक बहुत बड़ा भरोसा था या बहुत एक तरीके से अंधविश्वास कह दो, यहाँ पर मैं यही शब्द इस्तेमाल करना पसंद करूंगा। लोगों के अंदर बिलीव था कि जो औलिया हैं, वली हैं, इनका चूंकि ईश्वर के साथ में संबंध है, इसलिए भारत में जो समाज है उसकी जो भौतिक और आध्यात्मिक कंडीशन है उसको इम्प्रूव करने या नॉर्मल लोगों की स्पिरिचुअल और मटेरियल कंडीशंस को इम्प्रूव करने में ये वली या औलिया बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। <clears throat> इसलिए ये सब कुछ पढ़ने के बाद आपको समझ में आ रहा होगा कि why kings often wanted their tombs to be in the vicinity of Sufi shrines and auspices. इसलिए बहुत सारे जो बादशाह और सूफी संत, बादशाह और सुल्तान मरते थे, वो कई बार अपनी ये भी इच्छा जागृत करते थे कि भाई हमारी कब्रें जो बनाई जाए वो सूफी संतों के आसपास बनाई जाएं, शायद हमारा भी कुछ संबंध बन जाए ईश्वर के साथ में। और there were instances of conflict between sultan and Sufi, और कई जगह आपको कॉन्फ्लिक्ट भी देखने को मिलेगी। कुछ कुछ ऐसे भी सूफी संत हुए जिनका थोड़ा सा एंटी हो गया सुल्तान के साथ, कुछ कुछ सुल्तान ऐसे हो गए जो बिल्कुल पसंद नहीं कर रहे हैं सूफी संतों को, क्योंकि क्या होता था, to assert their authority both expected the certain ritual be performed such as prostration and kissing of the feet. जैसे सुल्तान के पास जाना है, मतलब सुल्तान के पास अगर आप जाते हैं तो आपको सजदा करना पड़ेगा, पाबोस करना पड़ेगा। पाबोस का मतलब होता है किसिंग द फिट, जाकर पैरों को चूमना। अक्सर आपने सीरियल्स पे देखा होगा कि जैसे ही आप जाते हैं तो ऐसे ऐसे हाथ चूमा जाता है, वैसे ही पैरों को चूमा जाता था। <clears throat> तो ये पाबोस कहलाता था। सजदा मतलब ऐसे झुक के सलाम, ये तो बहुत कॉमन देखा होगा आपने। तो अब सुल्तान जाएगा तो सुल्तान को लगेगा कि ये बैठा हुआ है, इसके पास तो कुछ भी नहीं है, भले लोगों की भीड़ है, मैं तो ताकतवर आदमी हूँ, ये सजदा करे मेरे पास। वली तो या औलिया तो वो फेमस, मतलब वो तो सब कुछ छोड़ा हुआ आदमी है, उसको लगता था कि जब मैंने सब छोड़ दिया तो मुझे क्या का डर है, करो ना करो आओ, मुझे इससे मतलब ही नहीं है, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट भी मैंने छोड़ दी, ठीक है, मतलब रिस्पेक्ट और इंसल्ट भी मेरे लिए कोई मतलब मायने नहीं रखता है। तो ये सब कुछ बहुत इंपॉर्टेंट एक मसला बन जाता था इनके बीच में कई बार। Occasionally Sufi Sheikh was addressed with high sounding titles. कई बार सूफी संत जैसे ये आपने देखा ही अभी कि निज़ामुद्दीन जो है, है ना, औलिया, उनको कहा जाता था सुल्तानुल मसाइख, इसका मतलब होता था सुल्तान अमंग शेख। अब इस तरीके के बड़े-बड़े टाइटल्स अगर आप लगाओगे सुल्तान टाइप के, सुल्तान अल मसाइख, और तो ये एक तरीके से क्या है, सुल्तान की जो, अ, अथॉरिटी है उसको चैलेंज करना हो गया, है ना। तो इनसे कई बार होता था, कई बार रेवेन्यू के मामले में हो जाता था, है ना। अ, गयासुद्दीन तुगलक के साथ ऐसा होगा, जब गयासुद्दीन मोहम्मद बिन तुगलक का जो बाप है गयासुद्दीन तुगलक, है ना, तो यही है शायद मेरे ख्याल से निज़ामुद्दीन औलिया ही थे, है ना, जिनके पास खूब सारा पैसा था। उसके पहले वाला जो खिलजी सुल्तान था उसने दान वान दिया था, फिर जब ये गद्दी पे बैठा तो उसने देखा कि यार तो बहुत सारा खजाना ही खाली है, पता चला कि लाखों की दिनार, अ, दान की गई हैं, है ना। तो फिर उसने कहा कि देखो ऐसा है कि तुरंत सब जितना तुम्हारे पास पैसा वैसा हो तुमको दान देने के लिए नहीं है, हमको यहाँ रेवेन्यू, अ, मैनेज करना पड़ेगा, सरकार चलानी है देश की। तो उनके बीच में ऐसा कुछ कुछ डिस्प्यूट आएगा। वो एक कहावत सुनी होगी आपने, हुजूर दिल्ली दूरस्थ, है ना। वो उसने कहा कि भाई ऐसा है, तब तक हम दिल्ली पहुंच रहे हैं, तब तक तुम पैसा वैसा बोरी वोरी में भर के तैयार करो। निज़ामुद्दीन ने कहा कि भाई आओ तो पहले, दिल्ली बहुत दूर है। और हुआ भी ऐसे, दिल्ली पहुंचने के पहले ही निपट गया वो, ठीक है। <clears throat> तो ये सब कहानियां, चलिए अब यहां से ये सूफिज्म आपका कंप्लीट होता है और now we are moving towards the new devotional paths, dialogues and dissent in northern India. Many poets saints engaged in explicit and implicit dialogue with these new social situations, ideas and institutions. Let us now see how this dialogue found expression. तो अब हमें कहाँ फोकस करना है? On three of the most influential figures of the time. यानी नॉर्दर्न इंडिया में ये जो डिसेंट हो रहा है, डिसेंट क्यों? आप देखोगे कि दो तरीके हैं। एक तरीका जो हम सब की जिंदगी में बड़ा कॉमन है और हम सब लोग करते हैं, क्या? हम सब लोग पूजा पाठ कर रहे हैं, हम सब लोग कुछ न कुछ मोड ऑफ वर्शिप्स को, आ, प्रेफर कर रहे हैं, हम सब लोग बलि दे रहे हैं, सैक्रिफाइसेस कर रहे हैं, यज्ञ हवन कर रहे हैं। लेकिन अगर हम एक्सपीरियंस की बात करें, प्योरिटी ऑफ हार्ट की बात करें, प्योरिटी ऑफ वर्ड्स डीड्स की बात करें, प्योरिटी ऑफ थॉट्स की बात करें, इतना सब कुछ होने के बावजूद भी वो प्योरिटी जो होनी चाहिए, एक्सपीरियंस जो होना चाहिए, सेकुलरिज्म सेकुलरिज्म कॉन्स्टिट्यूशन में लिख दिया, लेकिन सिर्फ लिख जाने से कितना भाईचारा बढ़ गया। तो एक सिद्धांत और एक व्यवहार, एक थ्योरी, एक प्रैक्टिस, इसमें डिसेंट है। तो तीन लोगों के बारे में जिनके बारे में हम पढ़ेंगे, ये वो लोग थे जिन्होंने उस समय की थ्योरीज, उस समय की किताबों की लिखी हुई बातों को चैलेंज किया। क्यों चैलेंज किया? क्योंकि ये चाहते थे कि हर इंसान अनुभव के दौर से गुजरे। इनकी कोई दुश्मनी नहीं थी सिद्धांतों से, ध्यान रखिएगा। आज के डेट में बहुत सारे लोग इनको ही मानने वाले, लड़ जाते हैं, मर जाते हैं और इनफैक्ट कम्युनल वायलेंस हो जाती है। ठीक है, कबीर को मानने वाले लोग ही आलोचना करने लग गए हैं, लेकिन उनके पास खुद के अपने अनुभव नहीं है। तो आइए थोड़ा सा, एक बहुत वैसे भी वीडियो लंबा हो गया है, ये पार्ट तो ऐसा है कि इसके बारे में अलग से तीन चार घंटे का लेक्चर बन सकता है। चलिए, so weaving a divine fabric, Kabir. Kabir एक अरबी भाषा का शब्द है, बेसिकली अरबिक वर्ड से आता है ये कबीर, जिसका मतलब होता है महान, ग्रेट। ठीक है, <clears throat> तो लगभग फोर्टीन फिफ्टीन सेंचुरी के आसपास एक आउटस्टैंडिंग पोएट सेंट का एग्जाम्पल देखने को मिलता है हमें, कवि संत का उदाहरण देखने को मिलता है, who emerge within this context. किसी कॉन्टेक्स्ट में, इसी डिसेंट वाले कॉन्टेक्स्ट में इमर्ज हुए कबीर। तो इतिहासकार जो है, historians have painstakingly tried to reconstruct his life and times. बड़ा दर्द हो रहा है, बड़ा दुख हो रहा है। दुख का मतलब है कि बहुत मशक्कत करनी पड़ रही है इतिहासकारों को कबीर का इतिहास खंगालने, जुटाने और उसको ऑर्गेनाइज करने में। क्यों, अभी समझ में आ जाएगा। ठीक है, <clears throat> कुछ कुछ चीजें पहले यहां हम एक ये पहला पैराग्राफ इनसे रिलेटेड है, इसको कवर कर लें। तो बहुत सारी हमें हेजियोग्राफीज मिलती हैं। हेजियोग्राफीज आपको पता है, अब छोटी छोटी चीजें मैं बार बार रिपीट नहीं करूंगा। हेजियोग्राफी क्या है ये आप सब लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। एंथोलॉजीज, हेजियोग्राफीज, इनके बारे में आपको चैप्टर फोर में भी प्रकाश डाला गया है। ठीक है, आत्मकथाएं वगैरह। तो ऐसी बहुत सारी हेजियोग्राफीज वगैरह मिलती है जिनसे हिस्टोरियंस कोशिश तो करते हैं कि इतिहास कबीर का निकाल लें, लेकिन कबीर को समझ नहीं पाते इतिहासकार, क्योंकि वो सिद्धांत के हिसाब से कबीर को समझने की कोशिश करते हैं और कबीर सिद्धांत के सा में भी नहीं समाने वाले हैं। सिद्धार्थ, सिद्धांत जो है वो उसके तो जस्ट एंटी थे कबीर, है ना। तो आप सिर्फ थ्योरीज या मॉडर्न जो साइंटिफिक मेथड्स हैं उनसे कबीर को या उनके अनुभव को नहीं समझ सकते हैं। चलिए, <clears throat> तो such exercises have proved to be challenging on a number of counts. क्यों? ये जो सिद्धांत के आधार पर या प्रूफ्स या डॉक्यूमेंट्स के बेसिस पर कबीर को समझने की कोशिश की गई, इससे कबीर क्यों मुश्किल हुए? क्योंकि आप देखो उनके फॉलोअर्स में ही डाइवर्सिटीज, बहुत सारे जो श्लोक, वर्स या कविताएं कबीर की हैं, है ना, वो तीन डिस्टिंक्ट ओवरलैपिंग ट्रेडिशंस से हैं। कबीर सबके हैं, ठीक है। तो एक जो कबीर पंथ चला, जो आज के डेट में अभी भी इनका बेसिकली कबीर के चार मुख्य शिष्य थे, जिनको कबीर ने आगे जाके कहा कि भाई जो तुमने मुझसे सीखा वो आगे जाके स्प्रेड करो। चार मुख्य, चतुर्भुज, आ, मुझे नाम भूल गए, चलो कोई बात नहीं है। तो ऐसे चार लोग हैं बेसिकली, जिनमें से एक जो है उन्होंने कबीर पंथ चलाया, और कबीर पंथ का मतलब है वे ऑफ कबीर बेसिकली, जिसमें कबीर को गुरु माना गया और ये जो ऑर्थोडॉक्सनेस है, रिचुअलिस्टिक पोर्शंस है, इन सबको डिनाई किया गया, इनको डिफाई किया गया और इस तरीके से जो कबीर का प्योर अनुभव वाला सिद्धांत था उसकी तरफ चले आए। लेकिन थोड़ी सी समस्या हो गई आगे आगे जाके इनके साथ भी कि ये भी कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ उन चीजों में चले गए जो कबीर नहीं चाहते थे, जैसा बुद्ध के साथ हुआ। देखो ये तीन जिनके बारे में हम पढ़ेंगे ना, कबीर और नानक और मीरा, इन तीनों ने कोई धर्म नहीं चलाया। इनफैक्ट कबीर भी कोई धर्म या पंथ नहीं चलाना चाहते थे। इनफैक्ट उन्होंने चलाया नहीं और इनफैक्ट अपने रहते कोई किताब नहीं लिखी। ये जिन किताबों के बारे में पढ़ रहे हैं, जिन ग्रंथों के बारे में आप पढ़ रहे हैं, जिन रिसोर्सेस रेफरेंसेस के बारे में पढ़ रहे हैं, ये उनके शिष्यों के बनाए हुए हैं। तो जो सेल्फ रियलाइज्ड पर्सन होता है वो तो चाहता है कि ये अनुभव किसी तरह से मैं दूसरे को बता दूं और दूसरे के लिए वो रास्ता क्रिएट कर दूं। किताबों को लिखने में फिर से समय लगेगा, लोग किताब पढ़ेंगे फिर अटक जाएंगे थ्योरीज में। थ्योरी तो एक रास्ता है, अगर अनुभव तक नहीं पहुंचे तो थ्योरी थ्योरी ही रह जाएगी। तो आगे जाके कबीर पंथ में यही समस्या हुई। बनारस के आसपास आपको ये लोग मिलेंगे। बनारस और उत्तर प्रदेश का जो इलाका है यहाँ पर आपको इनफैक्ट मध्य प्रदेश में भी आजकल तो आप देखोगे तो ज्यादातर कबीर पंथी आपको छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश का जो ईस्टर्न पोर्शन है वहां पर ही ज्यादातर मिलेंगे। तो बनारस में जहां पर कबीर थे, बनारस का एक बहुत प्रसिद्ध इलाका है जिसे कबीर चौरा भी कहते हैं, कबीर चौरा, जहां कबीर बैठकर उपदेश दिया करते थे, लोगों को अपनी बातें बताया करते थे, उसे कबीर चौरा कहते हैं। तो ये बनारस में ही है बेसिकली, और उत्तर प्रदेश के बाकी इलाकों का जो है वो ये सब कबीर पंथ कवर करते हैं। कबीर पंथ में जो कबीर हैं ये पूरी तरीके से निर्गुणवादी ही कबीर हैं लगभग लगभग, ठीक है, ये लोग क्लेम करते हैं। दूसरा एक कबीर ग्रंथावली है। कबीर ग्रंथावली को शुरू करने वाले कौन है? दादू पंथ। दादू पंथ एक संत थे जिनका नाम था दादू दयाल। तो दादू दयाल बेसिकली वैष्णव संत हैं, वैष्णव संत हैं। कबीर भी एक तरीके से वैष्णव है, राम को मानते हैं, एक तरीके से का वो राम राम ही करते हैं कबीर हमेशा, पूरे थ्रू आउट लाइफ उन्होंने राम राम किया। अभी मैं पर्सनली थोड़ी सी कबीर के बारे में बात करूंगा, जब नीचे आएगा कबीर का थोड़ा सा जिक्र, तो इसलिए मैंने शुरुआत में अभी वो रेफरेंस ही यहाँ वहां हो जाता, तो अभी सिर्फ जो सोर्सेस हैं उनके बेसिस पर देखते हैं। तो दादू दयाल हैं। दादू दयाल का जो एक आउटलुक है ये कहीं ना कहीं निर्गुण की तरफ कम है। तो ये लोग हो गए कबीर ग्रंथावली, दादू दयाल के लोग क्लेम करते हैं जो राजस्थान के आसपास हैं। इसके अलावा तीसरा आदि ग्रंथ साहिब, सिखिज्म में भी इनको एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल दिया गया है और कबीर सिखों के लिए भी उतने ही पूजनीय है। आदि ग्रंथ साहिब, आदि ग्रंथ साहिब अर्जन देव ने लिखा था। गुरु ग्रंथ साहिब की बात नहीं कर रहा हूं मैं, आदि ग्रंथ साहिब की बात कर रहा हूं। बाद में गुरु ग्रंथ साहिब में भी इंक्लूड होगा जब गुरु गोविंद सिंह इसी को आ, फिर से आ, मतलब इसका एक रिफाइंड वर्जन कह दो या अपग्रेडेड वर्जन कह दो बनाएंगे तो क्लियर है। तो आदि ग्रंथ साहिब में भी कबीर की बातें देखने को मिलती है। तो all these manuscripts compilations were made long after the death of Kabir. ये देखो कबीर ने अपने जिंदगी रहते कभी पोथी लिखी ही नहीं। उन्होंने तो कहा ही कि पोथी पोथी जड़ी पड़ी जगमुआ, है ना, पंडित भया न कोई, तो ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। तो पोथी से यानी किताब से बहुत ज्यादा लेना देना था ही नहीं कबीर का। कबीर तो हर उस नॉर्म को चैलेंज कर देते थे जो उस समय लोगों के दिमाग में बना हुआ था, है ना। कबीर की जो बर्थ और डेथ की कहानी है, इसीलिए ऐसे इंटरेस्टिंग है। तो नाइनटीन सेंचुरी के आसपास बहुत सारी एंथोलॉजीज हैं जो एट्रीब्यूट की गई उनको, बंगाल, गुजरात, महाराष्ट्र में भी फेमस है, यानी पूरे भारत देश के कबीर हैं। कोई ऐसी एक जगह नहीं है जो कह दे कि कबीर हमारे नहीं हैं। Kabir's poem have survived in several languages and dialects. आप चाहे किसी भी डायलेक्ट की बात करें, जैसे हमने गुजराती, महाराष्ट्र और बंगाल इन सब के एरिया की बात की, तो लगभग लगभग हर लैंग्वेज में और हर डायलेक्ट में कबीर की पोएम्स जो है वो आपको देखने को मिल जाएंगी। ज्यादातर जो है वो निर्गुणवादी कबीर को फॉलो करने वाले हैं। निर्गुणवाद या इसी को संत भाषा कहते हैं। संत भाषा का मतलब एक तरीके से संतों की वो भाषा जो बहुत ज्यादा फॉर्म वाले भगवान और रूप वाले भगवान की तरफ नहीं जाती है। कबीर की बातों को भी देखने पर अपेरेंटली ऐसा लगता है कि कबीर निर्गुण संत हैं, लेकिन वो सगुण के बारे में भी बात करते हैं, राम के बारे में भी बात करते हैं। साथ साथ अब मैं थोड़ा सा अगर यहां से पर्सनली भी बात कर लूं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, आगे थोड़ा सा रेफरेंस आ जाएगा, बट वो अब रिलेट किया जा सकता है। तो लगभग फोर्टीन फिफ्टीन सेंचुरी में इतिहासकार ये जो अभी आप देख रहे थे कि बहुत उनको पेन हो रहा है या बहुत उनको मशक्कत करनी पड़ रही है, वो इसलिए कि कबीर के जन्म का समय बहुत ज्यादा डिसाइडेड नहीं है और उससे रिलेटेड जो स्टोरीज आती हैं वो अलग-अलग स्टोरीज आती हैं, क्योंकि उनके शिष्यों ने बहुत सारे रिसोर्सेस लिखे, उन जो हमारे पास एक इंफॉर्मेशन के तौर पर रिसोर्सेस हैं उनमें अलग-अलग कहानियां आती हैं। लेकिन फिर भी एक कहानी ये आती है कि कबीर जो हैं वो बेसिकली मुस्लिम हैं, कुछ लोग ऐसा कह देते हैं। अब कबीर मुस्लिम हैं लेकिन उनकी जो दीक्षा हुई वो हिंदू संत से हुई। तो लगभग फोर्टीन सेंचुरी के आसपास ऐसा कहा जाता है कि कहानियों के हिसाब से या मैं इन रिसोर्सेज के हिसाब से, जो रिसोर्सेज उनके शिष्यों के हैं उस हिसाब से अगर चलूं तो, क्योंकि इतिहासकार बहुत ज्यादा श्योर नहीं है इस बारे में, तो बनारस में एक जगह है जिसका नाम है लहर तारा। लहर तारा तालाब है, पॉन्ड है। इस तालाब के किनारे नीरू और नीमा नाम के जुलाहे, वीवर्स, मुस्लिम दंपति थे, मुस्लिम कपल थे। इनको एक बालक मिला।
और इस बालक का नाम रखा इन्होंने, मैंने कहा अरबी भाषा में ही कबीर, महान। ठीक है, चलो, इसीलिए कबीर भी ताउम्र अपने पेरेंट्स के इसी प्रोफेशन को ही अपनाएंगे। और ना सिर्फ कबीर इस प्रोफेशन को, बल्कि कबीर एक फैमिली लाइफ जीने वाले पर्सन है, गृहस्थ जीवन जीने वाले पर्सन है, उनका अपना विवाह है, ठीक है, उनके जाके आगे कमाल और कमाली नाम के एक पुत्र और पुत्री यानी <clears throat> लड़का लड़की दोनों हुए, तो पूरा एक गृहस्थ जीवन जीने वाले कबीर हैं। ठीक है, कबीर ज्यादातर समय अपने बनारस में ही रह गए। और आपको अचरज होगा, ऐसा कहते हैं ना कि जैसे बनारस या काशी में मृत्यु हुई तो स्वर्ग, तो एक जगह हुआ करती थी पास में ही मगहर। लोग कहते थे कि मगहर में अगर किसी की मृत्यु हुई तो नरक तय है, उसको स्वर्ग नहीं मिलेगा। कबीर ने कहा चलो फिर, और कबीर अपने जीवन के अंतिम दिनों में कहां पहुंच गए? मगहर में पहुंच गए। उन्होंने कहा कि जीवन भर राम राम किया है, देखते हैं नरक मिलेगा तो राम जाने, स्वर्ग मिलेगा तो राम जाने, राम ही है मेरे तो। तो वो अपने जीवन के अंतिम दिनों में कहां चले गए? मगहर। और मगहर में ही कबीर की अंतिम सांसें हुई। तो ऐसे थे कबीर जो कि सेट मान्यताओं या आपके जो दिमाग में कुछ भी ऐसा स्टीरियोटाइप बना हुआ है, कुछ भी इस तरीके का एक आपने जबरदस्ती का कुछ ऐसा बनाया हुआ है और वो चीज आपके स्पिरिचुअल ग्रोथ को बांधे हुए है, उसको कबीर तुरंत चुटकी बजाते ही तोड़ देंगे। क्लियर है? अभी और ऐसी छोटी छोटी कुछ कुछ इंटरेस्टिंग चीजें हम शेयर करते चलेंगे। चलो, तो अब <clears throat> कबीर क्या कहते हैं, उनका जो आ, हाँ यहां से संत भाषा, इसके साथ साथ निर्गुण के साथ साथ कबीर ने जो अपनी बातें कही हैं वो कई बार होते ना सार्केज्म के थ्रू, जिन्हें उलट बासियां कहते हैं। सार्केज्म का मतलब होता है कि जब आपको साधारण भाषा में समझ में ना आए तो नहीं आप सरकैज्म करते हैं कुछ इस तरीके से कि भाई शायद व्यंग कसने से ही कुछ आ जाए। ऐसे ही कबीर की उलट बासियां हैं, अपसाइड अपसाइड डाउन सेइंग, यानी इन्वर्टेड फॉर्म में लिखी गई हैं, उल्टी बातें करते हैं कबीर और आपको समझाने की कोशिश करते हैं। ठीक है, उल्टी बात इसलिए करते हैं क्योंकि उनको पता है कि आसानी से समझ में आने वाला नहीं है। जैसे मोको कहां ढूंढे बंदे मैं तो तेरे पास, खैर ये इतनी उलटबासी नहीं है तो सिंपल सी चीज है। ना मैं देवल ना मैं मस्जिद ना काबे कैलाश में, ना तो कौन क्रियाक्रम में नहीं योग वैराग में। खोजी हुआ तो तुरंत मिले या तुरंत मिली हो पल भर की तलाश में, कहे कबीर सुनो भाई साधु सब सांसन की सांस में। यानी ये सब पूरा जो तुमने बना रखा है, फैला रखा है, इससे कुछ नहीं है। तुम बैठो, शांति से बैठो तो सही, और खोजने एकदम डेडिकेटेड होकर, तो बहुत समय नहीं लगेगा, पल भर में मिल जाऊंगा। उसी तरीके से कबीर एक छोटी सी उलटबासी में कैसे सूक्ष्म से विराट का विस्तार होता है और कैसे विराट फिर से सूक्ष्म जाकर मिल जाता है, इसको बताते हैं। देख देखी जी अचरज होई, यह पद बूझे बिरला कोई। धरती उल्टी आकाशे जाए, चिंटी के मुख हस्ती समाए। बिना पवन सो पर्वत उड़े, जीव जंतु सब वृक्षा चढ़े। बिन जल चकवा करत किलोरा, बैठा पंडित पढ़े कुराना, और बिन देखे का करत बखाना। कहे कबीर यह पद जो जान, सोई संत सदा परवान। नहीं समझ में आएगा। ये सब उलटबासियां ऐसी हैं जिनके लिए अगर एक दो सेकंड या एक दो मिनट या एक दो घंटे दे दिए जाए और वो आसानी से समझ में आ जाए तो फिर कबीर तो बहुत सरल हो जाएंगे सबके लिए। प्रयास करना पड़ता है। <clears throat> इसमें बेसिकली कबीर यही कहने की कोशिश कर रहे हैं कि कैसे वो बहुत जो माइक्रो कॉज है, सूक्ष्म है, उसी ने विस्तार को जन्म दिया है, या विस्तार सूक्ष्म से है और आगे जाके यही विस्तार एक सूक्ष्म ही समा जाता है। चलो एक सरल वाली बता देता हूं, थोड़ी सरल सी है ये, बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी। एक छोटी सी कहानी कहते हैं कि कबीर एक बार निकल रहे थे और वहां से दो तीन फीमेल्स हैं, स्त्रियां हैं, अभी नवयुवतियां कह दो, है ना, नई नई लड़कियां हैं, शादी की उम्र है, उनमें से एक का विवाह जल अभी जस्ट हुआ ही है और उसको उसके हस्बैंड ने एक नथ गिफ्ट की हुई है और आउट ऑफ लव उसका इतना प्रेम उमड़ रहा है अपने पति के प्रति और उस नथ के प्रति ज्यादा, सबसे ज्यादा उस नथ के प्रति, पति के प्रति भले कम हो पर उस नथ के प्रति वो इतना ज्यादा एन्चेंटेड है, विमोहित है कि वो बार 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 ससुराल, पति और नथ की बड़ाई की जा रही थी। कबीर जस्ट बगल से निकल रहे थे अपना भजन करते हुए और कम से कम पचास बातें उस लड़की ने जल्दी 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 में कही और उस उन पचास बातों में से उनचास उनचास बातों में नथ की बड़ाई थी। कबीर से रहा नहीं गया, कबीर को लगा कि बावली होती जा रही है, काश भगवान को याद करती नथ की बजाय तो इसका कल्याण हो गया होता। तो कबीर ने तुरंत थोड़ा सा अपनी गति बढ़ाई और उसके बगल में आके कहा कि नथनी दीनी यार ने तो चिंतन बारंबार, नाक दीन करतार ने उनको दिया बिसार। तो समझ रहे हैं इंपॉर्टेंस, ये कबीर के जैसा अनुभव वाला व्यक्ति ही कह सकता है कि भौतिक चीजों में हम इतने डीपली एनग्रॉस्ड हैं कि हमारे पास जो एक ये बॉडी एक मीडियम है, एक बॉडी जो एक अपॉर्चुनिटी है, इस बॉडी को ही हम भूल जाते हैं, जबकि ये तो ग्रेटेस्ट गिफ्ट है, इससे जुड़े हुए बाकी के गिफ्ट्स हैं। और अगर इस गिफ्ट को ही आप ध्यान देना शुरू करो तो धीरे धीरे आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ पक्की है। तो ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जिनको बताया जा सकता है, बट चलिए तो <clears throat> These hint at the difficulties of the capturing the nature of the ultimate realities. यानी ये सब हिंट करती हैं कि देखो एक तरीके से अल्टीमेट रियलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। और difficulties of capturing the nature of ultimate reality in words means आप सिर्फ शब्दों के जंजाल या थ्योरी में पढ़ के जो वास्तविक सत्य है, परम सत्य है, अल्टीमेट रियलिटी है, उसको नहीं समझ सकते हैं। अल्टीमेट रियलिटी को समझने के लिए आपको थोड़ा आगे जाना पड़ेगा। जैसे the lotus which blooms without flower और the fire raging in the ocean, ये कविताएँ हैं कबीर की। ये लोटस विच ब्लूम्स, ये वो है बागों नजारे, नजा बागों नजारे, आ, पूरी तो मुझे भूल गई, लेकिन इसमें ये कहते हैं कि don't go to the gardens because your body is like a gulzar, a flower, a garden full of flowers. इस तरीके से कि तुम्हारा जो, अ, शरीर है वो अपने आप में ही बगिया है, ठीक है, और इसी में वो आध्यात्मिक कमल खिल रहा है। बैठो, ध्यान करो, मेडिटेट करो उसके ऊपर, तुम्हें इतनी अपार सुंदरता मिलेगी जिसकी कोई सीमा नहीं होगी। ये पूरी कविता ये कहती है। तो ये सब क्या श्योर करते हैं कबीर के मिस्टिकल एक्सपीरियंसेस। मींस कबीर जहाँ पर बैठे हैं वहाँ से वो जो बातें बोल रहे हैं, इसका मतलब कबीर एक बहुत बड़े अनुभव पर बैठे हुए हैं। चलो, also striking is the range of traditions Kabir drew to describe the ultimate reality. इसके अलावा अल्टीमेट रियलिटी या परम ब्रह्म या कह दो परम सत्य को, अल्टीमेट रियलिटी मतलब समझ रहे हो, अल्टीमेट रियलिटी शब्द कहाँ आया था? जब हम बुद्धिज्म जैनिज्म पढ़ रहे थे वहाँ पर भी आया था कि उस समय एक जो टीस कभी कभार हमारे हृदय पे, हमारे हार्ट में आती है कि हु एम आई, कहाँ से आया मैं। बेसिकली ये जो सब क्रिएशन मेरे आसपास ये जो चीजें हैं, साइंस कुछ कुछ का तो जवाब दे पाती है लेकिन कुछ कुछ का नहीं दे पाती है। ये बर्थ, ये डेथ, ये इमोशंस, ये खुशी, ये गम, ये जन्म, ये मृत्यु, ये संबंध, ये विच्छेद, ये सब बेसिकली क्यों, क्या, कहाँ से इमर्ज होता है, कौन है इसका सोर्स और कहाँ पर ये चीजें मर्ज हो जाती हैं। हमारा एग्जिस्टेंस एक समय पे नहीं रहता, फिर हम मैनिफेस्ट होते हैं और एक समय बाद हमारा एग्जिस्टेंस नहीं रहता। जो लोग चले गए वो कहाँ चले गए। तमाम ऐसे बहुत सारे प्रश्न भावुक कर देंगे आपको, या कह दो कि एक तरीके से आपको दर्शन की तरफ फोर्स करेंगे जाने के लिए। तो ये सब अल्टीमेट रियलिटी को बिलोंग करते हैं। तो कबीर इन अल्टीमेट रियलिटी को एक्सप्रेस, एक्सप्रेस करने के लिए हर उस पॉसिबल शब्द का इस्तेमाल करते हैं जो उस समय प्रचलित है। जैसे वो अल्लाह, खुदा, हजरत, पीर का भी जिक्र करते हैं, ठीक है। इसके अलावा वो वेदांतिक ट्रेडिशन जैसे अलख, अलख का मतलब जिसे देखा नहीं गया, आँखों के परे जो है, निराकार, ब्रह्म, आत्मा, इनका भी जिक्र करते हैं। मिस्टिक या यौगिक ट्रेडिशन के शब्दों का भी जिक्र करते हैं, शून्य शब्द। ये सब चीजें डिनोट कर रही हैं कि कबीर कहना चाहते हैं आपसे कि शब्दों में मत पड़िए, चाहे वो इस्लाम हो, चाहे वो हिंदुइज्म या कुछ भी, इन सब में अनुभव महत्वपूर्ण है। आपको जो डॉगमास थ्योरीज दे दी गई हैं वो इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। जैसे मान लो मुस्लिमों के लिए भी कभी kabirdas जी कहते हैं कि भाई कांकड़ पाथर जोड़ के मस्जिदियों बनाए, ताचड़ी मुल्ला बाग दे क्या बहरा हुआ खुदा। तो उसी तरीके से हिंदुओं के लिए भी कह देते हैं कि पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, याते तो चाकी भली पीस खाए संसार। So what does it means? It simply means that if you are not applying your heart and you are not genuinely seeking the truth and you are just following the dogmas, principles, theories, just for the sake of following theories, you will not be able to uh, realize that ultimate reality. चलो, तो <clears throat> कई सारी चीजें इतिहासकारों के लिए क्या हो जाती हैं, कॉन्फ्लिक्टिंग हो जाती हैं, है ना। अपनी पोएम्स के थ्रू जो चीजें बताते हैं ये इतिहासकारों के लिए उन मतलब पजल्ड हो जाती हैं कि कबीर हैं कौन। <laughs> सबसे ज्यादा मुश्किल इतिहासकारों को इसीलिए पेनस्टैकिंगली वर्ड इस्तेमाल किया गया कि इतिहासकारों के लिए सबसे बड़ी समस्या हो जाती है। ऐसा कहते हैं कि kabirdas को बाद में जब भाई आध्यात्मिक व्यक्ति तो थे ही, कबीर का जन्म हुआ, उसके बाद फिर यहाँ पर आएगा भी वो एक सिग्निफिकेंस कि रामानंद को शिष्य बनाया उन्होंने, रामानंद को गुरु बनाया, सॉरी रामानंद के शिष्य बने। तो कहा जाता है कि कबीर के मन में था कि मैं रामानंद को ही अपना गुरु बनाऊंगा, चाहे जो हो। और रामानंद उस समय वैष्णव संप्रदाय के बहुत बड़े आचार्य थे, श्री संप्रदाय के फाउंडर कहा जाता है एक तरीके से उन्हें। अब हुआ ये कि वैसे जाते तो पॉसिबल नहीं था, क्योंकि मुस्लिम घर में पले बढ़े और मुस्लिमों के यहाँ माना गया कि ये मुस्लिम ही है। जन्म के बारे में तो कोई कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन चूंकि पाला पोसा मुस्लिम परिवार ने, नीरू और नहीं माने, तो ये माना कि मुस्लिम ही थे। अब एक मुस्लिम को एक हिंदू इतने बड़े सन्यासी के पास जाने ही नहीं देते उनके शिष्य। तो कबीर को ये पता था कि रामानंद सुबह सुबह एकदम तड़के ब्रह्म मुहूर्त में, ब्रह्म मुहूर्त समझते होंगे आप, जब सूर्य नहीं उगता, हल्का अंधेरा रहता है, उस समय गंगा घाट पे नहाने के लिए जाते हैं। उनका एक पाथ था, स्पेसिफिक पाथ था, उसी में वो उसी रास्ते से जाते थे। तो कबीर ने कहा कि चलो यही एक रास्ता है। और कबीर रात के अंधेरे, मतलब सुबह का वो जो धुंधलका रहता है, उसी में वो जाके सीढ़ियों पर लेट गए। और रामानंद आते हैं और जब आ रहे होते हैं तो उसी समय उनका पैर पड़ जाता है कबीर के ऊपर। और कबीर कहते हैं कि अरे भाई कौन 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 है ये लेटा, अरे भाई उठो, राम राम कहो। और ये जो राम राम वर्ड है उसको कबीर ने पकड़ लिया यहाँ से। कबीर ने कहा ठीक है उठ तो जाता हूं मैं, लेकिन आपने, आप मान लो कि आपने मुझे मंत्र दे दिया। रामानंद ने कहा कि मैंने कहा मंत्र दिया, आपने तो कहा अभी कि राम राम कहो।
और ये बात फिर पूरी तरीके से कबीर ने पूरे बनारस में फैला दी कि मुझे रामानंद आचार्य ने शिष्य के तौर पर ग्रहण कर लिया है, उन्होंने राम नाम की दीक्षा दी है। तो ऐसे होते हैं शिष्य और ऐसे होते हैं साधु जिन्हें अपना कल्याण चाहिए होता है, है ना। मंत्र भी ले लिया और अपना कल्याण भी कर लिया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। चलिए, <clears throat> some poems draw on Islamic ideas and use monotheism and iconoclasm, यानी बहुत सारी उनकी जो कविताएँ, श्लोक या रचनाएँ हैं वो क्या है, वो इस्लामिक आइडियाज से इंस्पायर्ड है, जिसमें एकेश्वरवाद, मोनोथिज्म को प्रमोट किया गया। आइकोनोक्लाज्म का मतलब मूर्ति भंजन, मूर्ति को तोड़ना। क्योंकि इस्लाम में मूर्ति की पूजा नहीं मानी जाती, मूर्ति को क्या किया जाता है, डिनाई किया जाता है, उसको आइकोनोक्लाज्म कहा गया है। तो कबीर भी कहते हैं यहाँ पर वही आइकोनोक्लाज्म, मूर्ति पूजा का बहुत वो सपोर्ट नहीं करते हैं, ठीक है। तो हिंदुओं का जो बहु ईश्वरवाद है या मूर्ति पूजा है उस पर वो विरोध करते हैं, क्लियर। कुछ कुछ उनका सूफियों का भी कॉन्सेप्ट उन्होंने जिक्र और इश्क यानी ईश्वर के प्रति प्रेम, सिखिज्म में और हिंदुइज्म में जो नाम सिमरन है यानी कि जप करना, वो लेके आते हैं। तो सब कुछ मिक्स है, कहीं ऐसा आप देखोगे नहीं कि कोई एक पर्टिकुलर चीज को कबीर लेके आगे बढ़ रहे हैं। मतलब कोई एक डॉगमा वाली जो चीज है, थ्योरेटिकली अगर आप कबीर को देखोगे तो कबीर हर थ्योरी में है, और अनुभव देखोगे तो अनुभव सबका एक है। यही कबीर बताना चाहते हैं कि अनुभव सबका एक है, भले सबकी थ्योरीज अलग-अलग हैं। Were all these composed by Kabir, क्या ये सब कबीर ने ही रचा? We may never be able to tell with certainty. इतिहासकार कबीर के इस, अ, जगह पर आकर निश्चित नहीं कर पाते, सर्टेन नहीं हो पाते कि क्या कबीर ने ही सब कुछ बना। हालाँकि बहुत सारे स्कॉलर्स ये ट्राई करते हैं समझने की कि जो लैंग्वेज स्टाइल और जो कंटेंट है इसमें, है ना, वो कबीर के ही वर्सेस का हो सकता है। क्लियर है? <clears throat> और what this rich corpus of verses also signifies is that Kabir was and is to the present a source of inspiration for those who questioned entrenched religion. Kabir आज भी उन लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत हैं जो इस प्रकार के धर्म या सामाजिक संस्था या आइडियाज या प्रैक्टिसेस जो है उनको क्वेश्चन करते हैं, यानी कोर डिविनिटी को खोजने की बजाय थ्योरी की तरफ जाते हैं। और जो लोग कोर डिविनिटी को खोजना चाहते हैं उनके लिए तो कबीर सबसे बड़े इंस्पिरेशन है। चलो <clears throat> फिर just as Kabir ideas probably crystallize through dialogue, debate with the traditions of Sufi yogis in the region of Awadh. मतलब कहने को हर एक ग्रुप के साथ हर कोई कबीर की लेगेसी को कहीं ना कहीं इनहेरिट करने की कोशिश करता है। और आज भी उत्तर प्रदेश के आसपास, अवध रीजन के आसपास जो सूफी ट्रेडिशंस हैं उन सब में लगभग लगभग कबीर की उस लेगेसी को, अ, इनहेरिट किया जा रहा है। मतलब बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे आपको जो लगभग लगभग भजन गाना या, अ, कह दो कि सारे, अ, जो ना रिचुअलिस्टिक पोर्शन को हटाकर एक प्योरली सिर्फ ना, हार्ट टू हार्ट कनेक्ट जो है भगवान के साथ या एक इम्पर्सनल बीइंग के साथ जो निराकार है उसके साथ में जोड़ने की कोशिश करते हैं। So this is most evident in later debates about whether he was Hindu और मुस्लिम। बाद के डिबेट्स में ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज निकल के आई जो मैंने पहले ही आपको बता दी कि क्या वो हिंदू थे या मुस्लिम थे। क्यों? क्योंकि वो दोनों के लिए बातें रख रहे हैं। ठीक है, अभी यहां पर वही चीज आ रही है कि भाई रामानंद को उन्होंने अपना, अ, गुरु बनाया है, है ना। हेजियोग्राफीज में क्या लिखता है कि, अ, वैष्णव ट्रेडिशंस जो हैं उनमें उनकी दीक्षा वीक्षा हुई। इनफैक्ट बहुत सारे लोग तो ये भी कहते हैं कि उनका जन्म भी कहीं ना कहीं, अ, वैष्णव परिवार में हुआ होगा, बाद में भले वो परित्यक्त कर दिए गए, उनका पालन पोषण मुस्लिमों ने किया। तो जन्म को लेके भी बड़ी, अ, <clears throat> अनसर्टेनिटीज हैं। भाई जन्म से मुस्लिम है लेकिन कर्म से देखा जाए तो राम राम जप रहे हैं, पूरे जीवन तो उन्होंने राम का ही नाम लिया, ऐसा तो कहीं किया नहीं, है ना। फिर ये बात जो मैंने अभी कही कि रामानंद से इंस्पायर्ड है वो, initiated into bhakti by guru perhaps Ramanand. इतिहासकार इस बात को भी मानने के लिए तैयार इसलिए नहीं होते क्योंकि रामानंद और कबीर की एज में डिफरेंस देखने को मिलता है। एज का मतलब है कि इतिहासकार दोनों को एक बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइम स्पैन में रखते हैं, और इतिहासकारों का कहना है कि रामानंद और कबीर का कहीं से कहीं तक कोई मेल जोल ही नहीं है। रामानंद एक बहुत अलग समय पर हुए और कबीर एक बहुत अलग समय पर हुए। उनका नाम भी अरबिक है। फैमिली <coughs> जिसने उनकी अपब्रिंगिंग की वो भी एक मुस्लिम फैमिली है, जुलाहा परिवार में। लेकिन जो वो आध्यात्मिक रूप से आगे बढ़े वो एक हिंदू संत के द्वारा, रामानंद जी के द्वारा आगे बढ़े, जिसके बारे में मैंने आपको जस्ट बताया भी अभी। तो ये सब कुछ ऐसी बातें हैं जो पचती नहीं है, और इनफैक्ट बहुत सारी ऐसे कहानियां हैं, है ना। उलटबासियों में से ही एक, अ, मैंने आपको, अ, मतलब शॉर्ट में बता, शॉर्ट में क्या लंबी कहानी है, पता नहीं, इतनी सारी स्टोरीज है कबीर से रिलेटेड कि, अ, एक, एक दो घंटे कबीर को डेडिकेट किया जा सकता है। तो बहुत सारी ऐसे स्टोरीज है जिन स्टोरीज में ये बात लगभग लगभग पुख्ता हो जाती है कि कबीर कभी भी अपने आप को एक धर्म के उसमें रखे ही नहीं। वो ना हिंदू, ना मुस्लिम, ना सिख, ना कुछ, उनके लिए आध्यात्म, आध्यात्म का कोई धर्म नहीं होता। बेसिकली आध्यात्म अपने आप में एक शुद्ध प्योर शब्द है जो अनुभव से रिलेटेड या मैं से रिलेटेड है। मैं समाज में आने के बाद अपना धर्म बनाता हूं, इस सोसाइटी से धर्म को लेता हूं, या किसी भी नाम या एक जो सो कॉल्ड रिलीजियस, अ, कॉनोटेशंस हैं, सिंबल्स हैं, उनको लेता हूं। लेकिन जब मैं था शुरू में आया जब, तो मैं कोई धर्म लेके नहीं आया था। बेसिकली ये मैं वर्ड यानी सेंस ऑफ एग्जिस्टेंस की बात मैं कर रहा हूं। वो तो बाद में जिस परिवार में आया, जिस सोसाइटी में आया, जिस देश में आया, उसने मुझे कुछ नाम दे दिया, कुछ धर्म दे दिया। लेकिन जो सेल्फ था ना, pure self, pure spiritual self, वो प्योर स्पिरिचुअल सेल्फ ही है, वो किसी धर्म में नहीं है। और उसका सबसे बड़ा धर्म यही है कि वो अपने अनुभव पर स्थिर हो जाए, वो अपने आप को जान ले, वो अपने आप को पहचान ले।
चलिए, <clears throat> हाउएवर, हालांकि the verses attributed to Kabir use words Guru and Sadguru. ये देखो वही बहस अभी यहाँ पर इस लास्ट पैराग्राफ में चल रही है कि कबीर गुरु और सदगुरु तरीके के जो शब्द इस्तेमाल करते हैं, है ना, लेकिन कई सारी किताबों में, कहानियों में और, अ, जो ग्रंथावली हो गई, कबीर ग्रंथावली, बीजक हो गया और तमाम बहुत सारी जो, अ, उनकी, अ, डॉक्यूमेंट्स हैं, इनमें वो कोई बहुत ऐसा, अ, नाम पर्टिकुलरली नहीं मेंशन करते कि इनसे इनसे मैंने सीखा ऐसा, ठीक है। चलिए, <clears throat> ऐसा इतिहासकारों का कहना है। Historians have pointed out that it is very difficult to establish Ramanand and Kabir were contemporaries. ये देखो, ठीक है, जो मैंने बात कही अभी, क्योंकि उनका कहना यह है कि दोनों को हम एक समय पे रख ही नहीं सकते, दोनों की फेस वैल्यू अलग-अलग है। Alright, so they show how important the legacy of Kabir was for later generation. Doesn't matter whatever is the situation, हमें किसी के जन्म या उससे मृत्यु इन सबसे कोई मतलब नहीं। जब उसने अपनी जन्म और मृत्यु को खुद वैल्यू नहीं दी तो हम इतना वैल्यू दे के क्या करें। उसने हमें जो शिक्षाएं दी वो महत्वपूर्ण है हमारे लिए, जिनसे हमारा भला होने वाला है। आगे बढ़ते हैं, Baba Guru Nanak and the sacred words. तो क्या हुआ आगे जाके एक और 1469 में एक और सोशल रिफॉर्मर, आध्यात्मिक स्पिरिचुअल पर्सनालिटी gurunanakdevji का जन्म हुआ हिंदू व्यापारी परिवार में। लेकिन आगे जाकर आप देख रहे हैं कि एक अलग ही ब्रांच चल रही है जो अपने आप को हिंदू नहीं कहती। बहुत सारे सिख अपने आप को हिंदू नहीं कहते, ज्यादातर सिख नहीं कहते। इनफैक्ट इन चीजों को लेकर कई बार उनके मन में या, अ, ग्रुप्स के बीच में क्लेश हो जाता है। तो gurunanakdevji का जन्म हुआ एक हिंदू, अ, व्यापारी परिवार में। कहां पर? ननकाना साहिब। ननकाना साहिब कौन सा? रावी नदी के किनारे, वो पंजाब जो आज पाकिस्तान में है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, जो पंजाब पाकिस्तान में है वो। अब चूंकि वो हिस्सा क्या था, वो हिस्सा उस समय पाकिस्तान के पास था, मतलब वो हिस्सा पाकिस्तान तो अब बन गया, वो हिस्सा उन लोगों के पास था जिसमें तुर्क या जो इस्लामिक पॉपुलेशन है वो डोमिनेटेड थी, एक्चुअली मैं कहना चाह रहा हूं, ठीक है। तो उस समय उस एरिया वाले पंजाब में ज्यादातर जो लोग थे वो कौन लोग थे? मुस्लिम, या मैं कहूं फारसी, या मैं कहूं उर्दू, या इसी तरीके की भाषाओं का प्रयोग करने वाले लोग। इसलिए इनकी शिक्षा दीक्षा वगैरह जो हुई उसमें भी इन लैंग्वेजेस को, उर्दू को, फारसी को, अरबिक, इन सबको इंक्लूड किया गया, ध्यान रखिएगा। बाद में इनका विवाह वगैरह हुआ और फिर बहुत ज़्यादा अपने परिवार या फैमिली लाइफ में इंटरेस्टेड नहीं थे, हर आध्यात्मिक व्यक्ति के साथ यही हुआ। तो फिर थोड़ा सा भजन कीर्तन और सूफी संतों वगैरह के साथ रहना वहना शुरू कर दिया इन्होंने। चलिए, इनके पिताजी ने चाहा भी कि भाई थोड़ा बहुत घर का काम हम संभालें, इसलिए ट्रेन किया उनको अकाउंटेंसी वगैरह में, पढ़ाया वढ़ाया, लेकिन देखा कि बहुत ज़्यादा मन नहीं लगता। एक बार छोटी सी ऐसी कहानी है कि इनको कुछ पैसा दिया, कहा जाओ इससे कुछ तुम कमा के लेके आओ, है ना, ये तुमको हम दे रहे हैं। अब नानक देव जी गए और जाए, जाते जाते उनको देखा कि कुछ बहुत सारे साधु संत आए हुए हैं, बैठे हुए हैं। अब वो पूछा उनसे कहाँ से आए हुए हैं, बताया कि काफ़ी दूर से चल वल के आए। देखा कि भूख भूख लगी है, तो gurunanakdevji ने जितने पैसे थे उन सबका अरेंजमेंट किया, उन सबसे खाने पीने का अरेंजमेंट किया, उनके लिए उनको मस्त खाना वाना खिलाया। फिर घर लौट के आया, पिताजी ने पूछा कि क्या किया, तो उन्होंने कहा मैंने सच्चा सौदा किया। क्या सच्चा सौदा किया? तो उन्होंने बताया कि इस, इस तरीके से। तो पिताजी समझ गए कि ये कहाँ जाएगा, इसकी लाइन समझ में आ गई, ठीक है। मैंने बिजनेस करने, अब बिजनेस माइंडेड कोई होता तो उस पैसे के दो पैसे के चार पैसे बना के लेके आता, लेकिन इनका बिजनेस कुछ अलग था। इनका बिजनेस जो है वो, अ, जन कल्याण का था, करुणा करने का था, तो उन्होंने वो वाला बिजनेस किया, ठीक है। चलो <clears throat> तो बाबा गुरु नानक देव का मैसेज बड़ा सिंपल है। उनके मंत्रों, उनके टीचिंग्स में जो है वो निर्गुण भक्ति, यानी एक फॉर्मलेस इम्पर्सनल भगवान जो है, निराकार जो ब्रह्म है, इसके बारे में जानने को मिलता है हमें। उनका एक सिंपल सा कहना था कि देखो ये जो एक्सटर्नल प्रैक्टिसेस वगैरह बनी हुई हैं, ठीक है, जो रिलीजन्स हम चारों तरफ अपने देखते हैं, ये रिलीजन कोर स्पिरिचुअलिटी या कोर कनेक्ट पे भरोसा कम कर रहे हैं, यानी वही डॉगमा थ्योरी में पड़े हुए हैं। अच्छा, वो जो समय भी था ना, उस पर्टिकुलर gurunanakdevji का जो टाइम पीरियड था वो बड़ा डिस्टर्ब करने वाला था, क्योंकि भारत में इस्लामिक इन्वेजन तो थे ही, लगभग लगभग फोर्टीन फिफ्टीन सेंचुरी की, अ, बात है ये। अब लगभग लगभग आप कह दो कि इधर दिल्ली में थोड़ा थोड़ा, अ, अब मुगलों का एक बैकग्राउंड बनना शुरू हो गया है 1526 के आसपास से, ठीक है। आसपास भी वही सब तुर्क और अफगान और वही सारे लोग हैं। तो जो सोशल स्टेटस है, रिलीजियस स्टेटस है, सोशियो पॉलिटिकल रिलीजियस स्टेटस है, वो बड़ा अलग था। महिलाओं की स्थिति भी बहुत अच्छी नहीं थी, है ना। और जो जिस तरीके से कहना चाहिए कि एक गाइडेंस सोसाइटी को मिले प्रॉपर, लोगों का कंडक्ट, वो कंडक्ट भी उतना बढ़िया नहीं था। तो क-, इस, मतलब कबीर की ही तरह गुरु नानक भी चाहते थे कि लोग इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड या ऐसे कियोस के टाइम में भी बहुत सैक्रिफाइसेस, रिचुअल बाथ्स या इमेज वर्शिप या ऑस्टेरिटी एंड स्क्रिप्चर्स में ना पड़े। एक सरल मेथड है, और सरल मेथड है नाम जप की, नाम सिमरन की, शब्द की, उसमें पढ़े। तो gurunanakdevji ने यही कहा कि देखो एक ही भगवान है, उसको उन्होंने कहा रब, ठीक है, एक ही भगवान है, एक ही ईश्वर है जिसको उन्होंने रब कहा। उसका कोई जेंडर नहीं है, कोई मुस्लिम हिंदू नहीं है, कोई स्त्री पुरुष नहीं है। उसका आप कांस्टेंट रिमेम्बरिंग करो, रिमेम्बरेंस करो उसके नामों का, ठीक है, शब्द यानी कि नाम शब्द या नाम जप करो, और उस नाम जप से आपको क्या होगा, धीरे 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 उसके साथ एक कनेक्ट एस्टैब्लिश हो जाएगा। चलो, तो gurunanakdevji भी वही करते और ज्यादातर समय अपना क्या भजन कीर्तन में बिताते थे। उनका एक शिष्य था मर्दाना करके, वो एक रबाब करके एक इंस्ट्रूमेंट होता था, है ना। आज के डेट में कुछ कुछ इस तरीके का एक सिमिलर इंस्ट्रूमेंट देखने को मिल जाएगा, पिक्चरों में आप देख लोगे, किताबों में आपको देखने को मिल जाएगा। तो रबाब बजाता रहता था और उस रबाब के ही म्यूजिकल नोट पर भजन कीर्तन होता रह-, रहता था। चलिए <clears throat> इसके बाद जब गुरु नानक देव जी के शिष्यों की संख्या धीरे धीरे बढ़ने लग गई तो उन्होंने एक छोटी सी कम्युनिटी बना ली और उस कम्युनिटी को उन्होंने संगत नाम दिया, कॉन्ग्रीगेशनल वर्शिप या संगत। संगत का मतलब सत्संग एक तरीके से कह दो, ठीक है। जैसे आप सत्संग करने जाते हैं वहां बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं। सत्संग मतलब in association to the truth. जब आप सत्संग कहते हो, सत्संग का मतलब ऐसा नहीं कि चार लोग बैठ गए और ज्ञान की बातें करने लगे और जबरदस्ती के बॉलीवुड स्टाइल के भजन बना के या कुछ भी अपने आप में गाने लग गए। तो सत्संग का मतलब इन एसोसिएशन, मतलब आपका एसोसिएशन है किसके साथ में, ट्रुथ के साथ में, सत्य के साथ में, that is called satsang basically. तो इन्होंने संगत बनाई कि सत्संग या संगत में रहो और कलेक्टिव रिसाइटेशन, साथ में बैठकर आप लोग प्रेयर्स या नाम जप या भजन गाते वाते रहो। फिर जब उनकी उम्र बढ़ी, बाद में धीरे से उन्होंने अपने एक व्यक्ति को, अंगद नाम के एक शिष्य को अपना डिसाइपल या शिष्य बना लिया, ए, अपना सक्सेसर बना लिया, उत्तराधिकारी बना लिया और इस तरीके से गुरु नानक देव की जो एक परंपरा है वो स्थापित हो गई। गुरु नानक देव कभी नहीं चाहते थे कि मैं एक धर्म चलाऊं, ध्यान रखिएगा, वो तो सिर्फ चाहते थे लोगों का वेलफेयर हो और उस वेलफेयर को आगे कंटिन्यू रखने के लिए उन्होंने अपना एक शिष्य बना दिया ताकि मेरी टीचिंग्स को आगे जाके संगत या कांग्रेगेशन में स्प्रेड करते रहे कोई ना कोई एक व्यक्ति ऐसा, ठीक है। चलो <clears throat> तो ये देखो, बाबा गुरु नानक देव कभी कोई एक धर्म स्थापित नहीं करना चाहते थे, लेकिन उनके जो स्कॉलर्स, स्कॉलर डिसाइपल्स थे आगे आने वाले, उन्होंने एक टीचिंग्स को कंसोलिडेट करके धीरे धीरे एक प्रैक्टिसेस को क्या किया, डिस्टिंग्विश कर लिया हिंदू और मुस्लिम से। उन्होंने कहा कि हम एक अलग ही पंथ हैं, ठीक है, हमारे गुरु हैं गुरु नानक देव और उनके हम सब कौन है, शिष्य हैं। और इस शिष्य से ही शब्द आता है सिख। जो सिख वर्ड है इसका मतलब ही होता है शिष्य या डिसाइपल। गुरु शिष्य परंपरा पर आधारित, गुरु शिष्य यानी टीचर और डिसाइपल और मास्टर और डिसाइपल के ट्रेडिशन पर आधारित ये एक धर्म है, कह सकते हैं आप, ठीक है। चलो <clears throat> तो इन्होंने अपने आप को हिंदू और मुस्लिम दोनों से डिस्टिंग्विश कर दिया। आगे जाके पांचवें गुरु आते हैं इसमें, गुरु नानक देव जी हो गए, उसके बाद गुरु अंगद देव जी हो गए, फिर गुरु अमरदास जी हो गए, फिर गुरु रामदास जी हो गए और उसके बाद फिर गुरु आते हैं अर्जन देव जी, ठीक है। फिर हरगोबिंद, हरकिशन, हर राय, फिर गुरु तेग बहादुर जी, फिर गुरु गोविंद सिंह जी। तो इस तरीके से दस सुख सिख गुरु हैं। तो गुरु अर्जन देव जो है, इन्होंने आगे जाके गुरु नानक देव जी के जो मंत्र और शिक्षाएं और जो भी कविताएं या उन्होंने श्लोक जो कुछ बनाया था उसको कंपोज करके, और इसके अलावा उनके आगे के जो और चार अंगद देव जी, अमरदास जी और रामदास जी, इन सब का जो टीचिंग्स था उनको मिलाकर क्या किया, <clears throat> प्लस साथ साथ दूसरे शिष्य जो क्या कहें आध्यात्मिक गुरु थे, स्पिरिचुअल मास्टर्स थे, उनके शिष्य टीचिंग्स को भी मिला के, बाबा फरीद हो गए, रविदास हो गए, इनकी टीचिंग्स को भी मिलाकर एक ग्रंथ बनाया जिसका नाम रखा आदि ग्रंथ साहिब, ठीक है। और इसमें जिस लैंग्वेज में, जिस स्क्रिप्ट में इन मंत्रों को लिखा, वो मंत्र, वो लैंग्वेज या स्क्रिप्ट कहलाई गुरबाणी, ठीक है।
चलो फिर बाद में लेट सेवनटीन सेंचुरी में इसी आदि ग्रंथ साहिब को दसवें गुरु गोविंद सिंह जी, दसवें जो गुरु हैं गुरु गोविंद सिंह, इन्होंने फिर से कंपाइल किया, एक तरीके से कह दो अपग्रेडेड किया, जिसमें उन्होंने वो शुरू के पाँच गुरु और इसके बाद हरगोविंद, हरकिशन, हरराय और गुरु तेग बहादुर जी, यानी जो इनके पहले के नौ गुरु हो गए थे उनका और अपना कुछ सब कुछ मिला के एक अपग्रेडेड वर्जन बनाया गुरु ग्रंथ साहिब। गुरु तेग बहादुर के ही पुत्र थे कौन? गुरु गोविंद सिंह जी। क्लियर है? तो गुरु गोविंद साहिब ने आगे जाके खालसा पंथ की नींव रखी और आदि गुरु ग्रंथ साहिब बनाया। आदि ग्रंथ साहिब ही बन गया क्या? गुरु ग्रंथ साहिब। इस तरीके से सिखों के कुल कितने गुरु हैं? ग्यारह गुरु हैं। वैसे तो दस, दस हैं, तो दस जो है वो व्यक्ति गुरु हैं, पर्सन गुरु हैं, और ग्यारहवें जो है वो इटर्नल गुरु है, अनंत गुरु या कह दो गुरु ग्रंथ साहिब जी, लिटरेरी इनकारनेशन। यानी गोविंद सिंह जी ने कहा कि अब कोई व्यक्ति गुरु नहीं होगा, अब ये पुस्तक ही आपकी गुरु है, तो आपको जब भी कुछ हो आप पढ़ो, आपकी समस्या का समाधान भी मिल जाएगा। ठीक है, और यही आपकी स्पिरिचुअल जो ग्रोथ है उसको भी गाइड करेंगे। चलो, और इन्होंने खालसा की भी नींव रखी। ठीक है, खालसा का मतलब होता है पवित्र। तो बैसाखी के दिन उन्होंने पाँच इंपॉर्टेंट ऐसे ऐसे लोगों को चुना, चुना क्या, उनको कॉल किया, बुलाया, और ऐसे डेडिकेटेड लोग थे जो अपनी जान देने के लिए आगे, है ना। ऐसा कहते हैं कि एक संगत बुलाई थी उन्होंने बड़ी सी, और उस संगत में से कहा कि मुझे पाँच ऐसे लोग चाहिए जो अपनी जान देने के लिए तैयार हों। उनमें से एक व्यक्ति खड़ा हुआ, गुरु गोविंद सिंह उसको अंदर लेके गए, तलवार निकाला, तलवार पब्लिक के सामने ही निकाली और उसको अंदर लेके चले गए। बाहर निकले तो तलवार खून से रंगी हुई थी, मतलब इट अपेयर्स दैट कुछ लाल लाल सा लगा हुआ था, देखने में लगा कि खून ही है। फिर आए, फिर उन्होंने कहा कोई है जो अपनी जान देने के लिए तैयार हो। दो तैयार हुए, तीन तैयार हुए, ऐसे पाँच लोग तैयार हुए। पाँचों को, पाँचों अंदर थे। फिर जब वो पांचवें को अंदर लेके गए, उसके बाद जब बाहर आए तो उन पांचों को जिंदा लेके आए। सबको लगा देखने में कि गुरु जी ने सबको शहीद कर दिया है, पर देखने पे लगा कि नहीं नहीं, गुरु ने कहा कि ये सही मायने में डेडिकेटेड इसलिए हैं क्योंकि इन्होंने जान की परवाह नहीं की। फिर उनको अमृत छकाया और इस तरीके से उनको पंच प्यारे शिष्य बनाया और उनको पाँच चीजें या लगभग लगभग अपने जो खालसा को मानने वाले लोग हैं उनको सबको क्या कहा कि पाँच चीजें रखना बहुत जरूरी है। पंचकार कहते हैं इसको, केश, कच्चा, कंघा, कड़ा और कृपाण। केश रखना जरूरी है और सिख को एक डैगर कृपाण रखना जरूरी है, इसीलिए आज भी सिख रखते हैं। पेयर ऑफ शॉर्ट्स कच्छा रखना जरूरी है, कॉम्ब केशों को सुलझाने के लिए कंघा रखना जरूरी है और कड़ा पहनना जरूरी है। ठीक है, और इस तरीके से गुरु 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 गोविंद सिंह के ही समय में एक मिलिट्री फॉर्म भी बन गया। तो ये सिखिज्म। और अब हम आते हैं meerabai के पास में। चलिए तो जल्दी से meerabai को भी थोड़ा सा देख लेते हैं, समय भी लगभग काफी हो गया है आपके इस वीडियो का, तो मैं चाहता हूं कि अब खैर इसमें बहुत ज्यादा डिटेल है भी नहीं। तो meerabai अपने आप में उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में खासकर राजपूत कम्युनिटी, राजपूत कम्युनिटी जहां पर आप समझ रहे हैं प्योरिटी ऑफ ब्लड और एक सेंस ऑफ वेलर, इनको इतना महत्व दिया जाता था, और विमेन्स की रिस्पेक्ट, उनका एक तरीके से, अ, कंफाइनमेंट में रहना, इन सब चीजों को भी इतना ज्यादा तवज्जो दिया जाता था। ऐसे सिचुएशन में meerabai, चलिए, perhaps the best known women poet within the Bhakti tradition. Bhakti tradition की लगभग कहा जाए तो सबसे बड़ी संत हैं, महिला संत हैं, ठीक है। चलो, तो <clears throat> इनके जो भजन वगैरह हैं उन भग-, भजन से इनकी बायोग्राफी जो है उसको रिकंस्ट्रक्ट करने की कोशिश की गई है, और ये जो भजन वगैरह है ये ट्रांसमिटेड रहे ओरली काफी सेंचुरीज तक, बाद में इनको कंपाइल भी किया है। चलो, तो according to, uh, the oral traditions Mirabai जो है वो मेड़ता जो है राजघराना था, राजपूत राजघराना है जो जोधपुर के आसपास पड़ेगा मेरे ख्याल से, है ना। तो वहां मेड़ता जो राजघराना है अपने आप में, वहां की, अ, प्रिंसेस हैं, ठीक है, वहां की राजकुमारी है, क्लियर है। चलो, मारवाड़ रीजन में पड़ता है ये। अब इनका विवाह जो हुआ उनकी इच्छा के, मतलब उनकी इच्छा उतनी नहीं थी, लेकिन उनका विवाह हुआ सिसोदिया परिवार में। सिसोदिया परिवार कहा जाए तो महाराणा प्रताप का परिवार। तो उस समय राजस्थान में मेवाड़ जो है या चित्तौड़गढ़ के जो राजा थे कह दो, वो थे राणा सांगा। राणा सांगा का नाम सुना होगा आपने, शॉर्ट में सांगा कहते हैं, एक्चुअल नाम है राणा संग्राम सिंह। राणा संग्राम सिंह के सबसे बड़े बेटे थे जिनका नाम था भोजराज, राणा भोजराज, और इन्हीं को भोजराज, इन्हीं को राणा कुंभा के नाम से जाना जाता है, भोजराज को ही। इनसे विवाह हुआ। ऐसी कहानी है, अभी विवाह के पॉइंट पर यह बताना जरूरी है क्योंकि यहां से ही इनकी, अ, जो लाइफ है उसका टर्निंग पॉइंट है। ऐसा कहते थे कि meerabai शुरू से ही कृष्ण भक्त हैं बहुत ज्यादा। वैसे और बहुत सारी स्टोरीज देखेंगे आप, पुरानी के स्टोरीज देखेंगे तो इनके प्रीवियस बर्थ से बहुत सारा कृष्ण भक्ति का कुछ एक, अ, ट्रेडिशन था जो बच गया था, जिसको पूरा करने के लिए meerabai ने ये बर्थ लिया था। ऐसा पुरानी ट्रेडिशंस में आता ही है, बहुत सारी स्टोरीज आती हैं, वो कहानी अलग है, वो यहाँ पे अब बहुत बड़ी हो जाएगी फिर। तो शॉर्ट में बता देते हैं कि meerabai जब बहुत छोटी थी तो ऐसी एक छोटी सी कहानी आती है ओरल ट्रेडिशंस में ही कि शाही शादी वगैरह बारात वगैरह का कुछ सीजन चल रहा था, मतलब कुछ प्रोग्राम था, और महल के ऊपरी छज्जे से चढ़ के वो बारात देख रही थी, और आउट ऑफ क्यूरियोसिटी कौतूहलवश उन्होंने अपनी माता से पूछा, अपनी राजमाता से, सगी माता से पूछा कि मेरा दूल्हा कौन है। तो अब ऐसे अल-, जल्दी जल्दी में क्या बोल देती वो, तो वहीं पर कृष्ण की मूर्ति लगी हुई थी और उनकी मदर ने कह दिया कि ये तेरा दूल्हा है। बस बाल मन यानी वो इनोसेंट जो माइंड था मीरा का, उसने उस कृष्ण के उस रूप को, किस रूप को, गिरधर, जिसमें वो गोवर्धन पर्वत उठाए हुए थे, वो मूर्ति लगी हुई थी। तो कृष्ण के गिरधर गोपाल के स्वरूप को मीरा ने क्या किया, अपने पति के रूप में स्वीकार कर लिया। अब वो चीज जो है मीरा के मन में ऐसी अमिट छाप छोड़ गई। आगे जाके मीरा के गुरु भी बने रैदास, जो कि एक कॉबलर मोची हैं, ठीक है, वो सब छोटा सा वृत्तांत है, आ जाएगा। बाद में जब इनका विवाह हुआ तो ये नहीं चाह रही थी, इन्होंने कहा कि भाई मेरा विवाह तो ऑलरेडी हो चुका है गिरधर के साथ में, अब क्यों आप दूसरी शादी कर रहे हो। पर फिर बाद में फोर्स किया गया थोड़ा सा, और इनके जो ग्रैंडफादर थे उनको थोड़ा मानती थी, तो ग्रैंडफादर के कहने पर इन्होंने विवाह कर लिया भोजराज के साथ में। धीरे धीरे <clears throat> इनको समझ में आ गया कि भाई मटेरियल जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं ये अलग हैं, हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप, इसमें बहुत कुछ अब मुझे जो है वो करना पड़ेगा इस तरीके से, है ना, सोशल नॉर्म्स को देखते हुए। तो उन्होंने कहा ये सब कुछ तो ज़्यादा हो नहीं पाएगा, तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें अपने हस्बैंड की जो है वो डिफाई करने शुरू कर दी, और जो ट्रेडिशनल रोल था वाइफ का, माँ का, वो सब कुछ उन्होंने मना कर दिया कि ये हमसे ना हो पाएगा, और कृष्ण को ही सब कुछ माना, है ना, विष्णु के अवतार कृष्ण तो आप जानते ही हैं, है ना, अपने प्रेमी के तौर पर बता दिए कि देखो ऐसा है, मेरा विवाह कृष्ण के साथ है, कृष्ण मेरे सब कुछ है, और ये ठीक है आप सबके कहने पर मैंने कर लिया है, मैं घर में रह सकती हूँ, सब कुछ ठीक है, बट मेरा समय ज़्यादातर मंदिर में ही जाएगा, मुझे बहुत ज़्यादा खाना बनाने और ये झाड़ू पोछा और बाकी सब में मत लगाओ। ऑल राइट, चलो। <clears throat> So her in laws try to poison her. अब जब इस तरीके का कोई रिवॉल्ट करेगा महल में, है ना, जाके मंदिर में घंटों बैठे हुई हैं, साधु संतों को बुला रही हैं, इन्वाइट कर रही हैं, उनके सामने, है ना, बढ़िया एक तारा लेके और वो करताल लेके डांस वांस चल रहा है, तो रानी है, महारानी है, तो उन सबको लगा कि यह तो नाक कटवा देगी। तो कहते हैं कि उनको खीर में जहर मिला के भेजा गया कि लो, है ना, लोगों ने पॉइजन देने की कोशिश की, है ना। एक इसमें पद भी आता है कि जहर का प्याला भेजा राणा, मीरा पीबत हंसी रे, मैं तो अपने नारायण की हो गई आप दासी रे। तो एज पर द स्टोरी, जब वो खीर का जो कटोरा था जब meerabai के पहुंच, पास पहुंचा, तो चूंकि भगवान को बिना भोग लगाए कुछ खाते नहीं, तो उन्होंने वो खीर भगवान को भोग लगाई कि लो भाई खाओ, ये आई है, और उसके बाद प्रसाद लिया, और कहते हैं कि कुछ भी नहीं हुआ। तब लोगों को समझ में आया कि ये कोई ऑर्डिनरी पर्सनालिटी नहीं है, तो थोड़ा मैजिकल टाइप की पर्सनालिटी है, ठीक है चलो। तो फिर इस तरीके से चलता रहा। फिर बाद में उन्होंने <clears throat> घर वर छोड़ दिया और यहाँ वहाँ संतों के ही वेश में घूमती रही, संन्यास जैसा ले लिया और भजन कीर्तन करती रही। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो वाला पूरा सब सिस्टम इनका। चलो <clears throat> कहानियों और परंपराओं, या मैं कहूं कि जो ओरल ट्रेडिशंस हैं उसके हिसाब से माना जाता है कि meerabai के जो गुरु थे वो थे रैदास। अब रैदास कौन है? रैदास एक कॉबलर है, एक मोची है, बेसिकली लेदर वर्क का काम करते हैं। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो meerabai क्या है, इससे ये इंडिकेट करती हैं कि वो जो जाति के नॉर्म्स हैं उनको भी मानने वाली नहीं है। अगर कोई व्यक्ति साधु है तो उसके आध्यात्मिक गुणों को देख रही है, उसके भौतिक सोशल स्टेटस को नहीं देख रही है। क्लियर है? चलो। <clears throat> तो बाद में फिर क्या हुआ, जैसा उन्होंने अपने पति के घर को छोड़ दिया, मतलब महल को छोड़ दिया, और फिर पूरा जो है वो सफेद या जो लाल कपड़ा होता है एक तरीके से, है ना, या कह दो सैफ्रॉन, वो धारण कर लिया, जो एक सन्यासी का वेश होता है। और फिर वो अपना, ऐसा कहते हैं कि इन्होंने चिट्ठी लिखी थी तुलसीदास जी को, तुलसीदास जी को चिट्ठी लिखी थी, ऐसी स्टोरी आती है, और चिट्ठी लिख के पूछा कि यार यहाँ तो बड़ा बड़े लेवल पर टॉर्चर चल रहा है, पर फिर भी कोई दिक्कत नहीं, मैं तो एंजॉय कर रही हूँ, भगवान की भक्ति कर रही हूँ, पर फिर भी ये टॉर्चर से मेरा क्या डिस्टर्बेंस होता रहता है भक्ति में, क्या करूँ। तो तुलसीदास ने लिखा कि तुरंत छोड़ो छाड़ो और अपना भजन में पूरा फुल फोकस करो। उन्होंने बहुत सारे एग्जाम्पल दिए, उन्होंने कहा देखो प्रहलाद ने हिरण्यकशिपु को लगभग लगभग छोड़ ही दिया जब डिस्टर्बेंस हुआ तो, है ना, उसी के सामने मारा गया, पर उसका कोई, तो उन्होंने कहा ये फैमिलियल अटैचमेंट को छोड़ो तुम, तुम्हारा जो सुप्रीम गोल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, फैमिली के रिलेशन तो वैसे भी बहुत टेम्परेरी है, वो सब भी तुमको एक दिन छोड़ के जाने वाले हैं, कौन सा पकड़ के बैठे रहोगे तुम उनको, तो तुम ही छोड़ दो टाइम से। तो फिर इस एडवाइस पर उन्होंने पूरा सब छोड़ छाड़ के आगे बढ़ गए। और फिर Mirabai did not attract a sect और ग्रुप ऑफ फॉलोअर्स। उनका कोई ऐसा पर्पस नहीं था कि मैं कोई ऐसी सेक्ट बनाऊं या कोई ऐसा पंथ बनाऊं या कोई ऐसा धर्म चलाऊं। उनका तो सिंपल सा था कि मैं भजन करूं। उनके बहुत सारे ऐसे कुछ फॉलोअर्स छोटे मोटे बन गए थे, बट उनका पर्पस नहीं था ऐसे फॉलोअर्स बनाना। क्लियर है? तो she has been recognized as a source of inspiration for centuries, but because of her unalloyed devotion she has become an inspiration, source of inspiration. आज के डेट में भी आप देखते हैं मीरा के पद गाते हैं, ठीक है। हर songs continue to be sung by women and man. आज के डेट में स्त्री हो या पुरुष हो, सभी लोग, है ना, चाहे वो गरीब हों, लो कास्ट के लोग हों, गुजरात राजस्थान में तो और बहुत ज्यादा मीरा के पदों का गायन किया जाता है। यहाँ पर एक और संतों का जिक्र है, संत का शंकर देव का जिक्र है, जो असम में वैष्णविज्म को इन्होंने फैलाया, कीर्तन, यानी ये प्योर वैष्णविज्म के तरफ है, कास्टिज्म और इन सबको तो नहीं मानते, लेकिन फिर भी कृष्ण के शुद्ध रूप को आ, मानने वाले हैं, है ना। तो वहां पर नाम घर तरीके के कुछ बनाए, यानी प्रेयर हॉल्स बनाए जहां पर लोग बैठें, कीर्तन करें, नाम जप करें, ठीक है। और <clears throat> इनका एक डॉक्यूमेंट है कीर्तन घोष, जिसमें इनके कॉम्पोजिशंस को इंक्लूड किया गया है। तो इस तरीके से लगभग लगभग संत हो गए सारे हमारे कंप्लीट। जो सोर्सेस बीच बीच में है भी ना, अगर मैंने लेफ्ट भी किए हैं तो वो सोर्सेस बहुत इजी वाले सोर्सेस हैं, और आपको लगता है कहीं तो कुछ लोगों ने ऐसा कहा है कि सोर्सेस और टाइमलाइन के बारे में अलग से वीडियो बनाया जाए, तो मैं उनमें सिर्फ सोर्सेस सोर्सेस कवर कर दूंगा। बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो हो गया, इसलिए आ, सिर्फ कोर पोर्शन पर ही हम चले हैं। Reconstructing histories of religious traditions, ये पूरा पैराग्राफ और कुछ भी नहीं कह रहा है, ये सिंपली यही कह रहा है कि जैसा हमने देखा है ना, क्या हमने देखा कि चैप्टर वन और फोर में क्या लिखा है, रिकंस्ट्रक्शन ना, यानी ये जितना भी रिलीजियस ट्रेडिशंस को रिकंस्ट्रक्ट किया है हमने, वो रिकंस्ट्रक्ट कैसे किया है, जैसे चैप्टर वन और फोर में हमारे पास स्तूपा थे, हमारे पास लिटरेचर थे, डॉक्यूमेंट्स थे, और उन्हीं का इस्तेमाल करके आर्किटेक्चर्स वगैरह थे, उन्हीं का इस्तेमाल करके हमने समझा था आइडियाज और बिलीफ को। वैसे ही यहाँ पर अगर आप रिटर्न करेंगे इस, इस यहाँ पर, तो आप ये देखेंगे कि यहाँ पर भी बहुत सारे ऐसे डॉक्यूमेंट्स या लिटरेचर्स वगैरह बनाए गए हैं जो डिफरेंट डायलेक्ट्स या अलग-अलग लैंग्वेजेस में एक से दूसरे जगह पर स्प्रेड किए गए, वो भी सोर्स ऑफ इंस्पिरेशंस के तौर पर सर्व हुए हैं। जैसे वचन वगैरह हो गया, बहुत सारे मुगल एम्परर्स के फरमान वगैरह। मुगल एम्परर का जिक्र इसलिए भी आ रहा है क्योंकि बहुत सारे सूफी संत, बहुत सारे ऐसे भक्ति संत जिनको अकबर वगैरह से क्या मिले, रिस्पेक्ट्स मिले। meerabai के कॉन्टेक्स्ट में भी ये बात आती है, सूफी संतों के कॉन्टेक्स्ट में तो आपने देख ही लिया। तो बेसिकली सिंपली यहाँ पर यही कहा गया है कि हमने कैसे उस इतिहास को, भक्ति के इतिहास को हमने कैसे, या रिलीजियस ट्रेडिशन के इतिहास को हमने कैसे रिकंस्ट्रक्ट किया। It is very easy. फिर भी आपको लगता है कहीं पर तो कुछ ऐसा, मतलब कुछ भी टफ नहीं है, आप बिल्कुल पढ़ सकते हैं। और आपको लगता भी है तो you can just simply message me कि भैया ये थोड़ा सा बता दो, या ज़्यादा ही कुछ टफ लग रहा है। कहीं पर भी बिल्कुल भी टफ नहीं, बहुत सिंपल है, वही चीज़ यहीं पर कही जा रही है। तो इस चैप्टर को यहाँ पर कंक्लूड करते हैं। आगे आने वाला चैप्टर जल्दी से ही आपको बता दिया जाएगा कि कब आ रहा है। तब तक आप इस चैप्टर को पढ़ो, समझो, और जो भी शंकाएं हो, दुख हो, दर्द हो, वो बताओ। अपना ध्यान रखो। धन्यवाद।